हेलो बॉज़न गर्ल्स सो फाइनली दवेट इस ओवर दमच अवेटेट CMA इंटर इंडस्ट्रियल लौ एंड एथिक्स रिविजन माराथॉन किक स्टुड़े ठीक है मैं बता दू यह रिविजन सेशन जो है ना जून 22 दिसमबर 22 एंड देर आफ्टर अगर आपका एक्जा करने वाले हैं मैं बता दू कंपनी लौ के अलावा आपका 65 अश्न आप पूरा का पूरा इंडस्ट्रियल लौ कमर्शियल लौ पूरा कमरशियल लौ पूरा इंडस्रियल लौ हो जाएगा यह मेरा guarantee है ठीक है लगबग लगबग approximately यह जो marathon रेने वाले 12 hours का रेने वाले आप यह देख लीजे आप exam अब कर लेते हैं तो आपका सारा टेंशन आप सारा टेंशन प्री हो जाएं रेदर देन सेल्फ रिविजन आपकी marathon जो है तो रिवाइस करो और फिर अपना रिविजन करो आप देखोगे कि आपका एक दिन में जो है ना इंडस्ट्रिल और खमर्चलों कवर हो जाएगा ठीक है ना तो विदाउट विस्टिंग अनिटाइम प्रफट जो है यह देखना चलू करो ठीक है और marathon कंप्लीट होने के बाद कोई बच्चा जो है पक्का से comment box म करना इन फैक्ट अभी comment box में आपको जो है तूरंत comment कर दिना चाहिए भई हमारे effort जो है वो कैसे लग रहे हैं और कोई और खड़ा रहे नहीं खड़ा रहे मैं आपको भी पताए और मैं हमेशा आखरी सांस तक आप लोग के लिए service जो है वो सेवा जो है आप लोग के लिए करते ही रोगता ठीक है चैनल को फड़ा वर सब्सक्राइब कर लीजेगा बलेकर दबा दीजेगा और अपने जूनियर्स और फ्रेंड्स को हमारे बारे में पक्का से बताईएगा MEPL टीम के बारे में बताईएगा that we are providing the best quality education possible for the CMA foundation, intern and final student, do refer your friends and children, बहुत जन जो है ना, आप लोगों तो सब जानते हैं तो हम लोग रेफर क्यों करें बेटा आप अगर रेफर नहीं करेंगे ना तो उन्हें पता नहीं चले हम लोग आपके उपर डिपर करते हैं तो honest feedback पका से दिया करी हम लोग दिन रात खाली आपके बारे में सुख से रहते हैं कि और better service आपक लोग आपके साथ रहेंगे टेंशन नहीं लेना है यह मेरा guarantee है आप लोग बढ़ी आनमबल आने वाले हैं ठीक है यह मेरा guarantee भी है मेरा best wishes भी आपको चलो पड़ाफ़ जो है 1.5x या 1.25x में देखकर के चलता दो नोट्स कहां से मिल जाएंगे नोट्स आपको टेलिग्राम ग्रुप से हमारे मिल जाएंगे CMA exclusive टेलिग्राम ग्रुप को पका सब्सक्राइब करेंगे त्विटर में भी मेरे को फॉलो करने ना उसका link में comment box में देज़ रहा हूं section number 148 section 148 of the Indian contract act 1872 अगर एक्जाम में section number याद नहीं हो तो load मतलो लिखोगे as per the relevant provisions जो भी act है as per the relevant provisions of जो भी act है so as per section 148 of the Indian contract 1872 बेल्मेंट पता ना क्या होता है बेल्मेंट means delivery of goods बेल्मेंट क्या है delivery of goods है by one person जिसको हम लोग क्या बोलता है बेलर to another person बेली तो बेल्मेंट means delivery of goods by बेलर to बेली delivery of goods from one person बेलर to another person बेली for some purpose for some purpose upon a contract for some purpose upon a contract मैंने कुछ परपस के लिए बेली को गुट दिलिवर किया for some purpose upon a contract that once the purpose is accomplished sharti ones the purpose is accomplished Bailey will return the goods back to thearaoh Bailey will return the good to the bella or dispose them as far the directions of the bailar Bailey will return the good back to the bailar Bailey will return जब परपस कर देगा जैसे बेलर उसको डिस्पोस करने बोलेगा अगर यहां पर बूस्टर डोस में टार्गेट यह रहेगा कि मैक्सिमब प्रोविजंग जो हैना इंग्लिश में बोला जाए कि तुमको एंग्जाम किसमें लिखना है भी बिलेविर्स या गुड्स टो बेली और समपर अपाना अगरल आपसे पूछे की वाट और डाइसेंशल किडिशन ऑफ़ उसदीर में थैड तो मैं आपको बता दू फीलमन क्या क्या कंडिशन होते हैं एसेंशन कंडिशन सब से बिलमन इस बेस्ट कांट्राक्ट थे लिए गस्टा कोन्ट्रैक्ट प्रेस भी हो सकता है इंप्लाइड भी हो सकता है एक्प्रेस रिटेंग और और Implied भी हो सकता है Implied Bailment क्या होगा जैसे Finder of the Lost Goods मैं तो रस्ते से जा रहा था किसी का खोया वा गुड मेरे को मिल गया हम अपने घर ले आए तो अगर तुम रस्ते से जा रहे थे और किसी का खोया वा नालो डॉगी तुमको घर मिल गया किसी का को या टॉग कि तुमको पाइंडर के वह वह बिल यह और जो ओनर यह वह बेलर फिक है अच्छा बेल्मेंट में क्या होता है delivery of goods उता है for some purpose delivery of goods और है for some purpose change of possession will take place विलकुल change of possession होगा चेंज आफ ownership नहीं होगा दोस्तों change of possession will take place but not the change of ownership ownership will remain same failure remains the owner है ना to delivery of goods होता है change of possession जरूर होता है delivery of goods होता है delivery of goods होता है change of position जरूर होता है बढ़ change of ownership नहीं होता बेलर continuous to demand the owner और goods का मतलब यहाँ पर क्या है mobile goods immovable goods और money जो है न वो goods नहीं माना जाएगा बेल्मेंट तो जबी भी हम लोग goods बोलते हैं उसके अंदर immovable नहीं आता money भी नहीं आता खाल immovable goods आता है except money और immovable goods होता है नहीं तो no billment is possible for immovable goods और money इनका बेल्मेंट पॉसिबल नहीं है immovable और money अचल goods का हम लोग delivery का बात कर रहे delivery जो है वो physical delivery यानि actual delivery भी हो सकता है symbolic और constructive delivery भी हो सकता है delivery actual symbolic constructive जैसे sale of goods act में होता है सबसे important condition billment का है कि जो billy है ना billy is under an obligation billy is under an obligation to return exactly same good billy is under obligation billy के ओपर compulsion है तो return exactly same goods back to the biller billy is under an obligation to return exactly same goods back to the biller not the similar goods no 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 milta जुलता goods भी नहीं exactly same goods billy वो आपस करेगा biller similar goods भी नहीं and not even the goods of higher value मैंने i20 गाड़ी दिया था बेली को ठीक है अब वो मेरे को बोल रहा है मेरे को Mercedes प्लोट आना चाहते है मेरे को मेरे को मेरे i20 चाहिए अगर बेलार i20 मांग दिया था तो i20 उसको मिलना चाहिए similar goods या goods of higher value billy नहीं देगा exactly same goods देगा बेल्मेंट का मेरे को फटाफट 500 कंडिशन बता दो come on give me five essential conditions of billy come on guys come on give me five essential conditions of billy billy is a contract billy में contract है वो contract express भी हो सकता और implied भी हो सकता है दोस्तों billy में एक contract है वो contract express भी हो सकता है implied contract का इक गंबल बता हूँ finder of the loss finder of the loss good ठीक है ना फिर बेल्मेंट में हमने क्या सीखा it involves delivery of goods वेल्मेंट involves delivery of goods delivery of goods for some purpose ठीक है वेल्मेंट involves change of position change of position but not the change of ownership बेलर अभी भी होना रहे है तो क्या क्या हो गया बताओ सबसे फिला क्या हो गया contract है delivery of goods है ठीक है change of position पर change of ownership नहीं यहाँ पर क्या हो गया movable goods immovable goods या money का बेल्मेंट नहीं होता delivery physical, actual, symbolic physical यानि actual, symbolic खुछ भी हो सकता है बेली is under an obligation to return exactly same goods back to the bill not even the goods of higher value or similar goods नो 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 अब बताओ यह बेल्मेंट है क्या तुमने अपना किताब दोस्त को दिया यह बेल्मेंट है gratitude र्णी दो प्रकार का बेल्मेंट होता है अगर तुम free में use करने दे रहे हो तो gratitude बेल्मेंट माना जाएगा और अगर पैसा ले रहे हो तो boyfriend for reward माना जाएगा मैंने अपना goods use करने दिया बेली को चीख है free में free में use करने दिया और अगर पैसा ले रहे हो तो एब इस शोब्ह strongest और सब्सक्राइब को उसका उस्मे एक एक्सरेशन यह था दोस्तों corazón प्र में एक रहे होगुפ वेलमेंट इस वालिट कॉंट्राइट बली वाँ पर कंचिडरेशन भाइं तो यह हो गया भाई एक थो तो ग्राटिट वेलमेंट ठीक है और जो पैसा लेते हैं हम लोग वह था विलमेंट फॉर ठीक है तो गिविंग अबुक्टू फ्रेंड क्या यह विलमेंट है यह डिप पैसरी वाईंट इसको अडिलिवरी करके अगए कि बादी वाला से तुमने गो डाउन राइंड ऑन पर लिए और वह पर गुड्स रखा तो क्या डिवाला से तुंने गूडाव भाड़ा पर लिए क्याहिए व्यसक्रहूर्ण है जैसी बैंक से वेनें लोकर रनेट को टीए और आपना उर्णसाव तो यंद लिए बीपॉसिडिंग ओना में नेबर बहुए तरह को चावी का रहाएं चैबी देगा उर्ण कर लॉक्र के साथ यह बिव अई बेल मिट फीरोत सब्व और की कर्क लिया पर पेमिट अब लेस्का सब्टेश कर लिए इस बिल्मेंट और को सकता है तो सकता है घूर कर रहे हैं फाइदे के लिए बेलर जैसे डिलिवरिंग डॉग तो नेवर तू बिलुक डाफ्टर एक मेरा जो डॉग है अपने नेवर के तो डिलिवरिंग गुड्स तो बेली फॉर बेलर्स यूज ठीक है फिर डिलिवरिंग गुड्स पॉर बेली जी जैसे तुमने अपना कॉपी किताब जो है अपने दोस्त को दे दिया पढ़ने के लिए तो यह तो बेली का फैदा हुआ ना फिर रिपेर्स भी बेल्मेंट होत है थिक है मैंनेने जोट मोर्स यहां से दूसरी सीटी में शिप्स करेंगे तो ओंडं भी बिल्मेंट है इसको प्लेज बोलते हैं यहां पर बेलर हो गया मैं जिसने लोन लिया और क्योंकि मैंने अपना ओर्नमेंट्स गिर्वी रखा किसके पास आइसे बैंक क्या हो गया वह कब तक ओर्नमेंट्स रखेंगा जब तक हम लोन रिपे नहीं करते हैं एक तो हाईरिंग हो गिया ठीक हो गया थीद्ट है ना वही हारिंग पर फिर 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 पता उएक तो हाइरिंग हो गया ठीक हुट्पेटा आप हम लोग पढ़ने सब्सें हैं सबसें बॉर्डर्स ओब्लिगेशन जो bailor का obligation है बेलर का duty है उसका liability है मतलब बेली का right है तो अब हुआ हम लोग बेलर का obligation पढ़े रहे है सबसे पहले बेलर obligation ड्यूटी जो कि बेली का राइड भी है बेलर का क्या क्या duty होता है बेलर कौन सब मैंना जो माल डिलीवर कर रहा है उसका duty है to disclose a fault in the good बेलर's duty to disclose a fault in the good अगर बेलर के goods में कोई defect है fault है तो भाई बेली को बताओ अगर नहीं बताओगे अगर नहीं बताओगे और बेली को उस fault के करन कुछ देमिज हो गिया सब बेलर is liable to compensate बेलर is liable to compensate बेलर चुकायेगा बेली को अगर बेलर fails to disclose बेलर fails to disclose the defect in the goods बेल डेलर fails to disclose the defect in the goods बेलर बेली लेकिन यह जो fault है जयान से सुनो बेलर कब लाएब रहेगा बेलर कब लाइबल रहेगा फोल्ड के लिए अगर दो प्रकार का बेल्मेंट हो तो इसे कोई फरक नहीं पड़ता तो अगर फॉल्ड था गुड्स में वेधर बेलर वॉज़ अवेयर बेलर will be liable to compensate Billy because of the loss cost to Billy due to fault in the good bailment for reward वाला case बले बेलर को पता था नहीं पता था इसे कोई पर पढ़ता fault है तो liable रहेगा बेलर लेकिन अगर gratitude to us बेलमेंट है free वाला बेलमेंट है तब बेलर तभी liable रहेगा अगर उसको खुद इस fault के बारे में पता था अगर court में बेलर ने साबित कर दिया कि जट साब मेरे को तो खुद इस fault के बारे में नहीं पता था मैंने bike दिया brake fail था मुझे नहीं पता था कि bike का brake fail है तब मैं लावल नहीं रहूँगा लेकिन बिल्मेंट फॉर रिवाउड में चाहे मेरे को पता था चाहे नहीं पता था दोनों के समें बिलर लाए वाइब ओके सर मक्खन सर यह था बिलर जूट इस दिस्टोज अ फॉल्ट इन दे गट मक्खन की तरह clear है ना एक बाद चैट में लिख करके बता दो भई तब सब्सक्राइब आ रहा है ना मक्खन की तरह clear है ना यह लब पलिए जब अरदसट चैट इस बेलर का और एक ड्यूटी है विलर का भी हम लोग लिए ट्यूटी बढ़त रहें पछला बेलर का है तो डुश्लोज अ फॉल्ट इन घृट्ट इस तो पर इस दूसरा डूत ऑख तुरी इंबर्स नेसेसरी इंजरी इनके सब ग्रैटू दोससे में एकनीक है अपना गड़ी रिपेयर करने के लिए फ्री में मैं पैसा नहीं देना है मेरे नहीं तेरे को तुम मेरा दोस्त है चल व्री मेरे रिपेयर कर तो ग्रैटूटर्स विल्मेंट है, मैं बेली से प्री में काम करवा रहा हूँ, लेकिन रिपेर करते समय बेली का जो भी खर्चा लगा होगा, मालो बेली ने कुछ पार्ट्स रिप्लेस किया, बजार से खरीद करके लाया 2,000 रुपे का, वो 2,000 रुपे मेरे को करना पड़े बेली ने के लिवा करेगा बेली को अगर बेली को कुछ नुस्टान अगर यार अगर मैंने बेली को जो गाड़ी था दोस्तों चोरी किया दोश्क पर पकड़ा गिया तो भाई पुलीस केस हो गया वो नॉयर वो रवाएर कोट का चरी वह था फिर लेकिन इस कोट्ट का चरी का खरचा थो बेली का जबरती जूटमूट का लगा ना वो मेरे को उसको compensate करना पड़ेगा मेरा title defective था जिसके करन बेली को नुक्सान हुआ compensate करो फिर बेलर जूटी तो compensate बेली for keeping such for keeping such goods ठीक है मालो say for example दोस्तो gratitude वेल्मेंट वही gratitude वेल्मेंट सेम पॉइंट है कि gratitude वेल्मेंट में अगर बेली ने कुछ खर्चा पानी किया है goods को safe custody में रखने का gratitude वेल्मेंट में वेली को बेली ने खर्चा किया है गुट्स सेट कस्टडी में रखने का मेरे को पर बैलमेंट पर रिवोर्ड में अगर एक अफ्ता का बिलमेंट एक अब एक अप्ता के पहले यह मंगवा सकता है माल अपना हां लेकिन इसके करण जो नुक्तान बैली कुछ अपर होगा वह हम उसको कम्पेंसेट करेंगी क्लियर बहुत बढ़िया से क्लियर रहे है अचा बेलर को और एक ड्यूटी यह है कि जब बेल्मेंट खतम हो जाए तो बेलर जो है ना गुड्स वापस लेने से मना नहीं कर सकता है बेलर को अपना गुड्स वापस लेना पड़ेगा तो बेलर's duty is to take back the goods once the payment period is over बेलर's liability is to accept the goods when the billy is returning back the goods on the expiry of the bill clear ना नहीं तो फिर अगर goods को कोई damage होगा बेली रास्ते में भी छोड़ देगा तो बेली नुक्सान जो है बियान नी करेगा बेलर का ही नुक्सान होगा बेली जब माल वापस कर रहा था on the expiry of the payment बेलर को माल वापस लेना पड़ेगा अधर्वाइस बेली के नौट भी है लाइबल पॉर एनी डैमेज़ेस को उल्टा अगर बेली उसको सेस्ट कस्टेडी में रखा तो मेरे को उसको कमपेंसेशन देना पड़ेका बेली मंुक्ष्ण के तरह क्लियर को है सर यहाब ही तक हम लोग सारका सरanka बेलर का कड़रैं थे बेलर का ड्योटी यानी पली का रइध है अब उल्टा पढ़ते हैं बहुत important topic अब start हो रहे हैं दोस्तो फटफटा आजाओ अब हम लोग पढ़ने वाले हैं बहुत हो गया बेलर को ठोकना तब से तुम बेलर को ठोके जा रहे हैं अब हम लोग बात कर रहे हैं बेलर का right का let us talk about बेलर का right बेलर अपना माल बेली को दिया है तो बेलर का right यानि बेली का duty बेलर का right यानि बेली का duty अब बेली का duty और बेली का duty और बेलर का right मक्कल सर चलो ready yes sir ready sir and a positive message आए वो पढ़ लेते हैं बाई positive message आए है माधव जाका thanks sir last time भी December 21 के लिए भी आपने इतना सब कुछ division करवाए थे I got 62 marks in law and cleared CA intern in first attempt so once again thanks a lot sir and best of luck friends माधव best of luck बोल रहा है सबको भाई चलो आजा अच्छा एक्जाम में बहुत सारे बच्चे ये confused हो जाते हैं paper कैसे लिए मैंने 10 minute का video बना रखा है 86 marks आया था मेरे student का rank holder है अभी last time में 86 marks law में law में कितनमक आया 86 marks वो 86 marks का paper presentation भी जो है न मैं आपको उसका भी video link दे दूँगा कैसे paper को present करना ठीक है इसी video के comment box में भी देद दूँगा 86 marks कैसे आया तो आप भी थोड़ा सा वहां से tips ले ले लेना कि अगर बेली को टोकेंगे बेली को कमपेंजेशन मिलेगा अगर बेली ने गुट्स को अगर इस मिलेगा अगर बेली मेरे को कमपेंजेशन मिलेगा अगर गुट्स देमेज हुआ because of Bailey's unauthorized use. मैंने उसे चला नहीं दिया, वो अपना भाई से चलवाया. तब मेरे को compensation मिलेगा गड़े में. या फिर he used the goods not like a man of ordinary prudence. आम आदमी की तरह यूज नहीं किया. पाउं से driving wheel चला रहा है. तब मेरे को compensation मिलेगा. To receive compensation from Bailey if goods are damaged due to his unauthorized use. unauthorized use के current damage हुआ दोस्तों. unauthorized use. section number ignore करो नहीं आपकर. या फिर not like a man of ordinary prudence. या तो unauthorized use था. या तो unauthorized use था. या फिर not like a man of ordinary prudence. मक्खन सर. फिर सारे examples मैंने आपको अल्यड़ी अभी बताई दिया है कि मैंने गाड़ी दिया था बी को चलाने के लिए. ठीक है. बी को मैंने अपना गाड़ी चलाने दिया कॉलकता में. बी बहुत केरफुली चला रहा था. लेकिन ट्रक से भिड़ गिया. च्या एक को compensation मिलेगा? नहीं मिलेगा. बिकॉस ordinary use था. मतलब authorized use था. लाई का man of ordinary prudence. अपना भाई से चला वाया. compensation मेरे को मिलेगा? अगर damage हो किया? हाँ. बिल्कुल मिलेगा. not like a man of ordinary prudence काम किया? बिल्कुल मिलेगा. अगर damage होगा, compensation मिलेगा. मक्खन है सर इंक्तम. तो बताओ, बेलर को कब compensation मिलता है दोस्तो? बेलर को compensation मिलता है. अगर goods damage हो रहा है, because Bailey has made an unauthorized use of the goods, या फिर not like a man of ordinary prudence. दो में से कोई भी एक situation, तो मेरे को compensation मिलता है. मक्खन है सर. सारा पूछा है सर, true false वाले point में क्या अलग से provision लिखने होते हैं? पहला बाद बेटा, law के पेपर पर true false नहीं आता, audit के पेपर में आता है. उतकर्ष बोल रहा है, sir I didn't class, didn't take classes from you, big, big mistake, but made three people to take आपका class. Thank you. चलो बाजो यार, अब ये सबाद चोटो चलो आजो. बेलर, बेलर का right पड़ रहा है, बेलर का right होगिया to receive compensation वाला, बेलर का right to receive compensation, if बेली has damaged the goods, ठीक है, because of unauthorized use, या फिर not like a man of ordinary people. दूसरा, effect of mixture से तीन पॉइंट है. बेली का हिम्बत देख, मैंने अपना जो goods दिया था ना बेली को, अपना goods के साथ mix कर दिया. बेलर ने जो goods deliver किया था बेली को, अगर जो mixture बनाया गया था, बेलर से पूछ करके बनाया गया, then बेलर has a right to agreed share in the mixture. बेलर has a right to agreed share in the mixture. मेरे पास right है to get the agreed share in the mixture. मक्करत. लेकिन अगर मेरे बिना consent के बनाया गया, मेरे से बिना पूछे हो mixture बनाया गया. ठीक है मेरे से बीना पूछे ही उसने बेली ने ये बदमाशी कर दिया और मेरे से पूछ कर कर के बनाया तो मेरा अगर मिक्शर तब देखो घगर वह का सेपरेशन पॉसिबल है मेरे से बीना पूछे बनाया और be मेरे से बीना पूछे बनाया मेरा नहीं था विदाउट शुप सोग्यार करेगा और सपरेशन पॉसिबल नहीं है तब मेरे को reasonable compensation मिलेगा अच्छा बेलर के पास right है मैं contract को cancel कर सकता है terminate कर सकता हूँ बेलर contract को terminate कर सकता है और अपना goods ले सकता है वापस मैं जब चाहें contract को क्या कर सकता है terminate कर सकता है और अपना goods वापस ले सकता हूँ भाई कब मैं अपना गुड वापस ले सकता हूँ जब मैंने देखा या फिर बेली मर चुका है या ग्राइट विल्मिंट है या बिल्मिंट प्रॉफिट भी मेरे को मिलेगा यादखना प्रॉफिट मेरे मालनों मैं आइसीस बैंक को अपना रिलायंस का शेर प्लेट किया था ठीक है लोन लेकर करें बोना शेर मिला तो मैं शेर और बोना शेर डोनों क्लेम करें ओ अच्भर सब्स C और ग्रेक्टिटोस विलमेंड में याद है ना वाई ? लेकिन इसमें एक ट्रिक है UNLESS CONTRARY CONTRACK IS THERE, UNLESS CONTRARY CONTRACK IS THERE, UNLESS CONTRARY CONTRACK IS THERE IN ABSENCE OF ANY CONTRARY CONTRACK, अगर कोई CONTRARY CONTRACK हमने नहीं बनाया है तब जो प्रॉफिट होगा वो बेलर को मिलेगा, जो भी प्रॉफिट होगा, वो बेलर को मिलेगा, in absence of the contrary contract, मतलब अगर contrary contract है, contrary contract है, विपरीत contract है, तो उस विपरीत contract को follow किया जाएगा, जैसे मानलो, say for example, इस तरीके से, A, gave cow to B, मैंने अपना गाए दिया B को, and it was agreed पहले से ही, कि अगर गाए ने बचरा दिया, it will be of B, बेली का होगा, तब बेली का होगा, अगर ऐसा contrary contract में पहले से ही बात हो चुका था, If cow gives calf too, if cow gives calf, it will belong to be, then it will belong to be the B, बेली, बड़ अगर ऐसा कुछ agreed नहीं था, और cow ने calf दिया, तब वो बिलर, चबर दस, चबर दस, और फिर graduate of B, मेरे पस राइट है, मैं कभी भी, before the expiry of the period of the B, before expiry period of the B, I can recall my goods, लेकिन हा, इस दौरण, अगर कोई loss हो गया, वो loss जो मेरे को compensate करना पड़ेगा, इस दौरण, अगर बेली को कोई loss हुआ, मेरे को, बेली को compensate करना पड़ेगा, बखने से, ये चीज़ या दखना, अगर एक से जदा बेलर रहता है, ये सब फोटा चोटा चीज़ हो है ना, बच्चे छोड़ जाते हैं, और पता चला, दोनुमर का case study आ जाएगा, in case of more than one bailer, बेली will return back the goods to that joint owner which was agreed in the contract, otherwise to any joint owner, एक से ज्यादा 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 बेलर है, तब फिर बेली माल किसको वापस करेगा, उस बेलर को माल वापस करेगा, जो contract में लिखा हूँ है, और अगर थर्ड पार्टी अचानक से थर्ड पार्टी आकर के बोलता है, वो बेलर जो है, वो फ्रॉड है, ये गुड्स मेरा है, थर्ड पार्टी आकर के बेली से गुड्स मांग रहा है, बेली वो थर्ड पार्टी को माल नहीं देगा, जब तक code उसको और देगा, अब आज वापटा, finder of the lost good, finder of the lost good, मैंने आपको क्या बता है, finder of the lost good एक प्रकार का implied bailment है, बिल्कुल सही जवाब, finder of the lost good, क्या है, finder of the lost good, implied bailment, finder of the lost good, implied bailment है, तो जो finder है, वो क्या हो गया, बेली हो गया, अब ध्यान से सुरू, या तो reward announce किया होगा, ओनर ने, reward announce किया होगा, जो भी मेरा खोया, वा गुड्स से करके हा जाएगा मैं उसे इतना रूपिया दूंगा या तो ईह फिर प्र político क्स होगा इफ 10 नो रिवाइड तो नहीं हो रहा है जया तो जो बेलिया जो ठून लिया यह ना, goods को जो भी safe custody में रखने का, पालने पोसने का, जो भी खर्चा लगा होगा, वो owner को reimburse करना पड़ेगा, अगर owner reimburse करने से मना कर देता है, तो Bailey sue नहीं कर सकता, Bailey को नहीं finder, finder of the lost goods, sue नहीं कर सकता, but goods को retain कर सकता है, देखो, finder जो है न, Bailey can seek, owner ने award announce किया था, नहीं, reward announce नहीं किया था, तब finder can seek reimbursement of the expenses, जो भी खर्चा हुआ, पालने पोसने का, safe custody में रखने का, उसका reimbursement मांग सकते हो, तुम owner से, और अगर owner मना कर दिया, pay करने से, तब finder, sue नहीं कर सकता, बट goods को रेटें कर सकता, जादा से जादा, goods को रेटें कर सकता है, मखन की तरह clear है, reward announce हुआ था, नहीं हुआ था क्या, तब जो भी तरह खर्चा लगा है, owner से मांग, owner मना कर देता है, तुम sue नहीं कर सकता, reimbursement के लिए, तुम sue नहीं कर सकता, खाली goods को रेटें कर सकता है, लेकिन अगर reward announce हुआ था, तब तो जो finder of the lost good है, वो sue कर सकता है, owner को reward के लिए, अगर reward and offer, right to reward is superior right, then right to see cream birth, right to reward is a superior right, जहाँ पर तुम sue भी कर सकते हो, finder of the lost good can sue the owner for such reward, and until it's received, जब तक वो reward नहीं मिलता, तुम goods को retain भी कर सकते हो, और sue भी कर सकते हो, अच्छा, finder of the lost good जो है न, माल बेच सकता है, देखो, कब-कब माल बेच सकता है, कब माल बेच सकता है, condition satisfy होना चाहिए दोस्तो, finder of the lost good कम माल बेच सकता है, जब बहुत कोशिश के बाद भी owner नहीं मिला, बहुत कोशिशों के बाद भी owner नहीं मिला, या मिला, बट पैसा देने से मना कर दिया, तो पहला condition क्या है, या तो owner मिला ही नहीं, या फिर मिला, बट पैसा देने से मना कर कर दिया, मैंने इतना खर्चा कर दिया, कि टूठर से जादा खर्चा कर दिया, गुट्स का जो वैलियो नहीं उसका टूठर से जादा तो मैंने खर्चा कर दिया उस गुट्स को रखने में, या तो गुट्स परिशबल है, या फिर finder has incurred, expenses equal or more than टूठर से गुट्स कर सकत दो, दो मिनिट में मैं समझा दूँ, इफ बेली, बेली has exercised his skill and labor to improve the good, बेली has exercised his skill and labor, बेली ने अपने skill और labor को exercise किया है to improve the good, बेलर ने माल डिलिवर किया था ना बेली को, बेली ने उस गुट्स को चमकाया है, उसके उपर काम किया, अपना skill labor लगाया है, मैनत लगाया है लेकिन बेलर जो है, उसको अमाउंट देने से मना कर दिया, बेलर ने उसको अमाउंट देने से मना कर दिया, तो फिर बेली जो है ना, particularly ने exercise कर सकता है, particularly ने मतलब, retain the good, particularly ने मतलब, retain those goods, retain those specific goods, on which बेली has exercised the skill and labor and बेलर has not paid the due amount, if बेली has improved the goods by exercising his skill and labor, and बेलर refuses to pay, then बेली can retain those goods only on which such skill and labor was exercising, unless there is a contrary contract, unless there is a contrary contract, मालोव से for example मैंने अपना गल्ड ओ svena जो है नाज बडिया इसको पॉलिश करो इसको बप्सक्राश्ब्र को पॉलिश करो इसको पको फाना करो सो बैसे उन्हें को पैसे नहीं बात रुगत करोगे डिलिवरी के बाद मैं एक महीन अबाद उनको पैसा दूता है यहां पर भली उसने शर्ट के पीस से शर्ट बनाया टेलर ने एक्सराइज किया इसकिल लेबर बट फिर भी वो पडिकलर लिए एक्सराइज नहीं कर सकता क्यों पता है जेनरल लियन क्या होता है जेनरल लियन में यह होता है बिटा कि तुमने अगर बेली का पैसा मा रखा ना बेलर ने अगर बेली का पैसा मा रखा ना तो बेली के पास कुछ में गुड्स रहेगा ना कोई भी गुड्स रहेगा ना बेलर का बेली के कस्टडी में कोई भी यह होथा जेनरलु उपस बैंकर्सों फोन लियर एपने सिंटर्क्स कर लेते हैं कि तूने अगर मेरा मारा तेरा कोई भी अब अगर मैं तुमसे differences बेली में चैनलरल लगाया है जैनररल लियन मैं यह्ट पुट पर उसके इन कर सकता है जो उसके तुक्रेजिंगे में पर्टिकलर में जो है इसे विट्रेंग कर सकता है जो उसके उसके ऊट रही है न लेकिन जेंडरल लिए निज एवलेबल अन्ली टू बैंकर्ज वार फिंगर्स पॉलीशी ब्रोकर्स ठीक है पर्टिकुलर लिए आपको अलग से एकॉंट्राक्ट में धरकान यह यह आपको अलग से अग्रीमेंट पर लिखने का दरकान पर्टिकुलर लिन इस ऑॉटमेटिक यहां से कुश्चन कल पिक्स है प्लेज से एक कुश्चन जो है आपको मिलने वाला है पड़ा पड़ा प्लेज में प्लेज में प्लेज मींस बेल्मेंट ऑफ नेज प्लेजट मींस बेल्मेंट ऑफ उफ गूड्स कर देगा यह मैं जो प्रफॉम करें as a security for payment of debt or performance of promise तो pledge means payment of good as a security security for what? security for either payment of debt or performance of promise जैसे मैंने अल्री एक्जामबल दे दिया है मैंने आइसिस बैंक से लोन लिया अपना जूलरी गिरिवी रख करके ठीक है तो मैं हो गिया मैंने जूलरी गिरिवी रखा है पॉनर यानि बेलर यहाँ पर बेलर कॉन है पॉनर बेलर का टेक्निक टम कैप उनर और जो आईसिस बैंक कै जिसके पास मैंने जूलरी गिरिवी रखा है प्लेज का conditions के रबही मैंने अपना घर गिरिवी रखा है तो यह प्लेज नहीं माना जाएगा प्लेज क्या चीज़ का होगा मोवेबल गुड्स का होतार है बबा एक्जिस्टिंग उना चाहिए फ्यूटर ने फूटर ने गुड्स को डिलीवर करना पड़ेगा अभी तुम लोग देखोंगे ट्रक में लिखा रहा था ना हाइपो टेकरे टुटिस बैंक डेट बैंक मक्खने सर राइट्स ऑफ पॉनी में आजो दो जंगा हम लोगों को राइट्स पढ़ना है बेटा राइट्स ऑफ सबसे ज्यादा राइट तो पैसा फसा हुआ है तो र नहीं चुका था और यह जो राइट ऑफ रिटेनर है ना यह खली प्रिंसिपल अमाउंट के लिए इंट्रेस्ट अमाउंट एंड अदर चार्जेस ड्यू के लिए वह मेरा गुर्स को रिटेन कर सकता है नॉट अली फॉर्ट प्रिंसिपल बट ऑल्स पॉर्स समझो राइट तू रिटेन अगेंट सब्सिक्वेंट पत्ब यह होता है जेनरल लियन रहता है मैंने पताया था ना मालो मैंने आइसिस बैंक से फश्ट लोन लिया जुल्री गिर भी रख करके फिर मैंने सेकेंड लोन लिया जो की अंसिक्यूर्ड था मैंने फर्स्ट लोन लिया जुल्री की रुभी रख रही है सेकेंड लोन बाद में लिया जो की अंसिक्यूर्ड था भली मैंने फर्स्ट लोन चुका दिया बड़ वो मेरा जुल्री वापस नहीं करेगा वो सेकेंड लोन जब तक मैं रिपे नहीं करता वो मेरा चाहे तो ज जुल्री को बिचारा पॉलिष करा है क्योंकि रंग वंग उतरने लगा था तो तो मेरे से रिम भर्समेंट वांगेगा राइट उसी अच्टोडीने एक्सटर्ड और अंड फ्रीजर्ड टॉर्ड तो उन्यू ट्रोफटेश्ज गूंट्रक्त किसी जब को ड़ा दमका करके मैंने जुल्री आसिल किया fraud, coercion, undue influence मिस्वेजेंटेशन करके मैंने जुल्री आसिल किया इसके पहले वो agree party contract को rescind करता मैंने ये जुल्री जाकर के bank को गिरिवी रदी और वहां से loan ले लिया bank को इस बारे में नहीं पता था वो अब ये जुल्री को रिटेन कर सकता है, रिटेन कर सकता है वो, फिर राइट और डिफॉल्ट ऑथ पॉनर, पॉनर मतलब जो लोन लिया था, उसने डिफॉल्ट कर दिया, अगर मैंने द्यू डेट पर लोन नहीं चुकाया, तो पॉनी क्या कर सकता है, पॉनी जो है, तो यह था राइट्स ऑप पॉनर, बड़ा सिंबल है, राइट्स ऑप पॉनर, चबरदस वाला सिंबल है दोस्तों, राइट्स ऑप उनर खाली दोइट होया, एक आता है राइट टू रीडिन गुर्ट, पॉनर कौन हुआ, पॉनर तो जो गुर्ण गेरिवी रखा था था अगर मैंने रिपेमेंट कर दिया, पाई पाई चुका दिया, इंट्रेस भी चुका दिया, लोन इंट्रेस भी चुका दिया, I have right to redeem the goods, अच्छा, अगर मैं due rate के बाद चुका है, due rate के बाद चुका है, तभी मैं अपना goods को अपस मांग सकता है, प्रोवेड उसने goods बेचा नह पॉन ही अभी तो बेचा नहीं है, तो भाई, मैं उसका पुरा रुपय चुका करके अपना goods को redeem कर वासका, अच्छा, मालो, पॉनर जो है ना, उसका limited interest सा goods में, मतलब वो 100% absolute owner नहीं था, 50% owner था, तो okay, well, 50% का ही goods का ownership प्लेज कर सकता है, 100% ownership प्लेज नहीं कर सकता, because he was himself the 50% owner, clear answer, this was everything in great great detail दोस्तो, about bailment and pledge, अब हम लोग बात करने वाले हैं, बिटा, इंडिमनेटी और इंगरिंदी का, फटा फटा आ जाओ, दोस्तो, अब हम लोग बात करने हैं, बिटा, contract of indemnity and guarantee, पॉनर और पॉनर में क्या confusion, है बगवान, पॉनर कौन हुआ, हा, अगर आईसिस बैंक से मैंने लोन लिया है, आईसिस बैंक से मैंने लोन लिया और अपना goods गिर्वी रखा, jewelry गिर्वी रखा, मैं पॉनर हो, जो व्यक्ति लोन लेकरके अपना माल गिर्वी रखा है, वो पॉनर है, और आईसिस बैंक पॉनि, clear से, चला वाजाओ, indemnity and guarantee, में फड़ा फट दोस्तों पेशा इंडिमिनेटी गरेंटी 15 मिनिट में पूरे इंडिमिनेटी गरेंटी मैं ओर यू करवा रूदा जस्ट 15 मिनिट कि फिर 15 मिनिट से एजेंसी फिर तो उसके बाद दाकर चप्टर नेगोशियेबल इंस्टुमेंट एक 1881 करो रोइध्या सर कमिनलो का बुस्टर आएगा क्या कंभनि लोग का मिशन भी हो चुका से रर aktiv मेंटników करूँगा चैप्राइं दया की हे लब घुन और अआ इस विडियो के comment box में मैं सारा link देख करके जाऊंगा जब class कातम होगा ताकि आपको इधर-दर ढूड़ना नहीं पड़े और C.A. इंटर का telegram group पका से join कर लेना C.A. इंटर का telegram group पका से join कर लेना उसका link chat box में pin किया हुए मैं भी उस telegram group में हूँ बच्चे आपस में doubt solve करते हैं moderators के guidance में और जब नहीं solve होता है मैं भी solve कर लेना तेलिग्राम group पिंग किया हुआ है चैनल सब्सक्राइब करके नहीं रखे हो बेले खन दबा करके नहीं रखे हो तो मैं आज रात को फिर से आउंगा तुम लोग का doubt solve करने कल फिर से आउंगा doubt solve करने, कभी भी आ जाउंगा लेकिन notification तुमको नहीं आएगा मैं live doubt session लेने आउंगा जिसको जो doubt होगा वो पूछ सकता है आज रात को भी आउंगा, कल भी आउंगा परसो भी आउंगा लेकिन उसके लिए चैनल सब्सक्राइब करके रखो, तुमारे फाइदे के लिए मैं बोल रहा हूँ, मेरे को कोई इससे मोमया नहीं है बेल्मेंट प्लेज़ पूरा बहुत बढ़िया से हो गया, अब आजो इंडिमिनेटी के रेंडी को इतना की पाड़ करके पड़ते है हाँ जाहिए दोस्तों इंडिमिनेटी इंडिमिनेटी जुर्प इंडिमिनेटी की इंडिमिनेटी का डेदिमिनेटी की है, ये इक cookie इनłeटी करेगा है इन विचि वन पाठी जिसको है लोगि इंटमनीफायर बोलते है अगर उसको लॉस होगिया इंडमनी फायर के वज़े से या फिर और परसंड की जो भी लॉस से रहे को अगा मेरे काराण या एव से करने इस ही कॉरम लोग बोलते हैं आप अब देखो दोस्तों लोग फाइर इंशोरंस कमनी ने ही नगा वाला लोग जो है न रहूल कप्रॉबटी फाइर इंशोरंस कमनी निये इच्प लेगा गाले कि बिल्कुल मिलेगा फारेंचरों कमनी आलगा वीकॉस विल्कुल रहुल खुदी आग जला दिय। रहुल खुदी आग लगाती है। लॉस्ट कॉस्ट बाई हिंसेल्फ है। तो इसमर कंबेंजेशन मिलता अधर लॉस्ट कॉस्ट पाई प्रॉमिसर और एनी अधर परसुन। अगर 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 उसका प्रावबटी देश्पाय हो गया answer is उसको compensation नहीं मिलेगा वाइ नहीं मिलेगा विकशुन एक्ट उप गॉड यह प्रॉमिसर के करण नहीं हुआ एनियादर परसन के कारण तो नुक्तान हुआ ना अच्छा बगवान के इंसान माना जाएगा नहीं ना तो अगर अगर तो यहां पर यह यहां पर कंटेशन नहीं मिले ंजली काम का कॉंट्रां फिंशौरमक तो इंस्यूरेंस नो इंस्यूरेंट इंस्यूरेंस गेड़स्ट खोता है क्या मैंने पहले वक्थेंट शॉट ओस था रहें चैनल सब्सक्राइब जैनल udahoral इंशॉरेंस हो तुथा करण एस अप्सटाइश पॉपल भी तुपलो एगैंसे इस लिए ख्जाम चाहिए हो सकता है और जाहिए राइट्उ और राइट्स और पॉलडर स्वागने आटर राते हैं और यह रात पर राइट्स प्रचेश पोड़ करूढ राते हैं ही पड़ो एक बार राइट्स ऑंडिमनेटी होल्डर में स्यूट क dai इंदमनेटी होल्डर कौन के रिभी देन की राइट्स ऑ इदमनेटी यूण रेक योड़ कैंक है कि वखो रहा सब्याइट मैरातनों सलस्टरूगे ज़्यादा सटैक है प्लाई मेराथान दस बारा घंडा एक्जाम के एक दिन पहले देखना स्यूसाइड है आप अपने स्पीड मेराथान देखो लेकिन जो मैंने दो हफ्ता पहले लिया वोला देखो भई अभी ये बूस्टर भी मैं दो घंडा के लिए लेकर कहा हूँ ताकि आपको एक दम एक किक मिल जाए ऐसे नहीं मैं अगर चाहता तो तुम्हारे साथ आज बारा घंडा बैट सकता था बट इत विल किल यू टाइं तुम मेरे साथ दो घंडा बैटो कॉंट्रेक्ट और नहीं तरिकलर चैप्टर मेरात्वन का रिकांग के दूसरे करके किया इस तरीके से करो तो बार प्रिपरेशन जो आना दो बार हो जाएगा ट है मिखा सबस्क्राइब का और मचल को बात करो है राइट आपगर्णा ऑर् ने स्यूट्ट को इस भी इन्वनिटी आपनेंटिक उलडर के पास याइट फैंट संदे लिए लूप देमेज एंजर में नहीं चुकाएंगे टो इनवनेटी होल्डर जो है वो अगर बात अदलत में जा रहे है कोट में जा रहे है तो है रहीज भूस पूम एंजराइड तो सेक्ट डेमेजेश फोलस कॉस्ट वेंज़ेश फीन लॉस फॉस फुब फॉस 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 फॉ यार तुम्हारा जो भी लीगल से लगाए यह अब कोट्क रिखेशिचरी का जो भी तुमारा लीगल खर्चा लग रहा है वो भी तुम इंडेमिनेटी होल्डर के पास थीम राइट है राइट तु सीख डैमेज इस फॉर लॉस कॉस्ट जो है तुम उस्तार इंबर्समेंट मांग सकते हो यह ता कॉंट्रक्ट अब गरेंटी तो बताईए न क्या है रिपे करूंगा मैं उसका डेट जो है वो रीपे करूंगा तो इसका कॉंट्राक्ट तो पर्फॉर्म दप्रॉमिस और रीपे जड़ेट इन देफोल्ट ऑफ था पर को बेटा कॉंट्रक्ट ऑफ गरेंटी में थीन पर्टी रहता हैं बताड़ू कॉंट्राक्ट ऑफ गरेंटी में ने राहूर को लोन दिया किन मैंने मैंने ISIS bank को guarantee जिया है प्लीज रहूल को loan दे दो रहूल नहीं चुका है मैं चुकार तो मैं हो गिया surety ठीक है the person who gives the guarantee is called surety the person for whom the guarantee is given the person for whom the guarantee is given is called PD principal data and the person to whom the guarantee is given ISIS bank creditor जो guarantee दे रहा है वो surety है जिसके लिए दिया जा रहा है वो principal data है और जिसको guarantee मिल रहा हूँ प्लीर इस है फिर आजा बटा differences between contract of indemnity and contract of guarantee differences between indemnity and guarantee बड़ा simple है दोस्तों कोई दिक्कती नहीं है सबसे फ़ले difference के लिए लिग दो के definition लिग देना indemnity में कितने पाटी रहते हैं दो ही तो पाटी रहते हैं इस फिर पाटी है फौन-खौन अभी तो बताया surety, principal data, creditor एक ही contract है दो पाटी की भीश में तो एक ही contract हो सकेगा लेकिन indemnity में एक contract है लेकिन जो contract हो guarantee guarantee पे तीन contract है guarantee में तीन contract है एक तो जो main contract है main contract between creditor and PD जिसके तहत creditor में PD को कुछ loan वगरत है तो principal contract between creditor and PD एक है secondary contract between surety and creditor which surety has guaranteed the creditor secondary contract between surety and creditor और एक पता है implied contract of indemnity implied contract of indemnity between implied contract of indemnity between surety and PD एक भाई है implied contract of indemnity है surety और PD की बीश में अगर surety को चुकाना पढ़ गया PD के default करते पर surety को चुकाना पढ़ गया तो PD जो है ना indemnify करेगा surety को PD will indemnify the surety purpose indemnity का क्या था तो save the indemnify from loss guarantee का purpose है security देना nature of liability indemnifier का liability primary है लेकिन contract of guarantee में surety का liability secondary surety का liability का है secondary PD का liability primary पिर टाइम ओफ लिएबिलिटी अरे यार indemnity में liability का पराईज होगा जब risk happen होगा लेकिन contract of guarantee में liability तो शूरू सही है minor contract of indemnity में पार्टी नहीं बन सकता लेकिन contract of guarantee में principal data जो है ना वो minor होता है तेके ना right to recover indemnify अगर चुका दिया indemnify को तो बस खतम बात वो किसी से recover नहीं करेगा लेकिन अगर contract of guarantee में surety चुकाया surety को चुकाना पड़ा क्रेटर को PD से recover करेगा contract of indemnity narrow है contract of guarantee broader क्यों contract of guarantee broader because उसके इंदर indemnity समया हुआ मक्कान से ठीक है यह चीज़ आ दखना surety का liability जो है ना runs core extensively with debt of PD यह लाइं जा दखना surety का liability runs core extensively with debt of PD इसका मतलब surety उसी amount के लिए level है जिस amount के लिए PD ला है अगर PD को माफ कर दिया predator का बड़ा दिल आ गया PD के उपर हा प्रेटर शादी कर लिया PD से और बला जा आप से तिरा liability माफ अच्छा तो मतलब हा वेगानी साधी में अब्दुल्ला दिवाना मैं liability निभाऊंगा तुमने लोन दिया PD को PD डिफॉल्ट किया तुमने शादी कर लिया PD से उसका लोन माफ और मैं चुका हो PD का डिफॉल्ट नहीं रहे बाबा मैं भी माफ तो अगर PD वेवाफ तो शौरेटी भी वेवाफ होता है मेरा अब जैसे PD लोन इंट्रेस उन्हों के लिए लाबल है तो शौरेटी को वेवाफ कर दिया गया तो शौरेटी भी वेवाफ हो जाएगा क्लियर है मतलब इस पीडी लिए वेव डॉफ तो शौरेटी इस अलसो डिशार लेकिन इसकी जाना अगर पीडी डिफॉल्ट करते है पीडी अगर डिफॉल्ट करते है प्रिंसिपल डेट डिफॉल्ट कर दिया शौरेटी वेवाफ नहीं किया पीडी को लेकिन शौरेटी क्या ऐसा हो सकता है सीधा क्रेडिटर के उपर और क्रेडिटर अगर जो है तुनो ना पीडी क्यों कि यह किदा शॉरेडी को सुपर देखाए तो इफ पीडी डिफॉल्स अंद यूडेट राइट क्रेटर सीधा शॉरेटी को पर केस कर सकता है विदाओ ट्रेटर कर सकता है चलो फिर आजा बटा डिशार्ज ऑफ शॉरेडी यहां से एक कोश्चन भाई कल आने वाला है यहां से एक कोश्चन जो है बेटा आपको मिलने वाला है चल यह जना फटा फटा फट लेट अस फिट अड काईश तुमको बेटा मेरे साथ बेटे रहने दो गंटा तुम मेरे को तुमारा लाइव बन जायेगा पूरगभा पौन्ट्राक्ट उम्हारे एंधर में समाधूंगा और पूरा का पूरे एनाई ऐग्स अदलो का दो बाहूबली चैप्टर कॉंट्राक्ट और नेकोशीबल इंस्वेंट को और एंसर है सर इंटेप्रेटेशन और स्टेटिवर जेनरल क्लॉस एक अरे यार वो तो मैंने अल्रेडी करवा ही रखा उसका लिंग में दे दूंगा जोटा जोटा चैप्टर है लेकिन तुमको मेरे साथ पूरा बैठे रहे इस सर अजाए कि श्षारिटी क्या पटे डिश्यार्ज हो जाएगा सूरो ना इसाज़ जारेटी ये जिसरों करके गरेंडी धिया तो पयाधतका केला इक सब्दे तेनियू गरिंटी में क्या होता है यह करेंडी जाए अब मैंने मान वेक्जमब्ल से मैं मैंटिमम इमाउंट बता दिया था 15000 रुपिया का मैं मैं शॉपकेपर को बोल ना बीकुषेु अब रूब अगर उदार में रहूल को बेचते जाओ उदार में बेचते जाओ रहूल को मैं लाइबल रहूं का ही कैँ अगर लेकिन 50 जा रुकर तो ऑविस बात है मैं खली 50 रुकर तो यह लाइबल ठीक है अब मालो से फर एक्जमबल कंटिनिनिंग गरेंटी मैं कब और जाओंगा कब मुपत ओंगा। जऴॉक कर दिया चौड and शौरव कर दिए खब जा बोल दिया जाया लेशा मनें शौरी लहा को안 printed को मूंbetल दिटा तो सॉंट के सब चलिए तो इनके सब高 gentleman गारंटी इन किस उप रिजाइगा डिस चाहता है अगर शॉरेटी मर गया मालो वारे वार शॉरेटी मरी गे शॉरेटी इस देट थैट दैन इन देट किस और वे से बतह है शॉरेटी ने जो कंटीनिग गरेंडी दिया था वो अट्योमेटिकल रिजोग हो मरने के पार, मरने का नोटिस नहीं देना होगग सब्सक्राइब को, जिस दिन मरा, Automatic Revocation, लेकिन अगेन उस जिंदर का लायबिलिटी, 42 जब तक मरा है, तब तक 30,000 का लायबिलिटी नहीं की दाऄिच, तो जो 30,000 का लायबिलिटी है, अगर मर जाता है ना अटमेंटिक रिवोकेशन लेकिन तिल दा डेट ऑफ शॉरेटी इस देट तिल देट ऑफ शॉरेटी इस देट जो भी लाइब लेड़ी पैदा हुआ है उतना एसेट्स लिगल एयर जो है ना इनहरिट किया हो मालो लीगल एयर को एसेट्स इखाली 20,000 रुपया मिला है शॉरेटी का तब 20,000 के लिटा है रहे हैं तो यह हो गए है शॉरेटी के डिश्यार्ज का पहला केस इन केस अफ कंटेनिव इंग गारेंटी अब हम लोग बात कर रहे हैं बाइदा कंड़क्ट ओफ दा क्रेडिटर तो यह बहुत इंपोर्टेंट है यह बहुत इंपोर्टेंट है इसके बाद सम्स करवाएंगे कल के पेपर में हो सकता है सम्स भी आ जाए हान सम्स वा दा कंड़ोतो क्रेटर देखो राइता कंड्र बेकंड़क्टर आप डर कंड़िटर ने साथ मिल और पीडी नरुं करके दिया चर्च है बहुत भारेंटी चाहिए था तरसिए जब ँंडे फॉऑ यह कर दिया अ करेणिटो आ मोहित भीया ने जो contract का guarantee दिया, वो contract का टमसें करडिशनी तुमने बदल दिया, वो भी मेरे से भी न पूछे, मैं discharge हो जाएगा, sorality क्या हो जाएगा, discharge हो जाएगा, ठीक है, अगर variance हो जा रहा है, without sorality is concerned, मालो मैंने say for example, एक employee को रखवाया था, और उसका मैंने performance का guarantee भी लिया था, ठीक है, उसका honesty performance का मैंने guarantee भी लिया था, तब Shorty क्या हो जाएगा Shorty क्या हो जाएगा डिश्चार्ज होगा बात में पता चला कि वो जो कैशियर था उसने चौरी किया है ठीक है कैशियर ने क्या किया है चौरी किया तो ध्यान से सुनने तीन महिना के बाद जितना भी चौरी हुआ उसके लिए शुरी टिलाइबल नहीं रहेगा लेकिन अगर पता चला कि वह शुरुत इन जो चोरी करता था पहला तीन महिना में जो चोरी हुआ जब सेलरी 50,000 था पर्स जब contents नहीं हुआ था पर्स ट्री olabilir मंस में जो चोरी हुआ उसके लिए शौरीटी लाइबल रहेगा 3 months के बाद जब contract vary हो गया उसके बाद का चोरी के लिए शौरीटी लाइबल नहीं रहेगा अख़द सर्थ यह हो गया variance वाला बाद फिर है default by the creditor default by the creditor also discharges the shortage default by creditor also discharges the shortage अब default by the creditor इसका एक बहुत famous example है आपना बंगलो रहुल से बनाओ यह तुमारा बंगलो यह तुमारा बंगलो जो एक साल के अदर कप्डीट कर दो था लेकिन इस contract में लिखावा था कि जो raw material है timber है वोड़ है जो भी raw material है वो creditor supply करें अब मालो say for example creditor नहीं default कर दिया creator जो एना time पर raw material supply नहीं किया तो एक साल के अंदर बंगलो बनेगा नहीं बनेगा तो शॉरेटे discharge हो गिया आप मेरे को नहीं बोल सकते कि आपने तो रहुल के लिए guarantee दिया रहे एक साल में बना देगा तो तुमने उसको raw material supply किया क्या नहीं किया ना तो creditor का default discharge is the storage discharge और PD discharge is the storage मैंने पहली आपको बता दिया अबदुल्ला दिवाना थोड़ी ना होगा वेगानी साधी में creditor ने loan दिया था PD को creditor ने loan दिया था PD को पीडी due date पर default कर दिया लेकिन creator उसको माफ कर दिया जा माफ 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 हम मोहित सर से वसुल लेगा भाई discharge सुनने अगर PD को कर दिया ना तो शौरेड़ी भी discharge हो जाएगा अच्छा ये भी मैंने आपको बता दिया कि creditors forbearance to sue creditors forbearance to sue PD does not discharge दिशार नहीं हूँ अगर creditor wave नहीं किया है पीडी का liability उसको स्यू नहीं कर रहा है कि वह मेरे को सीधा कर सकता है जी हां वो मेरे को सीधा कर सकता है हां वेरियेशन तो इससे तुमारे अग्रिमेंट के ऊपर कोई इंपक्त नहीं आना चाहिए क्रेडिटर्स एक्षन लेकिन यह एक चीछ याद ना अगर क्रेटर ऐसा कोई भी एक्षन लेता है यह लेता है। यह अध्बूद ऑसंद बिटा यह तो भयाना को लह है इंपोर्टेंट है हम लोग क्या पढ़ रहे हैं डिशार्ज ऑश्वरेटी दिशार्ज ऑश्वरेटी का तीन बड़ा बड़ा एडिंग था और उसके बहुत चोटा-चोटा सारा एडिंग था एक तो गरेंडी पढ़ त्रेटर फढ़ लिए चंडक्ट उक्रेडर में कोई विरियन सब्सक्रांट क्यों सब्सक्राइब कुछी अगर हो रहा तो एडिंग हैं तुम पीडिको शू नहीं कर रहे हो तो शूरेटीव दिशार्ज नीए में थास्द लेकिन तुम्हारा एक्षण अगर मेरे खिलाफ है तो मैं दिशार जीए ते इंवेलिडेशन और दोस्तों आ जाओ तो पढ़ेंगे कल के पीपर में बहीं आएक या घी और सभी कि यह चार्त कि तो सब्सक्राइब कि उक十 जांड बडाय सब्तेट्मेंट tea guarantee was obtained by miss statement मेरे से guarantee जो दिलवाया गिया है miss statement करके, facts को तोड मरोड करके मेरे सामने पेश किया, मेरे को जूड बोल करके इन लोग जो है na मेरे से guarantee दिलवाया या फिर guarantee obtained by concealment of facts, mis representation या नहीं statement, या concealment of facts या तो जूड बोला, या आदा सज बोला, ठीक है समझाए है ना या तो जूट बोल कर गे मिरे से केरिंडी दिलाया या आदा सज बोला, icny attachment मतलब सज छोपाया, miss statement मतलब जूट बोला, concealment effect मतलब आदा सज, क्यासे इसके इसको बार एक बहुत बढ़ी हा example है, बहुत बढ़ी हा, किस्टेडिकल एक्जाम में आएगा, मालो से for example, creditor, मालो एक bank है, bank manager, bank manager, राहुल को ले कर के आया, bank manager, राहुल को मेरे office में ले कर के आया, बोला, महुच सर, आप राहुल को जानते हैं, हम ला, हाँ, मेरा one of the favorite student है, bank manager, बोला, महुच सर, आप राहुल का performance का guarantee लेंगे, अगर हम इसको job में रखे तो, हम ला, हाँ, रख लो, बढ़ी हा लड़का है, तोरी ओरी नहीं करेगा, करेगा तो मैं दे दूँगा, बढ़ी हाल, मेरा लड़का है, बढ़ी हाँ, बैंक ने रख लिया, एक महीना बाद आया, बैंक का manager, बोला ये तो, राहुल तो छोड निकला, लगे एक लाइक रुपिया, बाद में पता चला, कि bank manager जो है न, जो एक महीना पहले मेरे पास आया था आधा सच बोला, bank manager पता है, राहुल को लेकर के आया था, आगे सी, तो तुमने मेरे से fact को छुपाया है, कि राहुल has already been caught stealing, यू एफ एड़न यू एफ कंसील दफाट राइबल अधर को शॉरेटी डिड नौट जो रहूल के पिता जी भी हो सकता है शॉरेटी बनने के लिए बोले थे ठीक है लेकिन वो जॉइन नहीं कि तो मैं भी लाइबल नहीं अधर को शॉरेटी जॉइन को शॉरेटी अगर से व शॉरेटी अगे चला यह बहुत बहुत बढ़ी है अरे यार शॉरेटी का राइट प्रिंस्पल डेटर के खिलाफ है इसका प्रॉबटी मैं कब जाकर लगा और बात हुआ था ना कि मेरे को जो भी नुक्सान हुआ है शॉरेटी ने रुपिया चुकाया है वह हम पीड़ी कर रहे मीशारीडिता च्कार है जो भी जी तरी को ऑपसक्राइब करना भीटी गींशा है पादária सारा सेक्यूरीटि बैंक तो नुसल मुद खेल से वृट्स पड़ो श्री कृष्णा आप लोग का मनोबल बड़ा रहा है स्वायम श्री कृष्णा सर दिसेंबर 21 में आपका ही मैराथॉन देखा था विदाउट स्टुडिंग फाइफ चैप्टर्स जस्तौ यूर मैराथॉन पूर दस तेम अच्छा पांच चैप्टर का पूरा मैराथॉन से कल लिया था और आई गाट 67 इन लॉट थैंक यू स्वामच तर थैंक यू थैंक यू यले एक्जंबल पड़ो हाँ यही आ रहा है तुम्हारे पेपर में पड़ो पड़ो जनाब पड़ो यही आ रहा है तुम्हारे पेपर को अन गाइज आप्सलूटली फास्ट पढ़ लिया चलो आओ ए बी सी आरदा कोश्यूरेटी इस तीन कोश्यूरेटी है बहुत द्यान से आँ ए बी सी आरदा कोश्यूरेटी है फर पीडी वेस डिफॉल्टेट ए बी सी तीन कोश्यूरेटी था पीडी ने डिफॉल्ट कर दिया नोग का एंड इट वस एग्रीड चाटिंग अली शुरुवात में एग्री हो गया था स्टाटिंग में कि मैक्सिमूम लिएबिलिटी ए बीसी का कितना रहेगा दो लाग दी का 3 लाग और सी का कितना पटाफट मेरे को बताओ प्रिंसिबल डेटा अगर 3 लाग का डिफॉल्ट किया है तीन कोश्यूरेटी है ए बी सी पीडी ने डिफॉल्ट कर दिया 3 लाग का तुम लोग को मेरे को बताना है यह जो 3 लाग है हम लोग किस रेशियो में बाटेंगे दोस्तों 2 इस टो 3 इस ट करके बताओ बताओ पहली बात हो गया था कि मैक्सिमम लियाबिलिटी ए बी सी का 2 लाग 3 लाग और 5 लाग रहेगा बीडे ने डिफॉल्ट कर दिया 3 लाग रुपिया बताओ यह 3 लाग रुपिया कैसे इन लोग भी अर करेगा यह बीस यह 3 लाग रुपिया ए बीसी कैसे भी अर करेगा तो इस टो 3 इस टू 5 में जो इनलों का मैक्सिमल लाबिलेटी का रेशियो है कि एकॉली भी अर करेगा भली एकजाम है भाई पॉजिटिविटी आएगा भाई एक लाइक तो बनता है एक लाइक तो बनता है और जो बच्चे 2 इस टू 3 इस टू 5 बोल रहें ऐसे 30 परसंट बच्चे है चलो वो 30 परसंट बच्चे गलत है 70% बच्चे सही है I am very happy equally होगा जब तक कोई ratio agree नहीं होता है ना जब तक कोई ratio आपस में agree नहीं होता है ना तो जो surety लोग है न को surety लोग equally liable रहता है equally liable up to their maximum legal liability they are equally liable up to their maximum legal liability तो इतीन लग जो नहीं अगर श्यलाक दो तब 222 तो अगर 7 लघ हो जाता तो कितना रहे टाइक टू पॉइंट आपके अग्र सब्सक्राइब करेगा नौ लाग तीनों में बाट तीन तीन लाग बड़े तो मैक्सिमुम दोई लाग करेगा तो नौ में से लेकिन साथ ये तो दस ही हो रहा है दो तीन पांच हाँ मरेगा क्रेदिटर मरेगा तीन कोशारीटी मैक्सिमुल लाइबिल्टी दो तीन पांच दस लग का लिए था अब अगर 11 लाइडिफॉल्ल हो कि हो गया तो ऊपको उसता बिए इसका मतलब प्रोवुजन देख लो All the Kzew Charities are jointly and severally liable. सारे के सारे जितने भी K platinum. All the K companies orities. All the companies orities are jointly and severally liable to pay an equal amount. All the companies that are jointly and severally liable to pay an equal amount. Equal amount के ले लाएबल है. That way to भोल रहे. K Administration equal amount के ले लाएबल है if PDE has defaulted. Unless there is a contrary contract. Aha, these people kept say contrary contract. No. So equally, these people going to be liable. Okay? But subject to their maximum legalippen. इन लोग एकवछी लीगल, एकवछी लीड़ रहेगा, लुटब एकवछी लीड़ल रहेगा, उल्लेजल वस पान्तपिक्टॉ बिज़ें ने बात करने वाले हैं। इस वस फवरिछीं अबाओवची इन गेरंटी, अब लोग बात करने वाले हैं, प्लेज का इंडिमिनिटी गरेंडी भी खदम बड़ा अब बारी है कॉंट्रेक्ट विजिंसी का आज अब ड़ा कॉंट्रेक्ट विजिंसी में आपका स्वागत है नया टॉपिक स्टार्ट हो रहा है दोस्तों हम लोग नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं और नया टॉपिक है कॉंट्रेक्ट विजिंस इसके बाद ब्रेक देंगे लगबग लगबग एक गंड़ा बीस मिनिट हो चुका है दस से पंदा मिनिट में एजेंसी कतम करेंगे उसके बाद आपको पंदा मिनिट का ब्रेक देंगे फिर नया एक्ट अपने सल्टाएंग ओके शलो जी शलो कॉंट्राक्ट ओफ एजेंसी मैं आपको बता दूँ एजेंट कौन होता है वो डिफाइन नहीं किया गया है चीक है यहां एजेंट को डिफाइन टॉट एजेंट को डिफाइन किया अपने लिए कुछ काम करने के लिए Agent means a person Agent means a person employed to do any act for another or represent another person in front of dealing with the fund To do an act for another Agent means a person appointed to do an act for another To do an act for another person or to represent another in front of dealing with the fund Latin maxim Quit facet per alien facet per se Quit facet per alien facet यहाँ ही से चालू हो रहा है यार Contractor of agency यही से चालू हो रहा है Focus करो Quit facet per alien facet per se Quit facet per alien facet per se इसका मतलब क्या होता है Quit facet per alien facet per se का मतलब होता है He who acts through an agent is acting himself He who acts through an agent is acting himself जो agent के through काम कर रहा है इसका मतलब हम लोगो खुदी काम कर तू test of agency आप मेरे agent तबाने जाएंगे जब आप मेरे को bind कर सकते हैं Contractor third party के साथ When you can bind me in the contract with the third party अच्छा या दखना principle जो रहेगा वो major and sound mind रहना चाहिए principle must be major and sound mind मेरा आपसे question है क्या एक बच्चा minor को तू major end बना सकते हो क्या पढ़बद बताओ Yes, यहनो में जवाब दो Can minor become an agent? Come on guys, yes, यहनो में जवाब दे दो Can minor become an agent? क्या है, एक minor agent बन सकता है आज तुम लोग यार एकदम खतरनाफ बोड़ में चौके चाके लगाए जाए रहो Can minor become an agent? एक minor agent बन सकता है Minor agent बन सकता है, प्रिंसिपल ली बन सकता तो यहां लिखा हो यह, agent में भी या minor But यहां रखना अगर वो ordinary course of business में minor ने act नहीं किया Normally agent liable रहता है To compensate the principle Agent is liable to compensate the principle If he has not acted in the ordinary course of business Or if he has failed to follow the insult But if that agent is a minor, he is not responsible To compensate the principle for any amount My agent, I have to pay 3,000,000 लाट Agent ने बदमासी से गाड़ी थाय लाट में बेज दिया 50,000 रूपया हम agents से recover कर सकते है Contract third party के साथ तो valid है My agent को बला था That भाई, यह माल तुम 3,00,000 बेजोगे Third party को Lेकिन agent ने थाय लाट में काड़ी बेज दिया Third party को Contract with third party valid है कॉंट्रेक्पि ठड़ बड़े लेगए। मैं 50 रुपया एजंट से ले सकता है। मैं 50 रुपया एजंट से ले सकता है। लेकिन अगर एजंट माइनर है, तब प्रिंसिबल का बास। मैं एजंट से 50 रुपया रिकावर नहीं कर सकता ह। clear है? extent of agents authority में आ जो extent of agents authority में आ जो दूस्थो प्लीस कम तो extent of agents authority भाई extent of agents authority का अगर बात करें extent of agents authority acts done by the agent in normal circumstances ठीक है acts done by the agent in normal circumstances अरे अगर agent ने normal circumstance में काम किया है ordinary course of business में काम किया है एजेंट ने normal circumstances में काम किया है ordinary course of business में काम किया प्रिंसिपल लाइबल रहेगा प्रिंसिपल लाइबल रहेगा अगर वो ordinary course of business के बाहर जा करके agent ordinary course of business के beyond काम कर रहे तब प्रिंसिपल लाइबल नहीं है अगर कुछ नुक्तान हुआ तो agent से हम लोग भरपाई लेंगे agent से competition लेंगे but if agent is acted in emergency अगर agent ने emergency में काम किया तब प्रिंसिपल लाइबल रहेगा even if any loss has been caused by agent because he acted in emergency बले agent ने emergency में काम किया ordinary course of business ordinary course of business के बाहर काम किया custom of trade के बाहर काम किया ordinary course of business के भी बाहर काम किया फिर भी कोई नुक्सान अगर हो गया तो हम agency recover नहीं कर सकेंगे अगर वो इमर्जन्सी थो देखो एजेंट ने क्या किया acts acts done in case of emergency का condition देख लो agent acted in emergency emergency क्या होता है मों मताएंगे पहले ये समझ लो outside the ordinary course of business and custom of trade outside the ordinary course of business and custom of trade emergency ये था commercial necessity था he acted to save the principle from commercial loss to save the principle from commercial loss it was a commercial necessity मेरे से बात कर ले था communication possible नहीं था communication was not possible and agent has acted in good faith like a man of ordinary prudence एक आम आदमी भी वैसे ही काम करता तब अगर loss हो भी गया तो principle liable रहेगा agent liable नहीं रहेगा मैंने agent को बुला था goods जाकर के मॉंबई जाकर रेके विचो कैलकड़से मॉंबई जाकर रेके goods बेचो आदा रास्ता में agent देखा की goods יודע है आदर्थ so agent नेक्या कियाँ वहीं पर आदरास्ता में goods जो आदा राम पर बेच दिया जुकि मॉंबई तक जाता तो तक पूरा बखाने सर, टाइपस ओफ एजिंसी में आ जाओ, टाइपस ओफ एजिंसी, come on guys, come to types of agency, पढ़ो यह लगा types of agency को, पढ़ो types of agency को, बखंत्र घुँ को, आपटारी, कि ढुबँाने सर, कि पढ़ो यह लगा यह-जिंसी, कि ढुबँएम्हाइपस पाननीका घ정त्र एंजिंसी. असका है SUS झाल झाल पढ़िए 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 जनाब पढ़िए अरे पढ़िए एक मिनिट झाल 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 हाजी पढ़ें क्या बात है क्या बात है दोस्तो टाइपस ऑजेंट एक्सप्रेस एजेंट हो सकता है इंप्लाइड एजेंट हो सकता है एक्सप्रेस एजेंट तो नाम से पता चल रहा है बाई एक्स्प्रेस वर्ड्स, ओरल और रिटन, एक्स्प्रेस वर्ड्स, ओरल या फिर रिटन के सर्गे, मैंने contract of agency create किया, so when contract of agency is created by the word, contract of agency, साफ-साफ words, हलफास के थ्रू, मैंने agency create किया, चाहे वो words जो है, वो oral था या written था, मैंने बोल दिया, भाई, तुम मेरे agent हो, इतना consideration भी valid रहता है, मतलब अगर हम agent को free में काम करवा हैं, वो भी contract of agency valid है, ठीक है, no consideration, no contract काई exception, so contract of agency without consideration भी valid रहेगा, express, यानि oral written भी हो सकता है, or implied, implied मतलब conduct of the parties, circumstances, ठीक है, ratification बता रहे है, पहले implied वाला देख लो, implied by the conduct of the parties, या फिर circumstances, circumstances, मैंने आपको example दे रहा है, husband and wife का, भाई, wife जो रहती है, wife is an implied agent of husband, या देना, अरे बाप, रे बाप, wife is an implied agent of husband का मतलब समय में आ रहे है, wife is an implied agent of husband, wife जो है, implied agent है, husband की, इसका मतलब, अगर wife agent है, agent तो level रहता नहीं है न, principle level रहता है, भाई, तो wife is an implied agent, दोस्टो, wife is an implied agent of husband, इसका मतलब, principle libel रहेगा, for the actions of the agent, principle जो है, वो level रहेगा, तो no, तो wife is an implied agent, अगर wife उधार में necessaries का समान खरीब लेती है, wife उधार में necessaries का समान खरीब लेती है, bill principle चुकाएगा, यानि husband चुकाएगा, husband libel रहेगा, if she buys on credit necessaries, then husband is libel, लेकिन इसका चार exception है, बटा, चार exception है, बच्चे बुल रहे हैं, याद है सर, मैं भाई थी, तर इस example में, बिलकुल, इसमें चार exception है, बच जाएगा, husband बच जाएगा, मतलब normally wife अगर उधार में necessaries खरीदेगी, तो husband चुकाएगा, wife अगर जाकर के उधार में necessaries खरीद ली, तो wife agent है, bill तो principle यानि husband चुकाएगा, बच चार exception case है, जब husband libel नहीं रहेगा, वो चार exception case क्या है, कोट में साबित करना पड़ेगा, कि husband ने wife को पहले ही बना कर दिया था, not to pledge the credit, मतलब उधार में माल मत खरीदो, या फिर husband ने दुकांदार को बना कर दिया था, इसको उधार में माल मत बेचना, तुम उधार में माल खरीदा मत पतनी, या फिर मैंने दुकांदार को बोल गया था, कि भाई, उधार में माल मत बेच, या husband ने अल्रड़ी वो आटिकल wife को ला दिया था, या आटिकल वो खरीदी न, या person with a third party, a person has entered a transaction with a third party without my authority, मेरे बिना permission के मेरे भियाख पर उसने transaction कर लिया third party के साथ, either I can own और disown सब्सक्राइब, मेरे बिना permission के तुमने अगर transaction के third party के साथ, या तो मैं own कर सकता हूँ या disown कर सकता हूँ, अगर मैंने own कर लिया, अगर मैंने own किया, इसको ratification रहा हूँ, झाल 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 इंप्लाइड भी हो सकता है मेरे सामने मानलों से मेरा रुपिया किसी को लोन दे दिया एक इंसान जिसके पास मैंने अपना रुपिया रखवा रखा था उसने लोन दे दिया मेरे से बिना पूछ है मैंने सामने वाला से इंट्रेस्ट वसुलना चलू कर दिया तो यह हो गया transaction करना बढ़ेगा part transaction cannot be ratified R या पार या तो full transaction होगा या no transaction full transaction has to be ratified ठीक है अगर वो बंदा जो loan दिया था 8% पर दिया था हम बोलेंगे 10% पर पर करना है नहीं full transaction has to be ratified part of the transaction cannot be ratified full knowledge is required मतलब जिस बंदा का मैं act को ratify कर रहा अगर उसने fact conceal किया है fact को conceal किया तो ratification invalid हो जाएगा full knowledge यह या दखने का तरीका full transaction can be ratified and full knowledge is required for it only legal can be ratified illegal काम का ratification नहीं हो सकता and it cannot injure third party's interest third party का interest tamper नहीं हो सकता ratification communicate करना पड़ेगा within reasonable time so what are the seven essential conditions of ratification अगर exam में आता है seven essential conditions of ratification बादा दो मेरे को बताओ ratification express भी हो सकता है इंप्लाइड भी हो सकता है दो पॉइंट फूल से full transaction must be ratified full knowledge चाहिएगा ratification के लिए खाली legal act का ratification हो सकता है illegal act का ratification and ratification cannot injure third party's interest and ratification must be communicated within reasonable time अहाँ आ जाओ सब एजेंट और सब्स्टिट्यूटेड एजेंट में पेश किया जा रहा है बिटा सब एजेंट and substituted एजेंट पेश है सब एजेंट and substituted agent का concept पेश किया जा रहे बिटा सब एजेंट and substituted agent का concept पहले सब एजेंट धुआ धार revision चल रहा है यह revision तुम 2x में नहीं देख सकते मैं अल्ड़ी 3x में पढ़ा रहा हूँ मजा रहे कि नहीं आ रहे है एक बद चैट बॉक्स में लिप दो और like बटन भी दबा दो चैनल सब्सक्राइब करके बेल एकन भी दबा दो क्योंकि आज रात को भी मैं आउंगा कल भी आउंगा परसो भी आउंगा तुमको नोडिफिकेशन तभी मिलेगा जब चैनल सब्सक्राइब देख कर दो कर दो कर दो कर दो बड़े आगे पड़ा तुमने सब एजेंट इज़ा अगे जज़ाविकास गजा विकाश। सब आजेंट नोट अपना काम करवाने के लिया अपना काम करवाने के लिए उसमें और एक ल以前 रख लिया और टीजर्स ऐन गएजिर्ट गएज कीज़न 14 घण उगम ऐजन आज अजयन ऑ गएजंट में पहले से contrary contract था which allowed the appointment of subagent या फिर custom of trade है हमारे industry का custom है तो होगा या फिर it was emergency agent acted in case of emergency मालो agent का रस्ते में तबद कराब हो गया था agent का रस्ते में तबद कराब हो गया था इसलिए उसने एक staff पॉइंट किया goods मुंभी में ले जाकर किपेशने के लिए में आपउइंट का रस्तार जब देर वोग्राइजेड चाई नर्मले सविए नीं कर सकते हैं लेकिन तीन exceptional cases में आप appoint कर सकते हैं बढ़ा वो तीन exception cases क्या क्या है जब there was a contrary contract when there was a contrary contract between principal agent या फिर sub agent appointed in emergency, sub agent was appointed in case of emergency या फिर sub agent was appointed as per the custom of trade या तो contrary contract था principal agent के भीश में which allowed agent to appoint sub agent या फिर sub agent was appointed in case of emergency या फिर as per the custom of trade मक्षन है सर सब्स्टिटीटेड ही डियंट में आ जो सब्स्टिटीटेड एजेंट में आ ज़ो दूस्तो अ कि विम में आ पको पता दूँ चनाब suppressed that एजेंट, although appointed by agent, works under the control and supervision of the principal. Principal ने बोला, यार मेरे को तेरे जैसे एक और आदमी खोनद करके देना, अबे agent मेरे को तेरे जैसे एक और आदमी खोनद करके देना, या मेरे को एक फलाना आदमी चाहिए इस काम के लिए. तो एजेंट ढूंड करके लाया, मेरे बोलने पर, प्रिंसिपल के बोलने पर, वो प्रिंसिपल के अंडर काम करेगा, भली एजेंट ढूंड करके ला रहा है, but he will work under the supervision of प्रिंसिपल, उसको बोलते है सबस्टूट एजेंट, सबस्टूट एजेंट का अपॉंटमेंट लाएगा, लेकिन अगर जो मेरा पहला एजेंट उसने, रिजनेबल स्किल एजेंट के नहीं लगाया और ऐसी रास्ते से किसी फ्रॉड या भिकारी को पकड़ करके ले आया, ठीक है, उसने बिना रिजनेबल स्किल एजेंट का अपॉंटमेंट किया, तब वो फॉस्ट क्या होता है? He is an agent appointed by another agent of the principal by principal's authority. He will work under control and supervision of principal. He is the point that is lawful and for his action principal liable रहेगा and not that agent who appointed. लेकिन if agent appointed substitute agent without due skill and care then for the actions of substituted agent principal can hold appointing agent liable. तुमने बिना reasonable skill and care लगा है राष्टे से किसी को भी उठा करके बिना substitute agent बना दिया, तब वो first agent level रहेगा. मक्कन सर. ये differences एक बार खुद से read करो तो sub agent और substituted agent का. Come on, come on, come on, come on. ये differences एक बार खुद से read करो sub agent और substituted agent का. सामने तुमारे, तब तक मैं तुमारा chat देख लेता हूँ, कोई इकत तो नहीं आ रहा है ना. ये differences एक बार रीट करो. सब agent और substituted agent का. पढ़ने का acting मत करो, मैं देख लेता हूँ, सच में पढ़ो, सच में पढ़ो. एक्ट्रू. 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 कि सुरिया रोई तो रेफर कर लो पीवाई क्यूंग नेगो लगबग डेड़ घंटा चलेगा पूरा अच्छे से रिवाइस करा देंगे डेड़ घंटा में कि अग्रवब इस ऊज़िए और रेस्ट आप में लाइब इडिया पेंड्र उबाइल अप्सिश्विए जैस बाविया भाविया अच्छ मों सब्सक्राइब आप्स अबूंग न सब्सक्राइब कर लिए आपके विडियो से कोई दिकत नहीं बहुत बड़ी आए बात है प्रेजेंटेशन पेपर प्रेजेंटेशन कैसे करना है प्रेजेंटेशन मैंने अल्यडी डिसकस करका है उसका वीडियो जो है ना लिंक मैं आपको कमेंट बॉक्स में पिन कर तो उसको तुम 2X के स्पीड में चला करके देख लो कि आखिर 86 मार्ट उसका आया तो क्या करना था अब टेलिग्राम गर्प को जोईन कर लेना मैं सारा लिंक वहां पर देऊं टेलिग्राम लिंक अरे सी एंटर का टेलिग्राम गरूप का लेंग जहांपर बचेक दूसरी का डौट्स हो गरा सब्कूं करते रहते हैं मेरे guidance में link pin किया हुआ है कारो तुमको company law में नहीं पढ़ करके जाना है वो company audit में पढ़ना कारो और कारो का already मैंने पूरा regular batch कारो 2020 अब applicable है पूरा regular batch अलड़ी जो है ले रखते है पूल प्रोविजन किसी को याद नहीं रहेगा चिंता मत करो जो social नाम फूल प्रोविजन लिकर कहेंगे घंटा पॉसिबल ही नहीं है प्रैंक वान को भी याद नहीं रहता तुम्हारा प्रोविजन समझा हुआ है तुम अपने language में लिख सकते हो और आम से लिखो अपने language में iOS से कितना माक का आता है पांसे दस नमबर का पांसे आठ नमबर पकड़ लो जनल क्लॉज और iOS पांसे आठ नमबर कोई guarantee नहीं भाई लो मैं एक तुम्हारे लिए बहुत जवर्दस चीश्पीन कर दे रहा हूँ टेलिग्राम री लोड बता रहा है सीधा टेलिग्राम में जाओ न वहाँ पर MEPLCA इंटर लिखो टेलिग्राम ग्रूप मिल जाएगा MEPLCA इंटर क्या लिखोगे MEPLCA इंटर क्या बहुत जवर्दस लिंक में तुमारे कर दे रहा है कि यह सब लिंग जो है ना फटा फट चौट करके दो बस वान मिनिट तब तक मैंने तुमको पढ़ने दे रख था कि 86 माक्स वाला जो पेपर था वो मैंने अल्लेड़ी को लिंक शेयर कर दिया कि अ अभाक है चलो मॉडरेटर शॉट करके दे रहा है तब तक यह डिफ्रेंस इस क्लियर है ना सब एजेंट और सबसुरूर इजेंट का सब एजेंट कौन अपॉइंट करता वाई एजेंट है अप उन्टेट वाई ए एजेंट और सबसुरूर इजेंट के बेख्लेंट क्या है एजेंट है टो वार करेड़ के सब एजेंट का आलापउन्ट लेकिन लेकर और अगर सब एजेंट का आ Beim दो एशन के इसंट के तब तो एजेंट की तरह ही हो गया अगर अगर श्थ ने बहुत ने किस ने तो एजन ने किया ना तो एजन इस लाइबल तो थर्ड पार्टी नहीं सब्सक्राइब और सब्सक्राइब क्या हम लोग कॉंट्रेक्ट ऑफ एजेंसी को रिवोक कर सकते हैं यह अगर मालों मैंने एजेंट को बोला कि वाई बस ब्रेक आने माले बैटा रिवोकेशन और गॉंट्रक्ट विजिए रहो झाल झाल झालों मैंने पॉंट्रेक्ट विवोकेशन और सकते हैं यह अबरा मैंने एजेंसी को रिवोकेशन orны पॉंट्राइब शोगने यह झालों मैंने विजिए शोगने झालों मैंने इनाता हैं उन्यां यह चोंगशना शूज्ण झाल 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 हलो ऑल परफेक्ट कहां से चुटा भाई कहां से चुटा रिवोकेशन से क्या रिवोकेशन से क्या भाई एजएंसि कप रिवोक हो सकता है? जब प्रिशापल खुद कांट्रैक कैंसिल कर दिया? या प्रिशापल या फिर एजएंट में दोनों में कोई भी मर गया या लूनेटिक और यार्ष अप्रिंसाब्क साव को अगया इंपॉर्टेंट नोट मैं आलो थो हम लोग जैंयों कर सकता और अजिंसी रिवॉक नहीं होगा टर्मिनेट नहीं होगा प्रिंसिपल मर जाए- हो जाए फिर भी contract of agency revoke नहीं होगा अगर agent had an interest in the subject matter of the contract agent himself had an interest in the subject matter of the contract तो फिर principle मर भी जाए lunatic भी हो जाए या principle खुद से रिवोक करना चाहे नहीं कर सकता रिवोक agency का contract revoke नहीं होगा principle के बोलने पर या उसके बंदने पर या अगर agent का subject matter में interest था कैसे इंट्रेसर मालो से for example मेरे को अपने creator को रुपया चुका रहा था तो creator बहुत pressure लगा रहा था यार की रुपया चुका ओ नहीं तो आ रहा है जो गोड़्स हम हम ले जाएंगे हम लेक्alth कर यह बेश टे गुड़ बेच करके अपना पैसा हुआ यह गूड़ करक के अपना पैसा चुका दो क्रेडिटर का वो खुदी एजेंट है और उसका इस गूर्ड में इंट्रेस्ट है क्योंकि यह बेज करके वो अपने आपको यह चुपा है मक्तन सर्थ दियूटी सॉफ एन एजेंट में आजाओ दियूटी सॉफ एन एजेंट में आजाओ क्या हुआ है यॉटी सॉफ एन ए यॉटी सॉफ एन प्रणो टियूटी सॉफ एजेंट पढ़िए फटाफट पढ़िए एक मिनिट देरें झाले कि युर्टा ओड़िए एक मिनिट रहें कि एक मिनि थाफ़िए एक मिनिट देरें उन्याओ आपपता। झाल झाल आपका स्वागत है बताओ भाई duties of an agent क्या होगा अरे agent का duty है बड़ा सिंपल था यार तू कंड़क्ट बिजनेस एस पर प्रिंसिपल का ओर प्रिंसिपल का डिरेक्टन तिल केर लगाएगा प्रॉपर अकाउंट देगा एजेंट अगर प्रॉपर अकाउंट नहीं दिया तो एजेंट लाइबल रहेगा आनन्द प्रसाद वर्सिस द्वार का नाथ प्रिंसिपल को वापस करेगा प्रॉफर वात कर वहीं तुन स्टाफ और इंड़ें कर सकता है सकता है पैसा को ρेटेन कर सकता है ठीक है एकसेस लें ओ October Golden तोम इं मिलेगा तो प्रिंसिपल का जो पैसा पूसकी पास ऊसको रिटेनिया प्रिंसिपल का प्रॉपटी जो है एजेंट कर सकता है it कर सकता है एजेंट को अगर कोई नुक्सान हो इसको अगया तो तो कोई जान नहीं है पिर एजन का लैविलिटी थर्ड पाटी को तभी है जब एजन ने फ्रॉड वगरा किया है इसका पीवाई क्यूस मैंने अलड़ी करवा रख है उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा पक्का से करके जाना पीवाई की ठीक है ना प्रीवियस येर कोश कोशन्स रिपीट होते हैं कि 90 परसंट कोशन्स रिपीट होते हैं बहुत बढ़ी आसे मैंने पीवाई की उसकर वाई रख है तो दोस्तों जैसा मैंने आपको वदा किया था कि मैं आपके साथ 2 घंटा लाइव बैट करके आपको एक किक दे दूंगा पूरा बेल्मेंट प् एक्जॉस्टिवली किये हैं खाली हेडिन नहीं पड़े अंदर का पूरा प्रोविजनस आपको समता है पूरा का पूरा का पूरा कॉंट्राक्ट है तो घंटा के अंदर वंडर्फुल रिविजन हो गया अब दोस्तों आपको लेना है बेटा कितना मिनेट का ब्रेक चाहि मानरें देदेरें लोस्तों आपको on a a- गा- गया लुआपरNow कि तूरा कितना मिनेटा का इंदर वे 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 आपको समय समय सबस्तों मैंने पिन कर दी है सारे इंपोर्टन लिंक्स कमेंट बॉक्स में भी मैं डाल दूंगा नोट्स होगर आपको टेलिग्राम ग्रूप में मिल जाएगा मेरे मैं आज रात को फिर से मिलूंगा मैं आज रात को फिर से मिलूंगा दोस्तो तुम लोगा डाउट्स वागर सॉल्फ करने कोई भी दिक्कत आ रहा है क्या दिक्कत है वो सब सॉल्फ करने मीडेट ट्वल्फटी पंद्रा से बीस मिनिट कब रेक लो सारे बारा बजे डॉट मिलते हैं सारे बारा बजे डॉट पंद्रा से मैं आफ कर दूंगा क्यों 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 कि चैट अब करने का समय नहीं है तुमारे एक्जाम है परसो तो चैट जो है वो आफ कर दिया जाएगा दोस्तों क्या बोल दी पब्लिक है ना चैट आफ कर दे रहे हैं राइट है ट्वेल ठटी से अपने मिलेंगे क्या है ना अगर यूटूप लाइफ चल रहा है ना तो उसका अलग माहोल रहता है तो मैं क्या करूंगा 12.30 से मैंने आपके लिए अल्रेड़ी एना एक जो है ना रिकॉर्ड कर लिया है ठीक है अगर आपको अदलों मैराथों से देखना आप वहां से देख सकते हो बड़ अगर लाइफ चल रहा है ना तो उसका एक अलग फील रहता है तो 12.30 से 2 पीम डेढ़ घंटा सारे बारा clause act भी खतम कर देंगे सर आपने तो बला था 2 घंटा आप live आएंगे मैंने अपना वादा पूरा कर दिया है दो घंटा से ज़्यादा मैं तुम्हारा बारी यह सारे बारा बजे मिलने का सारे बारा से दो एनाई एक्ट का wonderful revision पूरा का पूरा IC AI का study mat cover किया जाएगा एग भी latest मतलब amendments के साथ और जो portion delete है वो आप नहीं पढ़ाएंगे तो make sure कि आप सारे 12 बज़े YouTube live आ जा रहे हैं लेकिन मैं उसको premiere कर रहा हूँ था ठीक है मतलब आप live देखेंगे बड़ मेरा वो recorded class है ठीक है तो सारे 12 बज़े से लेकर के 2 बज़े तक बिस बत करना डेड़ घंटा में पूरा एनाई एक को ठोक पीड़ देना और फिर दो से तीन हम लोग पढ़ेंगे interpretation of statute और तीन से चार पढ़ेंगे general clause act और फिर रात में दस बज़े रात में दस बज़े मैं live आँँगा आपके साथ तो टेक यॉर डाउट्स एंड गाइड यू फ़र्द फंद्रा मिनिट के लिए चीक है तो इस तरीके से अपने प्लान कर रहे हैं चलो ब्रेक ले लो ब्रेक ले लो ब्रेक ले लो जाओ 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 ब्रेक लो तो नह जाओ, अल राराक, नह जाओे लो ब्रेक लिए अगो जिस ह यॉ झाल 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 करके जो यह नहीद पिला देंगे आपको पूरा एक्दम आमरस आपको पिला देंगे चलो start करते हैं The lecture is going to be in the mix of Hindi and English both so that I can cater all over India students okay so it is going to be in mix of Hindi and English both okay so everything is perfect बच्चे बोल रहे हैं सेर आठ नहीं 9 क्लास था हाँ भई सौरी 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 9 क्लास था ठीक है चलो start करते हैं start करते हैं so negotiable instrument act boys and girls let us in it negotiable instrument act 1881 negotiable instrument act 1881 में सबसे पहले आपको जानने कमन करता होगा कि आखिरे negotiable instrument क्या होता है what do you mean by negotiable instrument what is the meaning of negotiable instrument मैं आपको बता दूं negotiable instrument जो है na act has completely failed to define what is a negotiable instrument according to section 30 negotiable instrument negotiable instrument में उन्होंना खाली बता है तीन प्रकार के negotiable instrument होते है promissory note, will of action and check promissory note, will of action and check ठीक है so the act fails to define negotiable instrument three types of NIE are there promissory note, will of action and check promissory note, will of action and check का sections के है section 4, 5, 6 respectively section 4, 5, 6 respectively okay, section 4, 5 and 6 respectively अब तो अगर act ने NIE को ठीक से define नहीं किया तो फिर किस ने किया negotiable instrument का definition तो चाहिए बिल्कुल, negotiable instrument का definition तो चाहिए बता तो negotiable instrument को define किया गया है by justice willis jay by justice willis jay so negotiable instrument has been defined as per justice willis jay according to justice willis jay according to justice willis jay negotiable instrument के तो चाहिए बताए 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 ब without any conspiracy, without any fraud, takes in good faith and for value, for value means by giving consideration, he will get the ownership of negotiable instrument. Notwithstanding any defect of title in the person, notwithstanding any defect of title in the person from whom he took it. Notwithstanding any defect of title, notwithstanding any defect of title, irrespective of any defect of title in the person from whom he took it. Notwithstanding any defect of title in the person from whom he took it. भली सामने वाला चोर है लेकिन अगर आप negotiable instrument उस चोर से ले रहे हैं चोर ने आपको negotiable instrument दिया है चोर ने आपको negotiable instrument दिया है फिर भी आपको उस negotiable instrument का ownership transfer हो जाएगा अगर आपने good faith मिली आपको नहीं बता था कि so negotiable instrument means an instrument the property मतलब ownership in which is acquired by anyone who takes it in bona fide यानि good faith and for value यानि consideration not concerning any defect of title in the person from home he took it example a as a negotiable instrument a के पास एक negotiable instrument था b ने उसको चुरा लिया b ने चोरी कर लिया क्या b को ownership मिलेगा नहीं नहीं क्यों b को ownership क्यों नहीं मिलेगा अरे उसने value थोड़ी ना दिया और उसने good faith में थोड़ी ना act किया so no लेकिन मालनों b जो चोरी का लिया ना negotiable instrument b चोर है लेकिन b अब जो चोर है वो transfer कर देता है negotiable instrument c को in good faith और c ने उसको value भी दिया consideration भी दिया तो क्या c को ownership transfer हो जाएगा yes अब आजाब promissory note बिटा क्या होते है फड़ा फड़ा आजाओ बिटा promissory note below exchange and check boss and girls let us edit promissory note below exchange and check promissory note का section number बताओ promissory note का section number 4 है below exchange का section number 5 है check section number 6 है section 456 promissory note promissory note according to section number 4 क्या होते है बड़ा it's an instrument in writing promissory note means an instrument in writing, oral promissory note can never be made, it has to be in writing, so promissory note means an instrument in writing containing an unconditional undertaking, containing an unconditional undertaking, undertaking means promise, signed by the maker, it should be signed by the maker, to pay certain sum of money, to pay certain sum of money, to a certain person or to the, to a certain person, or to his order, or to the bearer of the instrument, only to a certain person, or to his order, or to the bearer of the instrument, so promissory note section 4 में मैंने क्या-क्या feature बताया, it's an instrument in writing, yes sir, ये writing में होता है, other than bank note or currency note, other than bank note or currency note, मतलब currency note, देखा जाए तो जो currency note होता है बेटा, अरे कभी तो currency note देखा होगे, बेशर्भ हो, नहीं सराब दे दीजे, currency note में तुम देखोगे, currency note भी तो सारा feature satisfy करता है, promissory note का, उसमें भी unconditional undertaking रहता है, लिखा रहता है, कभी फाल्टो टाइम में अगर देखा हो currency note में, I promise to pay bearer, sum of rupees 2000, I promise to pay bear, तो उसमें भी तो unconditional undertaking रहता है, sign by the maker, बिल्कुल, governor of RBI, sign करता है, sign by the maker, certain sum of money है, बिल्कुल, जो currency note रहता है, उसमें भी तो भाई, लिखा रहता है, I promise to pay bear, sum of rupees 2000, बिल्कुल भाई, certain sum of money है, to a certain person or to the order, बिल्कुल, भाई, currency note जो है, वो bearer को pay बल रहता है, है ना, लिखा रहता है, I promise to pay a sum of rupees 2000, to the bearer of the instrument, है ना, तो currency note भी तो सारा feature satisfy करता है, क्या currency note सारा feature satisfy करता है, हाँ, satisfy करता है, सारा feature promising note का, but is it a promissory note, no, it's not a promissory note, because, definition में लिख दिया गया, other than bank note currency note, promissory note in this is an instrument, other than bank note or currency note, which contains an unconditional undertaking any promise, signed by the maker, to pay a certain sum of money, only to a certain person or to his order or to the bearer of the instrument, can oral promissory note be held valid, ना, बाबा, ना, invalid, oral promissory note is invalid, ठीक है, यह अला देखो, question में तू देखो, a promises to pay b in writing 5000 and other sum due, अगर मैं आपको promise कर रहा हूँ, मैं आपको 5000 रुपिया दूंगा and other sum due, यह valid है कि invalid है, and there is invalid, क्यों invalid है बोलो तो, 5000 and other sum due, तो other sum due, तो मेंचन नहीं है ना, तो यह invalid है, क्यों invalid है सर्ण में आगिया, यह सर्ण में आगिया, because amount payable must be certain, यह other sum due, uncertain है, a promises to pay 5000 to be in writing, if c dies, sign वगरा भी है, if c dies, मैं बता दू, बहुत सारे लोगों को लगता है, बहुत सारे महनुभाव लोग को लगता है, कि यह invalid है, क्योंकि यहाँ पर आगिया, if c dies, मैं बता दू, यह valid है, यह valid है, सर लेकिन आप तो बोलेते, सर, unconditional undertaking होना चाहिए, यहाँ अवे भी unconditional promise ही है, यह unconditional माना जाएगा, क्योंकि c का मरना कभी ना कभी तहय है, any event which is bound to happen, is regarded as unconditional, valid, unconditional means any event which is bound to happen sooner or later, तो यह valid है, लेकिन अगर यही बोला जाता, कि मैं आपको 5000 जो है promise कर रहा हूँ, दूंगा, if c dies, leaving enough sum of money, देखो, यहाँ तक ठीक था, if c dies, यह तो होना निश्चित है, but c dies, leaving enough sum of money, c मरेगा, यह पका है, पैसा चोड़ करके मरेगा, c यह पका नहीं है, तो यह invalid हो जाएगा, मैं आपको बता दू, promissory note जो है न, देखो, definition में भली लिखा हूँ है, payable to certain person or to the order or to the bearer, but promissory note जो है न, वो actual में bearer को payable नहीं हो सकता, certain person or to the order रहेगा, promissory note can never be made payable to bearer, it has to mention, it has to be payable to a certain person or to his order, it cannot be made payable to bearer, वाहाँ पर लिखा हूँ है कि promissory note can't be made payable to bearer, तो यह objective के लिए सकता है, ध्यान में रखना, promissory note can't be payable to bearer, यह रखना, promissory note जो है न, वो bearer को payable नहीं हो सकता, it has to be payable to a certain person or to the order, so this was everything about promissory note, तालिया दोस्तों, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, लग रहा ना एकदम तोफ वाला revision, speed पकड़ लेंगे, आप खाली जुडे रहो, अचनक से speed पकड़ लेंगे, जब flow आ जाएगा, और कोई stunt करने नहीं आयो, ठीक है, मेरे को पता है, तुमको self-study करवाने, तुमको revision करवाने, तो यह revision अगर कर लोगे ना, तो तुम्हारा self-study में, अगर तुम्हारा मालो से, for example, 10 गंटा लगना है, जो काम करने में हो, 2 गंटा लगेगा, मतलब तुम्हारा 80% efforts कम हो जाएगा, 80% time save हो जाएगा, if you watch this marathon, promissory note is done, bill of exchange, section number 5, bill of exchange, section number 5, pose and bills, bill of exchange, section number 5, bill of exchange भी क्या रहता है, bill of exchange is also an instrument in writing, yes, bill of exchange is also an instrument in writing, बिलकुल यह एक instrument in writing है, containing and unconditional, यहाँ पर क्या है न, promissory note में undertaking धा, यहाँ पर क्या है, order है, so, bill of exchange is an instrument in writing, containing and unconditional order, signed by the maker, signed by the maker, directing a certain person, यहाँ पर, जो maker है न, वो sign कर रहा है, डिरेक्ट कर रहा है, कि सामनेल हमेरे को पैसा देगा, directing a certain person, so, drawer, signed by the maker मतलब सब्सक्राइब, drawer of the bill जो है न, drawer, माल अगर हम goods बेचे है, अगर हम माल बेचे हैं आपको, अगर हम आपको माल बेचे हैं, तो हम न, bill draw करेंगे आपके उपर, और हम आपको order करेंगे, चल पैसा दे, so, signed by the maker, यहाँ न, यहाँ रहा है, directing the certain person, directing a certain person to pay, by certain sum of money, to a certain person, or to his order, or to the bearer, तो क्या main फर्क है, पेटा, promissory note नोट और below exchange में, फटा फट देखलो, promissory note का section number, concept of 4 है, below exchange का section number, concept of 5 है, promissory note section number 4 है, और below exchange section number 5, promissory note में यार, यह तो बच्चा बच्चा जानता है, पहला दो difference, तो बच्चा बच्चा लिख सखेगा, प्रोमिसरी नोट में जो मेकर है न जो बना रहा है वो पे करेगा वो पेर है लेकिन बिल अभी आपको क्या बताया अगर मैंने आपको माल बेचा है मैंने गुड्स बेचा है तो मैं थोड़ी ना पे करूंगा यार मैं तो तेरे से रुपया पाएगा मैंने माल बेचा है I have sold you the goods man I am having receivables from you I have sold you the goods so seller is going to draw the bill for seller is going to draw the bill to salary to maker है न तो वो तो पेई है उसको तो रुपया मिलेगा तो हमें आगिया सर प्रोमिसर नोट में जो बनाता है वो चुकाता है maker is a payer but bill option में maker is a payee यहां दो ही पाड़ी है maker and pay ठीक है न लेकिन यहां पर तीन पाड़ी है maker जो drawer है और फिर पेई भी अगर हम इंडॉर्स करते हैं तो कोई और पेई भी हो सकता है clear है sir liability जो maker का है न बिटर liability of the maker promissory note के case में जो maker है वही payer है अरे maker ही तो पेयर है तो उसका liability primary है and unconditional लेकिन यहां पर क्या है बिटाल bill of exchange के case में drawer का जो liability है में बिट है जो और आि उसका liability secondary and am बिल कहा है ज़र किन मलनों वहान्न पर बिल किया न इंडॉर्स कर दिया मैंने ही बिल जो और उनलों इं इंडॉर्स कर दिया मेंग के साथ इसकांट करा लिए है creator को endorse कर दिया तो सोचो तो अगर सामने अला ड्रॉई future में बिल को maturity date पर dishonor कर देता है तब तो यार ड्रॉईर का liability आ जाएगा ना अगर future में ड्रॉई dishonor करता है तभी मेरा liability आएगा अगर मैंने bill discount कर आया था या endorse किया था तो मेरा liability जो है ना secondary and conditional है क्लियर है सर मक्षन एक दम फिर आज़ो पिटा चेक section number six section number six check अरे इतने सारे बच्चे वीडियो देख रहे है like बटन दबना भूल गए तो like बटन दबा दिजेगा जिन्नोंने अभी तक like बटन नहीं दबाया असान फरमश मत बनो like बटन दबाओ positivity फैलाओ positive energy आने दो let the law of attraction work तो promise note हो गया below of exchange हो गया अब बरिये check का check का section number six according to section six check means a bill of exchange check means a bill of exchange check means a bill of check तो एक प्रकार का bill of exchange ली है with two main differences drawn on a specified banker check is drawn on a specified banker and payable on demand bill of exchange is payable on maturity but check is payable on demand so check means a bill of exchange which is drawn on a specified banker and payable on demand and it includes electronic image of truncated check and check in electronic form so check section number six means a boe drawn on specified banker and payable on demand and includes electronic image of truncated check and check in electronic form now main differences का boe or check के अंदर देख लो सबसे पहले तो हापको बता है boe section five check section six boe is payable on पहले boe का पुरा देख लो boe का payable on क्या रहता है boe तो bill तो payable on maturity होगा and it is drawn on anyone but check है check is payable on demand and drawn on specified banker अच्छा bill में दो चीज़ होता है क्या दो चीज़ होता बता हो sir bill में ना तीन दिन का grace day मिलता है और sir bill में ना revenue stamp लगाना पड़ता है लेकिन check में तीन दिन का grace date नहीं होता कोई revenue stamp भी नहीं लगता अब दो चीज़ ऐसा है जो boe में नहीं होता लेकिन check में होता है stop payment and crossing boe में stop payment and crossing नहीं होता है लेकिन check में आप stop payment करा सकते हैं and crossing of check भी होता है clear है sir sir check के definition में दो शब्द आए थे electronic check and truncated check तो electronic check मतलब तो बहुत clear है यार check which is made using digital signature check which is made using digital signature online होता है electronic check check made using digital signature online उसको अपने बोलते है electronic check ठीक है और truncated check क्या होता है truncated check कुछ नहीं है जो check फार दिया जाता है destroy कर दिया जाता है during clearing ठीक है जो भी एक दूसरे समझो bank लोग एक दूसरे से अपना clearing नहीं करा था पता नहीं बात हां सर पता है bank लोग एक दूसरे से अगर रुपया पाते हैं तो किसके तू settlement होता है RBI हम लोग का clearing house है तो अगर ISIS bank ए HDFC bank से पता हो HDFC bank भी ISIS bank से पता है जो की होता रहता है आपस में उन लोग settlement नहीं करता है सारा का सारा clearing उन लोग का कान करता है Central Bank of India यानी RBI तो जो physical check रहता है ना paper check वो truncate कर दिया जाता है ठीक है उसका photo ले करके photo यानी उसको digitalize करके paper को फार दिया जाता है ठीक है उसी को truncated check बोलता है So it is nothing बट a paper check which is truncated यानी destroyed during the clearing cycle but जो original writing था truncated check का obvious बाता है वो electronic form में convert कर दिया जाता है अरे फार ने के पहले उसको electronic form में convert करोगे तब फार दो मखन सर Crossing of check boys and girls अभी अभी हम लोग थोड़े पहले सीखेते है कि check जो है ना वो cross किया जा सकता है को मेरे को बता सकता है कितना प्रकार का crossing होता है सब बच्चे बता देंगे सब general crossing and special crossing special crossing को specific crossing भी बोलते हैं हम लोग so एक होता है general crossing और एक होता है special special is also known as specific crossing दोसो special crossing को हम लोग specific crossing भी बोलते हैं right sir right so no general crossing में क्या होते है बटा general crossing ये दोनों क्या है ये दोनों से check protect होता है check gets protected 100% protection कहीं नहीं मिलता बट check थोड़ा बहुत जो है वो protect हो जाता है कैसे protect होता है मैं आपको बताता हूँ कैसे protect होता है कैसे protect होता है वो मैं आपको बताता हूँ बहुत ध्यान से समनना regular action में समझाया हुआ है लेकिन अभी मैं effort ले दो अगरा कुछ नहीं लिखा हुआ है कोई line transfer line कुछ नहीं की जाओ नॉर्मल चेक है मेरे student ने मेरे को दिया मेरे student भरत है भरत ने मुझे ये check दिया ठीक है अब वो check मालनो चोर चोरी कर लिया चोर चोरी करके भरत ने मालनो ISIS bank के चेक दिया था वो चोर चेक मेरे से चोरी करके ISIS bank के पास गिया और ISIS bank बोला भाई check point हो sign कर दो हमको endorse कर दो check के पीछे लिख करके endorse कर सकते है अपने तो चोर क्या किया check के पीछे sign कर दिया मोहित अगरवाल का duplicate sign मार दिया ICICI bank के पास चोरी ना मोहित अगरवाल का sign है भरत का bank ISIS bank ठीक है और चोर क्या किया मेरे से check चोरी कर दिया और paying banker के पास चला गिया चोर check चोरी करके paying banker ISIS bank के पास चला गिया और उसने check indoors कर दिया ISIS bank को और counter पर पैसा ले लिया पैसा तो गया और bank को क्या ownership transfer हो जाएगा बिलकुल हो जाएगा because bank has acted in good faith उसको नहीं बता था कि सांदालद चोर है and value भी दिया है पैसा भी दिया है तो भी अभी हम लोग थोड़े पहले negotiable instrument के definition पढ़े थे कि कि किसी को भी N.I. का ownership transfer हो जाएगा वो has acted in good faith बढ़ा तरो रहा बढ़ा तरो रहा बोल रहा है मैंने कब दिया चेक आपको अरे बेसराम चला तन में आगे सर clear है सर अब मैं chat में नहीं देख रहा हूँ please तो अब check protect किसे किया जाएग check protect करने का एक तरीका है general crossing general crossing में क्या होता है general crossing में क्या होता है general crossing में with or without any words written between them it is called general crossing it is an instruction it is an instruction given to the paying banker it is an instruction given to the paying banker general crossing is an instruction given to the paying banker के इंसानों को पैसा मते न सीजा अकाउट में पैसा डालना यह देख it is an instruction given to the paying banker to pay the proceeds of check only to another banker तो अब मालो अगर check में यह general crossing किया हो रहता और यह check चोर चोरी करके IC bank पास जाता IC bank क्या उस चोर को counter पैसा देता नहीं देता क्योंकि general crossing किया हुआ है उसीजा account में रुपिया deposit करेगा समझ में आगे सर तो it's an instruction to the paying banker कि तुम इंसान को पैसा मत देना collecting banker को पैसा देना paying banker खली banker को पैसा देगा special crossing तो एक level और उपर है special crossing में तो क्या होता है हम लोग ना banker का नाम भी लिग देते हैं तो special crossing में यह दो डंडी हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है बट बैंकर का नाम पककर आएगा मलो HDFC HDFC bank इससे क्या होगा it's an instruction to paying banker paying banker कौन था ICICI कि you will only pay the proceeds to HDFC bank no other banker general crossing was an instruction to paying banker general crossing general crossing was an instruction given to the paying banker general crossing was an instruction given to the paying banker to pay the proceeds to another banker any banker but special crossing में it's an instruction given to the paying banker to pay the proceeds only to the particular banker whose name is mentioned अलग लवल का प्रोटेक्श जवर्दास प्रोटेक्शन not negotiable crossing बेटा regular batch में ये पूरे एक class में समझाते हैं examples के साथ बट अभी आपको exam oriented revision चल रहा है समझ में आ गया होगा general crossing में क्या होता है it's an intersection paying banker जो एन इंसान को पैसा देगा नहीं paying banker किसको देगा collecting banker को पैसा देगा special crossing में क्या होता है paying banker specified collecting banker को सिर्फ पैसा देगा जिसका ना mention clear not negotiable crossing exam में हर तम में समझा लो हर दूसरा तम में आता है और 90% बच्चे हर दूसरा तम में गलत करके आता है exam में आ जाएगा not negotiable crossing क्या मतलब अगर not negotiable crossing है तो क्या ये transferable है अगर कोई भी negotiable instrument में not negotiable लिख दिया रहा है तो क्या वो transferable रहेगा बच्चे बलेंगे नहीं transferable फिर नहीं रहेगा अरे transferable रहेगा not negotiable का ये मतलब नहीं होता कि it's not transferable it is very well transferable तो it does not mean that it is not transferable ये बात तो दिबाग में बढ़ा लो it does not mean that it is not transferable it is very well transferable तो फिर क्या है तो फिर क्या है भाई पहले में आपको बता दो it does not mean that it is not transferable it is very well transferable तो फिर not negotiable मतलब क्या होता है negotiable मतलब समझ में आया था ना तरे को negotiable समझ में आया था ना तो not negotiable भी समझ में आना चाहिए जैसे good समझ में आता है तो not good समझ में आना चाहिए intelligent समझ में आता है तो not intelligent समझ में आना चाहिए beautiful समझ में आता है तो not beautiful समझ में आना चाहिए वैसे negotiable अगर समझ में आता है तो not negotiable भी समझ में आना चाहिए negotiable में क्या था negotiable का definition में खास बात क्या था कि negotiable instrument is an instrument the property in which is acquired by anyone who takes it in bona fide and for value भली सामने आला का title defective था तो negotiable instrument एक ऐसा instrument होता है कि अगर आप चोर सो भी लोगे ना चोर से भी लोगे तो भी आपको ownership transfer हो जाएगा अगर आपने good faith और value दिया तो not a negotiable link दिया जाए तो समझ जाओ negotiable instrument में एक चोर भी ownership transfer कर सकता था not negotiable में not negotiable में समझ जागया सर एक तोर ownership transfer नहीं कर सकता although you satisfy both the conditions of acting in good faith and for value but still a thief cannot transfer the ownership to you if you वली आपने good faith ने आपकिया और value दिया है यह था not negotiable मतलब लेने के पहले तुमको जाच लेना पड़ेगा कि सामने आला चोर तो नहीं है ना और अगर चोर निकला तो तुमको ownership transfer नहीं होगा it can be transferred it can be transferred but a non-owner cannot transfer its ownership even if the other person took it in good faith and for value सर आज सकनी सम में आया था अभी समझ में आ गया है और क्या तरीका था सर क्या तरीका था negotiable समझ में आ गया था ता not negotiable भी समझ में आ जाएगा clear रे सर हाँ जे आब आ जाएए holder and holder in due course के अंदर बोसन गल्स please come to holder and holder in due course holder and holder in due course के अंदर आ जाएगे holder and holder in due course के अंदर आ जाएगे बच्चों ये clear होने ये ये ला concept not negotiable फटा फट पेरेको बता दो फटा फट बता दो फटा फट बता दो फटा फट बता दो negotiable instrument में not negotiable clear है ना yes sir clear है clear है clear है awesome sir awesome मक्खन है sir चबरतस चलो फिर आगे बढ़ते हैं फिर आगे बढ़ते हैं boys and girls आ जाए बैटा holder and holder in due course के अंदर holder and holder in due course के अंदर आ जाए बैटा फटा फटा आ जाए let me have a glass of water कोई बढ़ते हैं कोई भी portion repeat ना करने बोले क्योंकि ये regular batch नहीं चल रहा है ये revision चल रहा है respect the revision and the time क्योंग ऐसा तो है नहीं कि हम लोग खाली समझ में आ रहा है एक का दुका concept करने वाले है सारे concepts का करवान है तो आपको एकदम ध्यान लगाना है एकदम ध्यान लगाना है let us hear it holder and holder in due course के अंदर आ जाई है भाई देखो बड़ा मैं आपको बदा दू सबसे पहले मैं आपको holder and due course बदा देता हू holder and due course एक ऐसा legal owner है दोनों ही legal owner है पहले ही बात समझ लो एक चोर को रास्ते में पढ़ावा बिल मिल गया चोर बिल चोरी कर लिया चोर ने नेगोशेबल इंसिमन चोरी कर लिया या फिर कि तुमको रास्ते में पढ़ावा you are a founder of the lost will तो तुमारे हातों में भाली बिल है बड़ तुम holder नहीं हो क्योंकि उन लोग ओनर नहीं है तो holder और holder in due course जो नो legal owner है फरक क्या है फरक यह है कि holder in due course के पास legal ownership आया है by paying consideration in good faith and he has acquired the bill before maturity he is a legal HIDC is a legal owner who has acquired an I after paying consideration in good faith and he has acquired the bill before maturity और इसको जादा privilege मिलेगा जादा production मिलेगा he is more privileged NIAC 1881 has given more privileges to HIDC in comparison to older साड़ा privilege HIDC को है हाँ HIDC holder तो है obvious हाथ है holder मतलब legal owner so HIDC legal owner तो है holder तो है so every older in due course is a older but every holder is not a older in due course बहुत बार सुने होगे but बहुत बात बार भूल जाते होगे मैं बता दूँ जैसे मोहित अगरवाल बड़ा नाम क्या रहे मोहित अगरवाल और एक है मोहित तो हर मोहित अगरवाल मोहित तो होता ही है हर मोहित अगरवाल मोहित तो होता ही है बट क्या हर मोहित, मोहित अगराइल होगा? वैसे holder in due course holder in due course में नाम इंतो holder है, huh? जैसे Ma drivea को नाम में नाम में होär हरल beetje अगराइल होता है, वैसे holder in due course के तो नाम में Linda है, तो हर holder in due course holder तो होता ही है, but her holder holder in due course नहीं बनता, clear है जिसने consideration दे करके legal ownership हासिल किया है, who has acquired the instrument by paying consideration in good fit and before maturity, more privileges are given and every HIDC is a holder, जैसे मालनों मैंने goods बेचा और तुम्हारों bill draw किया, goods बेच करके bill draw किया, तो मैं holder in due course हूँ, goods बेच करके bill draw किया, इंडॉर्स किया, तो मैं HIDC हूँ, लेकिन holder कौन होते है, legal owner, but he has not paid, he has not necessarily paid the consideration, good fit भी यहाँ पर जरूर ही नहीं है, he might have acquired the bill even after maturity, inheritance होगा आखे बाद, less privileges है, every older does not become HIDC, example gift inheritance, मैंने अगर negotiable instrument तुमको gift कर दिया, या फिर मालनों से for example, किसी के दादा जी वसीयत में negotiable instrument अपने पोता के नाम करके चले गए, तो अगर दादा जी वसीयत में will बना करके negotiable instrument, पोता के नाम करके चले गए, तो अब्वेसा बात है, वो पोता, holder है, holder in due course नहीं है, तो inheritance, ठीक है, और हो सकता है, वो after maturity उसको will मिलाओ, possible है, इन लोग, बता हो holder है कि नहीं है, whether they are holder or not, कितना बारा है हुआ है, कितना importance रखता है, मैं बयान नहीं कर सकता, पड़ा सकता हूँ, फड़ा फड़ा बताओ, yes और no में बताना है, holder है कि नहीं है, bill stolen, sir हाथों में तो भी लही, अरे हाथों में भी लही तो holder नहीं होता है, legal inherited the bill, holder है, F के पास bill है, but court नहीं insolvency order pass कर दिया है, ओ बाबा, अगर court ने insolvency order pass कर दिया है, तो उसका सारा का सारा जो property है, assets है, वो सब court के पास vest करेगा है ना, तो अगर insolventy clear हो गया, तब यह holder नहीं है, अब आजाओ privileges of HIDC, privileges of holder in due course, फटा-फटा आजेगी, boss and girls, privileges of holder in due course के अंदर, जवर्दस, मतलब I am so happy, the way the revision is going, जवर्दस, awesome, adbhut, lovely, अरे बेशर्मो, अपने friends के साथ, whatsapp group, telegram group, हर जगा share तो कर सकते हो, यार, share तो कर दो कम से कम, ये वडियो को share तो कर दो, बच्चे बोलते हैं, नहीं, नहीं, हम लोगा छुड़ी आएगा, अरे मैं 30 seconds दे रहा हूँ, 30 seconds दे रहा हूँ, share कर दो, 30 seconds में दे रहा हूँ, share कर दो, भाई, सबको ले आओ, और, notes वगरा कहां से मिलेगा, वो आप तक पहुंच जाएगा, हमारा app में भी हम लोग लगा देंगा, MEPL Classes app, वहाँ डुड़ने में दिक्कत हो, तो Google Form का link जो है, वो भर देना, Google Form का link description box में दिया हो, उसको भर देना, चिक है, बच्चे पूसें सर, आपके energy का रहा हो, उसक्या है, आप लोग है, और कोई नहीं, इट जस्ट, देखो, ये इतना, जो महनत है नहीं, ये बिना लव के नहीं हो सकता, मतलब, एक level के बाद फिर रुख जाता है, आप देखते होंगे, आपको लगता होगा बस, मतलब, और मोहित सर क्या revision कराएंगे, तो फिर आपको एक announcement रत होगा, अरे ये भी है, अरे वो भी है, तो ये सब जो है ना, मैं आपको बता दू, बिना प्यार के नहीं हो सकता, बिना प्यार के नहीं हो सकता, शलो, privileges of HIDC में आपका स्वगत है, आज़ेगे, privileges of older indie course, ये notes exhaustive है, इतना पढ़ करके जाओगे, आराम से हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है, आराम से हो जाएगा, privileges of older indie course में आजओ, privileges of older indie course, privileges of HIDC, देखो, in case of forgery, forgery सर्ण में आ रहा है, हाँ सर चोड़ी हो गया, बिल्कुल, फटा फट एक दम, in case of forgery, privileges of HIDC, in case of forgery, मतलब चोड़ी हो गया, तो देखो क्या होता है, अगर forgery, चोड़ी हो करके, चुरा लिया है बिल जो तुमने, अगर हो HIDC के पास चला गया ना, तो सनम, वो जाकर के अपना कोई भी prior party को सीव कर सकता है, ठीक है, तो HIDC के पास बली चोड़ी के वह बिल पहुच गया, लेकिन HIDC अपने सारे prior party लोग को सीव कर सकता है, पैसा माँगने के लिए, so in case of forgery, HIDC can sue any other prior party, example देखो, समझ में आ जाएगा, क्योंकि exam में जो है, ऐसे भी, यह सब examples ही आते हैं, example देखो, B, purchase the goods, ठीक है, B genuine buddy है, उसने goods खरीदा, किस से खरीदा, A से, A भी genuine buddy है, बिचार है, A माल दे रहा है, and accepted the bill drawn by A, ठीक है, बहुत बढ़िया, B ने माल खरीदा, A से, B ने माल खरीदा, A से, और इसलिए A ने उसके ओपर bill draw कर दी, अभी के उपर, which was accepted by D, drawn by A, accepted by D, तो अब bill किस के हाथ में रहेगा, obvious हाथ है, seller A है, तो A के हाथ में रहेगा, हे भागवान, A के हाथ में जो bill था, C for chore, चोरी कर लिया, bill stolen by C for chore, अब क्या हुआ, chore जो है ना, chore जिसके हाथ में बहुत है, D के पास, D को bill दे करके, bill endorse करके, उससे समान खरीद लिया, तो D भी चारा जो है ना, उसको नहीं बता कि सामने अला, चोर है, D ने goods बेचा ना, D ने goods बेचा ना, हाँ सर्थ, D ने goods बेचा मतलब, value दिया, so D के पास ये जो bill आ रहा है, क्या D दो कंडिशन साडिशाई कर रहा है, बली सामने अला चोर है, बट D के दो कंडिशन साडिशन साडिशाई कर रहा, D दो कंडिशन साडिशन साडिशाई कर रहा है, इसलिए वो HIDC है, because he acquired the bill in good faith, उसको नहीं बता था कि सामने अला चोर है, and he has acquired the bill by paying and before maturity so D becomes holder in due course he can recover from any of the prior party मतलब D जो है न C, B, A किसी को भी see you कर सकता है इन लोग से amount recover करने के लिए मक्खन सर मतलब just imagine the scene आग बंद करो और scene imagine करो किसका bill खो गिया था A का A bill ढूंडे जा रहा है ठीक है literally ऐसा नहीं होता बड़ या रखने के लिए मैंजन करो A bill ढूंडे जा रहा है अचानक से holder in due course का entry होता है D का कहीं तुम इसी bill को तो नहीं ढूंड रहे हो A बोलता है हाँ यही तो है D बोलता है चलो पैसा दो bill का पैसा बुलक क्या बोल रहे हो मिरा ही bill चोरी हो हम ही पैसा दे हाँ मैं HIDC है यह रहा देख रसीत वसीत सब लेकर के आया है सब रसीत वसीत लेकर के आया है मैंने यह माल खरीदा है good faith में value भी दिया है चल चल बना बजी नहीं पैसा दे पैसा देना पड़ेगा clear है सर यह रखना HIDC always get a better title than the transferor obvious हा बात है holder in due course always gets a better title than the transferor यह transferor कौन था चोर था but HIDC gets a better title than the transferor चोर example same as above मतलब जो defect है HIDC जो है ना उसके पास आने से सारा defect इलिमिनेट हो जाता है the defect gets eliminated in the hands of HIDC आहा अती सुन्दर the defect gets eliminated मतलब HIDC जो है ना गंगा नदी के समान है वहाँ पर जो भी बिल आएगा HIDC है ना वो गुटफित में लिए है ना बिल्स पवित्र हो जाएगा जो भी नेकोश्ब दूस्मट आएगा HIDC के पास पवित्र हो जाएगा सारे मैल धूल जाते है HIDC के पास आने पर सारे मैल धूल जाते है defect gets eliminated in the hands of HIDC मक्कन सर अब exam में बहुत है tricky कोश्चन आता है और बहुत सारे बच्चे गलत करते है बहुत सारे बच्चे गलत करते है मैं बता तूँ ये वाला tricky question exam में मतलब 75% बच्चे जो है वो गलत करते है ये revision के बाद गलत नहीं होगा सुन लो भाई इसमें क्या है सुन लो सुन लीजे देखिए जो ड्रॉयर है माल लो B ठीक है और A ड्रॉयर है ठीक है तो B ड्रॉयर है और A ड्रॉयर है बिल B के हाथ में था स्टोलेन वाई C ठीक है अई सुन B के हाथ में जो बिल था C फर चोर चोरी कर लिया ठीक है सब C फर चोर चोरी कर लिया अब ये बिल किसके पास गया है D के पास जो HIDC है D ने गुड्स वगरा बेचा ठीक है D HIDC है तो D को अरुशिप टांसवर हो गया अब D जो आना ये E को टांसवर कर रहा है and E को अच्छे से पता है कि it was stolen by C E को अच्छे से पता है कि जो बिल D टांसवर कर रहा है D के पास आया था चोर से ये बात E को पता है मेरे सवाले को जवाब दो क्या E भी HIDC मना जाएगा और क्या E अपने प्रायर पटी को स्यू कर सकेगा भले इसको पता है कि ये बिल चोरी का था फिर भी E चोर से थोड़ी ना ले रहा है E तो खुद HIDC से ले रहा है तो बिल में तो सारा डिफेक्ट जो है चोर से बिल ने रहा है तो E को जो मिलेगा और वो अपने प्रायर पटी को स्यू कर सकता है याद हदा D को अगर पता होता कि C छोर है तब D को उनर्शू ऑनश्वर नहीं होता लेकिन D को तो नहीं बता था ना तो उनर्शूप टांसवर होगया DHADC बन गया, बिल पवित्र बन गया, अब बली E को ये बात पता है कि D के पास चोरी का बिल था, doesn't matter, E भी अपना प्राइर पड़ी को सीवख कर सकता है, मखन सर, चबरतस्त और सम, E can recover the amount from all the प्राइर पाइटीस, ठीक है? अब आजी बेट है, incoit instrument के अंदर आ जाई है, incoit instrument याने incomplete instrument, amount लिखना बाकी है, blank bill, blank check, कभी blank bill, blank check देखा है, yes sir, बिल्कुल देखा है, तो वो incoit हुआ न, incomplete हुआ न, in case of incoit instrument, an incomplete instrument, HIDC can recover up to the amount supported by the revenue stamp, HIDC can recover the amount supported by the revenue stamp, clear है sir, तो incoit instrument जो है न, bit of bill of action, yes sir, revenue stamp लगता है, तो revenue stamp जितना amount तक support करता है, उतना amount तक, आप, अगर HIDC है, तो उतना amount तक, आप recover कर सकते हैं, देखो, incoit instrument क्या होता है, it's an incomplete instrument, because amount not filled up, example देखो, पूरा clear हो जाएगा, अरे blank check नहीं सुना, incoit instrument होता है, valid है, A, purchase किया, goods from B, Rs. 10,000 का, ठीक है, ध्यान से, A, विचारा, खाली 10,000 का माल खरीदा है, B से, and accepted a blank bill, A को हटबड़ी था, he accepted a blank bill, and gave authority to B, कि आप 10,000 भर लेना, मैं आपसे 10,000 का सावन करीदा, आप 10,000 भर लेना, B, फ़र बदमाश 25,000, 25,000 amount fill up कर दिया, और वो revenue stamp भी उतना support करता था, जो बिलक्यों परेवनिस stamp था, हे भगवान, A तो खाली 10,000 का माल करीदा था, लेकिन B फ़र बदमाश ने 25,000 का amount भर दिया उसमें, और फिर endorse कर दिया C को, जो कि HIDC है, मतलब, उसने consideration दिया है, value दिया है, good faith mag की है, C HIDC है, मेरा कोशन है क्या C A से पूरा 25,000 ने कवर कर सकता है, हाँ, C HIDC है, वो B और A से पूरा 25,000 ने कवर कर सकता है, C can see B या फिर A for 25,000, because C is an HIDC, मकंद सर, B A से 25 यार ने मांग सकता है, 10 यार मांग सकता है, but C being HIDC, B और A से 25 यार मांग सकता है, clear असा, समझे आगे है, HIDC को भयानक वाला जो है, protection मिला है, privileges मिला है, conditional contract, अगर conditional contract हो, escrow instrument हो, HIDC can see all the prior parties, बिल्कुल, class में अल्लडी हम लोग पढ़ रखे हैं, यह वाला बात, जैसे यहला example देख लो, A accepted a bill, इस बार will accept कौन कर रहा पेटा, A A accepted a bill, drawn by B, बड़ी हम आते हैं, A has accepted a bill, A has accepted a bill, drawn by B, ठीक है, yes sir, A acceptable drawn by B, अप उना contract that B थस, अच्छा, A accept किया है ना bill, drawn by B, हाँ, A accept किया bill, drawn by B, अप उना contract कि B जो है न, माल डिलिवर कर देगा, अरे A accept किया है bill, मतलब B draw किया है, B draw किया है bill, क्योंकि B seller है, B will deliver the goods, और ये सौधा हुआ था कि B will deliver the goods on 10th January, ठीक है, बढ़िया बात है, 10 January तक goods deliver हो जाना चाहिए, फिर क्या हुआ, contract है सबसे 10 January तक goods deliver हो जाना चाहिए, B endorse the bill to C, अब B क्या किया, अपना contract पुरा नहीं कर रहा है, तो वो ये को सुल कर सकता, but C being HIDC can see you both, B and A, मखन सर, awesome, awesome, इसको पढ़ो, point number 6 को पढ़ो एक बढ़, फटा फट, boss and girls, read point number 6, इसके बाद नया topic साट हो रहा है, बहुत important, inland and foreign instrument, but एक बाद इसको पढ़ो, point number 6 को पढ़ो, boss and girls, very very fast guys, जिलोग अभी वीडियो देखना चालू किया, फटा फटा लाइक बटन दबादो, अगर अभी तक लाइक बटन नहीं दबाया है तो, अगर अभी तक बटन दबादो, अगर fictitious number bill बन जाता है, HIRDC को कोई फरक नहीं पढ़ता, HIRDC को कोई नहीं बोल सकता, नहीं नहीं, हाँ पर तो जो fictitious number bill बना था ना, इसलिए being valid है, HIRDC को कोई फरक नहीं पढ़ता, भले ही नाम नकली है, जो HIRDC को दिया, जो भी prior parties है, सबको HIDC आ करके ठोकेगा, यानि case करेगा, CEO करेगा अपना amount recover करने के लिए. So even in case of fictitious bill, HIDC can recover amount of the bill from drawer of the bill. Clear lesson. A, draw a bill on fictitious name B and endorse to C. कोई फर्व निपड़ता, C can recover the amount of bill from A. चोर दार तलिया, ये था privileges of HIDC. ये था privileges of HIDC. अब आज़ो पिटा, inland instrument में आज़ो. inland instrument और foreign instrument. फटाफ़ आज़ो, boss and girls. inland instrument. पिटा, inland instrument क्या होता है? जो दो condition सदिसाई करें. जो negotiable instrument. दोनों condition सदिसाई करना आपड़ेगा. सबसे पहले condition है, made in India, drawn या made in India. देखो पिटा, bill of exchange अगर है, तो drawn, promissory note है, तो made. है ना, bill of exchange, check है, तो drawn बोलते है, promissory note है, तो made. तो inland instrument क्या है, जो दोनों condition सदिसाई करता है. made in India and दूसरा condition, या तो payable in India हो, या फिर drawn upon a person who is resident in India. पहला condition में कोई compromise नहीं है. inland instrument is an instrument. inland instrument means an instrument, which is drawn or made in India. made in India, ये तो करना ही है. and either payable also in India, चलो या फिर payable outside India है, but drawn upon a person resident in India. drawn upon a person resident in India. चुकुर ये साथ. made in India and payable in India, या फिर drawn upon a person resident in India. foreign instrument क्या है, जो दोनों में से कोई भी एक condition फारे साई. नहीं करेगा, वो foreign मना जाएगा. दोनों condition से फारे साई, तो inland, एक भी छूड़ गया, तो foreign instrument. Sir, negotiation back क्या होता है sir? What do you mean by negotiation back sir? Sir, what do you mean by negotiation back sir? Sir, आखे negotiation back क्या होता है sir? negotiation back क्या होता है भड़ा, ध्यान से सुरो. Negotiation back क्या होता है भड़ा, ध्यान से सुरो. जब indoors किया होँ बिल, खुदी अपने पास आ जाए, अरे पापर, क्या बोलने है sir फिर से बोली है? जब indoors किया होँ बिल, फिर से मेरे पास आ जाता है इसको negotiation back बोलता है मतलब जो prior party था वो फिर से holder of the bill बन जाता है इसको negotiation back बोलता है when any prior party when any prior party of the bill again becomes a holder when any prior party of the bill again becomes a holder, again gets back the bill, this concept is called negotiation back this concept is called negotiation back जो prior party है उसको फिर से जब बिल मिल जा रहा है when the prior party again gets back to bill this is called negotiation back example मैं आपको दिखाता हूँ देखो यह एक्जम्बल देखो मालनो A ने माल बेचा B को A ने माल बेचा B को और उसके उपर bill draw किया ठीक है? A ने माल बेचा B को और उसके उपर bill draw कर दिया तो bill draw कर दिया B के उपर तो obvious है बात है ना अभी bill किसके हाथ में है बटा? अभी bill है A के हाथ में है अब A क्या किया? A क्या किया भई? A इसको endorse किया C को अरे यार A was supposed to pay some amount to C A is having the bill A was having some amount payable to C तो A अपना bill endorse कर दिया C को C ने endorse कर दिया D को D ने endorse कर दिया E को E ने ये endorse कर दिया फिर से मालनो E was having some payable to C E ने endorse कर दिया C को Oh my God C was supposed to pay to D C endorse a bill to D D was supposed to pay to E D endorse a bill to E E was also having some payable amount to C so E endorse the same bill to C तो C तो prior पड़ी था उसके पस घूम फिर करके bill वापस आ गिया Boomerang ये ना Boomerang की तरह फेक है और मेरे पस bill वापस आ गिया मतलब जो prior पड़ी है C उसके पस घूम फिर करके bill वापस आ गिया इसी concept का हम लोग बोलते है negotiation back अब हम लोग क्या सिखे हैं कि इन लोग सब HIDC है तो HIDC तो अपना prior party लोगो स्यू कर सकता है ये देखा जाए तो E का prior party C है है ना सोचो ना E का prior party C है तो E तो फिर C का गला पकड़ सकता है चल चल पैसा दे लेकिन bill तो फिर से C के पास भी आ गिया तो C का भी तो prior party E है C का भी तो prior party E हो गिया अली बिल नेगोशेट बैक होकर कि C के पास आ गिया है C के नाट रिकवर दा अमाउन फ्रम E C के नाट रिकवर दा अमाउन फ्रम E वैसे ही D का prior party कोई है C D का prior party कोई है D का prior party C है क्योंकि D ओल्यडी C का गला पकड़ रखा है C D का गला नहीं पकड़ सकता समझ में आ गिया सर समझ में आ गिया समझ में आ गिया लेकिन C obvious है बते है A और B से तो recover करी सकता है यह ऐसा क्यों हुआ इसलिए हुआ to prevent circuitry action नहीं तो फिर समझ में आ रहा ना exam regular batch में ऐसे गला भी पकड़ करके दिखा दे थे yes sir yes sir to prevent circuitry action पकन sir फिर से यह लड़ आगराम देख लो बटा एक बर क्या हुआ negotiation में फिर से एक बर देख लो बटा कुछ ऐसा हुआ A ने माल बेचा था B को इसलिए B ने बिल accept करके A को दिया ठीक है अब A ने इंडॉर्स कर दिया C को C ने इंडॉर्स कर दिया D को D ने इंडॉर्स कर दिया E को E ने इंडॉर्स कर दिया C को तो negotiation में को गया न यह पर prior party C था उसके पर से बिला गया तो यहां तो negotiation में को गया न अब कानून क्या बोलता है क्योंकि ये E already C से रुपिया मांगने का हक रखता था, क्योंकि E already C का गला पकड़ रखा है, E तो अपना सारा prior party लोग से रुपिया मांग सकता है तो E का माना तो prior party C भी था उससे रुपिया मांग रहा था इसलिए यह वाला C, E से रुपिया नहीं मांग सकता, चोंकि E के पास पहले अधिकार आया C से रुपिया मांगने का, इसलिए वाला C, E से रुपिया नहीं मांग सकता है, वैसे ही यह D का भी prior party है C तो D अपना prior party C का गला पकड़ रहा है इसलिए C, D से नहीं मांग सकता, नहीं तो circular action हो हो जाएगा, circuitry action हो जाएगा मक्खन सरे एक तम लेकिन मैं आपको बता दू revision चल रहा है तो अभी यहीं पर बता देता हूँ कि भाई, अगर C ने sense recourse endorsement कर रखा है sense recourse endorsement में क्यों होता है sense recourse endorsement में हम लोग बोलते है ले भाई, बिल, मैं endorse हो कर रहा है लेकिन तुम मेरे ओपर C, U नहीं कर सकता अगर future में ability is honor, is honor हो जाए तुम मेरे ओपर case नहीं कर सकता यह होता sense recourse endorsement अगर C for चलक क्या बुद्धी है, C for और चलक क्या बुद्धी, वो sense recourse endorsement किया तब C को तो कोई स्यू नहीं कर सकता, इसका मतलब तब E और D यहला E और यहला D फिर C को स्यू नहीं कर सकता तब अगर C के पास यह bill negotiation में के बाद आ जाता है न क्योंकि E और D क्योंकि E और D C को नहीं स्यू कर सकता क्योंकि C ने sense recourse endorsement किया क्योंकि C ने sense recourse endorsement किया क्योंकि C ने sense recourse endorsement किया तो E और D C को स्यू नहीं कर सकता समझ रहा है क्या C ने क्या किया sense recourse endorsement किया तो nobody can see you see तो E और D C को स्यू नहीं कर सकता अब अगर ये बिल घूम फिर करके C के पास आता है ना नेगोशेशन बैको करके तो यह अला C E और D को भी C.U. कर सकता है क्योंकि E और D इस बार C को C.U. नहीं कर सकता है because of Sanseco's endorsement so if this Sanseco's endorsement घूम फिर करके यह अला बिल C के पास नेगोशेशन बैको करके आता है तो यह अला C E और D को C.U. कर सकता है चपरदस सर awesome question देखो can C बिना Sanseco's के can C C C E and D if the bill is dishonored no because E D had the right to C C but if it was Sanseco's तब तो हो जाता मक्कन सर चपरदस्ट six types of endorsements में आ जाईए boss and girls six types of endorsements आ जाईए चपरगर का endorsement six types of endorsement में तिन देसी तिन विदेसी तिन देसी तिन देसी तिन देसी और तिन विदेसी बच्चा पूछ रहा है सर आप live batch लेते हो कि आप GDP देते हो मैं बच्चों को बता दू समय समय पर live at home batch भी आता है और GDPD वही live at home batch को आप लोग record करके देते हैं ठीक है तो live batch भी चलता है और GDPD भी चलता है सर कहां से booking करना पड़ता है www.mplclasses.com यहां से booking करना पड़ता है यहां से mplclasses.com से अब दुबारा मत पूछना बटा mplclasses.com में जाओ course select करो और टना टन टन अपना course book कर लो और सही हातों में जुड़ जाओ सही हातों के साथ जुड़ जुड़ जाओ सही जगा आ जाओ तुमारा बल्ले बल्ले है 6 steps of endorsements 6 प्रकार के endorsements तिन देसी तिन विदेसी ना भेरे ऐसा देसी ना वर विदेसी ना ब्लांक इंडॉर्समेंट ब्लांक और एक नाम होते है जन्रल इंडॉर्समेंट फिर होते है special और एक नाम होते है special इंडॉर्समेंट का full endorsement फिर sense record sense wise speculative ठीक है 6 प्रकार के endorsements होते है blank यानी general special यानी full फिर sense records आरे blank यानी general फिर special यानी full ब्लांक जन्रल इंडॉर्समेंट special और full endorsement restrictive endorsement फिर sense records sense wise speculative फिर ब्लांक और जन्रल इंडॉर्समेंट थोड़ा fast यार revision चल रहा है तुम्हों भूल जाते हो क्या blank or general endorsement basically contains signature of the endorser blank or general endorsement contains endorsement has originated from a latin word along which means writing on the back of the instrument writing on the back of the endos back of the instrument endorsed and signed by the endorser so it has originated from latin word along which means writing on the back of the instrument okay black endorsement उन्डॉर्सडेन कर darkness special and full endorsement हम साब साब लिगते हैं indoors to Bội or to his order it will contain the name of the indoorsy and payble to his order pay to Rahm or to his order restrictive endorsement restrictive restrictive endorsement में क्या होता है into a lesser physicists pay to तकि राम और किसी को एंडॉर्स नहीं कर सके endorser रिस्ट्रिक्स değer waiting of the instrument like pay to rama only sense recourse endorsement sense recourse endorsement recourse कि भाई जो इंसान sense recourse endorsement करेगा आप उसको MORE होता है sense phrase endorsement में क्या होता है आप bill के ऊपर किया हुआ खर्चा भी उस से recover नहीं कर सकते है sense records में क्या होगा अगर मैं sense records कर रहा है bill अगर dishonor हो जाए मेरे को सून ही कर सकता तुम bill का amount के लिए sense price अगर मैं कर रहा है bill को बर जो खर्चा हुआ है जैसे noting charge वगरा वो भी मैं recover तुम मेरे से recover नहीं कर सकता मैं नहीं देगा हो सर तो होता sense price endorsement और facultative endorsement क्या होता है facultative जो है ना donkey की लोग करता है facultative endorsement endorseee को बोलता है अगर endorseee को लोग बोलता है future में bill dishonor dishonor हो जाए ना तो normal endorseee अपना prior party लोग को स्यू कर सकता है notice of dishonor देखर के लिकिन अगर मैंने facultative endorsement किया है बिना notice of dishonor भी है तुम मेरा गल्या पकड सकते हो मेरे को स्यू कर सकते हो यह होता है facultative endorsement party can be sued without the notice of dishonor अब आजो थे भगवान celebrity section celebrity section आज आईए celebrity section के अंदर celebrity section में आपका स्वागत है celebrity section में आपका स्वागत है section 138 bouncing of check याँ से टन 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 देखो पूरा line by line चलते रहेगा bouncing of check से related पड़ा फट जोड़ जाईए पूरा section 138 का post modem करने वाले हैं हम लोग 138, 139, 140, 141, 142, 143, 143A, 148 मतलब line by line मतलब यहाँ से तुम्हारे exam question भयानक है भयानक आने ही आने चलिए आजिए section नम्र फटी एड पूंसिंग फट चेक section 138, पूंसिंग फट चेक चलिए आजिए हाँ जी देखो भई, बाउंसिंग फट चेक में लिए हम क्या होता है देख लोगा देखो bouncing फट चेक, section 138 का बठाट होगा ड्रॉयर ने चेक इशू किया पेई को ड्रॉयर ने चेक इशू किया ना पेमेंट करने के लिए मालनो Mr. A A ने चेक इशू किया B को पेमेंट करने के लिए तो ड्रॉयर हो गया A जिसने चेक इशू किया B को पेमेंट करने के लिए मतलब B हो गया पेई और क्यों चेक इशू किया? लाइबिलेटी चुकाने के लिए कोई advance देने के लिए ने, कोई gift देने के लिए ने, it was not an advance, it was not a Rakshabandhan gift, it was for the payment of liability, the check was issued for the payment of liability, it was issued for the payment of liability, चाह वो liability तुम थोड़ा सब payment करे थे, या पूरा चुकता कर रहे थे, it was paid for liability payment, settlement of liability in part or full, अब विचारा पेई जो B था, उसने check deposit किया, and dishonored हो गिया because of insufficient fund in the drawer's bank account, B ने अपने bank में check जमा किया, और क्योंकि A के खाते में पैसा नहीं था, check was dishonored, because of insufficient fund in A's bank account, अब नियम क्या होता है, जब check dishonored हो गिया because of insufficient fund, pay, pay, जो कि B है, जिस दिन P को पता चला, जिस दिन B को पता चला, bank से, कि भाई, check तो dishonored हो गिया है, क्योंकि A के account में पैसा नहीं था, because of insufficient fund, the check has been dishonored, मेरे को 30 days का time में लेगा, pay को 30 days का time में लेगा, वो एक written notice देगा, demanding is payment, from A, so pay will issue a written notice to draw a demanding is payment, अच्छा, pay को पास कितना दिन का time है, 30 days का time है, 30 days का time से, जिस दिन bank ने मेरे को information दिया, कि check has been dishonored, because of insufficient fund, pay within 30 days from the rate of information received by him, will issue a written notice demanding is payment, और जिस दिन return notice में लेगा, drawer को 15 दिन के अंदर payment करेगा, pay within 30 days of receiving the intimation, shall issue a written notice to drawer demanding the payment, मैं 30 days के अंदर return notice देगा तरे को, और तू, यानि drawer, 15 दिन के अंदर मेरे को payment करेगा, जिस दिन देरे को notice मिल गिया, वासे 15 दिन के अंदर तू मेरे को payment करेगा, failing which, अगर 15 दिन के अंदर तूमने payment नहीं किया, तो drawer को 2 साल तक का jail, या फिर fine मरना पड़ेगा उसको, जितना check bounce हुआ है, जितना check bounce हुआ है, उसका twice, 10 लग का check bounce हुआ है, 20 लग का fine बना पड़ेगा और both, पूरा मखन के अंदर clear है, एकदा मखन के अंदर clear है, imprisonment up to 2 years, समझ में आ गया sir, imprisonment up to 2 years और fine, up to twice the amount of check और both, फिर से ये 7 point सुन लो, bouncing of check section 138 का, कब attract होता है, drawer में check issue किया, for making payment to pay, drawer में check issue किया, for making payment to pay, and it was the check issued, for the payment of liability, payment of liability के लिए अधा, payment of liability के लिए अधा, payment of liability के लिए अधा, either in part or in full, पे ने check जवा किया, or it was dishonored, because of insufficient fund in the drawer's bank account, the check was dishonored, now pay, will have 30 days time, that within 30 days from receiving the intimation, that the check is dishonored, he will have to issue a written notice, to drawer demanding his payment, and drawer on receiving the notice, within 15 days, he will make the payment, failing which, up to 2 years imprisonment, or fine up to, twice the amount of check or both, makhan sir, ये अला केस देखा और बताव, section 138 attract होगा कि नहीं होगा, check issued as gift and bounce, नहीं, नहीं attract होगा, liability के लिए जब check bounce होता है, तब ही attract होता है, loan मैंने दिया था, check से वो bounce होगा, नहीं attract होगा, repayment लेकिन अगर मैं कर रहा था, loan का repayment, loan ले रहा था, उसका repayment कर रहा था, और bounce होगा, तब तो liability का check bounce होगा है, ये बहुत important है, भाई ध्यान से देखना, बहुत important है, भाई ध्यान से देखो, check issue to liability holder, check was issue to liability holder, मैंने check issue कर दिया अपने creator को, check issue कर दिया, मैंने अपने creator को, और stop payment करा दिया, check issue to creator को, और क्या करवा दिया, stop payment, bank को phone करके बोल दिया, मैंने creator को check issue किया है, bank, stop payment, stop payment, वो तो creator सरक्यों को नाच रहा था, इस लिए को check दे दिया, stop payment कर, या फिर आज दो liability holder, कि भाई check एक अफ़ता बाद जमा करना, लेकिन liability holder एक अफ़ता बाद नहीं, ये भी bouncing of check बाना देगा, supreme court का judgment है, Modi cement limited versus kuchil kumar nandhi, Modi, Modi cement limited, ठीक है, control करना अपने भावनों को, Modi cement limited versus kuchil kumar nandhi, advance दिया, creditor को, हाथ और advance आना, bouncing of check attract नहीं होगा, बली check bounce होगया, section 188 attract नहीं होगा, चवरदस, चवरदस, अदभुद, awesome, awesome, superb, section 189 क्या बोलता है, अगर वाकई में, देखो जबी भी check bounce होगा न, तो court जो है न, court, हमेशा, drawer को शक्के नज़रों से देखेगा, मालो मैंने अपनी बहन को check दिया, रक्षा बंदन gift दिया, और bounce होगया, मैंने अपने sister को राखी का gift दिया, और वा check bounce होगया, मेरे भेंड मेरे पर case कर दी, bouncing of check का, मेरे को 30 discount, the return notice ही पैसा दे, मैंने नहीं दिया, 15 दिन में, वो case कर दी bouncing का, court, drawer कोई शक्के नज़रों से दिखेगा, sir आप तो बोले, gift में attract नहीं होता, मेरे को ये साबित करना पड़ेगा, कि ये gift था है, and it was not a payment of liability, the owners to prove, that it was a gift, and it was not a payment of liability, will lie on the drawer, section 139 बोलता है, the court will take a general assumption, court तो assume करके चलेगा भाई, कि जो check bounce हुए है न, वो liability holder कही था, unless the contrary is proved by the drawer, अगर contrary है, तो मेरे को थाबित करना पड़ेगा, unless the contrary is proved by the drawer, 11 लग का gift, अरे बेशामो, दिव्या मैम, बिलकुल सही जवाब, और भाई, जितना मेनत दिव्या गरल मैम करती है, दिखता नहीं है, मेरा मैनत दिख जाता है, बर दिव्या मैम भी जो है न, एकदम लगाता डटे रहती है, आप लोगों के लिए, ठीक है, तो make sure कि आप उनका sessions भी miss ना करे, पूरी MEPL की team, यह सारी faculties, जो है आपके लिए एकदम जीजान लगा देती है, आगे बढ़ रहे है, यहों कि है section 138, 139, 139 क्या बोलता है, 139 बोलता है, court will take a general assumption, that the check which has got bounced, it was issued to liability holder, unless drawer proves the contrary, 140 क्या बोल रहा है, 140 बोल रहा है, drawer को यह कोई defense नहीं है, drawer cannot take it as a defense, कि हमको तो नहीं पता थाना, कि मेरा check bounce हो जाएगा, गल्ती से होगया, गल्ती से होगया, मैंस रही है, it is not a defense, that drawer had no idea, that check issue to liability holder will get bounced, यह कोई defense नहीं है, section 140 बोलता है, 141 बोलता है, company का अगर check bounce होओ है, जिस समय check issue किया गया था, उस समय जो officer in charge से, वो liable होगया, I repeat, company का जो check issue किया गया, और bounce होगया, तो जिस समय check issue किया गया था, जो officer in charge, वो liable होगया, if company check got bounce, officer in default, at the time when the check was issued, would be liable, मक्खन सर, 142, cognizance of offense, मतब किस court में जाकर के, case लड़ा जाएगा, bouncing of check का, किस court में जाकर के, case लड़ा जाएगा, देखो, अगर pay ने क्या किया, check जो अपने banker के पास जमा किया, तो case फाइल होगा, उस court में, जिस court के jurisdiction के अंदर, मेरा bank branch लई करता है, सुन में आगे सर, अरे pay भाई, सुनना, pay ने, जिस bank में check जमा किया, pay ने अपने bank में check जमा किया होगा, generally, 99% cases में, pay अपने bank में check जमा किया, check bounce हो गिया, the case will be filed in that court, उस court में case लड़ा जाएगा, जहाँ पर drawee bank branch लाई करता है, drawee bank branch मतलब, drawer का bank, in any other case, in that court under उस jurisdiction, drawee bank branch लाई मक्षन, तो बहुत simple है, किस court में case लड़ा जाएगा, bouncing of check का, pay ने अगर अपने bank में check जमा किया, तो obvious है बात है, pay का bank branch, जिस court के अंदर आता है, उस court में लड़ा जाएगा, in any other case, drawee bank, जिस court के अंदर आता है, drawee bank branch, जिस court के अंदर आता है, उस court के अंदर case लड़ा जाएगा, क्या summary trial हो सकता है, summary trial मतलब, फटा-फट case को, spirit disposal के रना, spirit disposal किया जा सकता है, हाँ किया जा सकता है, section 143 बोलता है, the court, जहाँ पर section 138 वाला case file हुआ है, पहले बात तो यह बताओ, कि वो कौन सा court रहेगा, क्या उकात रहेगा, court का भी तो अलग-अलग level होता है, judicial measure of first class, या metropolitan measure रहेगा, the court where suit will be filed, in relation to section 138, shall be judicial measure of first class, or metropolitan measure, हाँ, इन लोग speedy disposal of case, try कर सकता है, speedy disposal कर सकता है, summary trial मतला, summary trial मतला, speedy disposal of case, summary trial का मतलब होता है, speedy disposal of case, but maximum imprisonment, 2 साल के जागा, फटा-फट हो रहा है ना, तो 2 साल के जागा, 1 साल का ही सजा होगा, और find 5000 और both, court अगर summary trial कर रहा है, लेकिन लगा, नहीं यार, यह तो जल्दी नहीं होगा, तो उसको normal trial में convert कर सकता है, court ने एक बार summary trial चालू कर दिया, और during summary trial लगाने नहीं, इतना फटा-फट नहीं हो सकता, यह बहुत जोल जाल है, तो उसको normal trial में convert कर सकता है, court कभी दूँ, section 143A में आओ, power to direct interim compensation, section 143A, boss and girls, फटा-फटा आजाईए, section 143A के अंदर, section 143A के अंदर आजाईए, मेरे प्यारे बच्चों, 143A, power to direct interim compensation, लेको bouncing of case का, bouncing of checker जो case है, तुमको क्या लगता है, bouncing of checker जो case है, तुमको क्या लगता है, तुरंट-तुरंट खतम हो जाएगा, सालो साल चलता है, 5 साल, 7 साल, 10 साल तक case चलता है, तो विचारा pay, तो रुखा सुखा ही बैठा है, case करके, विचारा pay को तो प्रसा मिलना था, check bounce हो गिया, drawer के लगता है, 10 साल तक बैठा रहा है, तो इसलिए section 143 यह आया, जो कि बोलता है, interim compensation, court जो है, award कर सकता है, the court can order, कि यह drawer, चल 20%, maximum 20% court जो है, drawer को बोल सकता है, चल interim compensation दे, maximum 20% of the amount of check bounce with the pay, तो court के पास favor है, वो drawer को बोल सकता है, drawer, चल pay को रूखा सुगा मतरख, 20% of check ते रहा बाउंस गए न, 20% जमा कर pay को, maximum 20%, अब, जिस इन court ने order कर दिया drawer को, अब तो 20% तक court, कुछ भी amount order कर सकता है, drawer will pay such amount to pay, drawer वो interim compensation pay को, case चलेगा, कौन सच कौन जूर बाद में, पहले 20% जमा कर pay को, drawer वो रुपिया जमा करेगा pay को, within 60 days, of such order of the court, further 30 days मिल सकता है, if there is a genuine cause, तब court उसको further 30 days का extension दे सकता है, मतलब drawer, वो 20% maximum amount रुपे को देगा, within 60 days of the order of the court, plus maximum 30 days, अच्छा, बाद में आगा, drawer case जीद गिया, बाद में अगर drawer case जीद गिया, पता चला, drawer सही था, pay, badmash था, drawer case जीद गिया, तब क्या होगा, तब pay, quarter किया जेगा, चल तेरे को जो interim compensation मिला था ना, badmash, चल वापस का drawer को, within 60 days plus, 30 days का extension, along with interest, ब्याच के साथ, if later on drawer gets acquitted, acquitted मतलब, बाद जीद गिया case, convicted मतलब दोशी, acquitted मतलब, not दोशी, clean, so if later on drawer gets acquitted, तो pay, चल refund कर, जो भी अमाउंट तेरे को मिला, चल refund कर, वो भी ब्याच के साथ, interest के साथ, interest, at bank rate of RBI, prevailing at the start of that financial year, जो भी financial year का start में, bank rate of RBI prevailing करोगा, उस भी आज के साथ refund कर, and pay refund कर देगा, वो amount along with the interest, within 60 days, plus further 30 days, if allowed by the court, sir interest कब से चाड़ोगा, जिस इन पही को रुपिया मिला था, वहाँ से ले करके interest चाड़ोगा, जब तक उ रिफंड नी कर देगा, यह था 143A, section 148, मिलता जूलता है, अब क्या हुआ ना, मालो से for example, higher court में case चला गया, power of appellate court, to order the payment, pending the appeal against conviction, मालो drawer, convict हुआ, drawer convict हुआ, ध्यान से हां, drawer convict हुआ, मालो drawer convict हुआ, drawer was convicted by the lower court, lower court ने drawer को convict किया, कि भाई तुम गलत है, पूरा पैसा चुखाना पड़ेगा, अब drawer चला गया, appellate court, higher authority के पास, higher court के पास, अब वो appellate court बोलेगा, तेरे appeal सुलेंगे, drawer, तुम lower court से हर कह रहा है, पहले, pay को तुम रुपिया जमा कर, देख, if drawer files an appeal to the appellate court, drawer is filing an appeal to the appellate court, against the lower court order, 143A में maximum 20% है, या minimum 20% है, general practice हम आपको बताते, appellate court लोग 100% रुपिया जमा करने बोल देता है, या 80%, 70% मतलब huge chunk जमा कर वाता है pay की पास, क्योंकि अल्यदी वो lower court में case हर गिया, 10 सल बात तो फैसल आया lower court का dash, अब appellate court में 15 सल case और चलेगा, तो इसलिए appellate court को भी हम पता है, इसलिए वो drawer को बोलता है, भाई तुम case हर गए हो, एक बार तो 80%, 90%, 100%, जो भी हम बोल रहे हैं, minimum 20% हम पका बोले, shall, compel 3, minimum 20% भी हम बोलेंगे, कि pay को दो, कितना दिन गंदा दोगे, 60 plus, बल्ले बल्ले, सेम है days, 60 plus 30 days, अब बाद में अगर, appellate court में, drawer equity हो गया, हाँ, बाइजद बरी हो गया, जीद गया case drawer, तब फिर भाई होगा, pay जो है, पूरा रुपया refund करेगा, drawer को along with interest rate, जब से उसको रुपय मिला था, along with interest, भाई bank rate of RBI, refund करेगा, और कितना दिन, वाई 60 plus 30, if later on drawer is acquitted, जीद गया case drawer, pay जब refund with interest, within 60 plus 30 days, मक्कन सार, ये exam में आ सक आया वा नहीं है, ठीक है, but coming soon, coming soon, boys and girls, coming soon, या रखना, section 143A जो है न, ये केवल नए cases के उपर है, पूराने pending cases के उपर नहीं है, ये amendment था, तो ये prospective application होगा, because it was altogether a new section, 143A का prospective application होता है, because it was altogether a new section, case का नाम है, कोई तुमको नहीं बताएगा, इंशूट की किताब में नहीं मिलेगा, ये मेरा research है, जो तुमको पता चल रहा है, जी जे राजा वर्सेस तेज राज थूराना, एक्जाम में ये question due है, कभी भी आ सकता है, 143A, पूराने cases के उपर लागू नहीं होगा, prospective नहीं लागू होगा, prospective application है 143A का, कहां बोला गया prospective application है, कोट में ने बोला, जी जे राजा वर्सेस तेज राज सुराना का judgment है, और 148 ये पहले भी था, तो इसका retrospective application होगा, ये पूराने cases के उपर भी लागू होगा, 143A खली नए cases के उपर लागू होता है, 148 retrospective पूराने cases के उपर लागू होता है, इसका case का नाम क्या था, अजे विनोद चंद्रशाह, अजे विनोद चंद्रशाह vs. State of Maharashtra, case law का नाम भी याद कर लेना, तो 143A का prospective application है, जी जे राजा वर्सिस तेज राज सुराना में बोला गिया, और 148 का retrospective application है, अजे विनोद चंद्रशाह vs. State of Maharashtra में बोला गिया, regular बाश में केस भी समझाए जाता है, बाट अभी marathon revision चल रहा है, मक्कने सर, maturity date आपको calculate करना आना चाहिए, बिल्कुल सर, maturity date क्या रहत है, specified date जब mature हो रहा है, plus 3 days grace, अगर maturity public holiday पर पढ़ रहा है, तो आप immediately public holiday पर पढ़ रहा है, तो preceding day ले लेते हैं, sudden holiday पर पढ़ रहा है, clear रहे सर, फिर जो काम का चीज़ है वही हम लोग पढ़ रहे हैं, material alteration में आज़ो, material alteration में आज़े, पढ़िए, हरे दो लाइन तो खुछ से बढ़ो भाई, ले थाप लेक लाँ, कम वाँ लाँ, झाल चला स्टार्ट करते हैं material alteration भाई material alteration क्या होता है देखो जो की negotiable instrument का पूरा character या operation ही बदल दे right and liability को ही change कर दे वो material alteration है जैसे आपने time, date, place change कर दिया ठीक है आपने time, date, place change कर दिया amount, payable ही change कर दिया, interest rate change कर दिया यह सब क्या होता है material alteration होता है so if you change the time date, place where the instrument is payable तब यह material alteration होता है सच्चे इन गड़े कर बेटा कुछ भी मत बखवास कर दिया जो पढ़ा रहे है अच्छे से पढ़ लो हाँ जोड कर request है इस तरह के से disturb मत करो change in time, date, place ठीक है change in amount, payable rate of interest यह सब material alteration होता है मेरे को disturb हो रहा है हम chat box जो है वो close कर रहे है I am closing the chat box close दिया तो बहुत बड़ी हाँ बात है तो change in time, date, place, payment amount, payable में change करना ए सुनना, ए जारा, सुन amount, payable change कर दिया interest, correct, change कर दिया यह सब material alteration तो सर material alteration का effect क्या होगा, effect क्या होगा वो instrument null and void हो जाएगा any material alteration will render the negotiable instrument as void void against the party who has made such material alteration तुमने अगर material alteration किया है तो तुम हम उसको enforceable नहीं कर सकते हो void हो गया, मैं चाहूँ तो अभी भी action ले सकता हू it is void against the party who has made such material alteration मखन सर चबर दस फिर दिस्वानर आपको पता है, दिस्वानर बिल का दो तरीकेस होता है dishonor by non-acceptance and non-payment यह सब easy-easy topics है, जो अलड़ी हम लोग regular batch में बहुत बढ़ी आसे discussion कर रखें आपको खुछ से एक बड़ एट कर लेना रहेगा सारे tough topics जो है वो मैंने आपको करवा दिये NIE Act के सारे tough topics जो है वो मैंने आपको करवा दिये भाई ठीक है दोस्तो, आज हम लोग क्या करने वाले है आज हम लोग करने वाले है Pension Fund Regulatory and Development Act 2013 प्यार से बोलते है PFRDA, क्या बोलते हैं बताओ PFRDA, ठीक है PFRDA का full form जैसा कि आपको दिखा दे रहा है Pension Fund Regulatory Development Authority Act 2013 ठीक है, Pension Fund Regulatory Development Authority दोस्तो, पांच नमबर का चैप्टर है समझ लो और बहुती, बहुती बढ़िया तरीके से आपको पढ़ाया जाएगा मैं जो भी चीज आपको पढ़ाता हूँ ना मतलब एकदम प्रैक्टिकली आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है और मैं आपको पता दू, बड़े दुख्य साथ मेरे को आपको बताना पढ़ा है इसमें मेरे को जरा से भी खुशे नहीं मिलता है इसे बताने में बड़े दुख्य साथ आपको बताना पढ़ा है कि बजार में यूटूब पर PFRDA के ओपर जो है ना कुछ-कुछ संकी-संकी टीचर लोग वडियो भी बना रहा है और सब गलत, टोटल गलत मतलब यार मतलब बच्चों के करियर जो है ना वो चौपट करने पर तू ले हैं ये और मतलब क्या बताए हम, ठीक है हम एथिक्स अभी अभी पढ़ाए हैं इसलिए हम ज़्यादा नहीं बोलेंगे तो PFRDA ये जो है, बहुत ही टेक्निकल चैप्टर है लेकिन अगर आप इसको प्रैक्टिकली सिखोगे ना प्रैक्टिकली, जो कि अभी हम आपको सिखाने वाले है कि अभी नहीं बोलेगे, क्योंकि प्रैक्टिकली ओरना नहीं बोलेंगे, हम सब्सक्वाइब रसेक्टिकल reckless है बट मज़ा वाला चैप्टर है ठीक है जैसा कि आप देख सक रहे हैं सी एम इंसिटूट का किताब में जो कि मेरा वॉल्यूम नंबर थ्री है ठीक है यह दो ढ़ाई पन्ना में खतम हो जा रहा है तो और हाफ पेज़ेस ऑल इटिक्स टू तो पेज़ेस ठीक है तो तू अबड़ पेज़ेस में खतम हो जा रहा है देखो अक्ट में भी कोल पेंशन फन्ड रेगुलेटरी डेवलप्मेंट और सारी डीड्री अल्फन अब दोस्तों यह एक्ट है किस पर में हाँ अल त्वह और इंडि यह प्लिकेबल है हां सर्व तो पता ही है जब से वह आर्टिकल नमबर 370 अमेंड हुआ है तब से सारा एक जमु कश्मीर के ओपर भी आपलिकेबल हो चुका है यह पहले सी था इसका आडिकल 370 से को लेना देना नहीं है आडिकल 370 अमेंड होने के बाद आडिकल 370 अमेंड होग अंट अडिकल 370 को भल देंड हो अनुदुchen गोगोड होगाए अप्लिक तो इनडिया यह ना आडिकल 370 अमेंड हुआ ना तो इसलिए अब से जमो कश्मिर के उबर भी applicable है देखो इसलिए applicable hall of India अरे मेरे गांजा ये शुरुआत सी applicable hall of India था clear है दोस्तो अब दोस्तो सुनो ये act आखिर क्यों बनाया गया ये act बनाया गया है मेरे और आप जैसे लोगों के लिए ठीक है तुम समझो समझो मेरे बच्चो समझो न क्या हम कभी retirement लेंगे क्या retirement के बाद जिंदा रहेंगे हाँ हाँ तुम लोग भी हाई बोला तो क्या हम कभी retirement लेंगे उसके बाद जिंदा रहेंगे तो कैसे बितेगा retirement से ले करके remaining जिंदगी का सफर कैसे बितेगा जीवन बितेगा बोलो इस लिए लाया पेंशन चाहिएगा ना लेकिन पेंशन तो हम लोग पढ़ रखेंगे हैं खाली सेलराइड क्लास को मिलता है यह भगवान अब हम धोड़ी ना सेलरेड क्लास है हम धोड़ी ना जॉब कर रहे हैं तो बिसनेस्मेन लोग हो गया जिन लो जोब नहीं कर रहा उनलोग भी रिटार मेंट लेगा बिसनेस्मेन और प्रसेशनल्स वह रहे इंड बिसनेस्टों गणों वाज़ी सो शम्डेंट्र दिवांक टेक रिटार्मेंट एंड व्टेवन भी सेंट अनलोग चीवन भी देगा उनलों लोग तो को इंपलार रोइ इसलिए NPS लाया गिया, National Pension Scheme, अब जैसे हैं हम, जब retirement लेंगे, तो मेरे को भी यार pension वगरा का दरकार होगा की नहीं होगा, बताइए ना, yes, तो सरकार हम लोगों देगा, अब आप लोग के मन में आ रहा होगा, वाओ, मैन, कितना बड़ी हैं यार, Indian government is so, मतलब good, retirement के बाद हम लोग का पेट पालेगा, Indian government, ओ मेरे गांजा, पहले तुमको contribute करना पड़ेगा, तुमको धीरे धीरे करके वापस करेगा, ताकि तुम्हारा बड़ापा जवानी की तरह कटे, मतलब अच्छे से कटे, जवानी में जो जो काम नहीं कर सका, वो तुम बड़ापा में कर सको, उसके लिए पैसा चाहिएगा, तो तुमको NPS, National Pension Scheme से जो है, pension मिला करेगा, बड़ उसके लिए तुमको जमा तो करना पड़ेगा, contribute तो करन रहे हैं थ्यान से सुनो, ठीक है भी रफक चल रहा है, हाँ, चीजो को समझो, यह फैसिलिटी खाली न है, इंडिविज्वाल, सिदिजन अप इंडिया के ऊपर अप्लिके बले, ठीक है, इंडिविज्वाल, मतलब यह है फॉर कमणी लोग के लिए अप्लिकेबल, नहीं है इंडिविज्वाल है, ठीक है, माल लो, say for example, एक इंडिविज्वाल है, ठीक है, कौन है बताओ, पूरा विडियो लास्ट तक देखना, अभी हम PFRD का वेबसाइट भी आपको दिखाएंगे, फिर मैंने NPS कर रखा है कि नहीं कर रखा है, हाँ, विल्कुल कर कर रखा है, व 80-30-1, उसमें NPS में डालने से, और एक्ट्रो 50,000 कर डेक्शन मिलता है, सन्वाया, बहुत लोगों को यह पता नहीं रहता है, तुम लोग टैक्स पढ़ते हो, इसलिए यह पता है, तो हम NPS विल्कुल करके रखे हैं, तो पूरा हम अपने NPS का डिटेल दिखाएंगे, और बहुत अच्छे से समझाएंगे, इसलिए पूरा पूरा प्रैक्टिकली समझा देंगे, क्योंकि जो यह कर रहे हैं, वो हम प्रैक्टिकली करते हैं, चलो, इंडिविजुल सिटिजन, ठीक है, जैसा मोही तगरवाल इंडिविजुल सिटिजन हो गया, उसको क्या खोलने का चाता है उसको सबस्क्राइबर बोला जाएगा, क्या बेल जाएगा बता होतो, सबस्क्राइबर एस टीए निंडिविजुल सिटिजन, सब्सक्राइबर एस बिए निडिविजल सिटिजन आफ इंडिया, अब वो कौन ऐसा अकाउंट खो यह नाशनल पैंशन scheme account. क्या account खुलेगा बता हो तो? National Pension scheme account. ठीक है? यह दो प्रकार का होता है. इसको tier 1 बोलते हैं, tier 2 भी बोलते हैं. Tier 1 and tier 2 में जमीन अस्वान कंदर है. सिखाएंगे. सिखाएंगे tier 1, tier 2 में जमीन अस्वान कंदर के है. फिलाल NPS account. अब यह जो NPS account है ना, हम कहां जाएंगे खुलने के लिए पता है? NPS account हम जाएंगे P.O.P के पास खुलने के लिए. P.O.P. बोलो. ठीक से बोलो. P.O.P. P.O.P. का फुल फॉर्म है Point of Presence. Point of Presence. यह जो Point of Presence का Role Play करता है, P.O.P. का जो Role Play करता है, Point of Presence का जो Role Play करता है. जेनरली यह बैंक्स, ठीक है, बैंक्स, Financial Intermediaries, बैंक्स हो गया, Post Offices हो गया, बैंक्स and Post Offices, जो की easily आपके घर के बगल में अवलेबल है, तो बैंक्स एंड पोस्ट आफिस प्ले करता है, Role of Point of Presence. यह पूरा Act के अंदर एक भगवान है, भगवान, उस भगवान को अम लोग बोलते हैं, PFRDA, Pension Fund Regulatory Development Authority, अरे Act क्यों बोल रहे हो, जैसे RBI Act में भगवान कौन है, RBI, वैसे PFRDA Act में भगवान कौन है, PFRDA, Pension Fund Regulatory Development Authority, यही PFRDA गा न, Rules and Regulation मनाता है, यही सारा Regulation मनाता है PFRDA का, ओके, Pension Fund Regulatory Development Authority, यह भगवान है, यही लाइसेंस देगा, PFRDA, जो भगवान है, भगवान को इंग्लिश में बोलते हैं, Regulator, क्या बोलते हैं बताओ, तो PFRDA is a Regulator of this Act, and PFRDA is going to give license to various banks and post offices, various banks and post offices, to play the role of point of presence, पका, फिर आता है बेटा, Central Record Kipping Agency, CRA, बोलो, CRA का, Central Record Kipping Agency, और एक प्लेयर है, बस, लास्ट प्लेयर है, ठीक है, Central Record Kipping Agency, फिर एक लास्ट प्लेयर है, Pension Fund Managers, बोलो, Fund Managers, यानि, Pension Fund Managers, तो टोटल आप देख रहे हैं, कि यहाँ पर, आपको पांच प्लेयर्स दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है, Regulator का नाम बताओ, PFRDA, PFRDA is the Regulator, ठीक है, Indian Citizen, अपना NPS अकाउंट कहां खुल आएगा, Point of Presence के बास, Point of Presence कोन होगी है, Bank और Post Office, जिसको लाइसेंस कोन देता है, PFRDA, ठीक है, उसको Pension Fund Manager से भी Direct Access नहीं है, Directly, Indian Citizen, PFRDA से भी बात नहीं कर सकता, यार Indian Citizens कितने सारे हैं, बहुत सारे मतलब कितने हैं, 100-700 करोड, उसमें से अगर 50%, 50% चोड, 5% लोग भी अगर NPS खुल आएगा, ये भगवान, 15 करोड हो गया, अब के 15 करोड PFRDA का माता खाएगा, क्या, Pension Fund Regulatory Development Authority का सीथा माता खाएगा, possible है क्या, PFRDA कितना है, एक, अरे, Authority तो वो एक ही है, Regulatory तो एक ही है, तो बोल दिया भाई, मेरा माता बत खा, वैसी Pension Fund Manager भी selected है, ठीक है, Pension Fund Manager भी, selected है, अब ही हम बताएंगे कौन को न है, वैसी Central Record Keeping Agency, तो इन लोग, भाई, Direct Access Citizen, PFRDA, CRA, Pension Fund Manager के साथ, Direct Access नहीं कर सकता, जो भी करना है, Through, POP, मतलब Point of Presence, तभी तो बोल रहे हैं, Point of Presence, नाम तभी तो पढ़ रहा है भाई, कि यह तेरा One Point Contract है, तुमको PFRDA से कुछ, ए इंडियन सिडिजन, तुमको PFRDA से है, PFRDA के पास NPS Account खुलवाना है, तुम्हारा Detail जो है, Detail Central Record के भी इंडियन सी मिंटेन करेगा, तुम जो पैसाद होगे, वो इन्वेस्ट करेगा, Pension Fund Manager, लेकिन तुम्हारा Point of Presence एक ही है, जहां पर तुम NPS Account खुलोगे, यह बैंक और Post Office, जिस भी बैंक और Post Office के पास तुम NPS Account खुलोगे, पर इट शुड़ भी लाइसेंस भाई कौन बताओ, PFRDA, तो फर सो गूड, शॉर, अब इंडियन सिडिजन, Point of Presence के पास जा करके अपना क्या खुलोगाएगा, कौन, इंडियन सिडिजन, कहां पर, P.O.P, थोड़ा पेशन्स रखना पड़ेगा आपको, पेशन्स लूज मत करेए, पेशन्स के साथ सुनिए, कौन खुलोगाएगा, इंडियन सिडिजन, NPS अकाउंट कहां खुलोगाएगा, Point of Presence, पक्का, तो अब्यस्वा बत है, जब NPS अकाउंट खुलोगाएगा, तो इंवेस्मेंट चलू करेगा, कौन्टिबिशन चलू करेगा, तो इंडियन सिडिजन क्या दे रहा है, पैसा, पक्का, ये जो इंडियन सिडिजन मनी दे रहा है, किसको, Point of Presence को, कौन्टिबिशन दे रहा है ना रहे बाबा, इसके साथ साथ इंडियन सिडिजन, Point of Presence को, P.O.P. को अपना पूरा डिटेल भी बताएगा ना भाई, डिटेल्स बताएगा, डिटेल्स लाइग नेंग, एड्रेस, मतल narratives, पुरा अपना डिटेल बताएगा, name address, id proof बताएगा, fake नहीं होना चाहिए ना रहे बाबा, id proof एड्रेस भी लगेगा, ठीका id proof and, address proof भी लगेगा दोस्तो, id proof and, address proof भी लगेगा, ID proof, address proof भी लगेगा Name, address, सारा detail बता दिया किसको? Point of presence को कल को phone number change हो गिया तो जो भी request करना है, details change करने का phone number या address change हो गिया request भी किसको करेगा? POP को POP के पास सब कुछ आ गिया सबसे पहले क्या है? पैसा POP के पास जो पैसा है ना, सोच करके बताओ वो पैसा Central Record Kipping Agency को देगा कि Pension Fund Manager को देगा? Love you guys, love you, बिल्कुल सही जवाब यह जो पैसा है ना, POP यह पैसा किसको transfer कर देगा? Pension Fund Manager ताकि Pension Fund Manager उसको invest करके, रुपिया को क्या कर सके? Grow और वित्रोबदेस, और यह जितना भी details आ है ना, subscriber का वो सारा subscriber का detail P O P किसको transfer कर देगा? C A, Central Record Kipping Agency नाम सी पताचल रहा है पूराने जमाने में Central Record के भी Ganancy 2 हुआ करता था कितना हुआ करता था अभी 3 तो Central Record के भी Ganancy है अब कुछ लोग YouTuber लोग YouTube में डाल देते हैं एक ही Central Record के भी Ganancy है उनलोग क्या बुद्धी लगाते हैं बता है Central है ना Central है ना तो एक ही होगा Central मतलब केंद्रबिंदू जरूरी नहीं कि Central एक हो जबसे PFRD एक्ट आया ना आज तक एक भी CR नहीं था दोट होता अब बढ़कर के 3 हो गया अब मैं क्या ठेका ले रहे हैं सबको ठीक करने का अगर कोई Central Record के भी Ganancy एक बता रहे हैं तो मैं क्या करेगा मैं वेबसेट खोल करके दिखा देगा भाई एक नहीं है एक तो कभी नहीं था तो हुआ करता था लेकिन 2022-2023 से तीन हो चुका है दोस्तो तीन Central Record के भी Ganancy हो चुका है एक तो Protean ना मैं Central Record के भी Ganancy का Protean Protean Cave Intech Camps Camps का तो आई लिस्टेड कम नहीं रहे बबस सुने होगे Camps का नाम Camps का तो IPO भी आया था पहले तो दोस्तो तीन तो मैरे को Central Record के भी Ganancy का नाम बदा दो Protean पहले Protean था ना NSDL नाम था पहले Protean का नाम क्या था बदा होना NSDL E Governance ठीक MSDL E Governance उसी का नाम चेंज हो करके क्या होगया Protean फिर के फिंटेक कोन है के फिंटेक का पहले नाम हुआ करता था कारवी क्या हुआ करता था उसी का नाम चेंज करके के फिंटेक लाएगे और फिर कोन है Camps यह पूरा नहीं है सर इतना डीटेल मत पढ़ाएए सर अभी जो तीन वह बबू अभी जो तीन वह बता दो बाबू है कि प्रोटियन के फिंटेक कैंश भॉप का Pension Fund Manager बहुत सारे हैं 78 हो है जाल.. बैंचन सुन्ध के दोस्तों.. सब्सक्राइबर को गर्ला को चुस्छ करने मिलता है.. अब जासे मालो पैंचन फंद मेनेज़र, ही सब्सक्राइबर को चूस करने मिलता है.. हुआ जूँस करने मिलता हम पी योपी को जब पैसा देंगे हम बता देंगे कि रहेगा कि हमारा कौन सब्सक्राइब करेगा अरुपी उसी उसी पेंशेंट फंड मेनेजर को रुपया ट्रांसफर करेगा Central Record की बिंगेंसी हम लोग नहीं सेलेक कर सकते हैं जो POP जिस Central Record की बिंगेंसी के साथ tie up कर रखा होगा वो उसको transfer करेगा हम लोग क्या चुन सकते हैं Pension Fund Manager लेकिन हम लोग Central Record की बिंगेंसी नहीं चुन सकते हैं वो कौन चुनता है POP POP तीन में से कोई भी Central Record की बिंगेंसी के साथ क्या करके रखता है tie up अच्छा इन लोग सब कामकाच कर रहा है किसके अंडर में PFRD क्या हैं तक संबालते जा रहे हैं शौर हम अभी अपना NPS दिखा रहे हैं अकाउंट ठीक है मतलब NPS खोलोगे तो tier 1 खुलोना काम सब्सक्राइब tier 2 खुलोना optional है tier 1 में जो आप रुपिया जमा करते हैं दोसो tier 1 अकाउंट में जो आप रुपिया जमा करते हैं मैं आपको बता दू retirement तक आप उसको withdraw नहीं कर सकते non-withdrawable है non-withdrawable है till the age of retirement और retirement का एज क्या रहता है 60 years retirement का एज है 60 years अच्छा एक चीज हम बता दे है इसमें amendment है पूराने जमाने में क्या होता था जब retirement लोग बोल रहे थे हम लोग ले लेंगे कितना 60 years तो पूराने जमाने में लोगों को बोल दिया जाता था till the age of 60 आप contribute कर सकते है मतलब मोहित अगरवाल contribute कर सकता है till the age of 60 बट आप amendment है बूल अगर आपको retirement नहीं लेना है आप till the age of 70 contribute कर सकते हो सब्सक्राइब आगे है सर पहले लोग खाली till the age of 60 years अग उन लोग NPS में contribute कर सकते थे अभी लोग contribute कर सकते है till the age of 70 years आपके पस option है अगर आप contribute करें till the age of 70 years तो अव्यस अबत है आपको withdraw भी कप करने मिलेगा 70 years तो अगर retirement age 70 बना जाएगा normally retirement age कै है 60 है कोई अगर चाहे तो उसको बढ़ा सकता है 10 साल और बढ़ा करके कितना कर सकता है 70 years 70 साल के बाद भी अगर तुम सरकार को बोलोगे नई अभी भी हम जवान है अभी हम और contribute करेंगे सरकार बोलेगा भाई तुम अपना रुपिया जो है निकालो हम लोग को भरुसा नहीं है तुमारे उपर कभी भी तुम मतलब तुम चाहेगा भी ना contribute करना कि नहीं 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 अभी तो हम जवान है 70 साल के हो गए हैं तो क्या हुआ अभी हम जवान है अभी हम और contribution करेंगे सरकार बोलेगा नहीं तेरा contribution हम लोग नहीं लेंगे तुम अपना विड्रॉकर clear है सर तो विड्रॉक कप कर सकते हैं नॉर्मली आइट देज ओफ 60 बढ़ आपके पास option आप इसको बढ़ा सकते हैं 70 साल क्या सोचा पूरा रुपिया विड्रॉकर ने मिलेगा ना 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 केवल 25% विड्रॉकर सकते हैं सरकार इसको कुछ-कुछ केसे में 50% तक extend कर देता है remaining का आपको NVT करीदना पड़ेगा NVT remaining का आपको NVT प्लान खरीदना पड़ेगा NVT प्लान खरीदने से क्या होगा तुमको हर महीना pension मिलेगा तुमको हर महीना pension मिलेगा normally say for example जो NVT रहता है सुनना भाई तुमको NVT खरीदना पड़ेगा अब वो NVT 5 साल, 10 साल, 15 साल का अवेलेबल है ठीक है इस सरीके से प्लान से अलगलग pension fund manager के बास अलगलग प्लान है मालने तुमने 10 साल का NVT खरीदा तो अगर तुमने मालन लो retirement fund NPS में मेरा जमा हो चुका है say for example 50 लाक रुपिया 50 लाक रुपिया का मालो हम कुछ condition satisfy करके ठीक है दिखा दिए बीमारी बीमारी 50% withdraw कर सकते हैं कितना? अरे बोलना 25 लाक withdraw कर लिए अब बचा कितना? अब वो 25 लाक है ना अगर हम 10 साल का NVT चुने तो 25 लाक उन लोग मेरे को अगर 5 साल का NVT लोगे तो 25 लाक उन लोग 5 साल तक तक तुमको देगा अब विएस अब वात है महीना का मेरे को पेमेंट 5 साल में ज़्यादा मिलेगा? महीना का पेमेंट 5 साल में ज़्यादा मिलेगा कि 10 साल में? यह गलत बोलता तो अभी हम क्लास बंद कर देते अब विएस हवात है ना? अगर 5 साल का ले रहे हैं तो हर महीना ज़्यादा ज़्यादा मिलेगा तो सर यही फाइदा है गांजा पी रहे हो क्या? इसमें 5 साल ही मिलेगा और इसमें 10 साल पाइदा बराबर ही है दोनों में तुम देख लो तुम कितना साल तुमको लग रहा है अभास हो रहा है कितना साल तक जिंदा रहो गए अगर उससे ज़्यादा जी लिए तो बेटा भीक मांगना इलिगल नहीं है बच्चा बलत सर पैसा खतम हो गया पैसा भी खतम हो गया और दस साल भी खतम हो गया जिंदगी खतम नहीं हुआ डैस तब तो बढ़ा दिक्कत है तो तुम पंदा साल भी सल गले भाई और अगर पहले मर गये तो पूरा भोग ही नहीं सके डैस रुपिया तो तेरा भी बच्चा लीगल हैर कोई तो होगा उसको मिल जाएगा सर जीवन में अकेल है कोई नहीं है तो सरकार ले लेगा एक ही बात है सरकार भी तो हमारा है टीर टू का अगर हम लोग बात करें टीर टू अकाउंट कमल सी की ऑप्शनल ऑप्शनल है इसमें आप कभी भी रुपया विड्ड़ आ कर सकते हैं मतलब इसमें विड्रो का कोई restriction नहीं टीर वान में तुम जब तक retirement नहीं ले ले लेता तब तक withdraw नहीं कर सकता है लेकिन टीर टो में तुम without any restriction क्या कर सकता है withdraw full amount withdraw कर सकता है retirement age हो नहीं हो तुम पुल अबाट कर सकते है को बिना टीर वान के टीर टू खूल सकते हो कि नहीं खूल सकता या दखनका शटरीundo क्लने का मन हें तो यहलोन फोलना पड़ेगा फ़िरीटि शटे हो पक्का एक वार जो हम लोग चर्चा किए हैं ना दोस्तों में को दिखा रहे अचे ट्रांसर होता है, tier 1 से कहीं पर भी tier 2 में रुपिया नहीं जा रहा है, tier 2 में भी हम लोग के pocket C रुपिया जा रहा है, ऐसा निए कि हम लोग रुपिया tier 1 में डाल रहे हैं, और tier 1 का रुपिया tier 2 में जा रहे हैं, अच्छा, अब मैं आपको दिखाता हूँ, तुमको tier 1 में रुपर डालना है, tier 2 में डालना ही नहीं डालना है, तुम्हारा बन, clear? लेकिन tier 1 से tier 2 का कोई connection नहीं है, okay sir, चलो, अब थोड़ा practically मैं आपको चीजों को समझाता हूँ, कोथा एक गलो, पीएफर्डिये.org.in, पीएफर्डिये never makes call, कि पैसा दो, पैसा दो, चलो अब आजो, यहां देखो, NPS में देखो, hey, define NPS, देखो तुमको PFRD, NPS, इससाब दिखाए दे रहा है ना रे बाबा, देखो, ओ भाई, माइनर नहीं जमा कर सकता है, क्या होना चाहिए? मेजर, 18 से कितना साल? 70, पहले कितना था? 60, अभी 18 से 70 साल लोग जमा कर सकता है दोस्तों, इससाइब कर सकता है, क्या है? कहां से पढ़ रहे हैं? PFRDA के website से, नहीं समझा, मतलब इससे ultimate कुछ नहीं है, इसके ऊपर और कुछ नहीं है, बता बाई, Central Record Giving Agency, यह क्या काम कर, Central Record Giving Agency, नाम से बता चलेगा, it is going to maintain your database, it is going to maintain your database, so it will undertake the activities, it undertakes the activities of Record Giving Administrator, Administration and Customer Service Store subscribers. करेंटली कितना CRE है? अब अगर कोई एक बोल रहा है, या दो बोल रहा है, तो क्या मेरा गलती है क्या? पिछले टम तक मैं भी दो बोलता था, क्योंकि दो था, अच्छा, जब से CRE बना है, तब से दो है, कभी भी एक नहीं था, हमेशा दो था, अब कितना है? करेंटली भाईया, यह सब किसके पास रेइश्ट रहेगा? PFRDA, सबका माले एक PFRDA, बताओ भाई, कौन-कौन है, NSDL, जिसका नाम चेंज हो करेंगे, अब क्या हो गया? प्रोटीन नहीं, प्रोटीन, और एक कौन है? के फिंटेक, के फिंटेक, और एक कौन है? यह तीन कौन है, सेंट्रल, रिकॉर्ड के पिंग, एजनसी, जिन लोग सब्सक्राइबर लोग का पूरा डिटेल मेंटेन करता है, they maintain the details of all the subscribers, pension fund, अरे यही तो तुम्हारा रुपया क्या करेगा? इन्वेस्ट, यह रुपया क्या करेगा? लोग कोई मन में आ रहे है, सर कहां इन्वेस्ट करेगा? यह ना इन्वेस्ट कर सकता है, government securities में, यह इन्वेस्ट कर सकता है, government securities में, debts में, debts and bond में, और equity में भी, share market में भी, तो यह pension fund manager लोग जो है न, इन लोग का काम है, तुमसे रुपया लेकर के इन्वेस्ट करना, debenture bonds म में, government security में, share बजार में, ताकि तुम्हारा रुपया क्या कर सके, बढ़ा सके, ताकि तुम्हारा बुढ़ापा, जवर्दस कटे, ठीक है, अब total seven pension fund managers as of now, कितना है, साथ, LIC pension fund बोले थे क्या हम, LIC हो गया, SBI, UTI, LIC, SBI, UTI है, ICICI, HDFC, Kotak and Aditabilla, यह देखने का हम तरे को तरीका बताते हैं, चार्थ हो तो बैंक याद कर ले भाई तुम, बड़ा-बड़ा, SBI, ICI, HDFC, Kotak, बैंक मत लिख कर का नहीं, बैंक लोग कही mutual fund भी होता है, तो यह चार्थ हो तो बैंक से नाम से याद हो जाएगा, क्या बतातो, LIC, LIC बाद में बोल गांजा, ICI, HDFC, SBI, KOTAK, UTI, UTI, फिर तो LIC तो कौन बुलेगर है बबा, एंड आधित्या बिल्ला, हो गिया साथ तो pension fund का नाम, पक्का, पिर आजो बटा, P.O.P में, points of, इन लोग कौन हो तो points of presence, इन लोग तो तुम से क्या लेगा, NPS, इन लोग NPS को क्या करता है, distribute, they are basically distributor, जो कि customer लोग को contact कर करता है, undertake NPS distribution function, पक्का, and access क्या बताओ, interface, interface मतलब, connection, they act as interface, या नी, connection, between subscriber and NPS architecture, architecture में और कौन-कौन था, central record, PFRDA, CRA, pension fund manager, सबसे link करता है, subscriber को, subscriber को, PFRDA के साथ, CRA के साथ, pension fund manager के साथ, link करने का कौन करता है, P.O.P. क्लियर है कि दोस्तो, retirement advisor कोन हो गया, हम teacher, मुहित अगरवाल, जो तुम लोग को advise कर रहा है, तुम लोग कितने साल के हो गयो, 18 के हो न, NPS account है, तो यह सब तो पगलापंदी है, यह सब तो पगलापंदी है, तुमना पैसा होना चाहिए, नहीं, नियत होना चाहिए, और बु हाँ, mutual fund तो खुलता ही है, NPS नहीं खुलेगा तेरा, वो 18 साल में खुलेगा, 500 रुपीस से I started my investment journey, ठीक है, मेरे को ग्यान मत देना कभी, कि पैसा नहीं है और यह नहीं है, तो तुमारा गलती है, तुमारे माबाप का गलती थोड़ी नहीं, तुमारे माबाप और क्या करें और क्या उमीन लगा रखे हो भाई, और क्या चाहिए भाई, सवन में आ रहा है, तो हम अपना जिमिदारी समझ चुके थे, when I passed my class 10, वो जो पांस रुपीया भी हम इन्वेस्ट करते थे, that was not my pocket money, I earned by teaching students, and that amount I used to invest, you understand what I am saying, the moment I passed my class 10, मेरे को सवन में आ गया, कि भाई, मेहनत जबर्दस करना पड़ेगा, because I used to belong to a lower middle class family, ठीक है, जो maximum 80-90% बच्चे जो CAC, CMA course करते हैं न, वैसे background रहता है, they come from humble background, you know, lavish वाला lifestyle नहीं रहता, तो इस चीच को हम पैचान लिये थे, कि भाई, मेना तो करना पड़ेगा, तो I started earning, the moment I passed class 10, मतलब, 18-18 गंटा, 20-20 गंटा म तभी भी करते हैं, वही मतलब, तब से ले करके आज तक हमको नहीं लगता है, कि I have taken anything for granted, तभी देखो कि कोई शौक नहीं है मेरे को, तुम नहीं देखोगे मेरे को, कि कुछ gold का brasslet, महेंगा, कुछ अंगूठी पैने हुए, या कुछ chain win पैने हुए, नहीं सम्माया, वो खास कर अब जो मेरे से जुड़े हैं या नि तुम लोग, कि तुम लोग भी wealth create कर सको, मेरे को बहुत सुकून मिलता है, तो हम तुमको inspire करना चाहते हैं, यह सब जो पढ़ाई कर रहे हो, ultimate aim तो पैसा कमाना है ना भाई, ultimate aim तो वही है, नहीं सर, society को benefit करना है, तो कैसे What I want to convey is, फिजूल खर्चा मत करो, जिससे, मतलब materialistic चीज फिजूल खर्चा मत करो, पहले shirts के ओपर पैसा खर्चा करना पड़ता था, तो वो भी बंद करती है, नहीं समझे, मतलब मेरे घर वाले परिशान हो गए, कि भाई, तुम शॉपिंग नहीं करते, ठीक है, तुम इंगेजमेंट में हम अंगूठी पहनाए थे, वही तुम खोल कर रख दिये हो, दिखाने के लिए कि तुम बैचलर हो, ये इल्दाम तक लग जाता है, हम बोलता है, पूरा दुनिया को बता है, हम क्लास में सबको रिमाइंड कराते रहता है, I'm a married man, तो भाई, पिजूल घ पर जमत करो, अब जैसे ये बचा बोला पैसा नहीं है, जूट है, जूट बोल रही है, दोस्तों, चार्सों पांस रूप्या कुछ तो होगा, महीना का हम बात करें है, डिली का नहीं, एक महीना का क्या पांस रूप्या आप अफोर्ड नहीं कर सकते, बोलो, एक महीना का क् से कर सकते हो तो बात पैसे का नहीं है बात है तुम्हारे नियत का बात है तुम्हारे इंटेंशन का तो भाई यह सब करो चलो अब आओ हम अपना तुमको NPS दिखाते हैं डरना मता अरे नहीं बहुत लॉस हो रहा है यार सेर वाजार में हम खुद ही नहीं देखे हैं हम अभी NPS दिखाने के लिए तुमको दिखा रहे खोल रहे हैं अकाउंट हमको खुड़ा लग रहा है हम देखे ही नहीं यह लास्ट हाँ जैमादादी पासवाड यार नहीं आ रहा है पुडेटो बरते मैनेजर से पासवाड पूछते है क्यों अरे मोमित अगरवाल का पासवाड दो ना मेरे को आईसी से डिरेख का हाँ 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 तुरंथा प्लास में हम दिखा रहे आकाउंट पीएफड ये समझ में आया आईडिया लग गया पूरा बड़िया से सौन में आ गया होगा क्या है क्या प्रूफ है कि हम मेरे पास NPS है हम सब्सक्राइबर है मेरे को ना प्रैन कार्ड मिलता है जिसका NPS अकाउंट खुलता है न उसको प्रैन कार्ड मिलता है बोलना चाह रहे है क्या 요 कु अक रहन के सिंडे री सजी पर्मनेंट रीटार्मेंट ऐसा है कि मिलता है उसको ठेप सब्सक्राइब पर्मनेंट रेटार्मेंट अकांड नम्बर बसा आगिया अगिया झाल आई बाच्चेत नहीं खुल गया चोड़ो फिर नहीं खुल रहा है नहीं देते हैं दूसरा अला दिखा रहे हैं दूसरा अकाउंट का दिखा दे रहे हैं अपना छोड़ दो पत्नी का अकाउंट का इन पियर जिखा दे रहे हैं अरे या क्या या ए भगवान पोटपोली आदा हो रहा हैं भाई जी आदा हो गया 32 का सुल्ला हो गया भाई जी हाँ क्या बोल रहे हैं डरो मत सब ठीक हो जाएगा चलिए अभी आपको एन पियर जिखाते हैं हाँ एन पी एस आई बाचे नहीं रड़े यह देखो क्या मिलता बताओ तो प्रैन पर्मनेंट रिडार्मेंट अकाउंट नंबर पक्का देखो टोटल कंट्रिबिशन भी तक सी लैक नेटी फॉर थाउजन का हुआ है म्यूचल फंड की तरह रहे जैसे तुम म्यूचल फंड में रूपिया लगाता है ना वैसी एंपेस में रूपिया लगाओ ठीक है करेंट वैली उसका पाइलाग 14,000 है सरी विड्रॉल के यह पेंशन फंड मैनेजर जो है ना एसेमेस वगरा विचार है इन लोग करता है उसका खर्चा वर्चा इन लोग काट लेता है विड्रॉल 59 रुपीस हम लोग विड्रॉल नहीं किये हैं वोग हमारा खर्चा एक्सपेंसेश भी तो लगता है ना थोड़वाद एक्सपेंसेश काटता है रिटान अभी तक 8-9% के आसपास आया है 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 ना देखां देखो अकाउंट टाइप टीर टू करेंगे तो खुलेगा टीर टू अकाउंट में रही नहीं मेरा खाली क्या है टीर वन यह देखो जोम लोग बात के दिना कितना थो मुचल फंड मनेजर था पेंचेंट फंड मेंने कितना था साथ कौन-कौन SBI, UDI, LIC, COTAC, ICI, HDFC बिल्ला सनलाइफ बिल्ला सनलाइफ भाई आधी ते बिल्ला रे साथ हो है ना अरे बोल भाई बोल देखां हां मोटा मोटी कितना रिटन दिया ना एक विटी वाला रिटन रिटन कंबेर करो बॉन वाला सबका बराबरी रे था ना परसेंट मेंन फरकात है एक विटी में सबसे बढ़िया रिटन दिया है कोटक वाला और HDFC वाला मोटा-मोडी सब बराबर ही है रहे सब 13 14 वाला रिटन देख ना वाई 13 13 14 सब 13-15% की ईचसे में रिटन दे रहा है पिए ना तर यह 50% एक विटी दिखाए दे रहा है क्या है एक्विटी 50 दिखाई दे रहे गया, NPS में नहीं हमें, कि तुम जो एक्विटी है ना, उसमें मैक्सिमुम 50% ही डाल सकता है, मैक्सिमुम, फंड मैनेज़र लोग 50% से जाता है, एक्विटी में नहीं डाल सकता, समया, नहीं तो पूरा रुपिया भी डूप सकता है ना, तो बोलता है थोड़ा बाद बॉंड में डालो, गवर्मेंट बॉंड में 25% डाला है, कॉर्परेट बॉंड में 25%, दिखा, उतना तुम लोग को डिटेल में नहीं जाना है, अब ओपें टीर वन टीर टू, टीर वन तो मेरा ओपें नहीं है, देखो इसलिए मेरे कोई क्या दिखा, अब अगर हम चाहें तो टीर टू खोल सकते हैं यह सब डीटेल्स भर के, दिखिया क्या दोस्तो, चाहें तो हम fund manager क्या कर सकते हैं, change, asset allocation भी change कर सकते हैं चाहें तो, मालो हम चाहते हैं कि equity मेरा एक भी रुपया नहीं जाए, कैसा possible है, हाँ, maximum 50% equity मेरे आ सकता है, हम fund बाइन मैनेजर को बोल सकता है भाई मेरा पूरा रूपया डेट में डालो ऐसा भी कर सकते हैं यह देखो यह देख अभी मैक्सिमुम मेरा कितना जा रहा है पचास परसेंट एक्विटी में और पचिस परसेंट गौर्वर्मेंट बांड समझा एक्विटी में कितना डाल सकते बता तो लेस देन और एक्वल टो 50 उससे ज्यादा नहीं डाल सकते आप मैक्सिमुम 50 बहुत बढ़िया स क्लियर है सकते को दिकत अरे बोलो तो यह होगा एंपियस क्योंकि हम पूरे सब करके रखते हैं इसलिए हम आपको समझा सकते हैं भाई कि यह इस तरीके से एंपियस है कि मेरा वाला भी आ गया अब देखे लिए क्या करोगे देखकर के मेरा पॉर्टलो देखकर के क्या करोगे हां ना ना मेरा टीयर टूगरा नहीं है क्या बोल रहा है क्या है कि म्यूचल पंड कभी नुक्सान नहीं देगा दिख रहा है एंपिएस कहां गया रहे है कि रहे हैं यह एंपिएस मेरा भी खाले टीयर वा नहीं है रिटन लगबग वही है रहे दस परसेंट कि चलो अब लिखना चलू करो कॉपी कोलो लिखना चलू करो अगर तुम अभी इसे इंवेस्मेंट जरनी चलू कर देते हो ना बली पांच रूपिया से करो यार क्या दिक्कत है डिरेक्ट इंवेस्मेंट मत करना शेर मार्केट में सेह नहीं सकोगे अब जैसे जो तुमको लॉस दिखाई दे रहा है न यह सब साल दो साल में अरे समझो मार्केट जो है 20-30% डाउन है तो पॉर्टफोल्य भी 20-30% डाउन होगा ना रहे पापा यूणरस्टेंड बट ओर वाइड रेंज और फाइव यर्स पांच साल का टाइम होराइजन सब बराबर हो जाएगा यूणरस्टेंड वो एवरेज जेटन 10-12% आई दाएगा शेयर में बच्चा बोलने इंवस्ट करने का सई टाईम है तुमको करना चाहिए तुमको करना चाहिए पैसा लगाता है तो तुम्हारा पैसा डाइवर्सिफाई हो जाता है मतलब तुमको शेर बजार में डिरेक्ट इन्वेस्वेंट कब करना चाहिए डिरेक्ट इन्वेस्वेंट जब वो रुपिया तुमको 15 साल नहीं चाहिए और नॉलेज भी वैसा होना चाहिए मेरे चेरे पर कुछ भी टेंशन दिखाए दे रहा है क्योंकि सब ब्लू चिप्स है कोई नुकसान नहीं गरेगा और दूसरा रीजन 15 साल मेरेको वो रुपिया नहीं चाहिए सब्सक्राइब करें तुम डेली डेली देखेगा कितना बड़ा कितना गटा पैनिक हो जाएगा अंडेट परसंड हो जाएगा तो तुम्हारे लिए बेस्ट क्या है न्यूच्वल पंड चलिए लिए पंड पंड रगुलेटरी डवलप्मेंट अथरेटी अक्ट तो तौसन अंधरी प्रश्वल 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 चार्टर पॉइंट मैं इनसी रूट यसा भी पूछता है इनक्ट कब हुआ अब्जेक्टिव्स में इनक्टेड उन 19 सेप्टेंबर 2013 इनक्टीश में आप्लेकाल कर अपनखल आप्लेटल प्रश्व काक्र डूट सुट्डेड आपली कर लिए रड अच्छानल पेंशन स्कीम अचांट्स फास लिखना होगा अच्छानल पेंशन स्कीम अचांट्स अच्छानल वाले बोलेंगे ड़न ड़न है क्या है अच्छानल एक मस्त वाला डियाग्राम बना रहे हैं बट्वाट आई वूट से पहले एक बाद आगराम बन जाने तो फिर बनाना क्योंकि हम तो मिटा देंगे तुमको कटना पड़ेगा साथ साथ पाटिसिपेट करो लिखना बाद में सबसे पले इंडिविज्विजल सिटिजन रहेगा कहा का प्यार से उसको क्या बोलते हैं क्या खोलेगा वो किसके पास योभी के पास प्योपी दो जन को डिटेल्स जिया करेगा किस किस को कि सियारे को कि सेंट्रल रिकॉर्ड के पेंग एजनसी प्यार से क्या बोलते हैं और कौन है पेंशन फंड मैनेजर्स और यह सब को रेगुलेट कौन करता है प्यांफ थे प्यमुद्ध डिया जोड़ रेगुलेट सॉल ना री बोल भई बैब देखो यह जो इंडिविजून इज़िएजन आफ इंडिया सब्सक्राइबर है यह क्या खोलेगा? NPS account ना? हां? We'll have to open NPS account and we'll get क्या? Pran Pran मतलब Permanent Retirement account number We'll get Pran Pran मतलब Pran बोलो ना है Pran क्या बोल रहे है? लग रहा है जीवन ही दे दे रहा है Pran चले गए Permanent Retirement account number हां ना? और क्या करेगा? बताओ यह अपना और क्या-क्या डिटेल देगा? Pran का फुल्फ़म बता दो ना मेरे को Hmm? ठीक है? अच्छा और क्या देगा बता बढ़ाई? यह क्या देगा भई? पैसा देगा ना? बता क्या देगा POP को? Money देगा और All डिटेल्स आप किसका सब्स्क्राइबर का ना? Like कुछ चेंज करा नो तो भी यह POP को ही भेजएगा अब POP पेंशन फंड मेनेजर को क्या ट्रांसफर कर देगा बता हूँ बोल भाई सब्सक्राइबर का Money यानि contribution सब्सक्राइबर का contribution दोस्तों किसके पास आ चुका है? सब्सक्राइबर का contribution दोस्तों किसके पेंशन फंड मेनेजर के पास पक्का POP पैसा तो पेंशन फंड मेनेजर को दे दिया और Central Record Kipping Agency को क्या देगा? Very good, सब्सक्राइबर का डिटेल्स दोस्तों अभी याला डिग्राम अपक्राइबर कारों इसका फोटो भी खीच सकते हैं कॉपी करना कॉपी कर लो तुमारी मर्जी झार कॉपी कर बादें धृत्राइबर का थि कला सको चको का बाद 16 छोस्तों अभी कि या कि एक उपक्राइबर का उपाय। झाला क्स्तों करेंशनी प्तराइबर का अट हैं कॉपी कर दोस्तों में आस झाल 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 जाल झाल झाल HDFC KOTAC UTI आदत अबिल्ला सनलाइफ आदत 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 सबत लिग लिए बटा Salient Features of NPS में आजो NPS का Main Main Feature Salient Features of NPS सथ हो है सब्सक्राइब आजो लिग वर लिए बस्क्राइब आजो झाल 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 लिखाए गया भाई त्याल झाल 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 टू त्या झाल NVT यह fluctuate होते रहता है कितना withdraw करने मिलेगा यह fluctuate होते रहता है तो तुमको percentage लिखने का दरकार नहीं है तुम खली यह यह आदख न retirement on retirement entire amount cannot be withdrawn from tier 1 because subscriber will have to purchase NVT clear generally 25-50% तुमको withdraw करने मिलता है बात बाकी का क्या खरीना बढ़ता है NVT लिख दू bracket में generally 25-50% is withdrawable चाही पॉइंट होगा saline features का दोस्तो tier 1 से बिना retirement का उमर पहुचे क्या तुम tier 1 से withdraw कर सकता है अरे बोलो भाई हाँ मरने वाला बिमारी पकड़ डिया उस subscriber को तो तब सरकार कुछ exception निकाला होगा के नहीं निकाला होगा निकाला है कि भाई वो आदमी बोल रहा है शुरुआत में वो आदमी क्या बोला था रुपिया ले लो रुपिया ले लो पुडापा में देना साठ साल का जब होगा तब देना अभी वो बोल रहा है डॉक्टर उसको जवाब दे दिये लाईलाज बिवारी है वो सरकार से रुपिया मांग रहा है सरकार वाला है नहीं नहीं साठ क्यों होगे अरे बेटा साठ दिन नहीं है साठ का कहा होगा वो सरकार फिर उसको पूरा रूपे विड्रॉआ करने देदेगा अगर वो डॉक्टर का सट्विकेट दिखा देता है कि उसको लाइलाज भीमारी है लिख दो इन एक्सेप्शनल केसेज लाइक स्पेसिफाइड डिजीजेज Cancer AXE ॱ सब्ब्थाइब का Amount can be withdrawn from tier 1 before 60 years before 60 years before 60 years of age in exceptional cases like specified diseases amount can be withdrawn from tier 1 before 60 years of age last point हो गया ना या तक any amount बताओ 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 any amount can be withdrawn from हाँ any amount can be withdrawn from tier to account anytime clear है बड़ा tier 1 और tier 2 का differences भी ग्जाम में पूछता है फटाफट लिखो NPS का tier 1 account NPS का tier 2 account बताओ बाओ कंबल सी कौन सा है tier 2 क्या है क्ळस्ट का ठीजिंफमाद बताब 5, कर्चस्ट बताओ किया है झाल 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 लेक डालो बिड़ा बस खदा मैं चाप्टर पांच मिनिटवें झाल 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 बढ़िया से क्लियर है गया बस एकाच चीज बस अपने बुक से मार्क कर लो पॉपी में भी लिख दो few markings from mat few markings from mat लिख दिया कॉपी में कॉपी में लिखो few markings from mat नहीं तो mat आला portion पढ़ो गई नहीं फिर कॉपी में लिख दो few markings from mat कॉपी नोट से पढ़ लेना है short title extension commencement हो चुका definitions अगरा हम सब लिखवा चुके NPS का features वगरा सब copy notes यहां से कुछ भी नहीं यह सब copy notes से CRA क्या होता है copy note POP क्या होता है copy note pension fund क्या होता है copy note खाली यह आपको topic जो है न यह यहां से करना है देखो certain restrictions on foreign companies देखो भाई क्या बोला है जा रहा है certain restrictions on foreign companies the aggregate holding of equity share by foreign company aggregate holding of equity share by foreign company either by itself या फिर तूट सब्सेटरी nominee इड्सेक्टरा फिर सब्सेटरी nominee तक अडरलेन करो इन दा पेंशन फंट शेल नॉट एक्सीट 26% of the paid up capital और सच परसेंटेज आइस में भी approved by IRDA Insurance Regulity Development Authority अंडर Insurance Act 1988 विचेवर इसायर सरी क्या है क्या है क्या बगवास है सरी है हट एकदम पसंद नहीं आया अब ही समझाएंगे क्या है बहुत सिंबल है pension fund manager लोग था कि नहीं था pension fund manager कितना दो था उन लोग भी तो company है अरे यार वो pension fund manager लोग कौन है क्या company है कौन सा company है insurance company है ए भगवान investment company है insurance company है clear ना कौन pension fund manager company है तो अब उस company में ऐसा नहीं हो कि Elon Musk 100% share hold करके रखा है नहीं समझा तब वो क्या करेगा game खेलेगा हम लोग का पैसा से जो है क्या करेगा सब्सक्राइब आ रहा है Twitter खरीदेगा ये खरीदेगा खत्रा हो जाएगा ने बाबा ये pension fund managers हमारे तेश का पैसा manage कर रहे है तो फिरंगी लोग 49% से ज़्यादा control नहीं करता हो pension fund managers को मतलब जो pension fund managers है हमारे तेश का पैसा manage कर रहे है क्या बोलो तो pension fund manager को अगर फिरंगी manage कर रहा है तो दिक्कत है ना रे बाबा तो जो pension fund manager कमनी लोग है न उनलोग का कितना percentage equity share capital, किता percentage equity share capital pension fund managers का किता percentage of equity share capital फिरंगी लोग हासिल करकर रख सकता है फिर चाहिए वो foreign company हो foreign company along with its subsidiary, associate, सब्जाया मिला जोला करके फिरंगी लोग maximum 49% equity share hold कर सकता बात कता है, सर यहां तो 26% लिखा हुआ है, 26% और higher prescribed by IRDA और IRDA ने insurance act 1988 में 49% prescribed कर रखा है, तो whichever is है 26% के 49% 49%, अब पढ़ो, अब जो underline के उपड़ो the aggregate holding of equity share by foreign company दिख रहा है क्या aggregate holding of equity share, aggregate holding of कौन equity share hold कर रहा है, foreign company या तो खुद से या फिर अपने subsidiary या nominee के त्रू किस में hold कर रहा है फिर अंगी लोग equity share किस में hold कर रहा है pension funds, pension fund company कितना maximum हो सकता है, shall not exceed 26% of the paid up capital of such fund, और such percentage as may be approved by as may be approved for an Indian insurance company under insurance act 1988 whichever is higher, और कितना यह जो such percentage यह कितना है, बताओ 49% यह such percent में लिख दो 49% तो whichever is higher कितना होग यह बताओ 49% such percentage में 49% लिख दो, तो whichever is higher बताओ मुखल करके 49% done वाले बोलेंगे done यह pension fund manager लोग जो है ना, pension fund manager लोग pension fund manager subscriber का रुपया क्या करेगा, बैड़े आएगा कि invest करेगा सिर्फ इंडिया में इंवेस्ट करेगा, इंडिया के बाहर इंवेस्ट नहीं करेगा prohibition of investment of funds of subscriber outside इंडिया no pension fund shall directly and directly invest outside इंडिया the funds of subscriber, याद रहेगा made in इंडिया invest in इंडिया die in इंडिया यहां का पैसा यहीं invest करोगे बाहर में इंडिया के बाहर invest नहीं कर सकते, मला pension fund manager apple का share खरीद सकता है facebook का share खरीद सकता है no clear है कि दोस्तो बस इतना ही, यह already हम लोग पढ़ चुके है कि इन लोग को license कौन देगा ए बापा, central record keeping agency यह सब को license कौन देगा बोलना रहे पापा PFRDA, यह नहीं पढ़ना है बस यह दो topic, done वाले बोलिंगा done कैसा था chapter तुम लोग बताया है पूरा practically सिखा दिखाई दिया NPS क्या होता है चलो बहुत बढ़िया, thank you so much so here we go, what is ethics the first question is what is ethics, ethics होता क्या है भाई so ethics may be defined as a bookish language if I am free ethics is a set of rules, आपको क्या आद करना है ethics is a set of rules that defines what is right and wrong conduct, so ethics is set of rules which defines right and wrong conduct, ethics is set of rules which defines right and wrong conduct, साथ साथ बोलते चलो गर में भी, लोग पागल समस्य है समझने दो, अपने को माक्से मतलब है ethics is a set of rules which defines right and wrong conduct ethics is a social science it's not a physical science or exact science where hydrogen and oxygen when mixed will give water when hydrogen and oxygen mix will give water that's called physical science, exact science ethics is not that, ethics is a social science developing science which concerns human conduct which is concerned with human conduct so ethics is a branch of social science which is concerned with human conduct and it helps us to identify what is good, what is bad, what is moral what is immoral, what is right, what is wrong what is evil, what is not evil so what is ethics so what is ethics definition of ethics what is ethics what will you write ethics is a set of rules which defines right and wrong conduct ethics is a set of rules which defines right and wrong conduct it is not a physical science it is not a physical science or exact science rather it is a social science in exact science which concerns with human conduct it helps us to decide what is right and what is wrong, what is good, what is bad what is evil, what is not evil what is moral, what is immoral so ethics helps to develop a human conduct so ethics helps to develop a human conduct what is ethics origin ethics has been originated from latin word as per CM institute CM institute has mentioned ethics has originated from latin word and you being a CM student you have to follow CM institute I have already said that there are different versions of ethics given by different institutes okay but what we are concerned with we are concerned with the version given by CM institute on ethics so some of the institutes may say that ethics is originated from Greek word ethicos but what CM institute says that you have to write in your exam paper ethics is originated from latin word ethos ethics originated from latin word ethos which means character so ethics origin is created from latin word ethos so i have to write in your exam you can also call it ethics also ethics originated from latin word ethos which means character so the conduct of a person comes from the character of a person if a person is doing something wrong which society portrays as wrong so other people don't say इसे निये character कराब है, मतलब ethics कराब है, just look at this chart, just look at this chart, just look at this chart, so character of a man, decided by conduct of a person, how I am conducting myself, how I am conducting myself in front of society, in front of people, okay, है, so that conduct determines my character, आप मेरा character अच्छा है कि खराब है, कैसे determine करोगे, जिस तरी किसे मैं आपने आपको conduct कर रहा हो, so, वैसे ही, आपका conduct देख करके, I am going to comment on your character, so, character is determined by the conduct of a person, okay, it leads to series of actions, leads to series of actions, which means, आपको एक benchmark हो जाता है, आज अगर, say for example, I am behaving properly, ठीक है, so, your parents will expect you guys also to behave properly like me, ठीक है, so, it leads to what, series of actions, that behave like him, behave like that, जैसे अप लोग के मभी पापा हमच्छा से बोलते हैं, उस के तरह करो, जेको उस के तरह discipline रहो, series of actions, वो series of actions, together जो है ना, फिर वो decide करता है कि, अच्छा, this is good, this is bad, this is right, this is wrong, this is moral, this is immoral, which are now known as moral judgment or moral standard, and again on the basis of this moral standard, we are going to determine your conduct, so, this is a chain reaction, entire chain reaction, शुरुवात से, जैसे लोग कंड़क्ट करते हैं, बहुत ध्यान से सुना है, जैसे लोग अपको चंड़क्ट करते आए हैं, तो character developed होते आया, which led the society to believe, अच्छा, this is right, this is wrong, this is good, this is bad, so, it became moral judgments, the series of conduct of, the series of conduct of past persons or past conduct of the persons, led to a belief in the society, this is right, this is wrong, this is moral, this is immoral, this is good, this is bad, which is called moral judgment, and now moral judgments become, the moral judgments have become the moral standards, and now on the basis of these moral standards, the youngsters when do anything, we say, ah, this is wrong, this is immoral, okay, but then youngsters keep on doing the same thing, again the moral standards will change, and based on these moral standards, we are commenting on the youngsters, that the youngsters right or wrong, now when the generation will change, the moral standards will also change, then again on the basis of new moral standards, we are going to comment that there is what is right or what is wrong, that is why I told you ethics is a developing science, inexact science, there is no fixed parameter, it is an inexact science, social science but a developing one, so, this is a chain reaction of ethics, okay, so, this was just an, this was just a chart to help you understand better, yes, you can draw this chart in your exam to fetch yourself more marks than others, so, you should draw this chart, this marathon has to be watched by everyone, everyone, okay, clear, sir, so, definition of ethics is a set of rules which combines right and wrong, standard of moral conduct, helps in deciding, the difference between right and wrong, good, bad, morally moral, evil, not evil, okay, and it is a physical science, social science, answer is, it is a social science, best experience ke liye, you should use your earphones, okay, best audio experience, please use earphones, okay, sir, okay, so, ye tha ethics, now, so, what is ethics, come on, come on, come on, what is ethics, set of rules, ethics is a set of rules, set of rules that determine right and wrong conduct, derived from latin word ethos, which means character, latin word ethos, which means character, yaad di kati chaldu, revise di kati chaldu, set of rules determining right and wrong conduct, set of rules determining right and wrong conduct, derived from latin word ethos, which means character, it is which sign, social sign, developing sign, ye sab likega, social sign, developing sign, it is not a physical sign or exact sign, where hydrogen and oxygen when mix will give water, it is not that type of science, so, it deals with right and wrong, moral, immoral, good and bad behavior, so, ethics is a set of moral principles that guide a person's behavior, so, this is the definition of ethics, now, there are three main branches of ethics, meta ethics, normative ethics, applied ethics, after five minutes, you will be having no confusion, so, there are three branches of ethics, what are the three branches of ethics, meta ethics, normative ethics, applied ethics, I will start from the back, in the reverse order, applied ethics, most simplest branch of ethics, applied ethics means, practical application of ethics in different areas, yes, practical application of ethics in different areas is applied ethics, what is the definition of applied ethics, applied ethics means, practical application of ethics, practical application of ethics in various areas, applied ethics means, practical application of ethics in various areas, like when we apply ethics in business, it is called business ethics, so, business ethics is which branch of ethics, business ethics is a branch of applied ethics, similarly ethics in warfare ethics in war animal capital punishment animal killing war capital punishment these are all examples of applied ethics i'll give you more examples of applied ethics boss and girls c c so there are three branches of ethics types of ethics meta normative applied applied ethics application of ethics practical application of ethics in various areas like war animal rights capital punishment these are all examples of applied ethics see these are all examples of applied ethics environmental ethics again we have to apply ethics in protection of the environment environment ethics is applied ethics we have to apply ethics in religion not only respect our religion but also respect other religion again an example of applied ethics social justice social justice that there should not be a exploitation of anyone in the society gender bias should not be there so this is again social justice is an example of applied ethics okay biomedical ethics is again an example of applied ethics biomedical ethics you understand biomedical ethics whether organ donation is ethical or unethical because uh ultimately god has given you something you are giving to someone else so it's debatable it's applied ethics again global justice peace and war you understand war capital punishment these are all examples of applied ethics so again listen to me applied ethics mean applied ethics means ethics practical application of ethics in in various areas in various areas like capital punishment war animal killing environment social justice biomedical ethics religion these are all examples of applied ethics now i have a question for you i have a question for you applied ethics huh boys and girls uh nuclear bombs we all remember we all know that hiroshima and nagashaki the two main hubs of japan was destroyed by usa in world war ii when usa dropped atom bombs on hiroshima and nagashaki of japan and thereafter japan had to surrender but thousands of lives were devastated thousands of lives were gone and the impact of that atom bomb explosion was felt even several decades later in japan in japan usa dropped the two atom bombs now the atom bomb was made by someone the atom bomb was made by someone the atom bomb was made by someone can you tell me the name of the person who made the atom bomb and you can come can you comment whether it was ethical or unethical to make such a weapon which can destroy the atom bomb please comment and tell me the name of the person first i am looking at you i'll tell you he was robert open him up robert open him up so robert open him up was a person who was also called father of atomic bomb and he developed the atomic bomb and it had the power of destroying any country even the world we cannot afford another world war because the entire earth will be just destroyed devastated so tell me whether it was ethical or unethical tell me first you know what we guys don't know about bhagavad-gita yeah we must have heard but we have not read it entirely isn't it three or four verses we know but this man robert when asked that it was very unethical from your part to make such a devastating atomic bomb you know what he said he quoted lord shri krishna from bhagavad-gita so this ethics is very debatable what is ethics what is ethical what is unethical is very debatable he quoted lord krishna from bhagavad-gita the exact verse he quoted the exact quote what was that quote i'll tell you this was the quote bahat deep bahat deep bahat deep shunyeh please very deep listen to it yeah listen to it boys and girls and we have to share the words lalala ana sa as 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 and as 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 सर कुछ नहीं समझ में आया I'll explain it in English when Arjuna was not willing to kill his own brothers kill his own uncles who were against Pandavas because they were belonging to the Korva site so when Arjuna was hesitant and he was not willing to just pick up the arms and ammunition against his own relative Lord Krishna said that look Arjuna I am the death Lord Krishna said I am the death I am the Kaal you are no one if you don't do this their fate is sealed by me I decide their fate they have to die I am the time I am the Kaal of everyone I decide you don't just to make my decision correct just to implement my decision I have chosen you you are the chosen one you don't do this they will still die I'll make them die it's just that you are the chosen one to make sure that I implement all these fate that I have already decided and sealed I can put an idea into someone's brain to do this particular act see the supreme lord chapter 11 verse 32 chapter 11 Bhagavad Gita verse 32 I am mighty time which means Kaal the source of destruction that comes forth to annihilate the world even without your participation the warriors arrayed in the opposing army shall cease to exist you understand so see see this one when Oppenheimer Robert Oppenheimer the person who developed the atomic bomb who was a part of the first atom bomb project witnessed the destruction of Hiroshima and Nagachaki he quoted this verse of Sri Krishna in the following manner time I am the destroyer of all the world which means he quoted Lord Krishna that I am not doing anything whatever is being done is being done by Lord Krishna ab karlo tum ethics ka baat karlo ab ethics ka baat everything is decided by Lord Krishna are you going to call him as unethical answer is no so ethics is a very social science developing science I am going to call I am going to call a number of I am I am going to call and I am going to call Am भाई, जब मैं 60 years का हो जाओंगा, जिसमें अभी कम से कम 15 साल बाकी है, 16 साल, तब हम लोग उसका बात करेंगे, अभी नहीं, आप भी 60 के हो जाएं, ठीक है, तो उस समय हम लोग इस सब का बात करेंगे, चिंता मस करेंगी, तो अभी applied ethics समझ में आया, इस सब बहुत डीप है, बहुत भी, भाई, लाइक तो दबादो कम से कम, तो सर्च है, देखो, दुनिया बरका, एक्जाम में क्या लिखना है, सर, एक्जाम में क्या लिखना है, एक्जाम में आपको खले definition लिखना है, applied ethics means, अर इतना बोल रहे हैं, तक ही दिमाज में रहे हैं, applied ethics means, application of ethics, practical application of ethics in various areas, like war, animal rights, capital punishment, तो यही तो debatable, capital punishment वाला ही चीज़ तो debatable है, say for example, Mr. X has murdered Mr. Y, तो Mr. X को क्या फासी लगाना चाहिए, अब बहुत सारे human detectives चाहिए, यह तो unethical है, unethical है, God has given life, how can we take life, so how did Mr. X take the life of Mr. Y then, no, no, God inculcated the idea in his, then God, my reply to this is, then God inculcated the idea in the judges mind also to hang in, so war, animal rights and capital punishment, these are all business ethics, are all examples of applied ethics, Sir, applied ethics here is Sir, Agavadish, normative ethics, normative ethics focuses on action, normative ethics focuses on action, your action will determine whether you are ethical or ethical, so normative ethics focuses on action, that what action is, and what actions are unethical and what actions are unethical, तोई को मार डलना, किसी को मार डलना, कूम बता हो, comment कर को, ethical है कि एपास्थ soient、 पास्थ στο जान से मार देना किसी को, ethical कि यह नथिकल, फाल दू बाद मत करो, ठीक है, फटफट कमेंट करके बता, किसी को मार डालना है, ethical है कि यह नथिकल है, according to normative ethics, it is unethical, according to normative ethics, it is unethical, the action is wrong, it is unethical. now we come to meta-ethics wow meta-ethics questions the origin of ethics it looks at the origin of ethics meta-ethics focuses on those questions those parameters on the basis of which we judge whether a particular action is ethical or unethical normative ethics says what action is ethical what action is unethical normative ethics focuses on actions which action is ethical which action is unethical example killing of a person is unethical as for normative ethics but what meta-ethics says boys and girls meta-ethics just don't say what action is ethical what action is unethical rather it focuses on moral judgments parameters parameters of moral judgment so you have to write what you have to write about applied ethics application practical application of ethics in various areas normative ethics is that branch of ethics which decide which action is ethical which action is unethical meta-ethics it determines the parameters of moral judgment to kill a person is unethical as per normative ethics but you know what meta-ethics will change the parameters in different situations for example let me put you in a dilemma you have to write what action is unethical you have to write what action is unethical you have to write what action is unethical but as per meta-ethics the parameters of this action will change I was protecting my motherland so as per meta-ethics it can be ethical clear it is so so you can write what action is in the exam which I have to write what action is applied ethics means practical application of ethics in various areas like capital punishment war animal killing business ethics are all examples of applied ethics normative ethics is a branch of ethics which decide which actions are right and which actions are wrong example to kill a person is wrong unethical meta-ethics decides the parameters of the moral judgment clear importance of ethics we have already known the importance of ethics that it is a requirement for human life so this is a requirement for human life so this is the requirement for human life इसी से तो हम लोग को अपना कंडग पता चलता है कैसे दियर करना है it is our means of deciding the course of action it helps us in deciding the course of action without it our actions would be aimless without ethics our actions would be aimless okay without an ethical standard we may be unable to pursue our goals with the possibility of success so four importance क्या होगे requirement for human life decides the course of action and without it our action will be aimless and we may not be able to pursue it our goals our objectives with the goal of success okay ethics nature and relevance whatever we have learnt over here you can write those things and then we move on to the next part which is values and attitudes of professional accountants values and attitudes of professional accountants we will come to it we will come to it boys and girls but first of all let me teach you seven principles of public life now we see the objective is very popular that who developed these seven principles of public life Lord Nolan Lord Nolan in 1994 developed the seven principles of public life the seven principles of public life the seven principles of public life were developed by Lord Nolan okay for the first year in 1995 so Lord Nolan developed seven principles of public life 1995 Lord Nolan so what comes as objective sometimes the objectives come seven principles of public life what's developed by Lord dash so answer will be Lord Nolan in the year dash 1995 how many principles of public life are there seven so jab nya paper abhi a raha hai na woh ishi prakara ka nya pattern joh after chaloo okay achha one more thing if someone asks you who developed the seven principles of public life the answer will be Lord Nolan but if someone asks you who is the father of ethics can you tell me who is the father of ethics comment comment and tell me who is the father of ethics Socrates Socrates is called the father of ethics Socrates is called the father of ethics and Lord Nolan developed seven principles of public life British government appointed a committee this is called committee on standards in public life so British government it was under British government Lord Nolan so British government developed the committee called committee on standards in public life the committee was established in October 1994 committee was established in October 1994 but Lord that's why one year later Lord Nolan developed these seven principles committee 1994 and then in 1995 the principles came and the latest principle same institute has set out as 2015 so these are the seven principles of public life what are the seven principles of public life selflessness public officers public servants should be selfless in performing their duties we all should be selflessly performing our duties in public life selflessness then integrity integrity means the person should be honest straightforward the person should be honest straightforward honest not dishonest straightforward point to point straightforward objectivity means he should be impartial just like we have one client we have one client in the exam if we type we type and if we type accountability he is accountable for his performance to public openness no secret profits can be made he has to be open transparent he has to be honest and he has to be a good leader so these are the seven principles of public life selflessness integrity objectivity accountability openness honesty leadership all how do you know I am seeing the chat box my kids chat box are you are you I am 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 openness leadership integrity selflessness accountability objectivity okay so if you remember these points by acronym nobody can make you forget this point police out police out ap ap se kya hai honesty ose openness he will say leadership iphone integrity se selflessness he se accountability and ose objectivity vapa se ekbar honesty holi zhao holi zhao honesty openness leadership integrity selflessness accountability and objectivity okay done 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 so these are the seven principles of public life now boss and girls they are going to cover every part do not worry about it 10 marks ethics boss and girls maza a raha hai na amisha boring lagta tha now values and attitudes of professional accountants values and attitude of professional accountant now we are concerned with cost and management accountants CMS kya CMA loko ethics follow kena paadega 100% CMS have to be ethical in their performance of work abh yaha pari question aata hai jo ethics se related nini hai pati question aata hai what is the role of management accountant answer is what is the role of management accounting there are three main roles of a management accountant problem solving score keeping attention directing problem solving score keeping attention directing problem solving score keeping attention directing the first one is problem solving problem solving means management accountant should furnish should provide valuable information to the top management so that it becomes easier for the Board of Directors at the top man to take decision on the basis of correct and timely so it is a duty of a management accountant to provide timely correct factual information which means decision-making process lot easier was it up to your problem-solving ogees provide information or decision score keeping now it is the duty of management accountant to do score keeping what is score keeping look every department every manager was taking a decision why the manager or department was taking the decision why were they taking a decision they were taking a decision to achieve the objective now it is a duty of management accountant to check whether the decision has yielded the desired objective or not whether the desired objective has achieved by the decision or not the decision the reason behind the decision was to achieve a certain level certain target whether that target objective has been achieved or not it's called score keeping so score picking score keeping means keeping the track keeping the track that how far the decision has worked how far how well the decision has worked has it yielded the desired target for example if we thought that cost will be reduced by 25 percent in the upcoming project by implementing decision then we implemented such a decision but whether it yielded the cost reduction of 25 percent that's called score keeping attention directing when we do score keeping and we find adverse inferences adverse result then we need to direct the management attention and senior manager directors attention towards the issue so that is called attention directing when after score keeping we find adverse variances coming up then we have to direct the attention also to improve those adverse variances so what are the three roles of management accountant problem solving score keeping attention directing problem solving score keeping attention directing what is problem solving to furnish the necessary valuable information timely so that managers can take proper decisions okay then after problem solving score keeping every decision that a manager must have taken he must have taken to achieve a particular target achieve a particular objective score keeping means checking whether the objective and target which was thought of has been achieved by implementation of the decision or not and then after score keeping we have attention directing if you find adverse variances after score keeping then we have to direct the attention of the managers and senior members of the directors to this problem okay for improving the things problem solving score keeping attention not something that is non that is not the primary goal of the team we find it is that if you find the thinking of the idea that if you find the way you find the end of the organization and the thing that is obviously the value chain is valuable gain to the end of the team you choose in the YOURS, so your value chain is the value chain in the right of the team you click the value chain you can tell me now now value chain means adding such steps adding such productive steps which adds value to the final product or service and give customers the युट ट्रभाश अुट्टे नान व्रेया उबर्टिक अविष्ट निया युट रचिम, युट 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 सर बादूarin, that's called value chain for example this marathon I was under no legal obligation or no obligation whatsoever to take the marathon but still to provide more value to my clients more value to my student I'm taking this marathon this is called value chain doing those steps taking up such steps which can create value either in the product or in the service or customer satisfaction that's called value chain come on give me the definition of value chain value chain means doing such things or taking up such steps which can create value provide value add value to the product or service for ultimate consumer satisfaction now three main things in value chain three main things in value chain that we have to focus on C K C B voluminous at C K C B C customer satisfaction that I have already told value chain aims at customer satisfaction that's the ultimate objective that we have to satisfy the customer but at a reasonable cost so customer satisfaction at a reasonable cost C K C B case a key success factor identify your key success factor identify your KSF it your K KSF key success factor may be time cost quality innovation there can be four key success factor time cost quality and innovation so customer focus key success factor again CV C continuous improvement continuous improvement aim for continuous improvement just look at me and my teaching style I try to improve myself every single day you may say that I am the best but I don't say I am the best I will become the best tomorrow I'll become better than yesterday that's called continuous improvement push yourself it's also called kaizen in costing kaizen costing you understand continuous improvement continuous reduction in cost trying to reduce the cost continuously is called kaizen I hope you have read it in kaizen costing your post paper then value chain and supply chain analysis that I have already discussed value chain and supply chain analysis taking success to add value to the final product or final service in SM we have the end rate by Michael yeah so CKCV see KCV right here Quartel value chain managers will have to concentrate on . CCMCV to fulfill the value what is CkCV customer satisfaction key success factors forní success factors are abuse quality time innovation पर थर आप्राइब पकाया थे determaनोच इजए के सकतर शझेंस करदिर तापनूचσιं पर काया मिच्तिक पर्फेटर्म की सबदस्ट ही। 90flowtv 10 परादो हैंनि काया थे घस फ्दिक supporting to our Httr Sule करेव अब यहां से यह सारा का सारा mission statement of ICI ठीक है यह एक्जाम में लिखने भी आता है तो you might have to type also स्टूडेंट्स क्या करते हैं इसको रीट करके भूल जाते हैं तो रीट करके समझ में आगया भूल जाएंगे तो नहीं चलेगा ना मैं इसका भी आपको अक्रोनिम मना दूँगा आप थाली फोकॉस करें mission statement of institute of cost accountants of india जो मेरे से पढ़ रखें भाई तुमको मैंने more than 180 hours का लेक्टर दिया ये तो खली एक revision तकी brush up हो जाएं मेरे बख्चो तला आजो independence ठीक है independence of thought as well as action you are independent in your mind but your actions don't show it you might be independent from inside from outside also you look independent you should look independent so independence of thought and action both are required just example say for example मैं क्या बोल रहा हूँ ठीक है कि मैं alcohol नहीं पीता मेरे दिमाग में clear है मैं नहीं पीऊंगा बट मैं glass लेकर के party में खड़ा हूँ कोई मानेगा answer is नहीं मानेगा मेरे को पता है मेरा भगवान साक्षी है भगवान मेरा साक्षी है मैं alcohol भली मेरे को कोई ग्लास दे दिया उसका मान समान रखने के लिए मने ओ ग्लास ले लिया I'll not drink it I am very clear in my mind and my thought but not in my action अब बगवान साक्षी है तो बगवान तो आकर के गवाई नहीं देगा so you have to not only be independent you also have to look independent clear so maintain at all times independence of thought and action तो यह अपने इसको point I देते हैं acronym के लिए independence opinion इसको अपने O देते ते है रहे बाबा ओ what sir O से क्या opinion you should not express an opinion on the related parties अपना भाई का financial statements का cost audit करके opinion मत देना so independent रहना do not give opinion where you are having conflict of interest okay disclose all material facts disclose all material facts okay you have to disclose all the material facts to okay but I have to maintain the confidentiality I cannot give the मैंने अभी client audit के मैं उसका customer और supplier का पूरा लिज़े देव किया उसके competitor को पैसा खा करके I have to maintain the confidentiality okay कुछ भी मेरे को inform कर दिना चाहिए भाई अपने employer को अगर मैं वहाँ job कर रहा हूं या फिर अपने client को अगर मैं उसको audit कर रहा हूं को अगर मैं क्या business interest को सकता है inform employer or the client any business connection or interest टीक है तो जो भी आपका interest वगरा है interest वगरा आप पहले ही बता दो क्या क्या फटा-फटा भी बोर मतो अभी राम बान छोड़े independence yes independence फिर बताओ independence हो गिया you have to be independent in your thought also action also then opinion do not express opinion on related parties then disclose all the material fact material misstatements maintain confidentiality of the client and inform your interest if any to your client or employer okay फिर भाई while performing your duties while performing your duties do not receive bargain acquire any peace remuneration without client's knowledge or consent क्लाइन्ट है बहुत सिंपल है while performing my duty side income मत कमो यह बोल रहा है आर से रेम्यूनरेशन आर से रेम्यूनरेशन साइड से मतलो without the knowledge of the 49 हर एक झाफ्यूनरे इंक्राइंट पेजनेबल करें हिए इसे धर और आर टो फेवे टो a reasonable steps for performing of the engagement conduct अच्छा रखो not to accept an engagement to review the work of another member, accept the knowledge on that member, if I have been appointed to review the work of another cost accountant I will never accept the work of review of another cost accountant without informing that member हम लोग सब भाई है तो review हर से review, वा हर से 3 point हो गया हर से remuneration, साथ में मतलो reasonable steps, low to perform the engagement review, without reviewing the work of a member, without informing him, साथ में में तो आर से remuneration, reasonable आर से 3 point बोल दो ना remuneration, reasonable steps and review commission ले कर के काम हासिल मत commission दे कर के काम हासिल मत करो काम मिलना है तो अपने आप मिल जाएगा, commission दोगे क्या reputation का खयाल रखो भाई कोई बवाल मत मचाओ रास्ते पर, लडाई जगडा मत करना, चालू करना, इंशूर का नाम खराब होगा नहीं तो, तो reputation maintain करना, standard, standard of competence, standard of competence आपको maintain करना चाहिए, ठीक है standard maintain करना और खाली ऐसा ही काम लेना जो आकात हो करने का, competent तो तो उस काम करने का, ठीक है तो वही वाल कम लेन, there are many words for which you might not be comparing and don't accept those words, सो बता मेरे को क्या करने की सरे, कैसे याद हो का सरे बहुत सरे पोईंट है, फ़ले, रहे याद करने का तरिका, फ़ले तो याद करो कितना पोड़ो, कितना फो याद करने, नहीं हो जा आई से होगी अपन, अरे अभी magic होगा रुको ना तुम पांच मिर्ट, अलिबेट पांच मिर्ट, I say independence, I for independence, O for opinion, do not train the opinion on related party's financial statements, independence, opinion, disclose all the material facts, material misstatements, confidentiality should be maintained, confidentiality should be maintained, then interest, if you have any interest, inform, business interest or any kind of interest, inform your employer or the client, आर से तीन पांच बताओ, remuneration, साइड में मतले न, without informing the client, do not accept any remuneration, reasonable steps should be taken to perform the engagement, and review, review, चार हो गया नार तो, review and reputation also, review, don't do review, don't do review of the work of the member, without informing, maintain the reputation, चाट हो गयार, ठीक है, फिर C से confidentiality था, C से और क्या क्या है भाई, C से conduct है, C से भी चार है ना, confidentiality maintain, conduct, properly, the engagement, C से commission, don't take the commission to accept the engagement, don't give commission, don't give commission, don't give commission, to accept the engagement, and competent, ऐसे ही काम करना, जो competent, and maintain standard of competence, ऐसे क्याता है, standard of competence, तूक्या क्या है भाई, देख लू, चाके देखे, आई, एक, दो, तीन, चार, चार, पांच, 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 पांच अर तेर, पिर देख लो, छे, सार, आट नो, तस, कि यारा बारा तेरा कि फटीन पॉइंट सब्सक्राइब इसका एक्रोनीम हम तुमको मस्त वाला बना दे रहे हैं ताकि इसके बाद खड़े-खड़े डिस्को करना चालू कर दिस्को बच्चे पहले लिग दिया हैं जो मेरे सब पड़ रखे हैं बच्पर भी आपको याद ल अब सब्सक्राइब आदो इसको यह देखो यह यह अक्रोनीम है दिस्को इस्को इसको इतना अट होगिया रहे एक रूटीन ईस्को यह नहीं कि बच्पाइब पॉंट्स्ट्सको एड अट्रिपल अलिक दो ठीक है कुछ और बनाना चाल्था आह ओर बनालो यार जबल ओल तीन आर हो जाएगा अगर ऐसा कुछ हो तो अभी हम लोग जो बनाए है लाइव में यही है डिस्को और चार और देखो याद करने का तरीका कितना है डिस्को का स्पलिंग है ना चाट्वार को अलग कर दो चार आर तो तुमको भई अलग से याद रखना पड़ेगा चार आर चार याद यार रमुणरेशन, और रमुणरेशन, रेविव, प्रीजनेबल स्पड रेपुटेशन, चार आर दिमाड में अपर दिस्को याद करने का तरीके यह आई डिस्को में सेकंड प्लेस्पर है ना सेकंड ना मिकला देखो जोट तो सेट्वेशन प्लेसूर तो सी आथ तो व्याद है कि डिसको में आई चैंड प्लेस पर जोट तो प्र लेका उससाब से था तो इस भी तीन प्लेस पर जोना चाहिए आई गांजा तो अषा जाधा है तो आई और डॉट को तो है तो आई जिए स्था यह सबस्दोब पारव पॉंट पॉंट लो भाई सन्यास लो चलो डिसको तो अब बताओ अब बताओ ढिबको एक साइस्ट रवी मिसस्टेट्मेंट न डिस्टोजर अब व तो अब बताओ कुछ ए तो standard of competence standard of competence mentioned by CM institute confidentiality of the client should not be leaked competent work confidentiality हो गया competent work ही हम लोगो खाली लेना है commission नहीं देना है we don't have to give commission और एक इंचे ना conduct ठीक है conduct ओसे opinion यार अपना related parties लोग के ओपर मत पौप कर देना और चाट और तो जिल्ला बाद ही तो डिस्को और चार आर क्या है ये सब mission statement of ICAI हम लोगो ये सब standards of ethical conduct follow करना पड़ता है इस आर दा standards of ethical conduct for practitioner तो देको समझतो आ गिया बट याद भी तो रखना जारूरी है 13 points कैसे याद करोगे इसको अचार आर बताव इसको में D4, come on boys and girls D4 disclosure D4 disclosure of all the material misstatement इसे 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 से standard of competence must be followed laid down by इसे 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 confidentiality of the client should not be leaked at any cost conduct of engagement should be done properly commission commission should not be given to accept the engagement so confidentiality, commission, conduct and one more was there na say one more was there one more was there one more was there tell me competent work opinion don't form opinion on the relative parties and chat towar kya hai remuneration side me without the knowledge of the client or employer review without the knowledge of the member don't review his work ठीक है reputation का ख्याल रखना है तो क्या क्या हो गया review reputation review reputation और बताओ भाई और बताओ review हो गया reputation हो गया और remuneration का जो है आप ख्यान रखना है कि आप side में remuneration ना ले ऐक हो गया बस हो गया इतना ही ताना जास ताओ फ्यान बताओ प्यान रखना है जो लोग बोजान गल्स प्यावर अवर अवरीधिंग तिल नहू and before that was problem solving, then value change CK, CV, customer focus की success factor, continuous improvement and value change, then mission statement of ICI, this score, and चार, चाटोर, फिर ये नुलान का हम लोग बात कल लिये, 7 पिचल का पुब्लिक लाइ, बोलीज आओ, अब दे को याद रहेगा न, बोलीज आओ, honesty, openness, leadership, integrity, selflessness, accountability, objectivity, अरट नहीं रहे हैं, सब समझ चुके हैं, बट समझ करके दिमाग में भी तो रखना है, and acronym is going to make your life easy, ethics in business is a type of which ethics, it is a type of applied ethics, so business ethics से definition के, it is an art or science of maintaining harmonious relation with the society, जगना करके society के साथ होडीना रहना है, society के साथ harmonious relationship इंडिक करके रहना, so it is an art or science of maintaining harmonious relation with the society, what is business ethics, business ethics is a art or science of maintaining harmonious relationship with the society, we have to make sure that all the stakeholders are protected, our employees, our customers, environment, our competitors do not indulge in unfair competition, lot of them do, but do not indulge in unfair competition, so you have to follow business ethics and keep the interest of all the stakeholders alive, whether it be environment, your employees, customers, competitors, government, society, okay, what are the features of business ethics, you have to follow the code of conduct, protection to social groups, basic framework, you have to provide a basic framework that how you are going to do business, inform society how you are going to do business, what's your framework, willing acceptance, do not impose yourself upon others, allow them to willingly accept you, then educate and guide the society and not against the profit making, business ethics, business ethics, the concept is not against profit making, but do not exploit society to make profit, make profit but not at the cost of exploiting society, reasonable profit has to be accepted, it should be there, ultimately if no one earns profit then who is going to pay the tax and how the nation will build, unemployment will be there, if we do not charge for our lectures, how are we going to pay the taxes and nation building, how are employees going to survive, clear, avoid exploitation of consumer, avoid unfair trade practice, you have to avoid exploitation of the consumer, unfair trade practice must grow, fair treatment to employees, these are the three principles of business ethics, you think about stakeholders, main stakeholders, main stakeholders, customer employees, society, customer employees and society, avoid exploitation of customers, fair treatment to employees and society, do not adopt unfair trade practice, avoid exploitation of consumer, avoid unfair trade practice, fair treatment to employees, importance what is, अगें, stakeholders का confidence आएगा, सारे stakeholder लोका बोलो, customer का confidence बढ़ेगा, government penalty fines कम लगाएगा, employees will stay in the organization, okay, society will benefit, stakeholders के बारे में सोचो, and right, important thing, improving customer's confidence, social responsibility, good will, good image, both are same, but institute mat में है, good image बनेगा, good will बनेगा, profit भी आएगा, profit कब आएगा, only if society accepts you, only if you survive, survival, you'll be able to survive, by calling business experts, you'll be able to survive, why do you love me, because of my ethics towards my profession, safety from legal perspective, penalty fine, income लगेगा, तो याद करने का तरीका होता है, story बनो, यार, important business ethics क्यों फोलो कर रहे है, think about different stakeholders, different stakeholders के बारे में, customers confidence बढ़ेगा, employees will stay, government fine penalty कम लगाएगा, good will, brand image, बढ़ा होगा, profit बिलकुल रहेगा, और tech holder competitors, will be able to survive, the agent competition, will be ahead of them, okay, business ethics is written also, unwritten also, code of principles, हर कुछ बोला नही जा सकता, it is written also and unwritten also, seven principles in business ethics, भाई, seven principles of public life मत लिक कर के जाना, both the questions are different, seven principles of public life, but it's different from seven principles of business ethics, almost same though, but still, आपको points अलगा लग या दर्ना पड़ेगा, trustful, open-minded, obligation, be trustful, openness, meet your obligation, whatever you have committed, then you should implement it, then clear documents, documentation properly करना, community के बारे में सोचो, society, पिर respectful रहो, and अपना accounting control जो है, वो artistic, अब इसका आप कुछ भी एक acronym मना ले ना, बताओ क्या क्या, trustful, openness, obligation, trustful, openness, trustful, openness, obligation, documentation, proper होना चाहिए ना, community मतला, society के बारे में सोचो, big society involved, and accounting should be done properly, unfair accounting करोगे, true and fair होगे, लोगो को चक्मा दोगे, accounting, and be respectful, बहुत सार अक्रोनुम होता है, यार, कुछ भी बना ले ना, ठीक है, जैसे मनलो, हम लोग कारो पड़ते है, कारो, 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 कुछ भी अक्रोनुम बना लो, lots of acronyms can be made, कारो, तो ये lecture में आपको, पता भी जलना, पढ़ा ही कैसे किया है, what are the areas involved in business ethics, CSR, corporate social responsibility, governed by section 135 of the companies, so we have to do social responsibility, every corporate has the responsibility towards society, follow it, अच्छा relation बना अपने stakeholder के साथ, stakeholder does not mean shareholder, stakeholder is a broader, stakeholder means anyone who gets affected by the decisions of our business, if I take decision and you get affected, you are my stakeholder, so stakeholder is a broader group of person it includes, shareholder and other industry, government, customer, employee, computer, society, environment, यार, industry को बढ़ाओ, ऐसा नहीं कि industry जो है, आप destroy कर जो, so areas in business ethics, CSR, okay, stakeholders, think about CSR, think about stakeholder, think about the industry in which you are operating, वाई सबच देखो, जो हम बता रहे थे, attract, you will be able to attract new customer, your employees will want to stay, more employees will want to join, again, we have already read all these things, investors will want to invest in your company, यार, again, these are also the areas of business ethics, ethics of human resource management, this is one of the area, we have to follow ethics in human resource management, in production, in marketing, in accounting, we have to follow ethics in human resource management, marketing, in production, in intellectual property, for example, ethics in human resource, you understand, there should not be any harassment of employees, good working condition should be there, given to employees, so no harassment should be there, good working condition should be given to employees, okay, fair pay, okay, no discrimination, then ethics in marketing, yes, marketing is important to communicate the merits of the product and service, to communicate the merits of our product and service, yes, marketing is important, there is no harm in business, in doing marketing, but what the harm is, the harm is, the wrong thing is, the unethical thing is, wrong marketing, providing wrong information, that is called unethical marketing, just say, say, say for example, perfume ka ad, sab se unethical marketing, bolna kya cha reho bhai, again, that, surrogative marketing, surrogative marketing, you understand, you want to sell something else, but you cannot directly sell it, that is why, you are showing something else, like kingfisher premium drinking water, what is premium in water, yaar, and after having kingfisher premium drinking water, everybody is dancing and saying, ooh la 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 lo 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 lo, we all know that this is a surrogative marketing, and they are marketing something else, in front of premium drinking water, , these are all unethical marketing, surrogative marketing, because government has banned the marketing of liquor, so they tend to make surrogative marketing, make it large, Royal stack, the marketing, what is the first thing you're saying, large people are talking, small people are talking, large people are talking, music necessity, what is music necessity, so these are all unethical marketing, and it should be stopped, ethics of production, produce, production, milawat mat karo, adulteration mat karo, do not do adulteration, hoarding, these are ethics in production, intellectual property, do not copy someone else's notes, don't do that, I have seen many, many in my life, copying my notes, which I have developed by research, not this one, which I take from the institute one, but my chart, there are four exhaustive multicolored mats, of which some is the chart book, some is the MCQ book, which I have developed over many years, they copied, I have the proof, they copy even the mistakes, and the misprints of my mat, but I do not say anything, because ultimately knowledge, should reach every corner of India, to let it be, but always try to give credit, once you have taken the notes from me, try to give the credit, rather than not highlighting it, okay, so respect the intellectual properties, like the moment I started this chapter, I give the credit to team institute, that look this chapter, totally I have taken from team institute, because version of ethics, changes from institute to institute, book to book, and we have to follow, for our exam, the mother body content, right, so general business ethics, ethics in human resource management, ethics in human resource management, ethics in marketing production, and intellectual property, okay, importance of ethics we have already done, need for business ethics, yes, there is a need for business ethics, in today's world, we need business ethics, to stop business malpractices, which are going on, to improve the brand of the organization, goodwill of the organization, make consumers more confident, make employees feel more safe, why do we need business ethics, to stop business malpractices, to protect customers, customers' confidence, consumers' rights, employees, again I am saying, to stop business, to stop business malpractices, to improve customers' confidence, to protect consumers' rights, survival, good image, reputation, it is the same, smooth functioning, and good relation, okay, done, and consumers' overpoints, are consumer satisfaction, consumer movement, healthy competition, and labor, give importance to your labor, these are all explained, you need not have to study, you can write one line each, that I have explained, so this was need of business ethics, and now we are coming to advantages, goodwill, it will give us competitive advantage, we will be staying ahead of our competitors, if we follow good business ethics, productive will be there, productivity, aapne aap publicity hooga, aapne aap, aaj humara practice is achcha, to aapne aap publicity hooga, aap log hai, moral trust banega, products, public accept karega, scepti ni, disadvantages bhi hai kya, joh profit maximise kana kata, profit profit, profit, woh dihi, thik hai, profit maximisation nai ho sakyega, but thik hai na, over a long run, you will be able to survive, and respect, and image that you will get, will be unparallel, in front of the profit maximisation, dhekho, profit maximisation nai ho sakyega, diversity in achievements, matlab, business ethics, you cannot focus only on one stakeholder, there are multiple stakeholders, so you will have to achieve diversity, so this is a challenge, diversity achievement, because you will have to satisfy various stakeholders, incur express, sometimes it requires to incur the express, so what are the main three disadvantages, profit maximisation objective will not be met, profit maximisation objective will not be met, diversity will be there in achievement, because we have to satisfy not a single stakeholder, multiple stakeholders, and we might have to incur some extra expenditure, because that's it, this was the main thing, till here, I hope everything is clear, everything is clear, press like button and tell me how was the lecture, in the English, I have to understand it, I have to understand it, I have to understand it, I will again upload it, few days before the exam, one week before the exam, I will again upload it, for those who miss it, right now, if you are unable to watch, I will again upload it, one week before the exam, okay, clear answer, so how is it, boys and girls, all okay, this completes my exhaustive revision, on 10 marks of ethics, now boys and girls, I would like you, to take a break, and after the break, we will be starting with a new chapter, PFRDA, so take a break, the break that I am giving, boys and girls, feel yourself refresh, and then come back, for that I am giving you, 20 minutes, approximately 20 minutes break, is being given, so it became applicable, all over India, from 25th to September, and 1965, payment of bonus, 1965, it is automatically, applicable on factory, factory, if you have a number of workers, not to see, if you have a factory, if you have a full bonus act, it is automatically applicable, factory, if you have a full bonus act, is automatically applicable, if it is an establishment, other than factory, having minimum, 20 workers, minimum 20 workers, have a number of workers, 20 workers, if you have a full bonus act, on any day of an accounting year, so factory, automatically applicable, establishment, other than factory, having minimum 40 workers, employed on any day of an accounting year, automatically applicable, establishment, other than factory, having workers between 10 to 19, having number of workers, between 10 to 19, by notification, in official gadget, central government has a power, to notify bonus act, central government has a power, to notify bonus act, even on establishments, other than factory, having number of workers, between 10 to 19, by notification, in official gadget, और एक चीज़ा दखना, act once applicable, is lifelong applicable, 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 ठीक है, मैंने subscriber mode on कर दी है, ताकि आप वीडियो देख सके या चैट कर सके, चैट करने के लिए आपको, चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल एकन दबा दो, ताकि आपका कोई भी वीडियो छोटे नहीं, ठीक है तो चैनल अभी तक है कर सब्सक्राइब कर लो, तो यहां तक हमने applicability और bonus act का जो है, वो बात कर लिया, applicability और bonus act पुरा दिमाग में है, है ना, applicability और bonus act पुरा दिमाग में, yes sir, applicability और bonus act हमारे पूरे दिमाग के अंदर है, so, अगर question आता है, discuss applicability और bonus act, देखते चलो, notes देख के समय ही आपको याद करवा दूँगा, factory है, automatically applicable हो जाएगा, ठीक है, establishment other than factory है, establishment other than factory है, factory होने से automatically applicable, but if it is in establishment other than factory, minimum 20 worker है, automatically applicable, ठीक है, minimum 20 worker किस दिन, any day of an accounting year, चाह वो एक बिदिन, एक बिलमा, एक बिलमा, एक बिल के लिए 20 worker क्यों ना काम कियो, establishment other than factory है, other than factory, having number of workers between 10 to 19 applicable, जैसे समने बता है, only CG notifications, and act once applicable is lifelong applicable, मक्खन सर, मक्खन है बेटा, एक दाम मक्खन है, एक दाम मक्खन है, लाग हो रहा है, तो को ठीक है, मैं एक बार वीडियो को रिफ्रेश कर रहा हूं, मैं एक बार वीडियो को रिफ्रेश कर रहा हूं, आप फिर से जोइन करो, आप कोई लाएगे क्या चिकल लो, आप कोई लाएगे क्या बेटा, आप कोई लाएगे, जो मेरी टीम देख रही है, वीडियो क्या कर रही है बेटा, बेटा टीम वीडियो देखते देखते रहे है, थोड़ा प्रोएक्टिव रहा करो जो टीम वीडियो देख रही है, तो जो मेंने टेकनिकल टीम वडियो देख रही हो क्या करी बिटा चेक करो है और लाइब आपके इस कर यह और करेक्ट कुछ बच्चे पुलने परफेक्ट कुछ बच्चे बुलने लाइग हो रहे एक बार अपना विडियो करके चेक लेग है कि नहीं है येस कुनाल एपसलूटली नो लैक सर्व सर्व लैग अभी भी है थोड़ा थोड़ा बहुत लैग है इस पॉसिबल यार एवरिधिंग इस पॉफेक्ट यहां से भी एक्सेलेंट कनेक्शन दिखा रहा है यूटुब का सर्वर में कुछ इश्य होए गया इस दिर लाइग दिर इस लाइग चेक करो बच्चे बूल लाइग है कुछ बच्चे बूल लाइग नहीं है अजी चेक करो कि थोड़ा सब अटक रहा है अब यूटुब में कुछ यूचिव बटा यहां से हमारे एक्सेलेंट कनेक्शन रहा सब कुछ ठीक है यहां से तो सब कुछ ठीक है I cannot fix what is going on showing excellent connection over here mm-hmm I have restarted अपल्ट, मेने टो में कूछ ट्राइ करता हूँ नहीं हो तो अपने continue लग हो चाहिए नहीं हो इसी तरह की से continue करेंगे एक मिनिट मेरे को दो में एक फिर से streaming software connect करता हूँ, एक मिनट रुख जो अब मेरे ख्याल से कोई lag वाग नहीं होना चाहिए बड़ा चेक अलो, चेक अलो, चेक अलो, चेक अलो, चेक अलो चेक अलो, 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 चेक अल परफेक्ट है मैंने दूसरा स्ट्रीमिंग सॉप्ट्वेर से कने किया I think everything is परफेक्ट है लेकिन इसमें यहां दखना है एक रिस्क रहता है छोटा सा एक बार खली यह पूरे वीडियो में डेड़ गंडा के वीडियो में एक बार हो सकता है एक बार कनेक्शन लॉस्ट हो उस अपना YouTube वीडियो क्लोश कर लेने YouTube वीडियो क्लोश कर लेने ठीक है सक लिए तो अवी तक हमने एपलिकबिलेटी और बोनस एक जैमादा दी बोस और जो आजाओ बगवान भी हमारे साथ है चलो गुड तो गो अप्लिकबिलिटी और बोनस एक 1965 बात कर लिया है कि बोनस एक किस किस को पर अप्लिकेबल है फैक्टरी के पर आटमाटिकले अप्लिकेबल इस्टबिश्में अधर दर दन फैक्टरी मिनिमां 20 वरकर्स on any day of an accounting आप्लिकले 19 establishment other than factory having workers between 10 to 19 applicable only if notified by cg in official gadget act once applicable is lifelong applicable speed पकड़ रहे है ध्यान लगाओ जब मैंने commitment दिया देर गंटा तो देर गंटा के रिविजन कर वा दूंगा तुम चिंता मतलो चलो आजो अब अब अगर हम लोग बात करें बेटा बोनुसी को आए किसको मिलेगा इंपलोई को मिलेगा तुम्हें पता है employee कौन होता है employee वो इंसान होता है जो काम कर रहा है एक ऐसा जगह जहां पर bonus act applicable है on a salary which does not exceed 21,000 per month या रखना employee का definition bonus act में दिया गिया है employee means a person working employee means a person working for a salary which does not exceed 21,000 per month मतलब अगर तुमारा salary 21,000 रुपीज पर month तक है तो तुमको employee मना जाएगा who is entitled to get the bonus under bonus act लेकर अगर तुमारा salary 21,000 per month से जाता है तो तुम bonus act के नजरों में employee नहीं हो तुम bonus act के नजरों में employee नहीं हो और तुमको bonus act नहीं मिलेगा bonus act के सबसे bonus नहीं मिलेगा clear? yes sir जैसे मैंने कहा था वो एक घड़ी आ गिया है अब फिर से join कर लो बटा अब फिर से join कर लो fast फिर से join कर लो फिर से join कर लो वीडियों पूरा अच्छे से चल रहा है कोई दिकत नहीं है अब यहाँ से कोई दिकत नहीं आएगा तो employee कॉन होता है जैसे मैंने आपको बताए था employee means a person who salary does not exceed rupees 21,000 per one जिसका salary 21,000 रुपया था कहा है वह employee माना जाएगा 21,000 से जाजा है तो वो employee नहीं माना जाएगा वो bonus act के अंदर bonus का हगदार नहीं है clear है sir अच्छा मैं आपको भी तीन section पढ़ाने वाला हो section number 10 okee जिल्सात मिनीमों मोनस भान में का है sulky hygien PSA कि होता है तो भाई मेरे उपर अगर बोनस up क्या है अप्लिके बड-डा है जाए मेरे को मिनीममेंड exclusive तो देना ही पड़ेगा, at the rate of 8.30% of salary or wage, at the rate of 8.30%, 8.33% of salary or wage, और रुपस हंड़ेट पर मन्त, विच्चवर इस हायर, ठीक है, तो मेरे को मिनिमम मोनस कितना देना पड़ेगा, 8.30% of salary और 100 रुपया, विच्चवर इस हायर, but if an employee, मेरे 15 साल भी उमर कम्प्लीट नहीं हुआ है, तब वो 100 के जगा 60 आ जाएगा, यानि 8.33%, 8.33% of salary और रुपी 60, विच्चवर इस हायर, 8.30% of salary और रुपी 60, विच्चवर इस हायर, प्लियर है, ये सर्क्लियर है, जैसे अगर यहां पर बोला जारे, compute minimum bonus from the following details, चलाओ, मैदान में आ जाओ, calculate करो, minimum bonus, salary पर मंथ कितना रुपी है, 3000 है, salary पर मंथ अगर 3 नहीं जा रहे, तो minimum bonus कितना होगा, बटा, minimum bonus होगा, 8.30% of salary, salary 3 नहीं जा रहे, minimum bonus का rate कि 8.30%, salary 3 नहीं जा रहे, तो 8.30% of 3000 किता होगा, 250 और 100, come on, whichever is higher, 250 और 100, whichever is higher, बता तो मेरे को 250 और 100, whichever is higher कितना हो जाएगा, correct answer is 250, 250 और 100, whichever is higher कितना हो जाएगा, correct answer is 250, वही अगर salary मान लो से, for example, 9,000 है, salary अगर 9,000 है, तो बच्चे बोलेंगे, salary 9,000 है, तो बच्चे बोलेंगे, salary 9,000 है, तो इंटू 3 करतो, सारे साथ उर्फिया नहीं बेटा, अगर किसी भी employee का salary जो है न, वह 7,000 से जाधा रहता है, बेटा, किसी भी employee का salary अगर 7,000 पर मन से जाधा रहता है, तो उसको bonus पता है, चाहे वो minimum bonus का रही तो 8.30%, चाहे maximum bonus का रही 20% वो 7,000 को परी calculate होगा, if an employee salary exceed 7,000 पर मन, if an employee salary exceed 7,000 पर month, if an employee salary exceed 7,000 पर मन, bonus will be calculated, as if his salary was 7,000, तो 9 जार है, तो किस के अपर calculate होगा, बचाथ जार के उपर calculate होगा, और अगर मान लो से, for example, Z का salary जो है, एक किस छोड़ 22,000 होता, अगर Z का salary 22,000 होता, 22,000 होता, तब क्या होता, तभी भी सर 7,000 के उपर calculate होता, अरे मेरे गांजा, तब तो इसको bonus मिलता ही नहीं, क्योंकि मैने बताया था ना, इंप्लोई बोनस अक में वही मना जाता हू, salary does not exceed 21,000, if your salary exceed 21,000 पर मन, you are not considered as an employee and you are not entitled to bonus. मखन ना एक दम, यादख पुरा क्लियर है, सर मिनमम मोनस का funda क्लियर है, तो मिनमम मोनस का rate हमने क्या सिका, 8.33%, minimum मोनस का rate, 8.30% of salary, और उपिस 100, whichever is higher, बड़े, अगर एक मेरे चोटा बच्छा काम करता है, जिसका 15 साल का भी उमर कमलीट नहीं हूँ, at the beginning of the accounting year, उसका minimum मोनस रहेगा, 8.33% of salary, लेकिन 100 के जिका 60 आजाएगा, whichever is higher, अगर किसी का salary 7,000 पर मन के उपर है, bonus इल भी कंप्यूटेट on 7,000 only, और अगर किसी का salary 21,000 पर मन के उपर है, 21,000 महिना से भी जादा है, 21,000 पर मन से भी उसका salary जादा है, तब तो वो employee ही नहीं माना जाएगा under bonus act, clear sir, next question है, when do we pay maximum bonus, बेटा, when do we pay maximum bonus, देखो, maximum bonus हम लोग को देना पड़ता है, maximum bonus का rate का है, 20% of salary, we have to pay maximum bonus at the rate of 20% of salary, we have to pay maximum bonus, उसका rate at the rate of 20% of salary, जब हम लोग के पास इतना सार अलोकेबल सर्प्लस है, when our allocable surplus, short में बलो तो profit, बट अगर deep में जाएंगे, जो कि जाएंगे, 67% of available surplus when no dividend is distributed, 60% of available surplus when dividend is distributed, तो 20% of salary, हम लोग का maximum bonus कितना देना पड़ता है, 20% of salary, 20% yes, शिश्टी, करेक्ट, 20% of salary देना पड़ता है, maximum bonus् करेड है, 20% of salary, when allocable surplus is more than minimum bonus, मतलब maximum bonus हम लोग को तभी देना पड़ेगा, जब हम लोग का allocable surplus जादा है, मिनीमम से अगर ऑगवल सब्स ज्यादा है मिनीममोन से तो आपको मैक्सिममा मुनस देना पड़ेगा घितना मैक्सिमम का लिमिट थोगा हां 20 पर सनफ बस अलेरी जब तुम्हारे पास उतना लौकेबल सब्स होगा तो सर अभी था बोले अलो के बेल सब्स ज्यादा है मिनीमम bonus allocable surplus minimum से ज्यादा है बढ़ हो सकता है maximum bonus जितना नहीं हो 20% of salary जितना नहीं हो तो जितना है उतना दे देंगे फिर और अगर छपर फार करके allocable surplus है पांदस करोड ऐलोकेबल सब्स है 20% of salary से भी अनाप्षन आप उपर allocable surplus है तो 20% of salary देंगे उससे ज्यादा नहीं देंगे so maximum bonus का रेट बता तो कितना maximum bonus का रेट है 20% of salary 20% of salary 20% of salary 20% of salary when allocable surplus exceeds minimum bonus when allocable surplus exceeds minimum bonus ठीके सब्सक्राइब अगर minimum से जाना maximum देंगे maximum 20% salary या रखना एक चीज मेरे प्यारे बच्चो बोनस हम लोग इसको देते हैं एक ऐसा employee को जिसका salary कितना रुप्या तक है 21,000 पर उन तक है और वो एक ऐसा जगा काम की है जहाँ bonus act applicable है और वो काम कम से कम किया minimum 30 working days मतलब अगर उसका attendance 30 days से भी कम है he is not entitled to bonus to become entitled to bonus you have to work for at least 30 working days in an accounting year in an establishment on which bonus act is applicable ऐसा जहाँ जाब उनसाग अप्लिकेवलाए तेरे को कम से काम आप 30 working days काम करना पड़ेगा now how do you compute those 30 working days the lecture is in mix of Hindi English okay how do we compute those so how do we compute 30 working days how do we compute 30 working days how do we compute 30 working days your 30 working days case in Kalita Sun low coach coach in 30 working days how do we compute 30 working days answers no layoffs are included layoff matlab kya hota layoff matlab otai employee came for work but employer refused to give him the work either because there was no raw material there was labor strike whatever employee turned up for the work yes but employer refused to give him the work this is known as layoff layoffs are included layoffs are included okay layoffs are included but strikes are not included layoff count oka 30 working days may a layoff count oka malo if an employee works for 29 working days one day was layoff so layoff will be counted which means 29 plus 130 days he's entitled to bonus so layoffs are included strikes and lockouts are not included maternity leave joe the net salary armMay today matlab pregnancy family maternity leave with salary is included maternity leave with salary maternity leaveillo salary is included maternity leave with salary is included maternity lead with salaries included holiday with salary is also included. Without salary not included, with salary sanctioned leave it include, unsanctioned leave without salary include, not. Clear? और एक्तो चीज़ include होता है या रखना, temporary disablement arising during the course of employment, temporary disablement अगर arising during the course of employment it is always included, whether it is with salary without salary भाण में क्या temporary disablement during the course of employment is included. So 30 working days में layoff count होगा, strike lockout का नगी होगा maternity leave holiday leave with salary included temporary disablement during the course of employment included अब मैं आपको बता दू कि नियम क्यों था है sections अगर आपको याद निकाना है you don't have to remember the section boss and girls you don't have to remember the section boss and girls thank you nazi thank you god याद अखना newly established organization अगर है तो उसको exemption मिला है थोड़ा fast yes विल्कुल newly established organized बिटा इसी स्पीड में चलो तुमारा देट अगंटा में रिविजन हो जाएगा ट्रस्ट मी नियूली established organization जो होता है उसको पहला पांच साल एक्जम्शन मिला है पहला पांच साल में अगर नहीं आए और्गनेजेशन हूँ तो फॉर्ट फॉर्स फाइव तो मिनीमम मोनस तो देना ही पड़ेगा पांच साल के बाता अगर लॉस भी होता है तो मिनीमम मोनस तो देना ही पड़ेगा clear answer the remedies available to employer if misconduct of employee misconduct of employee has caused financial loss to the employer miss contract of employee has co's financial loss to employer the fish सब्सक्राइब कर सकते हैं उसका बोनस काट सकते हैं केवल उसी साल का बोनस काट सकते हैं जिस साल लॉस वह जितना लॉस हुआ जिस साल लॉस हुआ जिस साल लॉस हुआ जिस साल लॉस हुआ जिस साल लॉस हुआ जितना लॉस हुआ जिस साल लॉस हुआ जितना लॉस हुआ ज और जिस साल लॉस हुआ है उसी साल का बोनस से कटेंगे लेकिन एक और हम लोग के पास प्रोविजान जो की बोलता है आप अगर मिस कंडग के कारण निकाल देते हैं मिस कंडग के कारण अगर आप इंपलॉई को निकाल देते हैं आप इसका पूरा बोनस पॉर्फिट कर सकते है जो बोनस चुकाना बाकी है सब मार लो अगर आप उसको निकाल रहे है तो लेकिन या रखना कल के कोश्चन में भी आएगा अगर आप फिर उसको रिंस्टेट कर ले रहे विद बाक विज़े इफ इंपलोई को निकाल दिया पूरा कट लो लेकिन अगर फिर से उसको रख कुमार सहेगर मकान सर कोई टाइम लिमिट होता है क्या अच्छा कर एक्सिदेंटल लॉस हुआ तो गल्ती से लॉस हुआ तो यह सिशा बिटा अगर गल्ती से लॉस हुआ एक्सिदेंटल लॉस हुआ नो amount of the bonus can be deducted if it is an accidental loss. No amount of bonus can be deducted. कोई time limit है क्या bonus पे कन्येका? BONUS पे कनने का बिलकुल time limit है, bonus पे कन्य Rebecca time limit है विदिन 8 months from the end of accountability year account in your season at 8.5 you gotta account in your January months from the end of School branch between 8 months from the end of accounting year within 8 months from the end of accounting year, within 8 months from skill of accounting year है ना और अगर आप government से permission ले लो appropriate authority से permission ले लो तो ये extend हो सकता है विदिन two years from the end of accounting रहे या तो बिना permission के आपको चुकान है तो end of accounting रसे 8 महीना permission ले लिया तो end of accounting रसे 2 सल और अगर disputed के से ये तो हो गया लड़ाई जगडा नहीं था अब अगर लड़ाई से तो जिसन अवार आ जाएगा मासे एक महीना विदिन one month from the rate of award, within one month from the rate of award clear answer या दखना कोई bhi contract act को override नहीं कर सकता तो अगर किसी contract में लिखाव है minimum bonus नहीं मिलेगा employee के सथ contract कर लिया है minimum bonus नहीं मिलेगा रहे देना पड़ेगा भाण मेंगा देना contract contract no contract can override the act. So, even if even if the contract mentions even if the contract mentions minimum bonus is not required to be given even if employer and employee have entered a contract that we won't give minimum bonus then such contracts are null and void because no contract can override the act. Similarly, if any contract says that we are going to pay more than maximum bonus employer cannot be forced to pay more than maximum bonus. यह हम लोग class में sums करते थे लेकिन अभी आप sums को ignore करो बटा अभी आप sums को ignore करो फिर भी जिन लोग sums कर रख है मैं उनको यह दिखा दो regular batch में मैं sums भी कर वाता हूँ जिनों ने sums कर रख है मैं उनको दिखा दो जिनोंने sums नहीं किया है समझ जाओ तुमारे पेपर में नहीं आएगा जिनोंने sum किया है एक पर में गोचू करा देता हूँ मालो मिनीमम उनस हजार रुपे है say for example यह year 6 और year 7 है minimum bonus क्योंकि पहला पांसल में set on set off नहीं होता set on is a situation से टौख जाओ युणाट सब्स नहीं किया ओकली रिसेटन कु इतना यह बोच्टन in the situation when allokable surplus is more than maximum bonus से लिटाफ जाओ जामरे पंस्मा सब्स Perhaps LORD में अलोस है सट आए Memonus मान् पहला माने है most Normal मानलो से PAY Z luiš minimum बाले Чाओ ऐं बीपला मा से सहाओ आए मालोसography & terrorism cycle पास खजाना ऐलोके बलस का 3,000 है, minimum bonus 1,000 है, maximum bonus 2,000 है, so, how much will the bonus be paid? 2,400, 2,400, the bonus amount to be paid is 2,400, आपके पास 3,000 में से 2,200 चला गया, कितना बचाए 600 बच्चाना ऐलोकेबल सब्लस यह set-on हो जाएगा, या दक ना, चाहे set-on हो, चाहे set-off हो, फॉर्थ शेडियूल में जो मैनर है उसी साफ से होता है फॉर फॉर अकाउंटिंगेर, बोथ सेटाउन ने इन सटाउफ आ डन इन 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 फॉर्फ शेडियूल फॉर फॉर अकाउंटिंगेर अभी सेटाउन का बाउंड मेरे को बता दो, 600 रुपीज ठीक है, तीने जाने से 2700 आपने दे-दिया, तो सेट आउन कितना रुपीया कोगा? 600 नेक्स यर का ऐलोकेवल से ब्लस फंदरास व मैं बोलता हूँ, रगुलर भेश में धोका है! 15 रुपीया धोका है! 15 रुपीया धोका है! फ्लस दो प्लस चेस्ज रूपी करो बड़का प्लस चेस रूपिया के सुर्प्य रूपिया हो जाएगा 2100 जाएगा तो भाई अगर 2100 है ऐलो के विल सब्लस्टी वन अ्डです सब्सक्राइब कर दो नहीं को दिखाया जो नहीं कर रहा है वो अभी मंत देखो बिटा सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब अगर पांचाल बीचुक अब लॉस है तो मिनिमम ओनस देने का दरकार नहीं है लेकिन अगर पांचाल बीचुक है तब लॉस है तो मिनिमम ओनस देना पड़ेगा और फिर भी अगर आप नहीं दिना चाहते हो तो जाओ सेंट्रल गोर्मेंट के पास जाओ एक्जेम्शन मांग लो कि बाई बली मैं फैक्ट्री हूँ मेरे उपर बोनस अप्लिकेबल होना चाहिए लेकिन मेरा हालाद बहुत कराब है सिची प्लीज एक्जन देदो सेंट्रल गोर्मेंट तो मेरा फिनांशल कंडीशन देगा और पॉबिक इंट्रेस्ट में आगा रहा तो तो मोंगा चाहिए लेकुए परिस अप्लिकेबल नहीं होगा अलों केसे निकालता है 67% of available surplus, याद आगिया सार, 67% of available surplus when dividend is not paid, और अगर dividend दिया है, तब तो मेरा profit कम हो गया न, तो allocable भी कम हो जाएगा, 60% of available surplus, 67%, 67% of available surplus when dividend is not paid, and 60% of available surplus when dividend is paid, तो allocable का formula क्या है, allocable का formula है, 67% of available surplus when dividend is not paid, और अगर dividend पे की हो, तब तो profit और घड़ गया न, तब 60% हो जाएगा, 60% of available surplus, clear है सर, मक्खन है सर, available surplus का formula, जिन लोग पढ़े हैं, खली वही revise करें, जिन लोग नहीं पढ़े हैं, उनके paper में नहीं आएगा, assume कर दे, available surplus का formula क्या होता है, बटा, available surplus का, gross profit as per schedule 1, अगर आप banking company है, तो schedule 1, non banking company है, तो schedule 2, तो gross profit GPA, as per schedule 1 for banking company schedule 2 for non banking company GP as for schedule 1 for banking company. Schedule 2 for non banking company роботу, has gross हम लोग minus कटे है prior charges gross profits अम लोग क्या minus कटे है बता हो gross profitsorders हम लोग क्या minus करते है prior charges को minus करते है prior charges को बेटा अचosp Ching. हम लोग क्यात निकाल रहे है sir allocable निकाल नहाँ एलो केबल तो निकल जाएगा 67 या 60 परसंट आप वेलोबल करके विलोबल कसे निकालेंगे अवेलाबल सर प्लस निकालते हैं ग्रॉस प्रॉफिट एस ऐडूल 1 बैंकिंग लिए शचयूल 2 नोन बैंकिंग लिए उसमें से माइनस कर देना प्रायर चार्जेस चार इंटम यह ये प्राय चार्जेस जो होते है ना चार इटम, एक होते है, depreciation under IT Act, Income Tax Act, depreciation as per IT Act, depreciation as per Income Tax Act, provision for tax, depreciation minus कर देना, PFT minus कर देना, transfer to income tax reserves, यानि development reserve, investment allowance reserve, ठीक है, ये सब minus कर देना, and other prior charges as per schedule 3 minus कर देना, चार इटम मेरा बच्चा बोल, GP as per schedule 1 for banking, schedule 2 for non banking, minus prior charges, चार इटम आएगा प्राय चार्जेस ने, depreciation under IT Act, transfer to development reserve, investment allowance reserve, PFT, another prior charges, और एक item add कर देना, जो tax save होता है, bonus पे करने के कर रहा है, पिछले साल तुमने bonus पे किया, tax save हो हो आण, bonus पे करोगे तो profit घटेगा, तो tax भी तो घटेगा ना, तो tax save हो हो आण, तेरा tax घटा, तो जितना tax घटा तेरा bonus payment के करन, वो जोड देना है, आपर add कर देना, clear answer, फिर यह लासम्स अभी exam के एक दिन पह ले, आपको देखने का तरकान नहीं है, आगे बड़ो, ठीक है, यह हो गया, जबर्दस वाला rapid fire अपना bonus act, यह हो गया, जबर्दस वाला rapid fire bonus act बेटा, clear, अब आज हो बेटा, हम लोग फटा-फट revision करते हैं बेटा, फैक्टरी जाक का, बोनस हो गया, चलो, रिदम मना रखने के लिए, हम लोग पहले PF ग्रेट चूटी कर लेते हैं, फिर फैक्टरी जाक माएंगे, ठीक है, पहले PF ग्रेट चूटी कर लेते हैं, फिर फैक्टरी जाक माएंगे, यह सर, आजाओ, provident fund and miscellaneous provisions act, 1952 के अंदर, फटा-फटा आजाओ, PF and miscellaneous provisions act, 1952 के अंदर, डेर घंटा मैंने बोला है, मैं डेर घंटा में पूरा revision करवा दूँगा, तो मैं टेंशन नहीं लेना है, ठीक है, उसके पहले ही भली हो जाए, उससे लेट नहीं होगा, तब ठीक है सर, अभी मैं PF करवाओंगा, फिर ग्रैचुटी आकर रिविजन करवाओंगा, प्रोविएंट फंड, ग्रैचुटी, फैक्टी, डिस्कॉस अप्लिकिबिलिटी, अप्रोविएंट फंड, 1952, देखो बटा ऐसा है, प्रोविएंट फंड, एसाender, मिसलाईनियोus, प्रोविजन्स pra फिसे instruments tea, इसकी ओप्लैकिबिलिटीаты लुप उप्लिकेबिलोटी, टेसा? इसा प्रोव्य आप्लेकबिल वर अंड्या, इसा ते फे 1917, एशेय वाविज आपreno होटेww आप्रोविए, प्रोविएंगा, वन इंडस्ट्री होना चाहिए बेटा मिनिमाउं 20 वेकर सोना चाहिए अगर आप फेक्त्री है शेडि तोनों के लिए अब्लिकbelt औरन के लिए डोनों देख सकते हैं कोई दीकत नहीं है नोट का पर मुलेगा सर अप में free leDRशे सन जुने गएगा spending on the SI st aniran origami originalreen BRI को ही अर है लेकिन मिनिमर्टी अरीविटमेट निलीकर धीफाय करले अप्लिकेबल अगर सी जी नोटिफाइब बटा अप्लिकेबल अगर सी जी नोटिफाय करते हैं यह लेचार्च अगर है Kyл I अगर याद रखना फैक्ट्रिया ऊपर से शेडूल वान इंडस्ट्री में उपर से मिनिमाम 20 वरकर है तीनु कंडिशन साथिस्वाई और एट सफेक्ट्री शेडूल वान इंडस्ट्री मिनिमाम 20 वरकर और मने के लिए अप्लिकेबल एन्य अदर इस्टाबलिश्मेंट 20 वर आप्लिकेबल करेगा मैं आपको बता दू what are the orders passed by PF commissioner under section 7a what are the orders passed by PF commissioner under section 7a हेमन तुम नहीं मिल रहा है तो बाज-भाबार टिस्टरम मत करें बार बाकि बच्चों कमल गया इंली थोड़ा पड़ने दो और पढ़ाने दो नहीं मिल रहा है बाद में आप mail करना मिल जाएगा ठीक है अभी बच्चों को पढ़ने और पढ़ने दो बाद बाकी लोगों मिल गया तो तुमको कैसे नहीं मिलेगा बटा इन लोग के घर जा करके हम थोड़ी ना दे करके आ रहे हैं नोट्स एप पर अप्लोडेड आप तुम्हें अगर अगर आप में नहीं ढूड़ना रहे है फ्री रिसोर्स जा करके देखो प्लीज ऐसे दिस्ट्रम मत करो यह बार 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 प्लीज इट्स रिक्वेस्ट हाग जोड करके रिक्वेस्ट है बच्चे पढ़ रहे हैं एकदम फ्लो चल रहा है पढ़ने दो चला हो हमन्त and all मैं बता दू पीएफ कमिशनर क्या क्या और यस प्लीज अ difयोर्पीक कर रहां तो चला है गगए टरैखयं वन्होंत ट्रैखम गएगा मुं सच्वग को त था नाТर defendant a legal इंबुफोर च्ट्रम में एक मुटेज प्रेखम कर सकता घैक वर वेफ नेस्ट बार नो च्टान नूंत ता ट्रय मुर्ट को खमिशनर कीν amount of PF contribution deciding the amount of yes Naya deciding the amount of PF contribution due rate बता देगा इतना रुपय तक डलना है PF में due rate बता देगा इतना तरिक तक डलना है अब हमन बोल रहा है sorry sir I got it wow मेरा बच्चा amount of contribution due rate of contribution और अगर इतना amount इतना due rate तक नहीं डाला तो interest कितना लगेगा वो बता देगा and any other charges like administrative charges PF Commissioner fees भी तो लेगा यह सब order pass करने का तो PF Commissioner में पास four orders under section 7 a amount of contribution due rate of contribution administrative charges any other charges like interest and penalty मैं आपको वता दू review under section 7 भी क्या होता है देखो PF Commissioner ने एक ही बार समझाएंगे ध्यान से सुन जो PF Commissioner ने जो order pass किया under section 7a मालनों employer या employee दो में से कोई भी एक party aggrieved हो गया या तो employer या employee दो में से कोई भी एक party aggrieved हो गया जो aggrieved party रहता है na aggrieved party aggrieved मतलब जिसको दुख है जो PF Commissioner order pass किया problem है I am not satisfied with the order pass by PF Commissioner under section 7a so I am aggrieved I may be employer and employee anyone so employer और employee दोनों में से अगर कोई भी aggrieved हो जाता है because of the order pass by PF Commission under section 7a aggrieved party के पास दो option है या तो वो उसी PF Commissioner को same PF Commissioner को बो लेगा हो है review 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 will be done by the same PF Commissioner who has passed order under section 7a he will be doing the review under section 7b the PF Commissioner who has passed order under section 7a and employer employee में से कोई भी अगर अगर अग्रीव हो जा रहा तो हम लोग review के लिए अप्लाई कर सकते हैं under section 7b या फिर हम लोग appeal कर सकते हैं to higher authority या तो review या अपील दो रास्ता है अगर हम लोग appeal कर दिये to higher authority ऊपर जाने के बाद तो कोई नीचे नहीं आता ना तब फिर हम लोग review नहीं कर सकते हैं review के बाद हम लोग appeal कर सकते हैं to higher authority appeal करने के बाद review नहीं कर सकते अपील के बाद review नहीं होता या तकने का तरीक अपील कहा होता उपर उपर जाने के बाद नीचे नहीं करेगा नहीं या तो clerical mistake है totaling mistake clerical mistake यह सब है या हम लोग को कोई नया सबूद हाथ लग गया या तो clerical mistake है या फिर कोई नया सबूद हाथ लग गया जो इतना दिन से ढूंद रहे से मिला नहीं था का अप्लिकेशन रिजेक्ट कर सकता है हाँ पीयव कमशन हम लोग का रिवीव का अप्लिकेशन रिजेक्ट कर सकता है तो हम लोग क्या करेंगे अपील करेंगे appeal to higher authority अगेंस दौदर नोट अगेंस अजिक्शन उसने मेरा रिवीव रिजेक्शन कर दिया इस बात को ले करके अपील नहीं करेंगे अपील करेंगे उसके ओर रिखिलाव मक्फन सर सबस्क्राइब कर सकता है प्रतिक तो में पढ़े नियु के इस लिए इस लेगा रहा है डिटेल में पढ़ो पीएफ कमिश्णर बताओ कितने साल तक और री ओपेन कर सकता एंट यह पन्स लोग भानिए अपन्स अन्स पांट सब्सक्राइब प्रेफ करके नाया और करके नए इंडॉक्र सकता है मकंधे पान सार पानिवाल में पान साल में वो फिर से केस्टीर शूपन करके नहीं अमाउंट पयाँ पकी डिटबाहीं कर सकता है। मक्खन सार, PF कमिशार कन रेओपन थे केस, रेडिटर्बाइन PF लाइवलेटी तिल 5 यर्स, फिर हम लोग PF Act में सक्षिन 10, 11 और 12 का बात किये थे, फ़र फट सक्षिन 10, 11, 12 में आजो बटा, चोटा, चोटा सक्षिन है, गाइस, कम आन, जॉइन एपसलूटली, फास्ट, गाइस. इतने सारा बच्चे वीडियो देख रहे हैं, लाइक में कंजूसी, और लाइक कर दो, द्रोन अचारिया तो एक लव या कांगूटा मांग लिया था, मैं तो तुमसे खाली आंगूटा, लाइक बटन देख दाना, मैं वह लोगो, दबा दो. ग्रेट्चूटी आक, CS Executive में नहीं है, खाली CM Inter, में है, वो मैं एक दम आखरी में पढ़ाऊंगा या नेक सेशन में पढ़ाऊंगा, section 10 क्या बोलता है, सुनलो, अगर एक employee insolvent हो गिया, दोस्तो, even if employee becomes insolvent, employee भली insolvent हो गिया, उसका PF attached नहीं हो सकता, एक insolvent employee का, TV, VV, याद करो मैंने ऐसी ही सिखा है था, जब employee insolvent हो जाता, उसका TV, VV, सब चला जाता है, साथ, PF नहीं जाता, PF साथ छोड़ करके नहीं जाता, इस PF cannot be attached by the liability holder, liability holder उसका सारा asset ले जाएगा, PF नहीं लेकर जा सकता, प्रोविरेंट fund नहीं लेकर जाय जा सकता, ठीक है, PF cannot be attached, बटा, PF, प्रोविरेंट fund cannot be attached, PF money cannot be attached, सागर बोल रहा है सर, यह unlike कौन करता है, इतना useful content सर आप जान दे रहे हो, बेटा, यह वो competitors हैं, जिनको पसंद नहीं है, कि मैं क्यूं आ करके रात में आप लोगों को इतना free content बाट रहा हूं, इतना polished content बाट रहा हूं, बाद बागी सबका poll खूल जाता है, तो यह उन लोग आ करके जो है न, आ करके उन लोग dislike बटन दबा देते हैं, ठीक है, बट कोई दिकत नहीं है, कोई दिकत नहीं है, यह भी मेरे लिए motivation का काम करता है, और जो दुनिया बर के likes हैं, उसको नेजर नहीं लगाता है, तो यह भी जरूरी है, section 10 याद हो गया, sir, if an employee becomes insolvent, his PF cannot be attached, section 11 बोलता है, अगर employer insolvent हो गया, एक तरफ बाद बागी सारा liability और एक तरफ PF का liability, पहले उसको अपना PF का liability चुकरा पड़ेगा, because it's a preferential liability, PF dues पहले clear करेगा, because it's a preferential liability, section 12 बोलता है, just because employer is contributing to provident fund, just because employer is contributing to provident fund, क्या वो salary कम देगा, नहीं, for employer's contribution to PF, for employer's contribution to PF, salary cannot be deducted, for employer's contribution to PF, salary cannot be deducted, रितिक कुमार केडिया बोल रहा, section 10 कुछ समझ नहीं आ रहा, बेटा इसका मतलब तुमने पहले जीवन में कभी पढ़ाई नहीं किया है, कभी भी जीवन में पढ़ाई नहीं किया है, मैं revision करवा रहा हूँ, revision, you understand, यह जितना भी content है, regular batch में 8 से 10 classes में cover होता है, 8 to 10 classes में cover हो समझाजे रहा, section 10 बोल रहा है, अरे, gratitude act उतना detail में नहीं है, बिलकोल, gratitude act, CS executive में उतना detail में नहीं है, खली, उपर उपर का provision है, वो मैं अभी बता दूँगा, session में, तुम क्यों चिंता लेते हो, तुम खली डटे रहो, और CMA इंटर में detail में है, तो उसके लिए मैं अलग से gratitude का session ले लोगा, अभी सुन लो, अभी common topic सुन लो भई सरा, section 10, अरे यार, एक employee जो है न, insolvent हो गया, employee फटीचर हो गया, insolvent हो गया, अब liability holder लोग आ गए, कि employee का जो भी assets से सब दे दो, तो provenant fund भी तो एक employee के लिए asset है, उसका, मोटा माल रखा है, provenant fund में, मोटा माल, मोटा की ओपर claim नहीं कर सकते, भली वो insolvent हो गया, son में आगया sir, और 11 में क्या था, employer अगर insolvent हो गया, तो पहले उसको PF dues clear करना पड़ेगा, because it's a preferential liability, before payment of any other liability holder, section 12 क्या बोल रहा है, just because I have made employer's contribution to PF, मैंने employer's contribution to PF किया, salary काटा नहीं जा सकता, employer नहीं बोल सकता, हमने PF में डाला, चल तेरा salary cut头 लेंगे, employee, employee का contribution PF में अगर मैंने किया, employer, employee का share PF में डाला, तब वो salary cut सकता है, एक वो PF में थो employer इंप लॉय दो Na Contribute काते, 12 percent of salary each, employer भी डालेगा 12 percent of salary, और employee भी डालेंगा 12% of salary, employer जो 12% डाल रहे हैं वो salary से नहीं कर सकता है, लेकिन employee का 12% अगर हम डाल रहे हैं, वो हम employee का salary से कर सकते हैं, सब्सक्राइब आगिया sir, मक्खन, अंजली बोल रही है, sir इतना deeply हमारे faculty ने भी नहीं पढ़ाया है, sir, you are great sir, कि आप हम student के लिए इतना कर रहे हो, lots of love sir, यहादा clear sir, अभी नहीं शिष्टी धियान लगा, discuss the rates of different funds, bit of provident fund में कितना डालेगा, both employer and employee, 12% of salary, pension fund में 8.50% of salary, लेकिन यहादा को यह pension fund में जो 8.50% of salary आता, it is diverted out of provident fund to pension fund, no separate contribution is made, provident fund से pension fund में डाला आता, 8.50% of salary, employee deposit link in insurance scheme में, केवल employer का contribution कंपलती है, only employer's contribution is कंपलती, at a rate decided by CD, but cannot exceed 1% of salary, maximum 1% of salary, और जितना हम लोग डाल रहे है, employees, deposit link in insurance scheme में, maximum 1% of salary, उसका 1-4th हम लोग को CG को देना पड़ेगा for administrative charges, 1-4th हम लोग को और देना पड़ेगा for administrative charges, section number 16 क्या बोलता है, कि PFFC किन लोग के ओपर applicable नहीं है, बेटा, PFFC applicable नहीं है, एक ऐसा cooperative society, बहुत ही गरीब है, ऐसा cooperative society, which is working without power, पावर नहीं है, पावर नहीं है, मतलब machine power नहीं है, हाथों से काम होता है, हाथों से, ऐसा cooperative society, जीट जैन, uploaded है, uploaded है, और वो देख लोगे, उसके बाहर से तुमारा कुछ भी नहीं आएगा, SBC का part C और part भी दोनों uploaded है, जीट जैन, अगर वो देख लोगे ना, उसके बाहर से कुछ भी नहीं आएगा, पूरा इंशूट मैट से covered है, लौ का नशाही कुछ अलग है, if you have done the classes from Mohit Agaral Salam, मेरे गांचा लोग जानते हैं, भाई, cooperative society, सुनो न, PFF किन लोगे पर applicable नहीं है, if it is a cooperative society, working without power, उपर से less than 50 worker, तीनों condition satisfy कर तो, PFF से मुक्त हो जाओगे तु, PFF से मुक्त हो जाओगे विटा, cooperative society, एक तो cooperative society है, उपर से working without power, उपर से less than 50 worker, cooperative society, without power, less than 50 worker. Central government, state government employees, क्यो पर PFF applicable नहीं है, you know why, because they get PFF as per government rule, PFF act is not applicable on government employees. And employees of an establishment, employees of an establishment, created under Central Act, State Act, ठीक है, जैसे LIC, Central Act हो गिया, LIC, state act, जैसे से, जो भी state के Acts होते है, रे वाबबा, ठीक है, so employees of establishment, created under Central Act, State Act, or provincial act, जो भी local authority, जैसे KMC हो गरा है, so cooperative society, working without power, less than 50 worker, या फिर government employee, या फिर employees of an establishment, created under Central Act, or State Act, or provincial act, example KMC, 60, 60 ने क्या बोलता है? मैं बताता हूँ, 60 ने क्या बोलता है, सुन बेटा, ध्यान लगा, ध्यान लगा, ध्यान लगा, 60 ने क्या बोलता है? मैं, employer हूँ, एक ऐसा establishment का, जिसके उपर graduate act, जिसके उपर PFF, एप्लिकेबल तो है, लेकिन ना हम भी अपना PF कर रूल्स खुद बनाना चाहते हैं, हम पना खुद का PF रूल्स का बनाना चाहते हैं, और मेरे establishment कम से कम 100 वर्कर होना चाहिए, I am an employer of an establishment having minimum 100 worker, I am an employer of an establishment having minimum 100 worker, and I want to follow my own PF rules, which are more beneficial by the way than the PF act, तो मैं PF rules submit कर दूंगा, कि मैं अपना खुद का PF rules तुमको submit कर रहा हूँ, मैं वही follow करना चाहता हूँ, beneficial होना चाहिए, PF act से ज़्यादा beneficial होना चाहिए rules, government मेरा financial, government जो है न, मेरा last 3 साल का track record देखेगा, कि मैंने कोई act का violation वगरा तो नहीं के, और फिर government बोलेगा, जा जीले अपनी जिंदगी, तुम्हारा हम से जो है, खुद का PF rules बना करके follow कर सकता है, मक्हान एकदाम, हम लोग application किसको करेंगे CG को, what are the condition CG will check, PF rules ज्यादा beneficial होना चाहिए, track record अच्छा होना चाहिए, last 3 साल का, track record अच्छा होना चाहिए, ज्यादा beneficial है, हम लोग उसको allow करेंगा, और अगर नहीं allow करेंगे तो, तो CG जहां हम लोगा exemption दिया था ना, कि खुद का PF rule फॉलो कर लो, CG जहां हम लोगा exemption दिया था ना, खुद का PF rule फॉलो कर लो, वह exemption विड्राओ करके हमारे उपर PF ठोग देगा, मखन है सर, यहां देख पूरा clear है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो पापियो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वन स्टॉप तुमारे लिए पूरा एकदम, सॉल्यूशन है यहला चैनल असली माहिने में, तो चैनल को पका से सब्सक्राइब कर लो पोजन गल्स, जिनको SBC का मेरा लिंक नहीं मिल रहा है यह रहा, मैंने chat box में दे दिया, यह अगर देख लोगे इसके बार से एक अक्षर नहीं आएगा, अब सुनो, 70 ने क्या बोलता है, employee transfer हो रहा है, employee का transfer हो रहा है, तो employee का transfer हो रहा है, यार वो एक ऐसा जगह जा रहा है, जहां पर PFF applicable है ना, तो वहां पर PFF अपना transfer कर वाले, और अगर उस नया जगह PFF applicable नहीं है तो withdraw कर ले, तो employee या तो transfer कर वाले अपना PFF या withdraw कर ले, वो employee जो है या तो transfer या withdraw, अच्छा मानलो employer जो है ना, अपना establishment बेच दिया नया employer को, तो दो employer हो गया बटा, पुराना employer और नया employer, अगर employer अपना establishment बेच दिया नया employer को, तो दो employer हो गया, एक old employer एक new employer, PF का liability किसका रहेगा, अगर मैंने अपना organization बेच दिया नया मालिक को, तो पुराना मालिक का liability रहेगा, कि नया मालिक का liability रहेगा, old employer की new employer, PF का liability किसका रहेगा चुकाने का, जो भी due use है, till the date of transfer of establishment, till the date of transfer of establishment, till the date of transfer of establishment, जितना भी PF का due use है, transfer वाले दिन तक, जो भी PF का due use है करू हो रखा है, वो old employer libel रहेगा personally, और asset तो new employer के पास जा चुका होगा, तो new employer भी libel रहेगा, to the value of net asset receipt buying, old employer तो person libel, उसका घरबर सब बिचेंगा, new employer libel है, new employer libel है, new employer libel है, only to the value of the net asset receipt buying, और transfer के बाद जो नया PF का liability arise होगा, old employer एक भी रुपय के लिए libel नहीं है, transfer के बाद जो नए PF libel रहेज़ होगे, खाली new employer libel है and that too personally, makhan sir, ये इतना काफी बाट पी-फ का revision ते रहे लिए, मेरे बिच्चे, अब अब फटा फटा हम फैक्टरी जाकर revision करवादे है, आओ बाटा हम फटा फट बोईज एंड गर्ल्स, factories act का आपको revision करवादे, come on guys, factories act का हम आपको revision करवादे, हो, चला, factories act 1948 का objective कह है, adequate safety, health, welfare, team measure दिना, safety, health, welfare, ठीक है, adequate safety, health and welfare of the workers employed in the factory and it also makes provisions regarding employment of women and young persons, annual leave with wages कितना होना चाहिए, इसका भी प्रोविजन से, factories act में adult काउन होता है, जो 18 साल का हो चुका है, यह तो तुम्हें पता ही है, चाहिल्ड कॉन होता है, वो इस नॉट कॉन होता है, वो इस नॉट कॉन होता है, एडल कॉन होता है, जो 18 साल का हो चुका है, बच्चा बोले, लाइफ क्लास कभी नी होगा, आरे मैर डेली लाइव ले रहा हूं, और फिर वही रिकॉर्डेड गूगल रे पेंडरे वालों को मिलता है, एकदम ताजा ताजा नया नया हसीन हसीन रिकॉर्डिंग, अच्छा ठीक है सर, एडल्ट कॉन होता है, जो अटरा साल का हो चुका है, अडॉलिसेंट कॉन होता है, जो जो फर्स्ट शेडूल वाले इंडस्ट्री है, उनके लिए जो प्रोसेस में, स्पेशल केर लेना पड़ता है, ठीक है, नहीं तो, इट कन कॉज इंजूरी, वो होता है है हाजरस प्रोसेस, यंग परसन केर क्या आता है, दो जन आता है, चाल्ड and adolescent १ juice, मतलब, हम तो यंग नहीं है, तुम भी यंग नहीं हो मिरे गांजा। खली चाल्ड और ऐडूसन्ट हाता है टारा सल के लिए है। फेक्टरी का डेफेनेशन क्या है... फेक्टरी का डेफेनेशन है यहीण पाड़ते हैं, cioè्ट आ गोगा nice Stars valued थे विबने से बीभित रुटर अचे प्रेमाइस आ अचे ने शुटर दोसिता किश्ट साँ डोगा टार किुट जिर आंग spider किशों गर खट्रिच ग्ट से लोगा वेरे उठिड वॉट्री मुट जिस्टीक कमल So, there must be premises, premises होना चाहिए, premises के दा manufacturing process चल रहा होगा, minimum 10 workers के साथ, अच्छा, minimum 10 workers पता है, जब पावर होगा, with power, नहीं तो 20 workers, without power. If it is working with power, minimum 10 workers, without power, minimum 20 workers. Yes, Oudit, absolutely. Manufacturing process के अंदर क्या क्या आता है, making, altering, repairing याद है, हाँ सर, making, altering, repairing, ornamenting, finishing, packing, oiling, washing, बसी ता का या, making, altering, repairing, ornamenting, finishing, packing, oiling, washing. Any article with a view to use, pumping oil 15 to P P P से था, या बहुत सरा point P P से था, P for pumping, oil, power, ये सा manufacturing process के अंदर रहेगा, pumping, oil, power, preservation of anything in cold storage, printing, pumping oil, power, printing, preserving anything in the cold storage. फिर ये सब एक्जम्ब लम लोग पटे थे कि क्या क्या manufacturing process होता है, sun-cure tobacco leaf subject to moistening, यादा है, for making cigarette, cigarette बनाना, tobacco leaf से cigarette बनाना, क्या manufacturing process है, हाँ, manufacturing process है, फिर यादा है, बीडी, जैसे cigarette था, बीडी, बीडी बनाईले, is a manufacturing process, बीडी जलाईले, is not a manufacturing process, बीडी बनाईले, is a manufacturing process, peeling, washing, prawn, manufacturing process है, worker कौन होता है, देखो बटा, दो प्रकार का employment होता है, contract of service में जो काम करता है, वो worker होता है, employees who are working in contract of service, those employees who are working in contract of service, contract of service है, जिसमें employer employee का relationship है, master servant relationship है, मेरे बोले-बोले ही वो काम करेगा, directions follow करके काम करेगा, यह हो गया, contract of service, ऐसे employee लोग worker होते हैं, लेकिन contract for service है, contract for service, जिसमें independent होकर कि मैं आपको service दूँँगा, जैसे मैं आपको service देता हूँ, जब आप मेरा pen drive class, Google drive class करीते हैं, live at home batch करीते हैं, मैं आपको service देता हूँ, contract for service है, तो worker नहीं माना जाएगा, मैं worker नहीं माना जाओंगा, clear दे sir, और factories act में खाली worker को production है, यानि contract of service को production है, contract for service को production नहीं है, अचाहिए यह रखना, employment may be for remuneration or not, yes, अगर वो worker free में भी काम कर रहा है, off service है, तो वो भाई worker माना जाएगा, और उसको health, safety, welfare का production मिलेगा, health, safety and welfare का, whether all employees or workers, no, only the employees who are working in contract of service or worker, for service वाले worker नहीं है, occupier कौन होता है, ultimate जिसके पास control रहता है, over the affairs of the factory, the person having ultimate control over the affairs of the factory, उसका हम लोग occupier बोलते हैं, जैसे board of directors occupy रहे, yes, किस case में बुला गया था कि company के case में, BOD occupy रहेगा, occupy directors रहेगा, यह बुला गया था Supreme Court के द्वारा, JK Industries versus Chief Inspector of factory, JK Industries याद रखना, health, safety and welfare बनाने के लिए, हाँ, health, safety and welfare के लिए क्या-क्या measures लिया जाता है, to promote health, safety and welfare के लिए, क्या-क्या measures लिया जाता है, to promote health, safety and welfare, to promote health, safety and welfare. Lakshmi Vee is saying, Sir, I am your big fan from Bangalore, I suggest all my friends to attend your class, your fantastic teacher I earned, all your revision class, it is very useful for me and my friends, thank you, lots of love. Now, how do we promote health, safety and welfare of the workers? Just remember the points before exams. How do we promote health, safety and welfare of the workers? Health के लिए, we have to obtain cleanliness of the factory, we have to dispose all the waste and affluence, obvious सबाते है, employee लोको के वेस्ट के पढ़ा कर के काम करा होगे क्या, ventilation का ध्यान लखना पड़ता है, ventilation and proper temperature, dusting and fuming का ध्यान लखना पड़ता है, provide them artificial humidification, overcrowding should be avoided, overcrowding should be avoided, provide lighting, drinking water and obvious सबाते है, these necessaries. क्यों हो गया, health? हा, फिर safety का बात करते है, health का बात हो गया, safety, safety के अंदर fencing of machinery, yes, dangerous machines को fence करके रखना चाहिए, ता कि किसी का हाथ पाऊ नहीं कटे, so fencing of machinery, avoid employment of young persons on dangerous machine, women and children near cotton openers, lifting machines वगरे होना चाहिए, proper ropes होना चाहिए, safety measures in case of revolving machinery, pressure plant should be there, floor and stair and means of access should be there, हैसा नहीं हो कि रस्सी में चड़ रहे हो, okay, protection of ice should be there, and obvious सा बात है, fire extinguishers वगरे रहना चाहिए, fire protection रहना चाहिए, welfare में washing powder, nirma मत लिखना, washing facility होना चाहिए, washing facility होना चाहिए, storing and drying clothing भी होना चाहिए, है ना, facility for sitting first aid होना चाहिए, canteen, shelter rooms and crutches, crutches मतलब क्या होता है, जिसमें चोटे चोटे पच्चों को रिखा जाता है, जिन लोह का उमर लेजन 6 रहता है, और अगर आपके factory में minimum 30 women worker है, minimum 30 women worker है, so that those women workers, can put their children below the age of 6 years in the crutches, children playing area, working hours अगर हम लोग बात करें, maximum 48 hours in a week, maximum 48 hours in a week, maximum 48 hours in a week, जी तुम लेट हो बेटा, अल्यडी हम share कर दी हैं, फिर से एक बार कर देना है तेरे लिए, एक adult worker से हम लोग, maximum 48 hours per week से ज्यादा काम नी करवा सकते, maximum 9 hours in a day, maximum 9 hours in a day, and maximum 48 hours in a week, एक दिन में 9 गंटा से ज्यादा मत काम करो, और एक हफता में 48 hours से ज्यादा मत काम करो, टाइप आप मशीन प्रतीक, अच्छा, या रखना, आपको break time देना पड़ेगा, yes, break time देना पड़ेगा, कम से कम आदा घंटा का, कम से कम आदा घंटा का, लगातार 5 गंटा से ज्यादा आप काम नी करा सकते, आपको आदा गंटा ब्रेक देना पड़ेगा, अच्छा एक चीज़ आद रखना बिटा यह देखो not no idle worker shall work continuously for more than five hour unless rest is given for half an hour spread over क्या होता है spread over होता है work plus break work plus break spread over but it cannot exceed 10 and a half hour 10 and a half hour से ज्यादा नहीं हो सकता ठीक है आप देड़ घंटा 9 घंटा काम करा लो 9 hours काम करा लो 1 and a half hour आराम करा लो 10 and a half hour हो गया maximum ठीक है extra wages मिलेगो और इंगा double double wages मिलेगा ओर टाम अगर होगा तो double wages मिलेगा चुट्टी उट्टी सर मिलेगा yes basis of leave है बटा अगर आपने 240 डेज काम किया कितना दिन काम के बटा 240 डेज एक साल में अगर आपने 240 डेज काम किया तो हर 20 डेज के लिए आपको एक दिन का paid leave है और अगर आप मालो से, for example, बच्चे हो, चुल्ड्रेंड हो, तो हर पंदरा दिन के लिए आपको एक दिन का पेड ली में. You will be eligible for the paid leave. You will be eligible for the paid leave if you have worked for minimum 240 days in a year. For every 20 days, one paid leave. And if you are a children, for every 15 days, one paid leave. So, this was everything about factories act. This was everything about factories act. Minimum wage act में मैं सबसे important چीज़ आपको पढ़ा देता हूँ, कि भई, minimum wages जो है, ना, वो 5 साल में एक बर fixoqu YE, revise पक्का होगा. Minimum wages 5 साल में एक बार. हर 5 साल में एक बर तो review होगा ही. हर 5 साल में एक बर तो review होगा ही. अब ये fix कैसे किया जाता है? ये revise कैसे की जाता. यह जो फिक्स करने का उसको हम लोग कमिटी मेथट बोलते हैं कमिटी मेथट और सेकंड मेथट को नोटिफिकेशन मेथट परस्ट मेथट इस नोने एस कमिटी मेथट बच्चा पूछा लेक्चर कैसे खरीद है बिटा वो तुमको www.meplclasses.com पे जा करके मिल जाएगा, meplclasses.com पे जाओ और आराम से जो है best college education at a very affordable price का मज़ा उठा हो, guarantee, guaranteed, guaranteed, कि best मिलेगा आपको, और मज़ा करके बढ़ोगे, first method, committee method है, minimum wages fix करने का या, revise करने का दो तरीका है, फटा फटा सुलो, फिर यह वाला chapter भी खतम हो जाएगा, wages वाला, first method क्या है, committee method, second method क्या है, notification method, committee method में क्या होता है, central government जो है, बहुत सरा committee, subcommittee बना देता है, बहुत सरा committee बना देता है, subcommittee बना देता है, expert लोगों का, appropriate government may appoint as many committees and subcommittees as it consider necessary to hold inquiries, और फिर एक committee, subcommittee, government को advise करेगा, कि minimum Eles, कितना होना चाहिए, अगर उचित लगता है, तो notify कर देगा, official gadget में और minimum wages को fix यह revise करदेगा, in official gadget है, सर कब से वो रुद या अरे जो डेट लिखा है अरे मेरे बच्चे गौश्चे जो रिवाइस जो डेट लिखा है उस इन से रिवाइस और अगर कोई डेट नहीं बताया है तो जीज गॉज बार से तीन महिन बाद वो नया वेज ए। आपलिकेबल हो जएगा आफर फ्री मुं तीन महीना बाद से अप्लिकेबल हो जाएगा Edward Mill Company वसे स्टेट आफ अजमेर अपने रेगुले बाश्म पढ़े थे case law कि committee जो है ना यह advisory body है government bound नहीं है इसका recommendation मानने के लिए Edward Mills Company याद रखना है Edward Mills Company यह हो गया first method अब अगर second method का बात करें तो second method क्या है notification method है ना बताओ minimum wages कितना होना चाहिए तो suggestions invite करता है public से notify करता है कि भाई हम लोग minimum wages revise करने वाले fix करने वाले तो आप लोग अपना suggestion बेचो दो महिना का समय देता है अब दो महिना में जो suggestion आ गया public का उसको government review करता है और final DCR कि revise करना है कि नहीं करना है और करना है तो कितना कितना है वो official grade में चाहब देता है along with the date of applicability और अगर date of applicability नहीं बताता तो applicable हो जाएगा same 3 महिन अबाद अभी आप 2 महिना बोली सर दो महिना हम public को time दिया आप अपना दुख वगरा व्यक्त करो recommendation दो और फिर government दो महिना में वो सब suggestion को consider करके official grade में minimum विजिस साब दिता है along with the date of applicability and if no date of applicability is mentioned it will be applicable automatically after 3 months of notification and official गया जाया मक्खन सर मक्खन nailed it gratitude act CS में उतना detail में नहीं तो आप लोगग खनी एक बर read कर लीजेगा cma inter के लिए मैं gratitude और ESI CS में उतना detail में नहीं है cma inter के लिए मैं gratitude और ESI का अलग से video बना दूंगा cma inter के लिए मैं gratitude आप खनी उसको मेरे mat से read कर लीजेगा ओके विश्यू ओल्ड वेरी बेस्ट आज का धमाकेदार सेशन यहीं तक रहा जिसमें हमने बोनस पी एफ पूरा रिवाइस किया बोनस पी एफ और उसके अलावा वेजेस भी पूरा रिवाइस के लिए फैक्टरी जाग भी पूरा रिवाइस के लिए ठीक है और जैसे मैंने चुटी जो है CS में उतना डिटेल में नहीं है खाली जो मेना नोट से उसको एक बर उपर उपर से पढ़ लेना and CMA Inter के लिए मैं ESI और ग्रेचुटी एक का अलग से वीडियो बनाऊंगा चलो I hope बहुत मजाया होगा वीडियो को जादा से जादा शेयर करें लाइक करें चै चैक 1372 जो है ना इडिस अप्रिकेबल ऑन अल स्टेट्स ऑफ इंडिया यह एक्ट जमू करता था लेकिन आप तो सारे ही स्टेट्स ऑफ इंडिया के उपर अप्लिकेबल है जब से आडिकल 370 अमेंड किया गया है कुछ लोग बोलता है आडिकल 370 हट अडिकल 370 अटा नही आपको जोलो पसंद नहीं आएगा जमू एंड कश्मीरा फॉलो मत करिएगा बार बार हमें छोड़ करके जाने का बात मत करिए लेकिन यार यह जो है ना जमू एंड कश्मीर को यह जो स्पेशल प्रिविलेश था यह जमू एंड कश्मीर को एक अलग तोच दे दिया था अ आपसे सारा एक्ट जो भी हमारा पार्लियमेंट पास करेगा वो जमू कश्मीर के उबर भी आपलेकेबल होगा because it is an integral state of india just like any other state of india just like any other ut of india so sab के उपर आपलेकेबल होगा so indian contract act 1872 article 370 कुछ लोग बोलिंगे हट गिया अरे नहीं नादान परिंदो article 370 हटा नहीं है यह बनाया किसने था यह बनाया था इंपीरियल लेजिसलेटिफ 1872 उसा में ब्रिटिश इंडिया था इंडिपेंजेंट इंडिया नहीं था तो वेन वी आपको एक देट तो याद रहता है 1st September 1872 जैसे हम बूचेंगे Kenyan contract enact कव हुआ सारे बच्चे एक सूर में बोल देंगे 1st September 1872 1st September 1872 wrong wrong man it became applicable from 1st September 1872 but it was enacted on 25th April 1872 यादफ नहीं सब्डेट enacted on 25th April 1872 but it became applicable from 1st September 1872 humbly अगर आपका teacher ने गलत पढ़ाया आप लोग यहाँ पढ़े था तो कुछ दिक्कत ही नहीं लेकिन अगर आपका teacher ने गलत पढ़ाया तो humbly उससे पूशेगा enact कव हुआ वो बलेगा 1st September तो उसको humbly पाउंच हूख करके बताएगा नहीं सर enact 1st September को नहीं हुआ, enact हुआ था 25th April 1872 को apply किया गया था it was made applicable from 1st September 1872 enact मतलब ready हो जाना, act ready हो गया but in force यानि applicable किया गया 1st September से so it was enacted on 25th of April 1872 but it was made applicable all over India from 1st of September 1872 right sir and it has been based this contract act was based on the principles of English common law English common law मतलब क्या होता है, actually मैं उस समय जो ब्रिटिशा लोग थे खले इंडिया को थोड़ी ना गुलाम बना रखे थे, एक जामने पर बहुत सारे country ब्रिटिशा लोग के गुलाम थे British used to rule multiple country, तो आप ब्रिटिश वाला लोग क्या बोला यार, अब हम लोग multiple countries को rule कर रहे हैं, हम ही लोग law बना रहे हैं, अगर हम लोग अलग-अलग country में अलग-अलग law बना देंगे, तो टैश हम ही लोग भूल जाएंगे कि किस country में क्या law है, तो एक common English law अपना रहेगा, जो अपने ब्रिटेन में बनाते हैं, ब्रिटेन में जो अपने common English law बनाते हैं, वह ही जिस country को अपने rule कर रहे हैं, common English law ही रख दो, मतलब हमारा contract act और ब्रिटेन का contract act, almost same है, because it was based on the principles of common English law, और जिस country को rule किया, उनका भी contract act, और ये contract act, almost same है, क्या बात है सर, चलो, अब हम लोग आगे बढ़ने हैं, contract का definition, Indian contract act, 182 पढ़ रहे हो, तो सबसे बले तो, Indian contract act, 182 पढ़ रहे हो, तो contract का definition तो जालोगे ना, बेटा, ये आखिर, आखिर, contract का definition क्या होते है, ये तो आपको जानना पढ़ेगा ना, आखिर, what deemed by contract, ठीक है, like में कंजूसी नहीं होना चाहिए, like बटन दबादो, एकदम आग लगा देना, एकदम पढ़ फड़ करके पढ़ाई हो रहे है, in-depth analysis के साथ revision हो रहे है, ठीक है, चलो, आजाओ, तो definition of contract का अब हम लोग बात कर रहे है, definition of contract, contract का definition किस में है, section two, clause H, बहुत सारे teacher लोग भी यहाँ पर section two, सब section H बोलते है, definition में सब section नहीं होता, definition clauses होता है, पहले लोग बोलना तो सिख जाओ, बच्चों का base ही भिगाड रखा है, ये बत्पर मेरे को बड़ा गुस्ता आता है, बच्चों का base ही भिगाड रखा है, अब अगर मैं इसको section two clause H बोलूंगा, तो कुछ नादान पर इतने बोलेंगे, नहीं सब section है, अरे नहीं भाई, definition में हमिशा clauses होता है, याद रखना, definational clauses होता है, तो फटा-फट मेरे को chat box में लिख करके बताओ, क्या आप लोग आज त पढ़ रहे थे, तो फटा-फट अभी confess कर लो, confess करने से क्या होगा, गल्दी याद रहेगा, और कोई कारण में, तो फटा-फट confess कर लो, section two clause H है, इसको subsection H नहीं बोले आया था, section two clause H, contract का definition है, section two clause H, तो कोई इसको subsection बोलता था गया, कोई इसको subsection बोलता था गया, कुछ हम लोग इसको subsection बोलते थे रे बाबा, सौरव बोल रहा है, हाँ, किशन बोल रहा है, हाँ, सर, हम लोग इसको subsection बोलते थे, सौरव किशन has confessed, they have confessed, बात बात बाकिये बच्चे बोले है, सर हम लोग तो MEPL किस्वरूणे है, हम लोग तो बिलकुल basic मजबूत है, सर, गजब गजब विल्कुल definitional clauses होता है, सही जवाब definitional clauses होता है, definitional subsection नहीं होता बटा, ये सब regular batch के बच्चों को first class में बताया हुआ है, लेकिन बहुत सरे बच्चे देखो, revision से भी फाइदा उठा रहे हैं, जैसे लक्ष यह हो गया, लक्ष इस देर, प्रिया, आशी, इन लोग सब section बोले जाते थे, इन लोग सब section बोलते थे, लेकिन आज के बाद इन लोग भी clause बोलेंगे भाई, शूती, got it, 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 तो भाई, section 2, subsection H नहीं होता, क्या कारण है, technical कारण है भाई, अभी regular batch तोड़ीना चल रहे है, revision चल रहे है, कम से कम अपना teacher लोग गलत चिखाया है, तो बहुत हाथ जोड करके, पाऊ पकड करके, कि sir, माफ करियेगा, लेकिन, definitional clauses होते है, definitional subsection नहीं होते है, और गलती सुधारने में कोई, मतलब, sir, मिंदगी भी नहीं है, so section 2, clause H, okay, so according to section 2, clause H, contract का definition, contract means, बिड़ पान शब्दों का definition, contract means, an agreement enforceable by law, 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 ऐसे agreement, जो कि law में enforceable, law में valid बना जाए, an agreement enforceable by law, so basically, contract का definition, according to section 2, clause H, of the Indian contract acted incentive to contract means, an agreement enforceable by law, an agreement enforceable by law, so there are two features of contract, going by the definition of contract, it's an agreement enforceable by law, so there are two features of contract, first of all, there must be an agreement, second feature is enforceable by law, with legal obligation, so contract के दो फीचर होते है, an agreement enforceable by law, an agreement enforceable by law, which means there are two features of contract, number one agreement, number two enforceable by law, formula पोलते है, legal obligation, so contract is equal to, agreement, plus legal obligation, got it sir, so agreement, plus enforceable by law, is equal to contract, यहनि legal obligation, मतलब agreement, plus legal obligation, क्या हो जाएगा, contract हो जाएगा, अब agreement का definition दिया गया, section 2, clause E के अंदर, every promise, agreement का definition के, every promise, and every set of promises, forming consideration for each other, यह definition आपको याद करना पड़ेगा, every promise, and every set of promises, forming consideration for each other, is an agreement, according to section 2, clause number E, okay, फिर दोसों मैं आपको यह बता दू, agreement को मैंने आपको समझाया भी है, फिर से समझा देता हूँ, भाई, agreement जो है ना, हमेशा, दो लोगों की बीश में होता है, मैं खुद से agreement नहीं कर सकता, आज से मैं पढ़ाई चालू करूंगा, हट, आज से मैं अच्छा लड़का बनू अगरिमेंट के लिए दो जन चाहिए, कीशे पर आप मिरर से बात करके अगरिमेंट नहीं कर सकता, तो ना, तो agreement requires plurality of person, plurality of person मतलब there must be at least two person, single person cannot make an agreement with himself, there must be two or more persons to form an agreement, इसी को plurality of person बोगता है, second feature agreement का, इतो गया plurality of person, second feature होता agreement का, consensus and item, consensus and item का मतलब क्या होता है, consensus and item का मतलब ह two minds, when two minds meet at the same thing at the same time for the same purpose, when two minds meet at the same thing, same time, same purpose, जब दो दिमाग एक ही चीज समझ रहे हैं, तो समझ लेना, consensus and item होता है, तो plurality of person चाहिएगा, and consensus and item, यानि meeting of the two minds चाहिएगा, अच्छा, मैं आपको बता दू, कि there are two types of agreements, which always lack legal obligation, देखो बटा, contract का definition क्या था, an agreement enforceable by law, an agreement enforceable by law, मतलब agreement भी होना चाहिए, enforceable by law, मतलब legal obligation भी होना चाहिए, तो agreement भी होना चाहिए, enforceable by law का मतलब होता है, legal obligation भी होना चाहिए, अब हम आपको बता दें, जिस agreement के अंदर legal obligation होता है, जिस agreement में legal obligation है, वो contract है, जिस agreement में legal obligation है, वो contract है, लेकिन जिस agreement के अंदर legal obligation नहीं है, वो contract नह नहीं होगा, there are two types of agreements which always lack legal obligation, दो प्रकार के agreement ऐसे होते हैं, जिसमें legal obligation नहीं रहता, दो प्रकार के agreement ऐसे हैं, जिसमें legal obligation नहीं रहता, भाई, सर, what are those two types of agreement, जिसमें legal obligation नहीं रहता, एक तो हो गया, agreement relating to social matters, agreement relating to social matters, समझ में आता है, yes सर, we live in society, society में रहने के चकर में हम लोग बहुत बार socialize करना चाते हैं एक दूसरे के साथ, तो जब social agreement बनाते हैं, socialize करने के लिए, जैसे मैंने आपको बुला, चल सुबह उठकर के मेरे स कर सकते हैं, नहीं, क्योंकि ये agreement है, हाँ, agreement है, but it lacks legal obligation, agreement है, but it lacks legal obligation, there was no intention to create legal relationship, so whenever we make an agreement relating to social matter, it is an agreement, but it lacks legal obligation, there is no intention to create legal relationship, which means it is not a contract, which means if I do not perform it, you cannot sue me, for example, agreement to go for morning walk, या फिर मैं आपको बल रहा हूँ, चलो, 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 भाई, काफी बिने चलते हैं, क्या, चलो, काफी बिने चलते हैं, और आप पहुच गए, काफी बिने, लेकिन मैं उस जगह पर नहीं पहुचा, आप मेरे को स्यू नहीं कर सकते हैं, चलो, पिक्चर देखने चलते हैं, आप पहुच गए, मूवी हौल, मैं नहीं पहुचा, आप मेरे को स्यू नहीं कर सकते हैं, आपने अपने शा अब मैं शादी में पहुचा और तुम लोग भाई दुला दुलन लोग लड़ाई करके बैठे हो मैं स्यू कर दूंगा अगर ये फेरे नहीं हुए मैं स्यू कर दूंगा मैं बता रहो तुम लोग खाना वहिना सब उठा दियो यह क्या बात है यार मैं इतने दूर से आया हू एक और डूमेस्टिकरणेंट डिवेंट सोचल मैटर रहू एक होता डोमेस्टिक अरेटमेस्टिकीजमेंट बेट्वन या इसमें और व्यांत जिसने लेकल अप्लिकेशन नहीं है यानि कॉंट्राट नहीं है क्या है यह domestic arrangement between husband and wife domestic arrangement between husband and wife यार husband wife लोग जो है ना आपस में बहुत सारे agreement करते हैं सब थोड़ी ना निबाते हैं चलो मैं अपनी wife से आपको पुझवा देता हूँ अगर अगर वो screen पर आना चाहेंगी तो यह totally harvest domestic arrangement between husband and wife यार मिया भी लोग बहुत सारे agreement करते हैं सब थोड़ी ना निबाले तेरे बाबा husband wife सारे agreement निबालेंगे क्या तुमारे कार में भी तो husband wife है सार नहीं सार हम लोग शादी शुदा नहीं है अरे तुमारे माबाप तो है तो उन लोग तो शादी शुदा है तो उन लोग की तो husband wife है थोड़ा पता करो तो do they perform all the agreements what they make madam please एक पर आईए बच्चो को एक ती समझाने please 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 तो एक arrangement बेटिल husband wife गाली पढ़ रहा है बोली सुना दीजे ए भगवान तुम लोग मरोआ होगे बटा तुम लोग ना मरोआ होगे खाली आप इतना बता दीजे बच्चो को कि मैंने आपके साथ जितना भी agreement आसक की है निभाया है कि निभाया है यहाँ पर एक बच्चो को आवास होना चाहिए खाली आप इतना बता दीजे नहीं question क्या है question यह है कि मैंने आपके साथ बहुत तर एग्रिमेंट किया है कि नहीं किया है? यह है ना? सुना ही नहीं दे रहे है बच्चो को? हाँ आपको थुड़ा यहां पर आरा पड़ेगा ठीक है तो मैंने निभाया कि नहीं निभाया खाली यह बता दीजे पर आज नहीं आरे बच्चो को? नहीं हाँ माइ गॉड, माइ गॉड़ इतना बड़ा इल्जाम हिंदुस्तान के सामने ओम यह मैं गॉड हाँ नहीं बाया? हाँ नहीं बाया? पॉंट्रक थोडिन है भाई? पॉंट्रक थोडिन है सम्झो it's not a contract it's not a breach of contract there was no intention to create you know legal obligation there was no intention to create any kind of legal relationship it was an emotional agreement emotional agreement था भाई emotional agreement कोई legal obligation नहीं था कोई intention to create legal relationship नहीं था तोड़ दिया तोड़ दिया agreement क्या मेरे को स्यू किया जा सकता answer इस नहीं बिल्कुल भी नहीं तो तुम लोग ना क्या क्या बुलवा दे तो बाद में कर राने पूरा syllabus का revision हो जाएगा आपका दो बजे लेकिन उसके लिए आपका support बना रहना चाहिए ऐ सो यह होगा you guys are okay इसमें तो भाई बेवफाई हो गया था वेलफार वर्सेस वेलफार में क्या हुआ था हस्बेंट सिलॉन में काम करता था लेकिन उसने अपने वाइफ लिविंग इन इंग्लैंड को वादा किया था फिक्स मंत्ली अलाउंसेस देगा ठीक है तो हाश्भेंड क्या करएंगा बताओ लिए याज्मेंड क्या करेगा तो उटेट dealing कर देगा है उसके स्टाप कर दिया वाइफ इतनी बड़ि बदमाज थी कि हाश्भेंड के उपर केस कर दी कि मेंना अलाउंस कैसे रख रहे है कोड बुला भाई उर रोक सकता है यह आपलो की बीच में domestic arrangement था between husband and wife there was no intention to create legal relationship इसमें कोई legal obligation नहीं था तो यह contract नहीं था got it sir तो याद अखना बिटा all agreements are not contract only those agreements which have legal obligation are contract those agreements which do not have legal obligation like agreement relating to social matter domestic arrangement between husband and wife are not contract so all agreements are not contract but all contracts are agreement all agreements are not contracts but all contracts are agreement agreement क्या होता है जीनस और contract उसका क्या होता है पिस्ती फिर दोस्तों हम लोग बात किये थे essential elements of a valid contract दोस्तों हम लोग बात किये थे essential elements of intention to create legal relationship legal capacity of the parties होना चाहिए legal object होना चाहिए contract के अंदर legal consideration होना चाहिए and free consent होना चाहिए अब एक एक करके यह सब points को हम लोग post-mortem करने वाले हैं सबसे पले आते हैं offer and acceptance फड़ा फड़ा आजी ही guys very very fast absolutely fast guys सबसे पले आजी offer and acceptance offer and acceptance offer and acceptance offer offer and acceptance valid offer का वोगा valid acceptance का वोगा फड़ा फड़ा वट सुलो रहे valid offer का section 2 clause A सब section A नहीं clause A होता है और valid acceptance का section 2 clause B offer का section बता दो 2 clause A acceptance का बता दो 2 clause B अब valid offer का definition के है देखो बटा offer का definition के है when a person when one person signifies to another अभी ठीक है ना अभी तो ठीक है यार कोई lag वैक नहीं है सब ठीक है परफेक्ट है यहां से तो सब परफेक्ट है चलो आज़ो ध्यान लगो चलो मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ मैंने भी तक यही बताया कि अगर आपको valid contract बनाना है तो बहुत सरे features satisfy करें इन पढ़ेंगे offer and acceptance satisfy करना पढ़ेगा valid offer होना चाहिए legal consideration legal capacity legal object legal consideration legal capacity with the parties legal object pre consent होना चाहिए an intention to create legal relationship चलो अब आजा हम लोग सीख रहे है offer and acceptance सबसे बिले offer section 2 clause हे होता है clause B clause A acceptance का section 2 clause B subsection मत बोलना subsection नहीं है clause A offer section 2 A offer section 2 clause A acceptance का section 2 clause B offer का definition बता दो when one person offer का definition है when one person signifies to another when one person signifies to another when one person signifies to another his willingness when one person signifies to another his willingness to do something or abstain from doing anything to do or abstain from doing anything और यह हम तुमको क्यों signify कर रहे है अपना when one person signifies to another अपना इच्छा कि हम तुमारे लिए काम करना चाहते है या फिर abstain from doing हम तुमको यह pen बेचना चाहते है यह क्या हो गया to do हम तुम्हारे एरिया में दुकान नहीं खोलेंगे बेटा दुकान खोलेंगे तुम मर जाएगा तुम्हारे एरिया में हम दुकान नहीं खोलेंगे उसके लिए तुम मेरे को 5 लग दो हम तुम्हारे एरिया में दुकान नहीं खोलेंगे in the ascent of that other person to such act or extenance, the person is set to make an offer, proposal, the person is set to make a proposal, ठीक है, और जो इसन proposal कर रहा है, वो कौन है, offerer, the person to whom the offer is made is called offeree, the person who makes the offer is called offerer and the other person is called offeree, when the offer is made to uncertain body of individual, when the offer is made to uncertain body of individual, anyone can accept it, it's a general offer, when the offer is made to particular, particular person only, those persons can accept, it's a special offer or specific offer, uncertain body of individual, anyone can accept general offer, only particular person, only that particular person can accept, it's a special offer or specific offer, ठीक है, जब offeree, पलट करके different offer देते हैं, मैंने बोला, ये पहन खरीदोगे 5000 रुपया में, मैंने बोला, ये पहन खरीदोगे 5000 में, सामने वाला offeree क्या बोलता है, सामने अला offeree बोलता है, 4000 में बेचोगे क्या, different offer देते हैं, counter offer, मैंने बोला, ये पहन खरीदोगे 5000 में, बोलता है, इसके साथ अपना calculator भी बेचोगे क्या, counter offer, तो मैंने एक offer दिया, offeree पलट करके दूसरा offer दे दिया ना, मेरे कोई, इसको हम लोग counter offer बोलते हैं, which goes on and on, unless I put an end to it, it's called standing offer, मेरा printer को बुला हुआ है, कि मेरे को हर साल 10,000 मैट शाप करके दे दिया करो, हर साल मेरे को 10,000 मैट शाप करके दे दिया करो, हर साल मेरे को 10,000 मैट शाप करके दे देता है, वो क्या होगे, standing offer, मक्कन सर, क्लिर है सर, general offer का अगर आपको case law का नाम याद है, carlisle versus carbolic smoke ball company में क्या हुआ था, carlisle versus carbolic smoke ball company में क्या हुआ था, कि जो carbolic smoke ball company था न दवाई बनाने का कमने का, pharmaceutical company था, pharmaceutical company ने newspaper में advertisement शापा, कि हमारा दवाई जो भी use करेगा, in the prescribed way, अगर उसको कोई side effect हुआ, हम लोग उसको compensation देंगे दावाई उसकर लो, अगर कोई side effect हुआ, हम लोग compensation देंगे तो यह general offer हुआ कि specific offer, general offer हुआ which could have been accepted by anyone now Carlyle, an old lady, read the newspaper consumed the medicine in the prescribed manner but she contacted influencer, when she claimed the reward from the company, company refused, it was held in the case of Carlyle versus Carbolic Spokeful company that company will have to pay the reward it was a general offer which could have been accepted by anyone including Carlyle, तो Carlyle, जो कि booty order, newspaper पढ़कर करके दवाई खरी दी और उसको influence हुआ, उसको reward मिलेगा, compensation मिलेगा याद आगिया सर पुरा हरबजन लाल versus हरचरन लाल लालमन चुकला versus गौरीदस, याद आगिया, ये सर हरबजन लाल versus हरचरन लालमन चुकला versus गौरीदस में भी क्या हुआ था, बच्चा खो गिया था, newspaper में reward शापा गिया, जो भी कोया हो, बच्चा ढून करके लादेगा, उसको reward मिलेगा, रामु काका खोया हो, बच्चा ढून करके लातो दिया, तो, it was a general offer, which could have been accepted by anyone, general offer could have been accepted by anyone, communication of acceptance is not required, in case of general offer, which can be accepted by anyone, communication of acceptance is not required, बट फिर भी रामु काका को reward नहीं भिला, बच्चा ढून करके लिए आया, बच्चा ढून करके लिए आया, बट उसने newspaper पढ़ा ही नहीं था, अगर offer के बारे में पता ही नहीं था, तब आपको reward मिलने वाला नहीं है, अब एक्जाम में लिखो न, offer must be full and final, चलेगा, offer must be full and final, ambiguous होना चाहिए कि unambiguous, बताओ, बताओ मैं poll create कर रहा हूँ, मैं poll create कर रहा हूँ, offer can be ambiguous, yes or no, offer can be ambiguous, poll create हो चुका है, poll में participate करो सब लोग, offer can be ambiguous, yes or no, offer can be ambiguous, yes or no, अरे फटाफ़ पोल में participate करो, yes or no में click करो रहे बाबा, very very fast guys, very very fast, offer can be ambiguous, yes or no, offer can be ambiguous, yes or no, tell me very very fast, poll का result मैं बता दू हूँ, बाप रे बाप, जिन लोग यह revision देख रहे हैं उनको बहुत ज़्यादा दखावे revision देखने का, it was the simplest question, simple एक question था एकदम, क्या offer ambiguous रह सकता है, 51% बच्चे बोल रहे हैं, हाँ रह सकता है, ambiguous, ambiguous मतलब क्या होता है, doubtful, not clear, तो offer ऐसा रह सकता है, ambiguous, doubtful रह सकता है, not clear रह सकता है, नहीं, correct answer is no, correct answer is no, भाई, तुम लोग डटे रहो एकदम, डटे रहो, एक second भी धरुदर मुंदी मतलब, तो offer जो रहेगा, वो क्या रहेगा, complete and final, ambiguous नहीं हो सकता, it can't be ambiguous, it must not be vague, जैसे अगर रम्तु को बोले, आप मेरे को अपना pen बेज़ दो, लख्की साबित होना, I offer you, please sell your pen to me, आप अपना pen मेरे को बेज़ दो, मेरे को अगर वो लख्की साबित हो, मैं higher price होंगा, higher क्या होते हैं पता नहीं, लख्की क्या होते हैं पता नहीं, तो ये वेग है, ये incomplete, ये invalid offer माना चाहेगा, got it sir, अच्छा, offer जो है ना, नेनो ही नेनो में, अखों ही अखों में इशारा हो गया, ऐसा नहीं होता, offer must be communicated to offer, offer must be communicated to offer, आपको offer communicate का न पढ़ाईगा, ये offer को, मैंने ये pen जो है, यहां परत दिया, offer हो गया, उड़ा के लिए जोगे, नहीं, offer must be communicated to offer, communication express भी हो सकता है, implied भी हो सकता है, offer must be communicated to offer, ठीक है, communication of the offer can be express also, implied also, express, oral भी हो सकता है, express मतलब through words, अब वो oral भी हो सकता है, written भी हो सकता है, express होना चाहिए, express means through words, it can be oral also, written also, और implied क्या होता है, implied offer हो सकता है, implied by the conductor of the parties, implied means implied by the conductor of the parties, for example, best example is, bus flying on the road, bus जो रास्ते पे चलता है, bus flying on the road is an implied offer, you board the bus, तुम bus के अंदर इंटी कर जा, implied acceptance हो जाएगा, ठीक है, फिर, दुस्तों, offer must be communicated to offer, communication जो express हो सकता है, oral or written, और implied भी हो सकता है, implied भी हो सकता है, ठीक है, general और specific तो होई सकता है, Carlyle versus Carbolic Smoke Bowl Company, हम आपको revise करवाई दी है, Harvajan Lal versus Harcharan Lal के बड़े में, आपको बताई दी है, एक चीज़ आद रखेगा, offer हमेशा अलग है, from invitation to offer, offer और invitation to offer, अलग अलग की जो होता है, बटा सेम चीज़ जैसे window display of, window display of good मतलब सब्सक्राइब है, shopkeeper जो है, अपने दुकान में सारा समान सजा करके तो रखेगा ना, तो shopkeeper भाई क्या करका है, अपने दुकान के अंदर सारा समान सजा करके रखा है, window display of good करका है, तो अगर shopkeeper अपने दुकान में सारा समान सजा करके रखा है, वो offer थोड़ी ना हो गया यार, वो तो तुमको आकरशित कर रहा है अट्रैक कर रहा है मोहित कर रहा है यह कस्टमर यह देखे इतना सवर समान है मोहित कर रहा है अपने प्रति अट्रैक कर रहा है अकरशित कर रहा है इन्वाइट कर रहा है तो इन्विटेशन है विंडो डिस्प्ले ओफ गुड जो है ना, it's an invitation to make an offer. शॉपकिपर जो विंडो डिस्प्ले ओफ गुड करका है, it's an invitation to make an offer. अब जो customer आएगा ना, customer आकर के accept नहीं करता, customer आकर के offer करेगा. अल्टिमेटली हाँ या ना, shopkeeper बोलेगा, बाल बेचना है के नहीं, बेचना है वो shopkeeper बोलेगा. तो बहुत बार तुम लोग जगडा कर लिया होगा, shopkeeper के साथ जा करके, क्यों नहीं बेचाओगे, दुकान क्यों नहीं खुला है, तुम लोग को law नहीं पता था, इसलिए. shopkeeper कर सकता है, clear ना, जैसे, अच्छा, एक बात बताओ मेरे को, window display of goods, अगर है, price है उसके अंदर, window display of goods, with price marked on them, my question is, window display of goods, window display of goods, with prices marked on them, अच्छा, price mark किया हूए, तब, वो offer है, कि invitation to make an offer, इस बाद प्राइस लिखा हूए, window display of goods है, लेकिन price लिखा हूए, तब वो offer है, कि invitation to make बताओ, invitation to offer है कि offer है? ठीक है? question clear है ना? इसवार price लिखा हुए भाई, price लिखा हुए, window display of goods है, with price marked on them, price tag है, तब वो offer है कि invitation to offer है, option number है, option number है, option number भी invitation to offer है. अपने लिए जोरदात तालिया बजा दो, इस बर बच्चे फस्स नहीं रहे है, window display of goods हमेशा invitation to offer हैगा, चाए price mark हो, चाए price mark नहीं हो, उसे कोई फरक नहीं पड़ता, it is always an invitation to offer, correct. ठीक है, examen case study आ सकता है, कि मालो से for example, तुम एक self-service shop में, trolley ले करके, ठीक है, self-service shop में, trolley ले करके, बहुत वरा समान जो है, पट-पट-पट, trolley में डाल लिया, cashier के बास गिया, bill करने cashier मना कर दिया, नहीं बेचे, क्या cashier ऐसा मना कर सकता है, नहीं बेचे, हाँ कर सकता ह बिलकुल कर सकता है, क्योंकि, again, जो shop की पर था, वो तो window display of good किया, customer मल, trolley में डाला, और फिर ले कर गिया, cashier के बास, वो तो offer है, अब cashier हाई या नहीं तो बोली सकता है, तो बिलकुल cashier मना कर सकता है, और क्या examples है, invitation to make an offer का, एक तो window display of good is an invitation to make an offer, और क्या example है, invitation to make an offer का, prospectus, company जो prospectus issue करता है, कि महरबान का दर्दान हमारा share issue जो है subscribe करिएगा ना, तो जो prospectus issue कर रहा है, वो भी invitation to make an offer है, company जो prospectus issue कर रहा है, वो भी invitation to make an offer है, prospectus is also an invitation to make an offer, ठीक है, description of good, description of good, मेरा product में ये है, वो है, ये भी है, ये खासियत है, ये feature है, तो हम अपना product को describe कर रहे है तो ये invitation to offer है, offer नहीं, मेरा ये खासीयत है, वो खासीयत है, तो आप, हम आपको invite कर रहे हैं कि आप offer करेंगे, ठीक है, मेरा प्रोडक को डिस्क्राइब कर रहे है, मेरा प्रोडक में यह है वो है, पच्चेस तरीकको ऑक्षिन है पक्का से आये है तो मेरे को चार एक्चमल बता दो invitation to make an offer का invitation to offer का चारी संपल window display of good description of product prospectus window display of good description of product prospectus हो गया announcement of auction sale हो गया यह सब क्या है invitation to offer आगे बढ़ रहे है boys and girls laps of offer बच्चे बोल रहे है सरा phone change कर लिए क्या नहीं बेटा मेरा phone जो है out of charge चला गया है इसलिए जो surplus phone है यह वो है बच्चे बाप रहे बहुत ही जदा cautious है रहे पापा अच्छा वह रिंग नहीं बना नहीं तो बोलता कि लाप्स ओ आफ और यह देखवा गया कि खुष भुष ऑ कि अपा उक्या अच्छ कि आजिए कि अधिया अब जाइए अधि अप्स कब हो जाता है यार सुनना आफर लाप्स कब हो जाता है लात of offer मतलब मेरा जो दिया वह अगर अगर offer accept हो जाता सब तो contract बन जाता है ना फिर अगर कोई भी party में से एक जन मर जाए तो contract discharge नहीं होता है मरने पर contract अगर बन जाता तब contract discharge नहीं होता है मरने पर contract को तो legal air perform करेंगे लेकिन अभी contract बना नहीं है यार तो हमने वले ने acceptance किया नहीं था मेरा खाली offer दिया हुअ था contract थोदी ना बना है खाली offer दिया हुआ था अब offer यह offer offer ipadpper यह offer-reall और offer यह offer-reall में से कोई भी मर जाएगा तो offer लैप्स हो जाएगा क्लिए था contract बनने के बाद laps नहीं होता मरने के का Minh लेकिन ओफर जरू लाप्स हो जाता है तो अगर ओफर आड़ी ओफरी में से कोई भी मर गया तो ओफर लाप्स हो गया या फिर जो ओफरी है वो reject कर दिया ओफरी ने reject कर दिया या counter offer दिया सुनना ओफरी जो था बोला reject तो ओफर मेरा लाप या फिर उसने counter offer दिया तो मेरा offer लाप मेरा offer लाप्स हो जाएगा जब ओफरी या तो reject कर दिया या उसने counter offer दिया या फिर offer या दखना conditional हो सकता है मैंने बताया ना offer can be conditional he fails to fulfill the condition ठीक है ओफरी condition fulfill नहीं किया जो भी मैंने condition लगा था था वो condition fulfill नहीं किया तो offer लाप्स हो जाएगा if he fails to fulfill the condition clear ना तो offer क्या हो जाएगा लाप्स हो जाएगा अगर offer के उपर condition लगाएगा तो उसने फुल्फिल नहीं किया या फिर मैंने ना मैंने ना एक mode बताया था उस mode में एक्सेप्ट करना था लेकिन उसने उस mode में एक्सेप्ट नहीं किया he fails to accept the offer in the prescribed mode और prescribed time ठीक है और if mode or time was not prescribed then reasonable mode or reasonable time में एक्सेप्ट लिए अगर mode or time बताया था तो उसी mode or उसी time में एक्सेप्ट करना था उसी mode or उसी time में एक्सेप्ट करना था अगर prescribed किया था नहीं तो offer lapse हो जाएगा और अगर mode or time नहीं बता है था तो reasonable mode, reasonable time में accept करना था नहीं तो offer lapse हो जाएगा, got it sir, मक्ष नहीं बता तो इस अब किस था, lapse of offer का अब आज़ा acceptance, acceptance का section, boss and girls, acceptance का section section 2, clause B, acceptance का section बता दो बिटा, section 2, clause B क्या होता acceptance, यर जिसको मैंने offer किया था न, offeree ने अपना हाँ दे दिया, अगर offeree ने अपना हाँ दे दिया acceptance हो गया, when the person to whom the proposal is made, the person to whom the proposal is made, when the person to whom the proposal is made, signifies his ascend there to, the person to whom the proposal is made, signifies his ascend there to, the proposal is said to be accepted, proposal once accepted becomes a promise the other, the person to whom the proposal was made, signifies his ascend there to, मैं अपना हाँ दे दिया, proposal is said to be accepted And once accepted, it becomes a promise जह सरीके से offer full and final होना चाहिए Acceptance भी full and final होना चाहिए जखो इस सरफ, offer और acceptance के तरफ Offer, section 2, clause A Acceptance, section 2, clause B Offer must be full and final, acceptance must also be full and final Ambiguous नहीं होना चाहिए, full and final होना चाहिए Offer must be communicated, acceptance must also be communicated Either expressed or implied Offer conditional हो सकता है Acceptance कभी भी conditional नहीं होगा Absolute होगा, यानि without any condition Haan manjour है, subject to this Haan manjour है, ऐसा भी करतो वो acceptance invalid माना चाहिए Offer unconditional होता है कि conditional, offer conditional हो सकता है लेकिन acceptance कभी भी conditional नहीं होता Offer can prescribe the mode of acceptance Offeree will have to accept in that mode If no mode prescribed, then reasonable mode एक शी जादखना Mare silence on the part of offeree अगर offeree चुप है Mare silence on the part of offeree is not an acceptance Case का नाम बता दो Felt House versus Bindle Felt House versus Bindle Mare silence on the part of offeree is not an acceptance हम नहीं बोल सकते हैं साथ दिन तक अगर जवाब नहीं आए तो हमान लेंगे नहीं बोल सकते हैं Mare silence on the part of offeree is not an acceptance और एक शी जादखना When the offer is such When the offer is such Which must be acted upon When the offer is such Which has to be acted upon Then communication of acceptance is not required जैसे हरवजनलाल वरसस हरचनलाल में बच्चा कोगी या Newspaper में छापा है जो कोई हो बच्चा ढून करके लाएगा उसको reward देंगे तो यार तुम क्या ये पहले जाकर के माली को बोलोगे हम ढून करके ला रहे है हम ढून करके ला रहे है कि सिधा ढूनने जाओगे सिधा ढूनने जाओगे बच्चा ठीक है Communication of acceptance is not required But yes He should be aware about the offer धुआ धार एक दाव This was everything about offer and acceptance ठीक है Contract by post ध्यान से सुनना अगर मैं offer letter लिख रहा हूँ Offer letter Offer letter मालो मैं अपना pen तुम को बेशना चाता हूँ 5-6 रुपया में मैं अपना pen बेशना चाता हूँ 5-6 रुपया में ये letter मैंने post किया 5 तरिक को और सामने अलाव के पास पहुचा मैंने letter post किया Offer letter was posted on 5th reaches offer you on 6th Offer will start when it reaches the offer Offer always start when the offer letter reaches the offer 5 तरिक को post किया Offer के बस 6 को पहुचा Offer कब से start होगा 6 से 6 से Clear? Offer starts when it reaches the offer क्या offerer अपना offer cancel कर सकता है हाँ Offerer अपना post कियाओ offer Offerer अपना post कियाओ offer को cancel कर सकता है कब तक सामने वाला offer सामने वाला offer जब तक अपना acceptance post नहीं करता मानलो सामने वाला offer अपना हाँ post किया 8 तरिक को 2 बजे तो 8 तरिक को 2 बजे वो post किया उसके पहले तक हम अपना offer cancel कर सकते थे आठ तारी को दो बज़े एक बार उसने पोस्ट कर दिया, अब ओफरर अपना ओफर कैंसलिंग कर सकता था, ओफरी के एकसिप्टेंस पोस्ट करने के पहले तर, अचा ओफरी जो अपना एकसिप्टेंस पोस्ट किया है ना, आठ तारी को दो बज़े, ओफरी चाहे तो अपना पोश्ट किया हुए acceptance को cancel कर सकता है before the acceptance later reaches off before the acceptance later reaches off मालो उसका post किया हुए acceptance जो आठ तारी को 2 बजे post किया वो पहुचा offerer के पास 10 तारी को 2 बजे तो 10 तारी को 2 बजे के पहले तक वो अपना acceptance cancel कर सकता है अच्छा मालो से for example उसने एक telegram लिखा और अपना acceptance cancel कर दिया हाँ तो ठीक है ना सुनो ना उसका post किया हुए acceptance 10 तारी को 2 बजे आ रहे 10 तारी को 2 बजे आ रहे 10 तारी को 2 बजे अब अगर उसका revocation पहले आ जाता है 10 तारी को 1 बजे उसका telegram पहुच गिया कि भाई acceptance cancel तो cancel लेकिन अगर उसका telegram जिसमें वो cancel कर रहा है revoke कर अपने acceptance 10 तारी को 2 बजे के बाद आता है मतलब पहले acceptance उसका पहुच जाता है मेरे पास और उसका rejection जो है बाद में आता है तो acceptance माल जाता है सब्सक्राइब आ गिया सर अगर हाँ पहले आया अरे यार ओफरी ने क्या किया है एक हाँ वाला letter छोड़ दिया और एक ना वाला letter छोड़ दिया जो मेरे पास पहले पहुचेगा वो मालिया लेगा हाँ पहले है तो आए ना पहले है तो ना है सर दोनों साथ में आ गिया तो हाँ और नो तुनों contract वो telephone जिसका एक famous case law है कनहिया लाल versus Dineshwar Chandra case का नाम बता दो बिटा कनहिया लाल versus Dineshwar Chandra कनहिया लाल versus Dineshwar Chandra में ये बोला गया लेकिन बीच में अगर line disconnect हो जाए ना तो फिर जब वापस से call करोगे ना वापस से पूरा offer को धौराना पड़ेगा ठीक है वापस से पूरा offer acceptance को धौराना पड़ेगा reason आपको regular fashion बताएगी है कुछ याद आ रहा है क्योंकि हम लोग का बहुत गंदा आदत है तुम ऐसे नहीं तो मेरे साथ planning plotting कर लेगा तुम मेटा क्या करेगा offer मेरे phone किया मेरे को offer दे दिया और phone काट दिया मेरे को phone करके offer दिया और फिर phone काट दिया फिर तुम मेरे को phone मिलाया और हम लोग का घंदादत के हम लोग phone उठा करेके क्या बोलता है हाँ बोल तुम पहले offer दे करके phone काट दिया फिर से phone किया मेरे को और उसमें हम क्या बोले हाँ बोलो उसमें फिर तुम क्या बोल रहे है देखिए आपने हाँ बोल दिया हाँ बोल दिया हाँ आप क्या बोले acceptance होगे आपने हाँ बोल दिया contract होगे अरे नहीं भाई तुमको repeat करना पड़े है आज ये legal consideration legal consideration का definition क्या बटा section 2 का clause D क्या बोलता है section 2 का clause number D बता दो when at the desire of the promisor when at the desire of the promisor the promisee or any other person has done or abstained from has done something or abstained from has done or abstained from something does something or abstains from doing something promises to do something or abstains from doing something such an act or abstainence is called consideration for the promise when at the desire of the promisor promisee or any other person has done or abstained from doing does or abstains from doing promises to do or abstains from doing sir बोथ लंबत आविने सने सर रगले बेश में याद करवाई थाना consideration हमारे यहापर तीन प्रकार का होता है past, present and future consideration can be of sweet eyes past, present and future past, present and future when at the desire of the promisor when at the desire of the promisor promisee or any other person past tense बताव has done something or abstained from doing something present tense does something or abstains from doing something future tense promises to do something or abstains from doing something such an act or abstinence is called consideration for the promise when at the desire of the promisor promisee or any other person has done something or abstained from doing something does something or abstains from doing something promises to do something or abstains from doing something such an act or abstinence is called consideration for the promise it always moves at the desire of promisor, consideration always moves at the desire of the promisor and it can move from 1% to another person फिर हम लोग इसका बहुत सारा features भी सीख लिये थे it moves at the desire of the promisor it can move from 1% to another person ठीक है, consideration तीन प्रकार का होता है, ठीक है, past present and future, ये रपास executed का और एक नाम क्या होता है present, executory का नाम क्या होता है, future consideration adequacy, consideration may or may not be adequate, adequate होना जरूरी नहीं है मैं अपना पुरा bungalow, तुमको एकर रूपया में बेचना चाहता हूं allowed है, allowed है भाई मेरे एक रूपया काफी है तो ठीक है तो consideration may or may not be adequate ठीक है, consideration adequate भी हो सकतेए inadequate भी हो सकतेए, गथ होना चाहिए consideration adequate भी हो सकते है inadequate भी हो सकते है but होना चाहिए consideration होना चाहिए because no consideration no contract no consideration no contract and consideration ऐसा कुछ हो जो legally perform किया जा सके it should not be unlawful immoral or opposed to public policy ठीक है consideration क्या मांगता real consideration should be real and lawful real होना चाहिए lawful होना चाहिए and competent हो जो हम कर सके मैं तुम्हें इज़्जद दूँगा तेक है मैं तुम्हें इज़्जद दूँगा तुम goods बेचो मेरे को मैं तुम्हें इज़्जद दूँगा इज़्जद real है कि है नहीं भाई मैं चांतारे तोड़ करके लहूँगा चांतारे real है कि है हाँ real है बट मेरे अकात है, क्या रहे? है? पाड़ो मेरे लगाया गया जो तोड़ खर करके ले आएंगे? अकात हैंगी रहे? अकम्पिटेंट नहीं है, रियल वह होना चाहिए, यह ने थी. चिन्नाया वर्सेज रमाया, consideration can move from 1% to another, held in the case of चिन्नाया वर्सेज रमाया, चिन्नाया वर्सेज रमाया में क्या हुआ था, बुड़ी औरत ने अपनी बेटी को property transfer किया, consideration बोला, मामा जी को दे देना, अपने मामा जी को दे देना, बुड़ी औरत मर गई, फिर बेटी क्या बोल रही है, नहीं हम मामा जी को क्यो दे, मामा जी तुमने क्या दिया, अरे भाई, consideration can move from 1% to another, बुड़ी औरत ने तुम्हे property बेचा था, ये बोल करके, consideration मामा को देना तो देना, ठीक हम तुम्हे पेन बेच रहे हैं, ये बोल करके, पांच अरुब्या मेरे को नहीं, रहुल को दे दो, तो मैं ये बोल सकता हूँ, मैं अपना consideration किसी और को दिलवा सकता हूँ, it can move from 1% to another, there can be a third party, there can be a stranger to consideration, there can be a third party and a stranger to consideration, held in the case of Chennaiya vs Ramayya, but there cannot be a third party to contract, याद है न, प्रिविटी अपॉंट्रक क्या बोलता है, प्रिविटी अपॉंट्रक बोलता है, contract is a private affair between two of us, there cannot be a third party, there cannot be a stranger to contract, there cannot be a stranger or third party to the contract, it's a private affair between two of us, Dunlop Pneumatic Tyre Company vs Selfridge Company Limited, held in the case of Dunlop Pneumatic Tyre Company vs Selfridge Company Limited, नहीं भी आद रखोगे तो चलेगा, प्रिविटी अपॉंट्रक है, प्रिविटी अपॉंट्रक है, प्रिविटी अपॉंट्रक हैं between two of us, there cannot be a third party to a contract, third party cannot sue the parties of the contract, मतलब अगर A और B contract किया है, तो C आकर के हम लोग को CU नहीं कर सकता, यह हम लोग C को जाकर के CU नहीं कर सकते, बट जहाँ लोग हैं वहाँ exceptions है, नॉर्मली, जेनरल रूल के हैं, जेनरल रूल है, there cannot be a third party, there cannot be a stranger to contract, बट कुछ-कुछ exceptions है, कुछ-कुछ exceptions है, beneficiary जो है ना, beneficiary, beneficiary भली stranger है, वो party लोग को CU कर सकता है, CU किया जा सकता है, ठीक है, फिर assignee, जो assignee है, वो CU कर सकता है, फिर, acknowledgement of liability, मैंने, सुनो ना, मेरा रूपिया राहूल मारख है, मैं राहूल को phone करके बोल रहा है, राहूल मैं तोरे उपर CU कर देगा, case कर देगा राहूल, राहूल की girlfriend भी conference में है, राहूल की girlfriend भी conference में और बोल रही है, मोहिद भाईया, आप रूपिया राहूल से नहीं मांगेंगे, मैं आपका रूपिया दोंगी, तो राहूल की girlfriend बोल रही है, कि मैं उसका liability चुकाँग, तब मैं उसकी girlfriend को BCU कर सकता हूँ, because she has acknowledged the liability although she is a spanger but she has acknowledged the liability बगवान इसी girlfriend सबको दे तन में आगे सर चलो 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 आगे बढ़ते हैं तो यह सब क्या था बेटा यह सब था privity of contract का exception normally privity of contract क्या बोलता है third party को हम लोग स्यू नहीं कर सकते और हम लोग अगर हो third party क्या beneficiary है या फिर family settlement अगर हुआ या फिर in case of female marriage in H.O.F ठीक है female marriage in H.O.F या फिर acknowledgement of liability या फिर in case of assignee insolvent member का assignee जो है वो स्यू कर सकता है ठीक है बस हो गया 5 exceptions काफी है no consideration no contract consideration नहीं तो contract भी नहीं no consideration no contract बड़ इसका कुछ-कुछ exception है no consideration no contract बड़ इसका कुछ-कुछ exceptions है आई ये पढ़ता है no consideration no contract का क्या-के exceptions होता है देखो when the contract is listen कुछ-कुछ exceptional case है जहाँ पर consideration तो नहीं रहेगा लेकिन फिर भी contract valid रहेगा, बली consideration नहीं है, फिर भी contract valid रहेगा, when the contract is made out of natural love and affection, when the contract is made out of natural love and affection, जैसे एक बाप out of natural love and affection, अपना बेटा को property transfer कर रहा है free में, ये contract valid रहेगा, ठीक है, फिर voluntary services, payment of voluntary service, तो payment of voluntary service अगर हम लोग कर रहे हैं, तो ये contract valid रहेगा, भली इसमें consideration नहीं है, promise ऑपको पता है ना हर डेट मर जाता है थीन साल बाद हो जाता है तो अगर मालो से for example तो मने मेरा फीस नहीं दिया तो मैं तीन साल तक तुम्हारे पर case कर सकता था मैंने नहीं किया अब तीन साल बाद तुम बड़े दिल वालेishing डेट मर चुका है तुम promise कर रहे हो कि मेरा time bar debt चुका रहे हो मैं तुम्हें कुछ consideration नहीं दे रहा हूँ और तुम्हें दरकार भी नहीं दे नहीं दा time bar debt चुका रहे हो तुम बड़े दिलवाले उसके चुका रहे हो बली मैं consideration नहीं दे रहा हूँ यह valid रहेगा contract contract of agency requires no consideration मतलब अगर मेरा staff free में भी contract कर रहा है मेरा staff अगर free में भी काम कर रहा है तो मेरे और staff का contract valid है completed gift पुरा gift deed दिखाय थे gift given through gifted deed completed gift क्या होता है when the gift is given through gift deed regular batch पुरा gift deed खोल कर कर दिखाय थे अगर याद आगया हो तो चबरतस ठीक है so these are the exceptions of no consideration no contract legal capacity में आ जाओ भाई everybody is legally capable to enter the contract except minor lunatic and person disqualified बोलते हैं यार everyone is legally capable to enter the contract ठीक है हरे एक party legally capable है contract enter करने के लिए except minor lunatic and person disqualified अब minor कौन होता है पेटा minor वो होता है यह minor का definition जो है न यह contract act 1872 में नहीं है minor का provision contract act 1872 में but who is a minor has been defined as per Indian majority act 1875 a person who has not even attained the age of 18 year is a minor और if he is living under the court of worship he is a minor till the age of 21 years जो अठरा साल का नहीं हुआ है वो minor है और जो court of worship में रहता है जो court of worship में वो minor है किस साल तक so person is a minor till the age of 18 year and if he is living under the court of worship he is a minor till the age of 21 years minor का एक famous case के है Mohiri B.P.V. धर्मोदास घोष अगर मैंने minor को loan दिया मैंने अगर minor को loan दिया मैं उसको sioo नहीं कर सकता हूँ लोग्で यादखना लेकिन यादखना अगर ये loan मैंने necessarily के लिए education के लिए college peace payment करने के लिए education के लिए तो मैं minor minor जो है बिल्कुल उसका private estate level है मैं उसको स्यूग कर सकता हूँ और उसका bank balance से अपना loan recover कर सकता हूँ अगर उसको loan मैंने निस्स प्रीश कली दिया था फिर position और minor's agreement में आ जाओ बिटा तुमको पता है ना फटा फटा आ जाओ एक तम भायाना कवाला revision चल रहा है यार minor का सारे agreement क्या हो जाता है all agreements with minor are void ab initio come on guys come on pump up yourself minors all agreements are void ab initio void ab initio मतलब void from the beginning जो भी agreement void from the beginning रहता है उसको हम लोग क्या बोलते है void agreement क्या फरक है void agreement और void contract में जो शुरू से void है जैसे minor का agreement lunatic का agreement यह सब शुरू से void है यह void agreement कहलाएगा जो पहले valid रहता है super remaining impossibility के खरण void हो जाता है वो वोईट contract कहलाएगा शुरू से void है तो void agreement पहले valid था बाद में वोईट हुआ तो void contract माइनस agreement शुरू से void है तो void agreement शुरू से वोईट लैबल नहीं रहता है उसका private estate libel है private estate मतलब ढा़ा मम्मी पापा नहीं private estate मतलब minor का bank balance minor का personal property minor का जूला minor का bank balance liable है only for necessaries personally minor liable नहीं है उसका private estate liable है, bank balance liable है for necessaries necessaries is a broader term necessary के अंदर necessity भी आते है and other things which depend on standard of living necessaries के अंदर necessity भी आते है and other things which also depend on standard of living टेक है necessity क्या क्या हो गया food, clothing, shelter, education, legal expense necessity पाश्ट होता है food, clothing, रोडी कबड़ा मकान food, clothing, shelter, education, legal expense and other things which depend on standard of living of minor is also necessaries for the minor for which his private estate is liable minor कभी भी insolvent declare नहीं होता अरे नंगा पैदा हुआ था तो क्या बोलोगे, insolvent पैदा हो गया minor कभी भी insolvent declare नहीं हो सकता minor cannot be declared insolvent no specific performance lies against minor, ठीक है minor के खिला specific performance नहीं हो सकता यादखना, आप उससे जो जब से कोई काम नहीं करवा सकते क्या minor का guardian लोग contract enter कर सकता है, हाँ minor लोग का guardian जो है ना, वो contract enter कर सकता है, which are for the benefits of the minor, जिससे minor को पायदा हो और minor का guardian minor का शादी भी रोख सकता है minor का गारजन से दो पॉट्ट यादखना minor guardian can enter the contract for the benefits of the minor and they can refrain, stop the marriage of minor and no specific performance lies against the minor अब मालो से for example, जैसे मुन्नी, अरे मुन्नी जो contract की ना रे बाबा, अरे मुन्नी contract की थी ना रे बाबा अरे मुन्नी, अरे मुन्नी बदनाम हुई वाले मुन्नी नहीं हरशाली मलोतराद बजरंगी भाईजान बजरंगी भाईजान बजरंगी भाईजान ठीक है, आज से 10-15 साल पहले picture आया था, बजरंगी भाईजान उसमें जो छोटी मुन्नी थी हो तो minor ही थी ना वो खुद कॉंट्राक साइन की क्या नहीं सर, उसके गारजन लो किये थी बिल्कुल, गारजन लो कॉंट्राक साइन किये बिकास इट पॉस फॉदर बेनिफेट साथ दमाई माललो वो मुन्नी सेट पर गई और दे कि उपाबरे, हम इस आदमी के साथ काम नहीं करेंगे, हम ना, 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 माहोल ठीक नहीं लगर है बाबा, हम इस आदमी के साथ काम नहीं करेंगे, तो क्या आप उसको जवरदस्ती कॉंट्राक करवा दोगे, नहीं, इसी को बोलते है, no specific performance, contract sign कर दिया for the benefits of minor, but अब इसका specific performance नहीं कर सकते हैं, if she is not willing to perform the contract, you cannot force, got it, मखन, no ratification is allowed, no ratification is allowed, मतलब, minor कभी न कभी तो major बनेगा, तो बच्पन में किया, वो contract क्या valid हो जाएगा, क्या, बिलकुल भी नहीं, no ratification is allowed, पुराना agreement, बाद में जाकर के, जब वो major हो जाएगा, valid contract हो प्रेश कॉंट्रेक्ट एंटर करना पनेगा, clear, मक्खन एक तम, अच्छा minor क्या partnership में एडमेट हो सकता है, only for the benefits, यानि only for the profits, minor जो है न, principle नहीं बन सकता, agent बन सकता है, minor जो है न, जूट बोल करकी भी बसकता है, minor can always plead minority, minor जूट भी बोल दिया, तो जूट उसके ओपर लाग किसो minor, principle is trouble, does not work किसो minor, minor can plead minority, मक्खन सर, जवर दस, पूरा टन टन टन, minor के सरा points जियाद आगिया, sir, यह तक न, minor जो है, taut के लिलाएबल है, minor is liable for taut, taut मतलब civil wrong, किसी को बेलून मार करके उसका श्रट गंदा कर दिया, minor जो है लिलाएबल है, उसका पर स्रिच्ट गंदा क है पिछकारी मार करके उसका हम लोग bank balance काटेंगे तो minor is liable for taught यानि civil wrong but not those civil wrong which arise out of breach of contract for breach of contract minor is not liable ठीक है फिर unsound mind lunatic unsound mind lunatic बिटा जो अपने होशो हवास में नहीं रहता है उसका हम लोग क्या बोलते है unsound mind lunatic अच्छा या रख ना जो permanent lunatic है permanent doctor उसको certificate दे दिया यह permanent lunatic is known as idiot उसका position क्या रहेगा same as mind अच्छा जिसको जो permanent lunatic नहीं है कभी-कभी वो ठीक रहता है कभी-कभार वो उसको दौरा पढ़ता है शाम को 6 जाके बाद वो पागल हो जाता है सभी होता है कभी-कभार वो ठीक रहता है कभी कभी कभार दौरा पढ़ता है drunken और intoxicated person ganja cruise तो उस समय अगर contract करेगा cruise पर जाकर करके गांजा लेकर करक करेगा तो drunken और intoxicated person जो है उसका agreement invalid रहेगा क्योंकि उस समय उसका सोचने समयने का शक्ति नहीं रहता यह ले ना फिर alien enemy जाधो जाधोढ़ए यह ओदया जाधो जाधो नहीं मतलब की दुसरे gr至 LifREE के लोग नहीं हो गए पहले वो घ्राः को आvens लोग ना देने पी यह लिए tub to the persons of that country with which our country is at war persons of that country with which our country is at war फिलाल आम लोग का alien enemy कोई भी नहीं है तब पाकिसान अरे बेटा war is an official status declared by president of India our president has not declared official war against Pakistan तो right now no one is our alien enemy लेकिन जब war होगा मान लो पाकिसान के साथ अगर तो फिर पाकिसान का हरे एक आदमी हमारे लोग क्या हो जाएगा alien होगा ना करेंगा कभी ऐसा हो और होगा शांती से लोग समझ जाए so persons of all those countries with whom our country is at war refers to alien enemies और जिन के साथ हमारा लड़ाई नहीं चल रहा हो वो क्या है वो alien friend है जिन के साथ लड़ाई नहीं चल रहा हो alien friend है और अगर आपको war के दौरान ही नहीं contract इंटर करने है भारत सरकार से आप रूल लेने पड़ेगा war के दौरान ही नहीं contract इंटर करने alien enemy के साथ तो भारत सरकार central government से आप रूल लेना की होगी alien enemy का काल last का दो चीज मैंने जो बोला बहुत कम लोगों को पता रहता है कि alien enemy के साथ मालो पहले जब वो alien enemy नहीं था contract की है अब war छड़ गया उस contract का क्या होगा suspended रहेगा जब तक war चलेगा और खतम contract active हो जाएगा during the war ही तुम alien enemy के साथ नया contract रेंटर करना चाता है भारत सरकार का approval लेना पड़ेगा नहीं तो वोईड मक्षनिक दम दुनिया में कितना नफरत है देख रहे हो मतलब इस वडियो में भी dislikes है ऐसे लोग student नहीं है ये लोग तो अनमें आ रहा है इन लोग स्पूर्ड नहीं है jealous लोग है कुछ jealous लोग रहते है तो भाई भगवान सबको उद्धी दे jealousy कम करे ठीक है बच्चा बोले cold coffee नहीं hot coffee था बट एक घंटा के अंदर cold coffee बन गया automatically अच्छा यहां दे clear है न आ एलेने नहीं हो गया या फिर नेक्स कोन है नेक्स्ट है बटा foreign ambassador sovereign foreign sovereign foreign sovereign correct और foreign sovereign foreign ambassador diplomat foreign sovereign मतलब दूसरे देश के राजा लोग monarch लोग kings या फिर उन लोग का diplomatic staff तो दूसरे देश के राजा लोग diplomatic staff लोग हम आम आदमी लोग India के आम आदमी लोग उनके साथ contract नहीं कर सकते या दख convict जो jail में सजा काट रहा है convict जो jail में सजा काट रहा है जो jail में सजा काट रहा है तो सजा काटना contract यू कर रहा है convicts are not allowed to enter लेकिन इसमें भी या दख ticket of leave लेंकर के रेगुलर बाइचम पड़ाया हुए बहुत कम लोगों को भी बात पता रहे, टिकट ऑफ लीव लेकर के टिकट ऑफ लीव लेकर के उनलोग भी कॉंट्रक्ट एंड़ धने कर सकते हैं, सो कॉंविट्स केन एंटर्ट्राक्टg कर सकते हैं यहाँ तक जबर दस्टीए जब़र घुनाए अब आखल दास्तन के दोड़े तो EK 849 सो फर सो गुड ओसम 154 अम घल्योजश रहा हुए कल भी आंक कंटिनी ओने वाला है हां और कल हम लोग टोंट्राक का ओशर सी कह और अबिक्टिव करने वाल तो मिस्ट करना कोंट्राक्ट एक्ट में में वाला है और अगर बढ़ते हैं अभी को आगर बढ़ रहे हैं बच्क बोल रहे हैं सर ब्रेक दे दो चलो फाइम मिनिट्स का ब्रेक लो खिला अगर बढ़ेंगे एक पाइम इनट्स ब्रेक आ जाना बेशर मों पांच मिनिट के अंदर एक पीटेंगे पाप लगेगा आ जाना पांच मिनिट ने अंदर एक आ जाना बेशीन वाल आ जाना बेशर मिनिट के अंदर । झाल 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 okay कर दो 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 कर चलो आप अपना लेक्चर जो है अपने आगे बढ़ा रहे हैं यू गाइज रॉक्स्टर या नोट मी यू गाइज रॉक्स्टर लेट साथ प्रीकंसेंट भी होना चाहिए बिल्कुल भाई अगर प्रीकंसेंट नहीं रहेगा प्रीकंसेंट विल्कुल होना चाहिए कब नहीं रहता है फ्रीकंसेंट जब आपके साथ कोर्शन हो या फिर अंडियो इंफ्लेंस हो ठीक है या तो कोर्शन है या फिर कॉर्शन का सेक्षन कॉम से है 15 अडियो इंफ्लेंस का 16 उसका अपने फ्रॉड्स होना चाहिए बिल्कुल होना चाहिए कब नहीं रहेगा जब कोर्शन क्या होता है डराना धंकाना यही तो कोषचन है बिटा सेक्षन नमर्ब बताओ 15 तो बिटा ऐसा है कि कोर्शन जो है section number बताओ कौन सा 15 portion का मतलब क्या होता है section 15 में बताओ तो portion का मतलब क्या होता है section 15 के अंदर portion का मतलब क्या होता है committing मतलब कर देना या threatening to commit कि मा डालेंगे committing सीधा एक पाउ में गोली चला दिया committing और या फिर धंकी दिया ऐसे बंदूग दिखा करके threatening to commit committing या threatening to commit any act forbidden by the Indian Penal Code. Committing or threatening to commit. Any hack forbidden by the Indian Penal Code. या फिर unlawful detaining. कुछ तुमारा प्रोपटी वगरा हतिया ली. Unlawful detaining. और threatening to detain any property. Unlawful. चार्ची जा कोर्शन. Committing. या फिर threatening to commit. Committing or threatening to commit. Any hack forbidden by Indian Penal Code. या फिर detaining or threatening to detain any property to the prejudice of any person. तिक है? Against that person. So that we can make that person enter the contract. So that we can make him enter the agreement. This is called coercion. Unlawful detaining. जैसे. अगर मैं बोलू. मैं तुम्हें माडा लूँगा. तुम्हें दोस्कों माडा लूँगा. मैं खुद suicide कर लूँगा. Suicide करने का धमकी तिरा भी coercion होता है. यादा करना undue influence नहीं होता. Suicide करने का धमकी तेरा भी coercion होता है. याद है यहादा है सर्. तो मैं तुम्हें माडा लूँगा. तुम्हें उड़ा दूँगा. तुम्हें उड़ा दूँगा. मैं खुद उड़िया होंगा. मैं खुद उड़िया होंगा. यह सब क्या है? coercion है. undue influence क्या होता है? moral grounds को misuse करना. moral grounds को misuse करना. जैसे teacher धमकार है student को. मेरे से tuition नहीं पढ़ा. तो खराब number देंगे. या undue influence. ठीक है? priest अपना follower को. पंडित अपना जजमान को धमकार है. काली-काली घटाई चारी है. सर्वनाश हो जाएगा. अगर पूजा नहीं करा होगे. या undue influence. तो dominant position वाला जो इंसान है. वो misuse कर रहा है अपने dominant position को. ताकि weaker party उसके सथ contract इंटर कर ले. या undue influence. clear है. contract क्या हो जाएगा? avoidable हो जाएगा. coercion क्या था? section 15. undue influence क्या था? section 16. ठीक है. फिर आता है fraud. section 17. फिर आता है missive presentation. section 18. चलाओ. सबसे बले fraud का बात करते है. section 17. बिटा, मैं आपको बता दू. जब मुझे पता है कि जब मैं बोल रहा हूँ, जूड बोल रहा हूँ. तो फिर क्यों बोल रहा है आप जब आपको पता ही, आप जूड बोल रहा है, तो क्यों बोल रहा है? ताकि साव ने आला, मेरे सथ contract इंटकल. या मुझे पता ही नहीं है कि सच कह है और जूड कह है. कहने को कुछ भी कह दिया, recklessly. ये भी fraud है. तो फ्रॉड कह होता है? mayor silence normally mayor silence fraud नहीं माना जाता but when it was duty to speak when it was your duty to speak and you kept silence then it's a fraud या फिर when the contracts are of uberi में फिड़ी uberi में फिड़ी मतलब honest disclosure of all the facts uberi में फिड़ी मतलब honest disclosure of all the facts जैसे insurance contract होता है uberi में फिड़ी उसमें आपने कुछ उपा आ है ठीक है आपने smoker non smoker वाला बात चुपा लिए आप smoke करते हैं फिर भी आपने चुपा लिए यह बात तो फिर यह सब क्या हो जाएगा uberi में फिड़ी में आपने अगर कोई बात चुपाया तो भाई यह आपने fraud की है miss representation में क्या होता है when a person makes a representation with an honest belief in the truth but the truth changes later मैंने जो बोला वो उस समय सच था वो सच बात में जा करके बदल गया मेरे intention to deceive नहीं था तो यह miss representation माना चाहेगा चाहे fraud हो चाहे miss representation हो contract हो दोने ही case में voidable है फर कितना है कि fraud में मेरे को jail होगा miss representation में मेरे को jail नहीं है mistake section 20 मैं आपको बता दू mistake दो प्रकार के होते है mistake of Indian law and mistake of fact which also includes mistake of foreign so mistake of Indian law एक तरफ mistake of fact एक तरफ अगर कोई party contract tender कर गया और उसको Indian law नहीं पता था it is not an excuse ignorancia jurist non excusita Latin में कहावत है ignorancia jurist non excusita ignorancia jurist non excusita ignorance of law is no excuse मतलब आप contract tender कर गए और फिर आप बोल रहे है मुझे अगर law पता होता ना मैं contract tender ही नहीं करता भगवान के लिए मुझे छोड़ तो contract से निकल ले तो मेरे को तो law नहीं पता था इसके मैंने contract tender कर गया नहीं निकल ले देंगे contract valid है चाहिए unilateral यानि एक पार्टी का मिस्टेक ओलो का या दोनों पार्टी bilateral mistake of law contract will remain valid वेदन इक तो unilateral mistake of law or bilateral mistake of law contract will remain valid even if it is unilateral mistake of law और bilateral mistake of law contract will remain valid इसके ओपर contract का असर नहीं पड़ेगा mistake of law, unilateral हो, bilateral हो दोनों case में contract valid रहे मक्खान ऐसा यह हो गया mistake of law का बात है अब बात करते है mistake of fact का mistake of fact ऐसा है बेटा अगर unilateral mistake of fact है देखो unilateral mistake of fact है contract valid रहेगा contract valid रहेगा ठीक है लेकिन हाँ अगर वो unilateral mistake of fact fraud में से पिसेंडेशन के करना तो तो voidable adoption अभी पाट bilateral mistake of fact है दोनों ही party को fact नहीं पता था bilateral mistake of fact है तो contract void मतलब खली एक प्रकार का mistake ऐसा है जब contract void हो जाते है bilateral mistake of fact दोनों ही party को fact नहीं पता था तो contract void जैसे bilateral mistake of fact related to bilateral mistake of fact relating to existence of subject matter, quality of subject matter quantity of subject matter, existence of subject matter quality of subject matter, quantity of subject matter contract will become void if there is a bilateral mistake of fact related to existence of subject matter जैसे हम लोग याद करो घोड़ा वाला एक्जांबल मैं तुम्हें घोड़ा बेच रहा हूं ये सोचकर की को घोड़ा जिन्दा है जब लोग contract sign कर रहे है दोनों को लग रहा है घोड़ा जिन्दा है जबकि घोड़ा मर चुका है अपने दोनों का mistake हो गया fact का कि घोड़ा जिन्दा है जबकि घोड़ा मर चुका है mistake is to quality of subject matter quantity of subject matter ठीक है ये सब case में contract void हो अब्जेक्ट तो lawful होना ही चाहिए है ना unlawful कब होता है बताओ unlawful कब होता है when it is forbidden by law जो काम law मना कर रहा है या फिर it defeats the provision of law या फिर it is fraudulent और involves injury to person or property fraudulent involves injury to any person or property immoral or opposed to public policy when it is immoral or opposed to public policy then it is illegal जो कब कब object legal होना चाहिए illegal कब मना जाएगा when it is you know forbidden by law defeats the provision of law causes injury to personal property fraudulent, immoral or opposed to public policy क्या क्या agreement opposed to public policy आता है हम लोग डिटेल में अल्यडी बात कर रखे है कि क्या क्या agreement opposed to public policy मना जाता है what are the agreements which are regarded as opposed to public policy क्या क्या agreement opposed to public policy मना जाता है agreement of trading with enemy if you are trading with enemy alien enemy के साथ contract कर रहे हो तो opposed to public policy है void बाना जाएगा agreement to commit a crime कि जाओ उसका murder कर दो मैं तुमें 5 लग दूंगा उसका murder कर दो यह सब भाई illegal बाना जाएगा opposed to public policy as well as illegal agreement which interferes with administration of justice तो मिनमें आगिया sir administration of justice judge को घूस देने के लिए अगर तुम agreement कर रहे हो तो यह क्या हो जाएगा opposed to public policy because it is interfering with lawful justice इंसाफ के खिलाफे तुम judge के साथ agreement कर रहे हो घूस देने का ठीक है interference is the course of justice मतलब judge को bribe दे रहे हो stiffling prosecution stiffling prosecution समझ में आता है yes sir stiffling prosecution समझ में आता है मैंने कोई crime कर दिया ठीक है और मैं बोला चलना मेरे उपर case मत कर मैं तेरे को 5 लग रुबिया दे देगा मालनो मैंने तेरे accident कर दिया और मैं बोल रहा है police complain मत करना है fair मत करना मैं तेरे को 5 लग दे देगा नहीं भाई you cannot trade a felony you cannot make a trade of felony felony मतलब crime a grave crime मैं बता दू England में ये वॉइड है भाण में क्या England India में valid है what matters India India में ये valid है क्योंकि यहां बहुत सारे गरीब लोग रहते हैं इसलिए गरीबों को support करने के लिए चेंपटी और मिंटिनेंस valid मना गिए क्या होता है बटा बटा या तो मैं तुमारा lawyer का fees दे दूँगा या मैं खुदी तुमारे लिए case लड़ूँगा तुम केस फाइल करो, मैं तुमारे साथ हूँ, मैं मसीहा हूँ, social worker हूँ यह हो था maintenance I am going to help you in filing the legal suit without any consideration, यह valid है बोले ना घरीब लोग को तारा देने के लिए चैंपाटी में क्या होता है? मैं तुमको मदद कर रहा हो ना केस जीतने में अगर केस जीत गए, तो मेरे को winning प्रोसीड में हिस्ता चाहिए मालो प्रॉपटी का केस चल रहा है, अगर तुमको मैंने प्रॉपटी का केस जीता दिया मेरे को एक प्लोर मिलना चाहिए, यह हो गया चैंपाटी दोनों valid है agreement and restraint of legal proceeding मतलब अगर contract में मैंने लिख दिया कि मैं अगर contract breach भी कर दूना, तोड भी दूना, तुम मेरे को CEO नहीं कर सकता तो यह clause जो अगर मैंने contract में लिखा है यह terms and condition, यह clause जो मैंने contract में लिखा है मैं breach भी कर दो, तुम मेरे को CEO नहीं कर सकता यह null and void है तुम मेरे को स्यू कर सकता है contract valid रहेगा खली यह वाला point invalid हो जाएगा जिसमें मैंने लिख रहा था तुम मेरे को स्यू नहीं कर सकता हूँ मैं breach भी कर दिया तुम मेरे को बिल्कुल स्यू कर सकता trafficking in public offices and title मेरे को मानलो भारत रतना मिला मैं भारत रतना तुमको बेच सकता हूँ क्या या मैं प्राइम मिनिस्टर बना मैं ये कुर्सी तुमको बेच सकता हूँ क्या government offices, government titles बेचा नहीं जा सकता प्रोफेशनल ड्यूटी मानलो auditor का independent audit करने का जुमिदारी है अब मैं तुमसे अगर पैसा ले रहा हूँ और पैसा ले रहा हूँ कि मैं independent audit नहीं करूँगा तुम जैसा बोलो कि मैं विसा करूँगा ये null and void रहेगा, ये contract opposed to public policy agreement in distributing personal liberty मैं कभी बाहर घुमने नहीं जाऊंगा ठीक है ये सर agreement, फाल तो agreement agreement in distributing personal liberty अपोस्ट टू पॉब्लिक पॉलिसी है, जी और जीने दो agreement in district of marriage मैं वादा करता हूँ, मैं कभी शादी नहीं करूँगा ये अपोस्ट टू पॉब्लिक पॉलिसी है, दुनिया कैसे आगे बढ़ेगा marriage brokerage, छी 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 छी, शादी कराते हो पैसाओ के लिए, शादी के दलाल हो तुम, शादी का दलाली जो है वो बॉर्डर से कॉल आगिया कि वापस आओ तो तुम मेरे को अपना मेरा कॉंट्रेक्ट दिखाओगे नहीं भाई यह सब जो कॉंट्रेक्ट है ना जो भी सोल्जर के रास्ते पर आ रहा है वो नल एंड वाड़ है अपोस्ट पॉब्लिक पॉलिची क्रेडिटर को यह गॉर्मे अगर बात करे तो दो प्रकार का होता है agreement in restraint of trade दो प्रकार का होता है absolute restraint and partial restraint absolute restraint क्या हो जाएगा यहां तक जबरदस clear है जबरदस awesome unbelievable so far so good आगे बढ़ रहे हैं बेटा performance of contract and breach of contract आज यही बटा performance of contract and breach of contract देखो बटा contract जो ने discharge हो जाता है in any of the following six cases एक बड़ी छे कर छे के इस फटा फट रिवाइस करो यहां से बहुत important provisions है but trust me 20 minute में रेको और दीजे मैं 20 minute में आपका revision complete करवा दूँगा but पहले एक बर यह 6 के साथ आपका पढ़िये दो मिनिट के अंदर discharge of contract है यह 6 के साथ पढ़िये दो मिनिट के अंदर पुरा पाड दी एक दम चपरदस revision चल रहा है please go through this six cases इन हाओ झाओ झाओ मिनद्प्र झाल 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 पढ़ने बोले थे आज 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 बजे भी जो है ना तुम लोग आज आने एक बढ़ हमारे मेपील के सारे फैकल्टी जो है आज बजे ने बैच के अलान करेंगे तो अपने जुनियर्स को भी रेफर कर देना और फोड़ा चिट्चेड भी कर लेना गाइडेंस भी लेना हमसे आज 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 और कॉंट्रैक के साठ जनम का अफेर है के नहीं तो कॉंट्राक कभी नथे कभी दो डिस्चार भ Zooga Terminator भी बिलकूल होगा के सिमीं कॉंट्रेकD luc Bild class open professwo कर तो सुट्रेक the contract लोग करे और they are agents or they are legal representative or joint promises performance parties भी कर सकता है agent भी कर सकता है legal representative भी कर सकता है joint promisor भी कर सकता है joint promisor का मैं आपको एक example देता हू मलनो say for example ABC तीनों मिल करके jointly मेरे को वादा किया ठीक है मेरे से समान खरीदा goods करीदा 6000 रुपया का मेरे से goods करीदा 6,000 रुपया का, they are the joint promisers, and they are liable to pay me 6,000 अब मोहित अगरवाल जरूरी नहीं है, 2,000 रुपया मांगेगा, मैं किसी से भी 6,000 रुपया मांग सकता हूँ, मालो मैंने party A को CEO करके, 6,000 रुपया रिकावर कल, जबकि उस बिचारा के पाती में तो 2,000 राना था, बट मैंने उसे 6,000 रुपया रिकावर कल, उसने ज़्यादा कितना दी तो A ने ज़्यादा दिया है, 2,000 तो दे नहीं था, उसने 6,000 दिया, ज़्यादा दिया है 4,000, तो जो joint promisers A है ना, वो अब जो 4,000 दिया है इंसॉल्वेंट हो गया, रास्ते पर आ गया, तो उसका किड्नी धोड़ी न बेज़ेगा इंसॉल्वेंट हो गया, तो C को छोड़ दो, तब फिर जो 6,000 रुपया था, वो दोई पाटी में 3,000 रुपया देना चाहिए था, A ने 6,000 दे दिया तो B से वो 3000 लेटा, C अगर इंसॉल्वेंट हो गया, तो स्कोर आदो, 6,000 डिवेरए हैं 2% दो दो, 3000 तो फिर A विल रिकवर रॉम भी 3000, सर बी भी अगर इंसॉल्वेंट हो गया तो खली A 6,000 देगा, सर वो भी इंसॉल्वेंट हो गया तो तो फिर मैं मेरा नुक्सार, मोहित अगरवाल से, मैं किसे नहीं वसूल दखता, got it sir, मखन, यह हो गया परफॉर्मेंस का बाद, ठीक है, discharge of contract, mutual consent से भी होता है, contract and discharge भाई, mutual consent also, mutual consent अगर आपको याद हो, both the party should agree, both the party should agree, mutual consent होता है, क्या, क्या होता है, novation, alteration, rescission, remission, and waiver, novation में क्या होता है, जब हम लोग जो old contract रहता है, उसको cancel कर देते है, नहा contract enter करके, माला मैंने building i.e खरीदा था, promoting promoter से promoter मतलब सब्सक्राइब आता ना जो builder है मैंने builder से building ए खरीदा था ठीक है मैंने builder से building ए खरीदा था अब मैं builder के पास किया तो नो ना building के पसंद नहीं आ रहा है can we enter a new contract for building B अगर सामने आला भी हाँ बोल दिया mutual consent होना चाहिए तो building A का contract अब हम लोग नया contract building B का बना लिए तो यह innovation है old contract is substituted by a new contract that's called innovation तो building A वाला contract to discharge हो गया ना नया contract आगया building B वाला but building A वाला contract to discharge हो गया ना innovation खतम अब आधी alteration का alteration का अगर हम लोग बात करे बेटा alteration मतलब क्या होता है कि कोज भी terms and condition important terms and condition change कर देना जब contract के अंदर important terms and condition कोई भी contract के अंदर important terms and condition change कर देता है alteration हो जाता है मालो 10 सारी का due date था उसको 20 सारी कर दिये तो 10 सारी कवाला due date वाला contract discharge हो गया recession में क्या होता है दोनों ही party decide करता है कि दोनों की perform करने का बंदी I also don't want to perform the contract other party also does not want to perform the contract contract is recently discharge remission और waiver में क्या होता है बेटा तुरना मैंने mobile वेचा था पांच्या जार रुपिया में सामनेल है मेरे को 2,000 दिया मैंने माफ किया तीने जार रुपिया मैंने माफ किया पांच जार का सौधा था दो अजार उसने दिया मैंने जार रुपिया में थोड़ा मैंने माफ किया और वेवर में तो पूरा रुपिया कर दिया या पिर अगर सामने अला पाटी अन ओथोराइस अल्टरेशन कर दिया अन ओथोराइस ऑल्टरेशन इन तरम्स उसको एक बड़ा कांट्रेक के अंदर समागी है बहुत भाट ऊड़ा से नोवेशन और मर्जर में क्या हो रहा है छोटा contract बड़ा contract गेंदर समा जा जा जाए है जैसे मैंने builder's से पहले building A का contract किया था अब मैं builder के पास जा करके बोल रहा हूँ यार मेरे को ना तेरा building B भी चाहिए तो एक लेया contract बनाते है जिसके अंदर A और B building दोरो में खरीग जा तो E वाला चाहिए बिलिड़ा केंट करकर कीным building भी खरीठ आओ वह posta no죠 भी इंपॉसिबीलिटी और frustration बिचिच इशाज बाई शुपर विनि'T आपसिबिलिटी फूपर वेनिंपॉसिबिलिटी कर उद विटा अट्था इन्धेर तो लिड़ा because it was possible to perform the contract but in future in future some event has taken place which makes it impossible for the contract to be performed जिस समय contract enter किये थे उस समय valid था perform करना possible था, future में कुछ ऐसा event हो गया कि वो event अब contract को impossible कर देता, contract perform नहीं हो सकता इसको बलते है super winning impossibility contract क्या हो जाएगा, पहले valid था वो event के करन वोईड हो गया, तो ये जिस समय contract enter किये थे, एक हाफता बाद गोड़ा का डिलिवरी करना था लेकिन वो मर गिया, subject matter नहीं destroy हो गिया, जिस समय contract enter किये थे, उस समय गोड़ा जिंदा था एक हाफता बाद डिलिवरी था, गोड़ा मर गिया contract discharge हो जाएगा because subject matter ही destroyed, void contract या फिर contract was entered on the basis of continued existence of certain state of affair, but that state of affair ceased to exist, जैसे मैं ने बताया था, आपको contract का example दिया था मैं नेपाल गया, hotel book किया hotel का कमरा बुक किया, ये बोल करके, मेरे को उतना दिन के लिए hotel करूं दो, जितना दिन नेपाल में वो राजा का तिलक चलेगा, राश्य तिलक मैं देखने की हूँ, king procession, अब अगर राश्य तिलक खतम, तो मेरा hotel वाला के साथ contract भी खतम, फिर personal qualification, तोनु निगम को मैंने hire किया था, गाना गाने के लिए, उसका घला खराब हो गया, तो contract तोनु निगम के साथ खतम हो जाए, तो बताव super winning impossibility का, फटा फट मेरे को बतादो, तीन case बतादो, subject matter destroy हो गया, या फिर contract, just state of affairs को business बना करके enter किया गया था, contract was entered on the business for certain state of affairs, those state of affairs these two exist या फिर personal incapacity of a party कुछ-कुछ case super winning impossibility नहीं होता, contract को perform करना पड़ेगा दिकत हो रहा है perform करने में फिर भी दिकतत हो और perform करो, difficulty of performance is not a super winning impossibility commercial loss, loss हो रहा है, कोई बात नहीं loss तहो और perform करो strike, lockout, civil disturbances like right, तुम्हारे factory में अगर labor strike कर देए, तुम्हारा समस्या है, हमरा नहीं super winning impossibility नहीं है, contract perform करना पड़े breach of contract बेटा दो प्रकार का होता है, सामने अला party बोलती है, हम contract perform नहीं करेंगे, तो यह होता है breach of contract, breach of contract can be of two types, breach of contract can be of two types, clear, breach of contract can be of two types, actual breach, anticipating boundary,ầy boundary breach क्या होता है, due date के पहले सामने अपर बोलते हैं,ां contract perform नहीं करें, यह होता है anticipate, हम अगर चाहें, तो अभीभी issue कर सकते हैं, wait करकpit due rate का बाद में भी इस्यू कर सकते हैं अभी भी इस्यू कर सकते हैं अब सामने अब रीच किया है तो हम लोग ठोड़ेंगे क्या नई सार तो हम लोग क्या करेंगे हम लोग भी contract recent कर देंगे या फिर हम लोग damages मांगेंगे specific performance के लिए स्यू कर सकते हैं injunction के लिए स्यू कर सकते है damage specific performance injunction quantum minute as much as earned अच्छा damages जो है ना दो प्रकार का होता है पत्टा फट बॉस और गल्स कमान pump up yourself बस घड़ी देख कर गए 10 minutes और 10 minutes more damages damages can be of two types liquidated damage unliquidated damage liquidated damage क्या होता है the amount of damages अगर पहले सी contract में लिखावा था पहले सी अगर contract में लिखावा था कि जो भी contract breach करेगा वो 5600 क्रुपय का damage देगा वो तै लिक्विडेट तो liquidated damages are those damages which are already mentioned in the contract unliquidated damages are those damages which are not mentioned in the contract liquidated damage जब damage mentioned है contract में unliquidated damage जब damage contract में mentioned नहीं है तो वो unliquid damage अच्छा unliquid damage जो है वो चार प्रकार का होता है ordinary special vindictive और exemplary nominal ordinary damage special damage vindictive और exemplary punitive damage and nominal damage ordinary damage क्या होता है the actual amount of loss suffered by the party जो actual amount of loss suffer किया ना party ने उसका हम लोग बोलता है ordinary special damage क्या होता है हम सामने वाला party से जो breach कर रहा है contract हम उससे जो समने वाला party breach किया हम उससे special damage दे सकेंगा अगर दोनों condition सटिस्टाइब है मेरे को special loss हुआ और वो special loss के बारे में पहले सी contract में लिखा हुआ था मैंने पहले बोल दिया था तुम अगर माल मेरे को 15 तारिक तक supply नहीं किया मैं चाइना एक्सपोर्ट नहीं कर सकेगा मेरा चाइना का ship जो है उसका भड़ा बरबाद जाएगा चाइना मेरे उपर penalty लगाएगा वो अगर यह सो contract में पहले से लिखा हो और वही हुआ 15 तारिक तक आपने supply नहीं किया मेरा जो ship का भड़ा था वो अबरबाद चाइना मेरे को penalty लगा है यह सब special laws हम तुम से लेंगे क्योंकि contract में मैंने पहले से ही बता रखा था exemplary और punitive damage कब लेते है loss of good will जब हो जाता है तुमने contract breach किया मेरे इजज़ट चला गया दो case में ऐसा होता है दो case में ऐसा होता है breach of contract to marry yes breach of contract to marry मेरे साधी करने का भड़ा करके शाधी तोड़ दिया समाज में मेरा इज़ट चाहेगा मैं तुमको छोड़ूंगा नहीं damages लूंगा और दूसरा होता है wrongful dishonor of check bank में पैसा होने के बावजूद भी अगर bank गलती से मेरा check dishonor कर देता है इज़ट तो मेरा गया हम बैंक को छोड़ेंगे जितना छोटा amount का check dishonor होगा उतना जादा इज़ट जाएगा 1000 रुपय का check bounce हो जादा इज़ट जाएगा तो जादा damages लेंगे lower the check amount bounce higher the इज़ट gone higher will be the damage and nominal damage क्या होता है actual में मेरे को कोई नुकसान नहीं हुआ बर तुमने breach किया तो किया कैसे रहे तो शगुन का damage 50 रुपया 100 रुपया court मेरे को दिलवाएगा nominal damage मक्खन सर पिर तो the specific performance जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा contract को perform करना पड़ेगा you just cannot breach the contract how dare you breach the contract court will compulsorily make you perform the contract so when the court orders the breaching party when the court orders the breaching party to compulsorily perform the contract that's called specific performance मालो तुम मेरे को बला जमीन बेचेगा जमीन बेचेगा सौदा हो गया जमीन का भाव बढ़ गया तुम जमीन बेचने समना कर रहा है court तुमको जवरदस्ती जमीन जो है वो हैंडोर करवाएगा इसको वो लोग बोलते हैं specific performance लेकिन कुछ कुछ केसमें specific performance available नहीं रहता minor के खिलाफ available नहीं रहता या फिर when the contract involves personal qualification अब जैसे सौनो निगम का गला खराब हो गया तो क्या उसको डंडा मारके तुम गाना गवास होगे नहीं और नहीं भी खराब होगे तो भी तुम क्या उसको जवसी काना गवास अगोगी क्या नहीं तो कुछ कुछ किसमे specific performance possible नहीं हो जैसे minor के खिला specific performance नहीं मिलेगा personal qualification वाला contract में specific performance नहीं मिलेगा जहां damage is adequate remedy है damage is sufficient है वा specific performance नहीं मिलेगा क्या क्या बताओ जहां damage is adequate remedy है ठीक है या फिर जो court supervised नहीं कर सकता example building contract या personal service वाला contract या minor इन लोग के खिलाफ प्रसिक performance नहीं होता injunction क्या होता है it's a negative order negative order which will restrain a person from entering a new contract it's a negative order which will restrain a person stop a person from entering a new contract until he completes the previous contract negative order है तुमको नया contract नहीं करने देगा जब तक तुम अपना पुराना contract पुरा नहीं कर देता तुम मेरा नहीं तो किसी कभी नहीं मखन सर last topic boys and girls contingent and quasi contract come on pump up yourself pump up yourself pump up yourself अच्छा channel subscribe करकर रखना है बेल एकन दबाह कर रखना है one stop solution है तुमको अगर pass होना है rank लाना है last तक और in fact CACACMA बने के बाद भी तुमको ये channel में quality content मिलते रहेगा juniors को पका से refer करना classes क्योंकि हम इतना आप लोग के लिए करते हैं तो I also expect the same love from flowing from your side तो juniors को पका से refer करना classes और तुमारे लिए एक खास बत यह है मैंने अपना एक नया channel बनाया current affairs and corporate world मेरे चाने वाले उसको subscribe करके बढ़े होंगे और जिनको नहीं पता मैं उनको भी link दे देता हूँ current affairs and corporate world का channel है current affairs and corporate world का channel इसको अभी के अभी subscribe current affairs and corporate world का channel है इसको अभी के अभी subscribe कर लो ये रहा link अभी के अभी current affairs and corporate world channel सब्सक्राइब भी कल और घंटी भी बजा दो ताकि आपको सारे Current F.S. and Corporate World के बारे में पता चल सके अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजे लिंक मैंने बहुत बार दे दिया है चेक कर लीजे लिंक मिल चुका होगा फटाफट गाइस अभी के अभी जस्ट गिविंग यू ना वन मिनुट दो इट राइट नाओ और फिर अभी अभी लास्ट टॉपिक ख़़म करेंगे Contingent and Quasi Contract और कल तो भाई Question Answers Objective Question Answers solve करेंगे Mendiquist के लेंगे कल It is the best way to revise तो कल वाला क्लास में समत करना कल वाला क्लास छोटा रहेगा 45 मिनिट्स कही रहेगा जिसमें अपने Mendiquist के लेंगे Current Affairs and Corporate World का चैनल को सब्सक्राइब कर लो जितना जल्दी तुम लोग सब्सक्राइब करोगे उतना जल्दी तुम लोग के लिए वीडियो जो है वहाँ पर हाजिर होते जाएगे घंटी भी बजा दो और अब्वियस सब्सक्राइब करके रखे होगे तभी यहाँ पर आऊ बले एकन भी दबा कर रखना चल्वी स्टार्ट अलस्ट टोपिक देन येस सर्वी शूट स्टार्ट अलस्ट टोपिक लेड़स एट पिंटे तट विच्ट यहाँ शब्रट सेटी लेड़स प्लाट ऑ्ट्री लेड़स विच्ट विट रखे ट बोसंग विच्ट गट्ट अटुटवी स्टार्ट याश पूशे ताल का टाइम के है। बिटाव डेली टू पी एम है। डेली टू पी एम। अरे यार। इतना तो फ्रचार किया था, MEPL उत्तव चल रहा है। डेली टू बियम आपका देम चल रहा है। डेली टू पीम भाई। दस मिनिट और चलो स्वाट करते हैं। Continued contract इस होते हैं बताओ, section number 31, बेले में यह बता दूँ, यह valid है, Continued contract valid है, Continued contract is a contract, Contract to do or not to do something which depends on happening or non happening of an uncertain event, Contract to do or not to do something which depends on happening or non happening of an uncertain event, Best example इसका है, मैंने तुम्हें बोला, If the ship reaches the port safely, I am going to sell you the goods, तो मैं तुम्हें माल बेचूंगा, माल बेचने का contract मैंने तुमसे किया है, बट एक शर्त है, जो ship माल लेकर के आ रहा है, वो port safely reach करना चाहिए, If the ship reaches the port safely, I'll sell the goods, If the ship suns, it does not reach the port safely, मैं तुम्हें माल नहीं बेच सकूंगा, तो यह contract निर्भर कर रहा है, ship के आने पर ठीक है, सही सलामत, तो यह continuing contract और यह valid है, अगर wagering agreement क्या होता है, कुछ contract to do or not to do नहीं है, wagering agreement is a betting agreement, दो आदमी लोग अपस में शाहत लगा रहे है, ship आएगा कि नहीं है, अरे, तेरे को क्या करना है, ship आएगा या नहीं है, तेरे कूछ करना नहीं है, तो अगरी betting लगारे, ship आएगा कि नहीं है, ship आएगा कि नहीं है, that's a wagering agreement, void है, wagering agreement, void all over India, except महारास्ट्रेंग गुजरात, महारास्ट्रेंग गुजरात में illegal है, बात बाकि rest of India में void, continue contract हर जगा valid, प्लियर है, तो यह था continuing contract, इसका enforcement rules भी पढ़ लेना, रिप्या करके, हाँ, जाए कौसी contract के अंदर, please come to कौसी contract, कौसी contract जो है ना, यह valid contract है, although it does not satisfy all the conditions of a valid contract, although it does not satisfy all the conditions of a valid contract, like offer acceptance, legal consultation, legal capacity, हो सकते ही, सारे conditions मौझूद, ना हो, फिर भी यह contract को valid मना जाएगा, it is based on maxim, nobody can enrich himself at the expense of a valid, nobody can enrich himself at the expense of a valid, nobody can enrich himself at the expense of a valid, आप अपने आपको फाइदा नहीं पहुचा सकते हैं, मेरे को नुकसान पहुचा करके, अगर आपने फाइदा उठाया है मेरा, तभी तो माइनर को जो अपने नेसेसरी supply करते थे, माइनर, लुनेटिक लोग को जो नेसेसरी supply करते थे, उन लोग को जिंदा रखने के लिए रोडी कबडा मकान दिये, और जो रोडी कबडा मकान दिये, उसी का पहसा मार लिया जाएगा, नहीं, यह contract valid रहेगा, अल्दो उन लोग legally capable, नहीं है, फिर भी यह contract valid रहेगा, यह देखो, section 68 से लेकर है के section 72 बड़ा, पांच case होता है कोजी contract है, इसके लब और कोई कोजी contract नहीं होता, के वल यह 5 case है कोजी contract है, एक तो necessary supply to the persons incapable of contracting, so when we are supplying necessaries to minor lunatic who are incapable of contracting, the contract is absolutely valid, okay, right to recover money paid for another person, right to recover money paid for another person, say for example, landlord, मेरा जो बाड़ी वाल है, landlord है, उसने property का municipal tax जमानी किया, मैंने अपने interest को बचाने के लिए, नहीं तो मैं भई कहां जाऊंगा, अपने बच्चों को ले करके, मतलब तुम लोग को ले करके, तो मैंने municipality का tax जमा कर दिया, भली landlord का ये tax था, लेकिन मैंने जमा कर दिया, नहीं तो मेरे को property खाली करना पड़ता, है ना, तो मैं ये landlord से recover कर सकता हूँ, या देखना, अच्छा, सड़क पे दो आदमे का जगडा हो रहा था, तुमने जाकर रहके बस पैसे दे दिया, वो तुम recover नहीं कर सकता, money paid for other to protect own interest, money paid for another person to protect own self-interest, then you can recover it, landlord का तुमने property tax जमा किया, ताकि तुमको property खाली ना करना पड़ता, वो तुम landlord से वसूद सकता, section 70, obligation of person enjoying the benefit of non-gratuitous act, obligation of person who is enjoying the benefit of non-gratuitous act, non-gratuitous मतलब, gratitude मतलब free, non-gratuitous मतलब not free, गलती से domino's वाला, तुमारे घर पर pizza जो है ना, खोड़ करके चला गया, गलती से, तुमारे पड़ोसी का वो pizza था, तुमारे घर पर ठोड़ कर चला गया और तुम हजम कर गए, तुम्हें पता था कि domino's pizza free में नहीं बाढ़ता, लेकिन फिर भी तुम, free वाला माल नहीं था, फिर भी तुम चबा आ गए pizza को, तुम्हें उसका पैसा चुकाना पड़े, तुम्हें पप्पी का बहुत शौक है, अरे pet dog, अरे बेशरम, let me talk in English, otherwise you misinterpret, you are fond of puppies, pet dogs, रासे में किसी का खोया हुआ डॉगी, तुम घर ले आए, अब क्या है, ये तुम्हारा जिमिदारी है, कि तुम उसका देखबाल, एक आम आदमी की तरह करोगे, ठीक है, ओनर को ढूणने का कोशिश करो, और ये ओनर का जिमिदारी रहेगा, कि वो जो भी तुमने डॉगी के ओपर खर्चा किया है, या गुड्स को पालने के लिए खर्चा किया है, वो ओनर तुम गो चुकाएगा, बले ही तुम्हारे में और ओनर में कुछ कॉछ कॉट्राक्ट नहीं था, फिर भी, फाइंडर दा लॉज गोड्स के पास ये पावर है, कि वो गोड्स का खर्चा मांग सकता है ओनर पे, और अगर या दखना, तूठर से ज़्यादा तुमने खर्चा कर दिया, गोड्स का वेल्यू 30,000 था, गोड्स का वेल्यू 30,000 था, उसका तूठर बता दो 20,000, उससे ज़्यादा तुमने खर्चा कर दिया, तो तुम माल बेच सकते हो, liability for money paid by mistake कभी ऐसा गलती से हुआ है कि तुमने shopkeeper को 500 रुपया के जगा 2000 रुपया पकड़ा दिया या balance लेना भूल गए तो क्या हो shopkeeper का हो जाएगा तुम जा करके उसे future में recover कर सकते हो extra money paid by mistake you can recover it later on गजब sir, सारा मज़ा आ गिया sir सार ये quantum merit क्या होता है सार ये quantum merit quantum merit मतलब होता है as much as earned as much as earned it is also a type of quasi contract अभी हम लोग पढ़े थे ना person enjoying the benefits of non-gratuitous act if I have enjoyed the benefit of an act which was not free, non-gratuitous act I must pay for it reasonable remuneration मेरे को चुकारा पढ़ेगा अगर remuneration fixed नहीं था तो reasonable remuneration चुकारा पढ़ेगा यहले example पढ़ेगा एक बारा quantum merit मतलब क्या होता है as much as earned यहले example पढ़ेगा X provided gardening service to Y X ने Mali का काम किया Mali सामझ में आता है gardening service Mali to Y without an express promise X provided gardening service Mali वाला service to Y without an express promise for a definite remuneration कोई remuneration fixed नहीं था तो क्या X को पैसा नहीं मिलेगा बिलकुल मिलेगा in such case Y will have to pay reasonable remuneration जो भी market rate है gardening X को as much as earned quantum merit जोरदार का लिया दोस्तों जोरदार का लिया बेटा इसी तरीके से इसी तरीके से law का remaining chapters भी revise होने वाला है आपावर पैक रिविजन है आज़ो बई आज़ो आज़ो बई सब के सब चलो ले बई स्टाट sales of goods act 1930 sales of goods act 1930 guys पेशे sales of goods act 1930 आज़ेगे ready जबर्दस वाला रिविजन रेने वाले तुमारे पूरे भेजे के अंदर जो है ना सारा ये points घुसा दूंगा ये guarantee है मेरा full chapter revision होगा yes जी हाँ बिल्कुल full chapter revision होगा बिल्कुल जी full chapter revision होगा part chapter कुछ नहीं होता है पूरे chapter revision होता है तो भाई इतना मेनत कर रहे है बदले में खाली तुमसे एक ही चीच चाहिए अच्छा marks और कुछ नहीं चलिया जाएगे let us hit it sales of goods act 1930 ठीक है sales of goods act 1930 सबसे पहले तो आप मुझे यह बताएए sales of goods act 1930 यह act जो है it is applicable all over India yes sir it is applicable all over India जमू कुषमेर के उपर भी applicable है सब के उपर applicable it is applicable all over India यह act लाया कब गया था यह act जो है ना यह apply किया गया from 1st of July 1930 1st July 1930 के पहले पता है खास बात किया था कि जो goods का provision था ना वो contract act के अंदर ही था बट जैसे जैसे goods का transaction बढ़ने लगा सबको समझ में आ गिया कि जो contract act है जिसके अंदर थोड़ा बहुत goods का provision लिखा हुआ है वो अब सम्हाल नहीं सकेगा क्योंकि goods का transaction बढ़ने लगा गिया था purchase and sale of goods transaction increased multiple folds पहले goods का provision खाँ पर था contract act के अंदर था जैसे जैसे transactions बढ़ गिया lawmakers को भी समझ में आ गिया अब एक separate act का दरकार है goods को govern कने के लिए तो contract act में जो थोड़ा बहुत goods का provision था वो बहार किया गया contract act से और बहुत अरा provision ड़ा गिया और एक full-fledged act का जनम हो गिया sales of goods act 1930 which became applicable all over India ठीक है and it is now applicable all over India and it became applicable from 1st of July 1930 यहां तक concept clear है अब दोस्तों आखिर यह contract of sale क्या होता है मैं आपको बता दू यह जो contract of sale होता है बेटा यह contract of sale के अंदर sale भी आता है agreement to sale भी आता है contract of sale जो है ना it's a broader term इसके अंदर sale भी आता है सबसे बले हम लोग बात करते हैं कि आखिर contract of sale क्या होता है what is the definition of the contract of sale what do you mean by contract of sale तो ऐसा है contract of sale means contract of sale means transfer contract of sale means a contract contract of sale means a contract in which seller transfers or agrees to transfer seller transfers or agrees to transfer the property in goods to buyer for a consideration called price contract of sale means a contract in which seller transfers or agrees to transfer the property in goods यह नि ओनर्शिप इसके बायर for consideration called price so it's a contract whereby seller contract of sale क्या है according to section 4 contract of sale means a contract whereby the seller transfers or agrees to transfer the property in goods to buyer for a consideration called price now if we break down this definition if we break down the definition of the contract of sale we get several features out of it पहला फीचर क्या होता है क्या बुलागे यहाँ पर दो पाठी रहेगा seller transfers or agrees to transfer the property in goods to buyer for consideration called price so तो सबसे पहला feature of contract of sale है कि भाईया there are two parties so it's a bilateral contract the first feature of contract of sale is it's a bilateral contract पहला फीचर किया बही पहला फीचर यह है कि भाईय potem breathe it's a bilateral contract voting by bilateral contract bilateral contract means there are two parties involved one seller and one buyer bilateral contract मतलब दो पर्टी इंवल्ड है, one seller and one buyer because nobody can buy himself is good, nobody can buy himself is good, आप अपना समान कुछ से खरीच चकते हैं क्या चलो यह पहन मेरा ही है, मैं खरीचता हू इस पोकेट से उस पोकेट में रुपिया रख दिया और लेफ पोकेट से रुपिया निकाल करके, राइट पोकेट में रख दिया आप नहीं रे बाबा, nobody can buy himself is good तो इट र्क्राइस तो पर्टी इस one will be the seller and one will be the buyer so it's a bilateral contract, second feature of contract of sale होता है, second feature of contract of sale होता है, transfer agreement to transfer, both are covered, transfer मतलब sale, agreement to transfer मतलब agreement to sale, so contract to sale is a broader term, जिसके अंदर sale भी आता है, और agreement to sale भी आता है, sale में क्या होता है, transfer हो जाता है तुरंट, ownership of the goods agreement to sale में क्या होता है, ownership तुरंट transfer नहीं होता, future date पर transfer होता है, तो contract or sale के अंदर लेकिन या दखना, contract or sale broader term में उसके अंदर sale भी आता है, और agreement to sale भी आता है contract or sale is a broader waiting to sale also and agreement to sale also property in goods property in goods ownership of the goods property in goods का मतलब क्या होता है भाही बता दो property in goods का मतलब क्या होता है भाही बता दो ownership of the goods property in goods का मतलब होता है ownership of the goods जी हाँ so ownership of the goods transfer or agree to transfer ownership of the goods subject matter क्या है goods है contract or sale का subject matter क्या होता है goods होता है ठीक है and consideration call क्या बता हो तो price अच्छे एक चीज बताओ ना मेरे बच्चो, मेरे बच्चो एक चीज बताओ, मैं तुम लोग से पूछ रहा हूँ, क्या गुड्स के बदले में पूरा गुड्स चलेगा क्या, मैंने तुमको गुड्स बेचा, और तुमने बदले में क्या दिया, मेरे को गुड्स पकड़ा तोगा लाउ नहीं करता है goods के बदले में थोड़ा goods, थोड़ा पैसा, थोड़ा money चलेगा हाँ चलेगा goods के बदले में पूरा money दोड़ेगा clear है सन्य contract तो sale एक generic term है genus है जिसके अंदर दो type के contract बनते है एक तो sale का और एक agreement to sale का sale में क्या होता है seller transfers the property goods seller transfers the property goods to buyer for consideration call price, agreement to sale में seller agrees to transfer the property goods to buyer for consideration call यह था sale and agreement to sale का sale and features of contract to sale अभी अभी हम आपको बताए है ठीक है, what are the salient features of contract to sale फटटपट बतादो, यह सारे अच्छा दोस्तों एक बात बताओ ना अभी अभी मैंने आपको बताए salient features of contract to sale तो salient feature यानी main feature of contract to sale का bilateral contract bilateral contract होना चाहिए और बताओ, bilateral contract के लाव और क्या होना चाहिए transfer agreement to transfer both are covered transfer and agreement to transfer, यानी sale agreement to sale both are covered subject matter will be goods subject matter will be goods consideration is called price अच्छा, यह भी आदखना, other features of Indian contract act 1872 must also be satisfied जो other features होता है, contract act 1872 वो यहाँ पर satisfy काना पड़ेगा मतलब offer acceptance होना चाहिए, free consent होना चाहिए legal object, legal consideration, legal capacity उता party intention to create legal relationship वो सब तो होना ही चाहिए sir goods का definition क्या होता है बेटा, goods का definition दिया गया बेटा आपके section 2 clause number 7 में goods का definition दिया गया section 2 का clause number 7, section 2 clause number 7 में goods का definition मेरे को बता दो क्या होता है पटा फट बता दो बेटा, goods क्या होता है goods mean every kind of, फिल्कुल सही जवाब, goods mean every kind of movable property e-movable goods नहीं माना जाता मतलब land building का अगर खरिदा बेची का, तुम सौधा करोगे ना वो सोगा में cover नहीं होगा, land building e-movable property है, वो goods नहीं माना जाता उसका खरिदा बेची का contract, Indian contract टेक्टेड इंस एंड़ी में cover नहीं होगा, तोगा में govern नहीं होगा, जवर दस सर तो goods mean every kind of goods mean every kind of movable property goods mean every kind of movable property except, excluding goods mean every kind of movable property excluding actionable claim and money actionable claim and money, goods नहीं माना जाता logic, regular batch में बताया हुआ है अभी revision चल रहा है, regular batch में यह chapter हम लोग को लगता है आण दस class बड़ी क्या चल रहा है, revision चल रहा है so goods mean every kind of movable property except actionable claim and money but includes, but includes stock, stair, growing crop, grass peas and other things which are attached to the land and agreed to be severed, यानि separated before the contract of sale is entered if they are agreed to be severed, यानि separated before the contract of sale is entered once again goods का definition मेन बताऊ, goods mean every kind of movable property except actionable claim and money but includes, बपसे इपर goods mean every kind of movable property except actionable claim and money but includes, but includes stock, share growing crops, grass, trees and other things which are attached to the land provided they are agreed to be severed, separated before the contract of sale is entered अगाद सर्थ जैसे मैं अगर तुमको बोलो कि मैं तुम्हें जमीन बेच रहा हो ठीक है, अब लैंड जो है उसमें trees वगरा भी है, crops वगरा भी है मैं तुम्हें जमीन बेच रहा हो 60 lakhs में, 60 lakh में जमीन बेच रहा हो, I am selling you the land for 60 lakh, 60 lakh रुपया में मैं तेरे को जमीन बेच रहा है land में बेच रहा है, कितना रुपया में 60 lakh में, 60 lakh में land बेच रहा है और उसमें जो trees crops है ना उसको अलग से मैं ने identify किया 40 lakh land का 60 lakh और trees crops attached to the land का 40 lakh सब जो trees crops का, जो 40 lakh में identify किया, वो तो सोगा में cover होगा और land 60 lakh रुपया, contract रुपया रुपया लेकिन मान लो, अगर मैं बोलता बिना trees crops को अलग से identify किया मैं बोलता, ये, जमीन, जमीन में पेड़ पौदे, साब तुमारे, साब तुमारे सोब लक के अंदर सब तुमारे सोब लक के अंदर साब तुमारे तब ये पूरा का पूरा कहां आ जाता मैंने trees crops को अलग सा identify नहीं किया तब ये पूरा का पूरा कहां बरा जाता, बताओ ये पूरा का पूरा आ जाता इलियन contract टैक्ट एंसे, मकःन सर अच्छा दोस्तो, गुड्स कितने प्रकार के होते हैं फटटफट मता दो, सर गुड्सना तीन प्रकार के होते हैं, सर गुड्स में भी अफ्री टाइप सर, होना चाहिए कुछ लोग ऐसे भी रहते हैं, जो एक तम एशान फरामोश उनका life में कुछ भला नहीं हो सकता आप मेरे से जुड़े हैं आपको life में बहुत सारा चीछ जो है ना पता चलेगा कैसे life में success हासिल करना रहता है कैसे positivity और law of attraction कैसे work करता है मैं regular batch में ये सब भी आप लोगों को बताता हूँ और personality जो है ना वो develop होता है overall document of title and document showing title देखो बटा दोनों में क्या फरक है document of title जो है ना it's a bearer document document of title is a bearer document bearer document मतलब उसमें किसी का नाम नहीं लिखा हुआ है अगर वो document तोवरे पास है तो तुम ही owner माना जाएगा goods का तुम ही owner माना जाएगा goods का भाई document of title क्या है bearer document bearer document क्यों बोलते है इसको one who bears the document is deemed to be the owner of the goods तो यह होता है document of title बड़ा काम का चीज़ है अगर यह document तेरे पास है तो तुम goods का owner माना जाएगा तेरे को delivery हो जाएगा example bill of lading वार्पिंकर certificate railway receipt ठीक है और document showing title क्या होता है नाम से परता चलना है document showing title यह कैसा document है जो साबित करता है कि हम owner है document showing title एक ऐसा document है जो कि साबित करता है कि हम owner है ठीक है तो इसमें already registered owner का नाम लिखा हो कोई भी Tom Dick Harry अगर यह document showing title hold कर लेगा तो वो owner नहीं बन जाएगा अगर महुंच अगरवाल का नाम लिखा हो है तो कोई वर्ट नहीं पड़ता उसमें महुंच अगरवाल का नाम लिखा हो है जैसे share certificate में अगर मेरा नाम लिखा हो है और तुम चोरी भी कल लिया share certificate it won't make you the owner of the share certificate that's the document showing title formularities of contractor sale अब आज आज आती रिवाइस के लिए थे अब आज ओ भीटा differences between sale and agreement to sale sale और agreement to sale में आखिर क्या क्या differences होता है what are the differences between sale and agreement to sale सबसे बहले difference तो आपको बता है बड़ा बड़ी यार एकदम sale और agreement to sale के अगरवाल का sale में ownership is transferred immediately to the buyer in case of sale ownership is transferred immediately to the buyer but in case of agreement to sale the ownership is transferred on a future date not immediately to the buyer sale में ownership buyer के पास student चला गिया sale के case में ownership buyer के पास student चला गिया इसलिए risk जो है ना वो भी buyer के पास transfer हो गिया तुरत ownership के साथ risk भी चला जाता buyer के पास लेकिन agreement to sale में क्या होता है agreement to sale में ownership जो है remains with the seller risk also remains with the seller सेल के केस में ओशीप चला गया बायर के पास इस भी चलागया बायर के पास लेकिन एक्रेमिन तुषल सेल में क्योंकि ओनर्श्रिप कभी भी सेलर के पास है और gently पूच्छोः कोई भी लौस हो जाता तो सेलर काई जिम्यदयर सेल को educated contract बहुते है अगर ब्रीच हो जाता है लो से फोर इग्जम्पल बायर ब्रीच कर दिया सेल के केस में अगर ब्रीच कर दिया को बायर बायर ब्रीच कर दिया मतलब वाल देने समना कर रहा है वायर को सिउख्र सकता है और रिकवरिंग गुड्ज ऑल्सों गार्ट इंके सब agreement to sale, चाहे seller breach करे, चाहे buyer breach करे, दोने ही case में, खली एक दूसर से इन लोग damages ले सकते हैं, लेकिन sale के case में क्या था, sale के case में, buyer अगर breach कर रहा था, तो seller स्यू कर सकता था buyer को, अपना price के लिए और damages दोनों के, इसे अगर seller breach कर रहा था, buyer स्यू कर सकता था seller को for goods as well as damage, but agreement to sale में, दोनों case में, खली damages के लिए ही सुखिया जा सकता है, in case of agreement से, पकन सर, sale जो होता है, बेटा, sale, यह आपका existing और वो भी specific goods का होता है, sale खली specific goods का होता है, agreement to sale तो existing, future, continue, सारही good का होता है, agreement to sale तो तो तुम सारही goods का कर सकते हो, लेकिन sale खली तुम existing and specific goods का कर सकते हो, moving on to sale and higher purchase की sale में ownership is transferred immediately, लिए साथ हाय परचेस, in case of higher purchase, ownership is not transferred immediately, it is transferred only on the payment of the last installment, in case of higher purchase, ownership is transferred only on the payment of the last installment, sales के किसमें parties को क्या बोलोगे, buyer and seller, महा sandwich को है, Goddess surfaces and higher vendor, sale is governed by 1972 अच्छा बायर के पास कोई अप्टन नहीं हो क्या ओल्टाक्ट टर कुनुल कर सकता है लेकिन हया फजेशन में है अपॉप्टेशल ही एकूल में ओलत को अधार चंड्रक फोलति है यह अधार अप्टन एसका अधार क्वाट क्रस्थ उप्टेंट में इस और इस बटीर आइ purchase. अभी हम लोग बात करने वाल है sale and bailment का. Pero sale and bailment. Let us talk about sale and bailment. blindness कभी किसी को goods दिया दिया तो कुलमेंट को यूस कने के लिए अगर तु पक्ता wyp monsieur यागर फ्रहते दिया को ऑपिक्टाप दिया वो bailment को तो bailment में हम लोग ownership transfer नहीं कर रहे हैं. the goods will be written back to the owner the person who delivers a good is called bailer and the other party is called bailie जो अपना goods use करने दिर है वो bailer है सामने ला कौन हो गया bailie हो गया bailer goods दिर है bailie को for some purpose upon a condition that जैसी purpose खतम हो जाएगा bailie माल वापस करतेगा bailer तो sale or bailment में क्या क्या differences है मैं तुम्हें बताओं मैं तुम्हें बताओं मैं तुम्हें बताओं भाई मैं तुम्हें बताओं मैं तुम्हें बताताओं बटा sale or bailment में क्या क्या differences है कोई भी difference को याद कने का तरीका क्या की जो salient features of contract और sale में लोग 45 points पढ़े थे ना वो 45 points को दिमांग भी और सेल और वेल्मेंट का डिफक्राम से बज जाएगा ठीक है जैसे um में और एगर बात करें ठीक है किसमे ओनर्शिप ऐस द्रांस्फर्दो द्वार ठीक है सबसे पले डिफरेंस बोलो ना bilateral contract parties ना तो सेलर के किसमेa parties को क्या बोलोगे seller and buyer यहां पर बेलर के पास ही रिस्क रहेगा बायर कोई भी परपस के लिए गुट्स को यूज कर सकता है खरीदा रहे बायर कोई भी परपस के लिए गुट्स को यूज कर सकता है लेकिन बेली हली स्पेसिफिक परपस के लिए गुट्स को यूज करेगा लेकिन बेली को माल वापस रिटन करना पड़ता है बेली को माल व वेलमेंट जो है ना जरूरी नहीं है प्री कभी हो सकता है जैसे तुमने अगर कभी फ्रेंड को नोस दिया होगा तुमने पैसे थोड़ी ना लिए उंगे रहे पाप फ्री में देती होगा तो वेलमेंट है बिल्कुल है ग्रैट्ट वेलमेंट में भी फॉर रिवार्ड और पर प्री ओल्सों ग्रैट्ट विल्यद्ट तो यह सब्सक्रिण से से टेलेंट विल्डेंट मक्षन सरेक्तम चबर्तस जबर्तस पेटट चबर्तस अरे क्या हो भई को इस पैमर आगे है इस पैमर और को भगा दिजे और यार स्पैमर जो है ना अगर वह आ भी जाता है तो से कुल परक नहीं पड़ता ठीक है जो कि वो स्पैमर समझो भई समझो बहुत लोगों की जलती है इसलिए वो जो है ना अपने अपने स्पैमर को भेज देते हैं तो मिनत होता नहीं है ठीक है इनको खली नचवालो और वो हम वह आता नहीं है हमें जो है भई वेस्ट कॉलिच एजुकेशन दिना आता है ठीक है अब अगर सचाई हम बोलें तो 2021 में सबसे ज़्यादा रैंकर्स जो है वो हमारे यहीं से आए हैं बट हमें क्या है नाजगना में हम लोग तोड़ा कमजोर है और ट्रेनिंग सेशन लेने का भी हमारे पास वक्त नहीं है यह क्लासेस का मज़ा उठाएं और सच अपने अप सामने आ जाता है चलिए आ जाईए अगे बढ़ रहे है आगे बढ़ रहे है आगे बढ़ रहे है दिलिवरी और टाइफ और टाइप अप दिलिवरी और टाइप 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 दिलिवर विटा आजो delivery मतलब क्या होता है delivery का मतलब क्या होता है delivery means voluntary transfer of possession delivery means वोलेंट अब यह बहुत important topic है now focus focus very hard delivery means voluntary transfer of possession of goods from 1% to another voluntary transfer of possession of goods from 1% to another खाली अगर तुम बोलो के transfer of possession from 1% to another गलत हो जाएगा माक्स कटना चाहिए और कटेगा भी transfer of possession of goods from 1% to another वो तो चौर में भी होता है चौरी में भी होता है रहे बाबा तो क्या बोलोगे चौर को deliver हो गया अगर तुम्हारा goods चौरी हो गया तो क्या बोलते हो पुलिस में आए पायर जा करके क्या लिखवात हो delivery हो गया delivery हुआ है goods का delivery हुआ है 1% to another and let me tell you delivery may be of 3 types delivery तीन प्रकार के होते है actual, constructive and symbolic delivery may be of 3 types actual delivery को और एक नम बता दो actual delivery को और एक नम है physical delivery actual delivery को और एक नम क्या होता है physical delivery जहां पर goods साथ-साथ जो है transfer किये जाते है goods are shifted from one place to another goods are shifted from one place to another इसको अपने बोलते है actual delivery when goods are shifted from one place to another we call it actual delivery when goods are shifted from one place to another we call it actual delivery और एक और एक उता physical delivery फिसिकल delivery यही तो actual और फिसिकल delivery तर मेरे गांजा और एक उता constructive delivery और symbolic delivery अब मैं आपको एक example दे रहा हाहू और poll create कर रहा हूँ आपको पताना है कि मैं जो example दे रहा हूँ वेर हाउस, delivering the keys of warehouse, बताओ भाई, delivering the keys of warehouse constructive delivery है, यह symbolic delivery है, delivering the keys of warehouse, warehouse का च्छाबी दे देना, पोल क्रियेट हो चुग है, सब लोग पोल में पाड़िसी पेट कर रहा और बताओ, यह constructive delivery है, कि symbolic delivery, very very fast, अशुबरो, दिल जीत लिए, शुबरो, बोल रहा, दूसरे परारते हैं, मगर मुच सर फील घरा देते हैं, दिव जूती बोल रहा, सर इस नौट जस्क टीचर, इस अपिटम अपर टू मास्टर, इस आर इंस्परेशन आर बिक ब्रदर, I will never let you down, till the day I breathe, I will never let my students down, that's the promise. अरे बेशर्मो, पॉल क्रियेट, पॉल में तुमको एंसर देने बोल रहे हैं, पॉल में तुमको एंसर देने बोल रहे हैं, और तुम लोग क्या कर रहे हो? हाँ, cat में स्पैम कर रहे हो, cat में स्पैम मत परो, पॉल क्रियेट हो हो है, पॉल में जाकर रहे हैं, पॉल में जाकर रहे हैं, बबाबा, अच्चा कुछ बच्चों को लगता है, यह revision class देखकर कोई लाब नहीं है, बेटा, देर दो घंटा में अगर तुम्हेरा पूरा चै देड़ दो घंटा का, is equal to एक दिन का मेरा 4 batch भाई, 34% बच्चे जो है न, एकदम हाई हो रखें 34% बच्चे जो है न, एकदम हाई हो रखें इनको क्रूज से नीचे उतारो रे इनको क्रूज से नीचे उतारो यह देखो symbolic delivery क्या होता है when there is a delivery of a thing in token हम कुछ इच डिलिवर कर रहे है in token, मतलब कुछ उसका symbolic delivery हो रहा है ठीक है, when I am delivering a particular thing in token I am actually not delivering the goods rather I am delivering you a token which entitles you to the goods कभी cricket में man of the match का trophy देखा है bike मिलता है, तो क्या साक्षाद बाइक को ऐसे गोधी में उढ़ा करके दिया जाता है क्या, नहीं एक चाबी दिया जाता है वो क्या है, token है तो when delivery of goods take place by delivering a token by delivering a token ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलता है, बता हूँ symbolic delivery इसको हम लोग symbolic delivery बोलता है जैसे delivering the keys of warehouse keys of warehouse वेराउस containing the goods उसका जो चाबी था, वो मैंने बायर को देठी delivering the keys of warehouse symbolic delivery वैसे अगर मालनो, bill of lading, warfinger, certificate, railway receipt यह सब जो document of title होता है न, वो मैंने देठीया तो symbolic delivery है रहे मैंने बताया था न कि document of title एक ऐसा document होता है जिसमें नाम लिखावा नहीं है अगर वो तुमको देदेंगे तो you are entitled to claim the goods you are entitled to claim the goods तो अगर bill of lading, warfinger, certificate, railway receipt मेंने किसी और को दे दिया तो समय लो delivery हो गया goods का कौन सा वाला delivery है? symbolic वाला constructive delivery क्या होता है constructive delivery होता है भाई, delivery हो भी गया लेकिन goods का जगा वही रा goods पहले जिस जगा पर था अभी भी उसी जगा पर है जैसे मालो से for example A ने goods बेचा B को ठीक है और मैं जो हो ना मैं warehouse की पर हो, go down की पर हो go down की पर warehouse की ठीक है? A ने goods बेचा B को, पहले जो है ना A का जो goods रखा हो रहता था warehouse की पर मैं हो, ठीक है? तो A ने, मेरे यहाँ पर भाड़ा का go down लेकर के अपना goods रख रखा था, मेरे को भाड़ा कौन देता था? A अब B मेरे पास आया B मेरे को आकर के बोला कि देखो देखो, मैं तो owner बन गया हो document भी दिखा दिया मैंने B को congratulation किया भाई, बढ़िया बात है तो goods खाली कर ले जा B बोला, मैं तो भाई goods ना लेकर के जाओंगा मैं तुम्हारे बगल में go down में shift करूंगा इससे अच्छा यहीं रहने दो मैं बोला, ठीक है को दिकत नहीं है अभी तक भड़ा यह देता था अब भड़ा तुम देदे भी तो goods का जगा वही रहा जिस go down में पहले मैं A से भड़ा लिया करता था उसी go down में उसी go down के लिए अब मैं B से भड़ा लिया करूंगा तो यह concert delivery होगे बताओ constructed delivery We've got it, it's a superb concert सुपब concept जवर्दस, अद्भूद, माइन ब्लोईंग आगे बिट रहे हैं अब सबसे important topic आए बिटा समझ जाओ, सबसे important topic आए बिटा क्या बोलो तो Condition and warranty सबसे important topic आए बिटा Condition and warranty लो निर्मला बोल रहा है I like एक student का नाम लेकर के I like you बिटा तुम गलत जगा आ गए हो यहाँ पर यह सब नहीं चलता Locked चलो, अब मम्मी पापा का फोन यूज़ करके जो है देखो क्या फाइदा हो बिटा चलो, फोकस करो फोकस करो बिटा फोकस करो आइस फोकस करो फोकस गाइस सबसे important topic आपार है Condition and warranty क्या फर्क होता है सर, Condition and warranty में देखो गए दोनो stipulation Stipulation यानी Obligation किसके उपर seller के उप Condition इतना बड़ा Obligation Stipulation यानी Obligation Condition Condition is such a stipulation यानी Obligation on the seller Condition is such a stipulation यानी Obligation on the seller That it is Essential to the main purpose of the contract It is essential to the main purpose of the contract और अगर ये Breach कर दिया ना Seller ने Condition क्या था इतना बड़ा Obligation था Which was essential To the main purpose of the contract और अगर ये seller ने Breach कर दिया ना तब तो भी contract तो मैं लो breach कर दिया seller, मतलब फिर buyer क्या करेगा, buyer भी contract को repudiate कर सकता है, and damages claim कर सकता, buyer can repudiate the contract, and also claim damages, buyer can repudiate the contract, and also claim damages, warranty on the other hand, ये भी stipulation है, obligation है seller के उपर, but it is collateral to the main purpose of the contract, it is not essential, it is collateral to the main purpose of the contract, और अगर ये breach कर दिया ना, seller ने अगर warranty प्रीच कर दिया ना, तो ठीक है, ये तो collateral था essential नहीं था, related to the main purpose of the contract था, ये अगर प्रीच कर भी दिया ना, तो buyer contract से cancel नहीं कर सकता, buyer contract से बाहर नहीं जा सकता है, repudiate नहीं कर सकता है, buyer खाली damages भांग कर सकता है, so वापस से सुन लो बिटा, condition is a stipulation which is essential to the main purpose of the contract, warranty is a stipulation which is collateral to the main purpose of the contract, breach of condition gives right to the buyer, to teach the contract as repudiate it, as well as claim damages, but in case of breach of warranty buyer can only claim damages, he cannot repudiate the contract, अच्छा, बड़ा चीज क्या होता है, बड़ा चीज सर, breach of condition होता है, कभी कबर क्या होता है, breach of condition, it can be treated as breach of warranty, but breach of warranty can never be treated as breach of condition, अरे बड़ा गलती, छोटा गलती माना जा सकता है, पासी का सजा, उमर कहद में convert हो सकता है, लेकिन 6 महिना का सजा, छोटा गलती it can be treated as breach of warranty, but breach of warranty cannot be treated as breach of condition, sir, कभ breach of condition breach of warranty बड़ा सकता है, helpful bet,oweit बड़ा गलती, when buyer altogether waves off the performance of the condition, buyer ही बोला, कि भाई ये condition नहीं चाहिए मेरे को, buyer has waved off the performance of the condition, या फिर बड़ा घ्य एलक्ट तू टूटीज सा रीच बड़ा गलती बड़ा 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 बड indivisible, या फिर when the court directs, when buyer elects to treat the breach of condition as breach of warranty, और buyer waives of the performance of the condition, और when court directs to treat the breach of condition as breach of warranty, या फिर the contract is indivisible, अच्छा, condition of warranty जो होना है, वो buyer और seller आपस में agree कर सकता है, उसको बोलते हैं, express condition, express warrant, बिलकुल इन लोग दोना आपस में agree कर सकता है, इन लोग क्या होता है, express condition, express warranty, ठीक है, express condition, express warranty, but भाण में गिया express condition, express warranty, agree कर लो तो बहुत बढ़िया, कुछ-कुछ चीज ऐसा है, जो सोगा में अल्रेडी लिखा है, कि ये condition और warranty, seller को निभाना ही पड़ेगा, contract of sale of goods act, contract of sale में हमेशा, contract of sale में हमेशा ये condition warranty रहेगा, ये बात अल्रेडी कानून में लिखा हुए, there are some conditions, there are some warranties, there are some conditions and some warranties, which are already mentioned in sale of goods act, which are already mentioned in सोगा 1930, that seller will have to satisfy, भली बायर और seller आपस में बात नहीं किया हो अलग से, या किया भी हो अलग से, भाण में किया, उसके कोई पर्क नहीं पड़ता, कानून में कुछ-कुछ already condition warranty लिखा हुआ है, जो seller को नहीं बाना पड़ेगा, जो कानून में already condition warranty लिखा हुआ है, जो seller को नहीं बाना पड़ेगा, उसको में बुलते, implied condition and implied warranty, अब आप डिसकस करते हैं, कानून हैं, क्या-क्या ह्मिलइड कंडीशन & एन इंपलाइड वरेंटी, जो सब्से पर्ला, सब्से पड़ें सब्से पड़ेंगया बता हुआ, पाँपर हुए हैं विखा हुआ हैं पीसे पाट़ेग बता हुआ हुआ हो, sell the goods, seller अपना ही माल बेच रहा है seller is having right to sell the goods बाद में अगर पता चला कि seller के पास right नहीं था, यह तो चोरी का माल बेचा है, तो buyer जो है ना contract को repudiate कर सकता है, and evidence भी claim कर सकता है seller खुद का माल बेच रहा है, चोरी के अवा माल नहीं बेच रहा है, यह implied condition is to title है यह buyer के अलग से जाकर के seller को बोलेगा क्या? नहीं, यह implied है अलग से agreement करने का दरकार नहीं, it is implied, कि seller जो माल बेचे का बोलेगा चोरी के आवा नहीं होना चाहिए, यह implied condition is to title है नहीं तो क्या buyer लोग जाकर के बोलेगा है इसा माल बेचो चोरी कैwe नहीं हम लोग किया दुका नार ज़ा तो सिल्पे शेंपल वह नहीं है इकर नहीं अ किया दुकाолов कर सेंपल भगा देगा इन प्रका देगा है इंप्लाइट गडिषीड के अखला खिशूर वह नहीं है ge шोंपडु धूर्र in all कोई, sample में कोई defect था, which on the reasonable examination, could have been ascertained by the buyer, if the sample was having some defect, उपर उपरी sample में defect था, sample में उपर उपरी defect था, which on the reasonable examination, could have been ascertained by the buyer, और अगर original goods में भी same defect है, buyer cannot repudiate the contract, buyer contract repudiate नी कर सकता, उसको माल खरीदना पड़ेगा, sample में defect था, तो क्या हुआ, goods में भी वही defect है, sample में अगर defect था, और उसमें तुमको objection नहीं था, sample में अगर defect था, और तुमने उसमें objection नहीं किया, buyer, तो goods में भी अगर वही same defect है ना, you cannot repudiate the contract, तुमको माल खरीदना पड़ेगा, core damages कुछ नहीं, लेकिन अगर sample में hidden defect था, which on the reasonable examination can never be ascertained by the buyer, and if the goods sold are also having the same hidden defect, तब भाई, buyer repudiate कर सकता है, उपर उपरी defect है, जो sample में भी था, goods में भी था, तब buyer को माल लेना पड़ेगा, लेकिन अगर hidden defect sample और goods में है, तब buyer contract को repudiate कर सकता है, याद आ रहा है, example दिये थे, एतराज movie वाला, mobile phone वाला, yes sir, sell by description, sell by description में, seller अगर माल को describe किया है, इसके ये feature है, वो feature है, sample and description दिखाया भी है और बताया भी है, ठीक है, sample दिखा भी रहा है और describe भी कर रहा है, तो goods के अंदर, जो है, दिखा रहा है, वो भी होना चाहिए और जो describe कर रहा है, वो भी होना चाहिए, इस feature, तो if the goods are sold by sample and description, goods should correspond with the features shown in the sample and describe both, conditionals to quality and fitness क्या होता है, कभी, कई, बहुत बर क्या होता है, अगर buyer अपना need जाकर के बता दिता है कि उसको क्यों goods चाहिए, buyer अपना need जाकर के बता दिया, उसको क्यों goods चाहिए, किसको बता दिया, seller को, and seller is engaged in that type of business only, then it's a duty, it is an implied condition, that seller will have to supply exactly that product with which buyer can satisfy his bond, if he supplies the wrong product, buyer can cancel the contract, so if the buyer, if the buyer discloses the need to the seller, buyer discloses the need to the seller, that for which purpose is he wanting the goods, and seller is engaged in that type of business only, then it is a duty of the seller to supply exactly that product with which buyer can satisfy his bond, priest versus last, priest versus last, okay, husband आया, chemist shop में, husband आया, chemist shop में, जहांपर bottles अगर भी रखे जाते हैं, ठीक है, कि उसको एक bottle चाहिए, plast चाहिए, जिसमें गरम पानी रख सके वो, chemist वाला ने ऐसा plast दे दिया, जिसमें गरम पानी डालते ही, bottle भश्ट हो गया, और उसकी बीवी जो है, वो injured हो गई, भाई, यह तो breach है, क्योंकि बायर ने अपना पूरा need को disclose कर दिया था, and seller has supplied him the wrong product, तो it's a breach of implied बेटा, खाने पीने के चीजों में गडबड़ी होता है ना, तो wholesomeness का breach है, बात बगए product, कपड़ा, कपड़ा वगरा में अगर breach हो रहा है, तो यह condition as to merchantable quality, मैंने ऐसा कपड़ा बेज दिया, जिससे पायर को पैन करके, खुझ लिम मच गया, इचिंग मच गया पूरे body में, कपड़ा हाथ में लेकर के आया showroom में, तो भाई यह condition, breach of condition as to merchantable quality का breach है, ठीक है, और अगर मालो, ऐसा say for milk, मैंने ऐसा milk supply कर दिया, गंदा quality का जिसको पी करके typhoid हो गया, ठीक है, या फिर एक ऐसा hard burn supply कर दिया, जिसको तोड़ करके उसका दाथ भी तूड़ गया, तो यह सो condition as to wholesomeness का भीच है, साथ इंप्लाइट गंदिशन क्या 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 अमरे को फटा फटा बताता हो ना, condition as to title, sale by sample, sale, come on, come on, come on, condition as to title, sale by sample, sale by description, sale by sample and description, condition as to quality or fitness, merchantable quality, wholesomeness, अब भारिया वारेंटी का, implied warranty का, अब भारिया बटा, implied warranty का, आज़े बटा, implied warranty, आज़े आज़े हैं, इतने सारे बच्चे वडियो देख रहे हैं, भाई, लाइक बटन दवाना भुल गए, लाइक बटन ठोक दबटा, लाइक बटन ठोक दो, और, मेरे प्यारे बच्चो, तुम लोग इतने सारे WhatsApp ग्रुप्स में हो, ठीक है, इतने सारे Telegram ग्रुप्स में हो, तुमें क्या लगता है कि अगर ये विडियो तुम शेयर करोगे, तुम बादबा की लोगों का भला नहीं होगा, होगा ना, तो क्यों नहीं शेयर करते हैं, तुमें क्या लगता है कि लोग मेरे को जानते नहीं है, इंडिया में शायद ही ऐसा कोई student हो जो CACACA में कर रहा हूँ और मेरे को नहीं कर रहा हूँ तो भी very honest तो मेरे को publicity का दलकाद में बट बच्चों का बला हो जाएगा यार क्योंकि सबको नहीं पता रहता कि revision classes चल रहे हैं तो अगर आप share करेंगे जिस जिस telegram group में आप है obvious है MAPL का telegram group में मच share करिएगा MAPL का WhatsApp group में मच share करिएगा क्योंकि वहाँ तो आप लोग करी देते हैं remaining आप जो school, college, ठीक है other जो आप लोग का friend लोग का WhatsApp group, telegram group है क्या जाता है? ये link अगर तुम share कर दोगे तो क्या जाता है तुम्हारा? कुछ नहीं जाता free है लेकिन अगर इस से तुम्हारे माध्यम से अगर और बच्चों तक मैं पहुँच गया और उनका revision हो गया तो यार उनका life तो सबर जाएगा नै समझो चीज को, उनका life तो सबर जाएगा तो share करते रहा करो यार अपने whatsapp, अपने telegram, social media group पर यह तुम्हारा responsibility मैं हर बार नहीं बोलूँगा हर video तुमको share करना दीगा और यह मत सोचना कि कोई ना कोई तो करी देगा पता चला कोई ना तो तुम लोग जितना जादा से जादा हो सकता है ज्यादा से ज्यादा मत्र में share करो ताकि यह सब lectures जो है आगे तक पहुंच सके and thank you all of you for your never ending support बिल्कुल पूजा, बिल्कुल होगा राजी बोल रहा है सर्थ, ज्यादा तर जो telegram groups रहते हैं उसमें restriction होती है, link share नहीं करने जाए तो link मत share करो, text message सो share कर दो कि मोहित अगरवाल सर का YouTube channel पर live revision जो है daily 2 p.m. होता है, आप लोग आ करके किया करी, ये तो कर सकते हो ये ही कर दो, link दो text group में चिराग बोल रहा है college group में भी share कर देंगे सर, yes बेटा that's what I meant हब आजा, implied warranties तो बहारे माध्यम से अगर दो-चार बच्चे भी benefit कर ले बेटा तो क्या बात हो जाएगा, है ना यही purpose है अपना, सबको benefit पहुचाना, और तो कोई purpose है नहीं बेटा यहाँ पर मैं आपसे fees तो charge नहीं कर रहा हूँ तो यही purpose है, सब लोगों को benefit पहुचाना तो उसमें आप मेरा साथ दीजे अब implied warranty, implied condition का बात हो गया साथ तो पूरा दिमाग में बढ़ गया अब implied warranty चारी warranty as to undistup position seller, अगर buyer को माल बेच की आए ना, तो फिर disturb नत करना है या उसको position को, undistup position होना चाहिए अगर buyer का position disturb करेगा ना seller तो फिर buyer के बस पावर है damages claim करने contract repudiate नहीं कर सकता, but can claim damages जैसे मालो से for example मैंने Honda का गाड़ी खरीदा मैं buyer हूँ लेकिन Honda वालों ने फिर क्या बोला, कि ना गाड़ी में कुछ manufacturing defect है, एक हाफता तक वापस करिए अब एक हाफता तक वो मेरा position कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, बिलकुल मेरा एक हाफता तक position disturb कर रहे हैं, तो फिर क्या होगा, अगर एक हाफता तक position disturb कर रहे हैं वो, तो मैं उनसे damages claim कर सकता हो और practical life में भी ऐसा होता है ठीक है, यह था warranty as to undisturbed position example clear हो गया ना, warranty as to concentrate concentrate को stunt करने नहीं आयो, focus करो, warranty as to non-existence of inconveniences, यानि freedom from inconveniences, seller का यह duty बनता है, गिर्वी किया हूँ माल नहीं बेचे buyer को, और बाद में अगर buyer को बता चला, है भगवान, यह जो गाड़ी मेरे को बेचा है, या goods मेरे को बेचा है, यह तो अल्यड़ी किसी को charge है, तब मैं seller से क्या ले सकता हूँ ता, मैं just listen, disclosure of dangerous nature of the goods, भाई आप अगर goods बेच रहे हो तो goods का dangerous nature है, goods का dangerous nature पका से बता हो, so disclosing the dangerous nature of the goods, right, disclosing the dangerous nature of the goods, clear is it, जैसे अगर acid का bottle, अब तो acid का silly legal है, लेकिन अगर पहले acid का bottle होगर बेचा जाता था, या फिर कुछ तुम ऐसा बेच रहे हो, जिसी reaction हो जाए, तो बायर को बताओ क्या इसके harmful effect हो सकते है, warranty has to quality or fitness, by usage of trade, धन्दा करते करते हैं, हर धन्दा का कुछ न कुछ custom मन जाता है, isn't it, धन्दा करते-करते, हर industry में कुछ न कुछ custom मन जाता है, तो जो industry का custom है, वो seller को satisfy करना पड़े है, तो मेरे को चाट्टो implied warranty बतातो, warranty has to undisturbed position, warranty has to freedom from incumbrances, यानि non-existence of incumbrances, disclosure of dangerous nature of good, धन्दा करते-करते, धन्दा का custom मन जाता है, industry में जो custom सारे seller follow कर रहे हैं, वो caveat emptor, caveat emptor, let the buyer beware, caveat emptor क्या बोलता है, caveat emptor का concept बोलता है, let the buyer beware, let the buyer beware, इतना ज़री साम लोग खली seller को ठोके जा रहे थे, seller, तुम यह करेगा, seller, तुमको condition follow करना पड़ेगा, warranty follow करना पड़ेगा, seller, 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 प्रग्या इस आस्किंग सर, इंटर का क्लास कब तुरू होगा, new badge, एक ही हफता हुआ है, फटा फटा आ जाओ, फटा फटा आ जाओ, पुछी classes हुआ हैं, फटा फटा आ जाओ, और Google drap and drive तो ही, अच्छा सुनो ना, caveat emptor मतलब क्या होता है, let the buyer beware, it is a responsibility, according to the rule of caveat emptor, it is a responsibility of the buyer to make a proper selection of the goods, he cannot make the seller reliable for his wrong choice, for his wrong selection, तो buyer को आखना कानमो सब खोल खाल करके goods करी ना चाहिए, अगर वो गलत goods करी लिया, तो seller का जम्मिदारी नहीं है, seller माल वोपस नहीं करेगा, return नहीं होगा, no exchange, तो लेकिन शॉपर स्टॉप और पेंडलोन में तो लिखा रहता है, आप साथ दिन तक लिए हो, हम लोग exchange कर देंगे, 14 दिन तक लिए हो, हम लोग exchange कर देंगे, वो तो उन लोग बोल दिया, तो express condition में चला गिया, clear है सर्थ, otherwise, अगर नहीं बोला हुआ है, बायर अगर गलत कपड़ा खरीद करके ले गया, जो उसका size match नहीं हुआ, या color पसंद नहीं आया है, या size match नहीं हो रहा, seller का गलती नहीं है, let the buyer be aware, buyer भुख देगा, मक्खन सर, लेकिन इसका exception है, caveat emptor का, caveat emptor क्या बोलता है, बायर तेरा गलती है, तुम गलत, माल खरीदा तो, लेकिन caveat emptor का exception सारा का implied conditions है, जब seller का गलती माल खरीदा तो, लेकिन चलो चलो, कुछ-कुछ exception case का, बायर का गलती नहीं मिलेगा, उसको production मिलेगा, seller को ठोकेंगे हम लोग, अब वो सारा implied condition लिख देना, caveat emptor का सारा का सारा साथ, जो implied condition है, वो exception में आ जाता है, मखन सार, हाँ जी, फिर आज ही transfer of ownership में, बहुत important topic है, बहुत जबर्दस वाला important topic है, transfer of ownership, बहुत जबर्दस वाला important topic है, transfer of ownership, हम लोग इसको करेंगे, बटा, यह अगर तुम miss कर दिया, तो तुमारा जीवन का सब कुछ miss हो गया, हम लोग इसको करेंगे five minutes के break के बाद, five minutes का break लो, take five minutes break, हादी, आजाई यह, back, welcome back, कल दो बजे इसका हम लोग MCQ solve करने वाले हैं, हाद कोवर साहब बोल रहे हैं, सर प्लेलिस्ट अरेंज कर दीजेगा, बिल्कुल, बिल्कुल दन हो जाएगा, no objection to it, then the goods are, let us start, and the chapter is going to get over, 30 minutes more, the chapter will be over, focus करो, transfer of ownership, बिटा, transfer of ownership, क्यों जानना जरूरी है कि कब होता है, यह ownership transfer, क्योंकि अगर मानलो से for example, goods destroy हो गिया, goods damage हो गिया, risk कौन बियर करेगा, loss कौन बियर करेगा, जो owner है, जो owner है, तो इसलिए यह जानना बहुत जरूरी है, कि कब ownership transfer होता है, ताकि सही इंसान का पता लगा है जासा कि who is responsible to suffer the loss, bear the loss so मैं आपको पहले बता दू transfer of ownership की case में अगर specific goods है ठीक है transfer of ownership की case में मैं आपको बता दू अगर भाई specific goods a certain goods specific goods या फिर a certain goods है, कौन से goods है specific goods a certain goods तो specific goods a certain goods तो या रेडी है if they are in deliverable state, the ownership is transferred immediately या धखना, delivery से कोई लेना तना नहीं होता payment से भी लेना तना नहीं होता delivery होता रहेगा goods का बात में payment होता रहेगा goods का बात में delivery बात में होता रहेगा payment बात में होता रहेगा what matters is not the delivery not the payment what matters is क्या specific goods a certain goods deliverable state में थे ready to be delivered, actual delivery it does not matter वो दजन बाद भी हो सकता है actual payment does not matter वो बाद में भी हो सकता है but were the goods ready to be delivered the moment the goods are in deliverable state ownership gets transferred to the buyer मालो say for example मैंने तुम्हें mobile बेचना say for example मैं तुम्हें mobile बेचूंगा I am supposed to sell this phone to you और मैंने पूरा phone जो है डबबा डबबा जो होता है बॉक्स होगरा पुरा बॉक्स में बंद करके deliverable state में रख बायर बुला ठीक है रख रखे हम सामने पान का दुकान से पान चबा करके आ रहे हैं जब वो पान चबा करके आया तब तक देखा कि goods में आग लग लग तुका है इसका नुकसान बायर का बायर का नुक्सान मैं पूरा price goods का वसुल हूँ आग मेरे दुकान में लगा नुक्सान जो है phone को हुआ बट क्या है न यह deliverable state में था और deliverable state मतलब ownership जा चुका था बायर के पास है वाइंग बगरा जो ता न वजन वगरा करना पड़ता है packing करना पड़ता है for the goods to be converted to deliverable state जब तक वजन वगरा नहीं हो जाता तब तक packing जब तक नहीं हो जाता तब तक goods deliverable state में नहीं माना जाएगा और ownership transfer नहीं होगा बायर को seller के पास तो इस प्राइज ऑफ दे गूट्स अगर बात करें तो अनसेटन गूट्स का ओनर्शिप कब ट्रांसफर होता है अनकंडिशनली अप्रोप्रियेटेड अनसेटन गूट्स समझ में आगी है ना जो बायर खरीता है गूट्स को डिस्क्राइब करके बायर जब गूट्स को खरीता है डिस्क्राइब करके तो वह होता है अनसेटन गूट्स अनसेटन गूट्स का ओनर्शिप बता दो अनसेटन गूट्स का ओनर्शिप कब ट्रांसफर होता है अनसेटन गूट्स का ओनर्शिप ट्रांसफर होता है on appropriation of goods, when the goods are appropriated, on appropriation of goods, ठीक है, appropriation of goods मतलब क्या होता है, what do you mean by appropriation of goods, buyer ने जो goods को describe किया था, seller ने वो goods को अलग कर दिया है, deliverable state में convert कर दिया, buyer को inform कर दिया, and buyer has no objection to it, तो बोलता है, goods appropriate हो गिया, so look up, buyer ने जो goods describe किया था, तो seller ने describe किया, वो टीव को अलग कर दिया, deliverable state में transfer कर दिया, buyer को inform कर दिया, and buyer is having no objection to it, then the goods are appropriated, and immediately the ownership is transferred to the buyer, clear answer, मक्षन इसर, ये वाला example, exam में बहुत popular, कौन सा सुन लो, कि मालो से for example, 1000 tin of oil भरना था, यादा गया ना, 1000 tin of oil भरना था seller को, buyer को बिचने के लिए, 600 tin भरा, जैसे 600 tin भरा, आग लग गया, 600 tin भर दिया गया था, उसका नुक्सान, buyer का रहेगा, और remaining 400 tin जो भरना बाकी था, वो नुक्सान seller भूखतेगा, goods sent on approval, और on sale or return basis, तो goods sent on approval, और on sale or return basis, क्या होता है, seller जो है ना, buyer को बूलता है, आप ये पियानो ले जाएए, ये goods ले जाएए, पियानो मतलब एक example दिया मैंने, आप ये goods ले जाएए, एक महिना में आपको approval period दे रहो, आप एक महिना तो goods को परकिए, नहीं अच्छा लगा, तो एक महिना के अंदर ownership transfer हो जाएगा, बायर को जब approval period किस्तम हो गया, लेकिन उसने माल वापस नहीं किया, या फिर approval period मेंने fix नहीं किया था, बट buyer जो है न, reasonable period के बाद भी goods को रख लिया, ठीक है, या फिर he does something to the good which only owner could have done, उठा करेंके goods को रस्ते पे फेग दिया, या बेच दिया किसी और को, तब ownership buyer के बस transfer हो जेगा, या फिर simple buyer phone उठा करेंके yes बोल दिया, buyer accept कर लिया goods को तो ownership transfer हो गिया buyer को, मक्षन सर, Nemo, debt, quad, non-habit, Nemo, debt, quad, non-habit क्या बलता है, Nemo, debt, quad, non-habit क्या बलता है, Nemo, debt, quad, non-habit क्या बलता है, only an owner can transfer the ownership of the goods, a person cannot transfer anything what he himself does not have, person cannot transfer anything what he himself does not have, no one can give what he has not got, वाह, क्या line है, no one can give what he himself does not have, तुम knowledge नहीं दे सकते हो, अगर तुम किसी को प्यार नहीं दे सकते हो, अगर तुम खुशी नहीं दे सकते हो, तुम ownership नहीं दे सकते हो, लेकिन इसका कुछ-कुछ exception है जब एक non-owner भी ownership transfer कर सकता है there are some exceptional cases जब आप owner नहीं है non-owner है फिर भी आप ownership transfer कर सकता है अगर आप mercantile agent mercantile agent sound में आता है ना business agent अब तुम सोचो यार reliance retail जो है reliance retail साक्षात मुकेश अमानी नीता भाभी counter पे बैठ करके आपको तब जी और अलू बेच रहे है कपड़ा बेच रहे है, electronics बेच रहे है reliance retail में, सीधा मुकेश अमानी तुमको बाल बेच रहे है, नहीं रहे, कि जो agents है business agent है, उन लोग तुमको माल बेच रहे है ownership transfer कर सकते है, हाँ कर सकते है agent ने goods को चोरी किया और अपने इलाके में जा करके बेचा अगर agent चोरी करके goods को बेच रहे है तब ownership transfer नहीं होगा ordinary course of business में अगर agent goods बेच रहे है तब ownership transfer हो जाए sale by one of the joint owner जरूरी नहीं है, अगर तीन joint owner है तो तीनों मिल करके तुमको जो है contract ठीक है, मालो से for example मैंने बंदूग दिखा करके किसी से अंगूठी ले लिया, बंदूग दिखा करके किसी से अंगूठी ले लिया, सस्ता दम हाँ मैंने coercion किया मैंने coercion किया रहे बाबा, मैंने coercion किया contract voidable है, पर सामने अला जब तक अपना, you know अंगूठी क्लेम करता, मैंने क्या किया यह अंगूठी किसी और को बेज दिया good faith में उसने लिया तो मैंने अगर buyer को good faith में किसी और का अंगूठी, जो मैंने खुद coercion करके opt-in किया था, वो मैंने किसी buyer को बेज दिया, buyer को तो नहीं बता था इस बीच में अगर कोई दूसरा बायर आया और मैंने उसको वो गुड्स बेच दिया, ओनर्शिप दूसरा बायर को ट्रांस्फर हो जाएगा, मैं तो गडबड किया है, मैं तो इंडियान पिनल कोड के तहट में जेल जाओंगा, कोई दिक्कत नहीं है, बट दूसरा बायर को टो ओनर्शिप रांस्फर हो जाओंगा, क्योंकि दूसरा बायर का भी गल्ती नहीं था, फोड़ा गल्ती तो समने यह ले बायर का था, अंजान इंसान के पास तुम अपने माल क्यों छोड़ा, फिर होता है, sale by buyer, who has obtained the possession of the goods, but not the ownership, जैसे sale on approval business, मैंने सामने यहला को sale on approval business पॉइवा दिया था, he is a buyer who has obtained the position, but he is not having the ownership, फिर भी वो अगर किसी और कोच आए, तो Ownership transfer कर सकता है, फिर effect of stoppage, मेरे ही सामने, कोई non-owner आकरके, हम owner है इस mobile के, owner हम है this mobile is लेकिन हम नहीं भी बेज़ए है लेकिन मेरे ही सामने Rahul कोई annjahan मेरे ही मेरा मोबाइल उठा पर बेज़ गिया और उससे में हम चुप रहे Rahul बोले जारा था ये Rahul का मोबाइल है रहूल का मोबाइल है और हम चुप रहे उसमें तो जो बायर रहुल से माल खरीदा है ना, उसको ownership तांसर हो जाएगा, मेरे ही सामने, मेरा ही माल कोई किसी को बेज देता है, मेरे ही सामने, मेरा ही माल कोई किसी को बेज देता है, और हम चुप रहते हैं, तो ownership तांसर हो जाएगा, sale by unped seller तो अभी पढ़ेंगे रहे बाबा unped seller के पास right है बताओ मेरे को फटाigue come on guys जाब दे दो आप पोल को क्लोस कर रहा हूं कि दिचल लुवड़ रहा है तो दिचल जाइब दिचल थे आप रहा है व्यूट जाइब प्रजिटा स्क रहा हूं पर फिफटीन परसेंट बच्चे बोल रहा है सरा निचर गलत नहीं है मैंने अभी थोड़े पर लह नहीं है था हमना रहर वन शिप के समय है कि payment अगर नहीं हुआ है उससे ownership करने ना दना नहीं है delivery does not matter, payment does not matter delivery does not matter, payment does not matter in determining the ownership, unpaid seller is not the owner owner तो buyer ही है लेकिन law ने unpaid seller को यह हक दिया है कि देखो unpaid seller भली तुम owner नहीं हो तुम non-owner हो, लेकिन तुम भई सताये गई इंसान हो, buyer से दुखी हो तुम, तुमारा पैसा मारा गया है तो तुम जो है भली owner नहीं हो, owner buyer है लेकिन फिर भी तुम उसका goods बेच सकते हो, क्योंकि उसने तुमें पैसा नहीं दिया, तो तुम उसका goods बेच सकते हो, तो क्या unpaid seller non-owner, he's not the owner that is why revision is so important, this is why revision is so important video को इतना बच्चे देख रहे हैं, अभी तक like नहीं किया है, बे शर्मो तो like कर दो, तभी lecture लगेगा sale under other provisions of the act, तो पता ही है, company जब liquidate होता है, तो liquidator आता है, court liquidator appoint करता है वो liquidator क्या owner है क्या नहीं, लेकिन वो liquidator company का goods assets सब बेचता है finder of the lost goods, जाओ जाकर करके contract का धुमा था, revision class देखो, ठेक है, face up ने already कर चुके है, pony कौन होता है सर जिससे हमने loan लिया था, अपना goods गिरवी रख करके, goods गिरवी रखा था loan default कर दिया, तो जो points मैंने आपको बताया था आ जी आ जाई unpaid seller and auction sale के अंदर आ जी बिटा unpaid seller and auction sale के अंदर जटका लगा तो क्या बात है अरे, Sandeep one of my favorite students I still remember you Sandeep Older, although I have qualified CA but still listen to sir it makes me remember when we used to go to Lal Mandir Center and study there आरे वा, love you बटा, love you कभी भी, बेटा जो मेरे पुराने students है ठीक है, मेरे को contact कर सकते है और मतलब I just love you guys तो ऐसा नहीं है कि आप सोचेंगे कि हम लोग तो पहले पढ़ रखें आरे भाई, जन जन्मांतर तक रिष्टा है जन्मांतर तक का तो भाई, जो भी मेरे पुराने students है बहुत बढ़िया लगता है जब आप लोग जो है ना मेरे को याद करते हैं, मेरे से मिलने आते हैं यह मत सोचा करो, sir, busy रहते हैं अरे यार, तुम आओ ना, यार, क्या दिखता है शलो गाइस अनपेट सेलर, अनपेट सेलर कौन होता है यहाँ पर भी मैं आप से एक पोल क्रियेट करके जवाब मांगना चाहता हूँ मालनो से, for example, अनपेट सेलर कौन, अनपेट सेलर is a seller who has not been paid the full price of goods अनपेट सेलर is a seller who has not been paid the full price of goods अगर उसका एक भी रुपिया बाकी है ना, goods का, एक भी रुपिया बाकी है ना, goods का, एक भी रुपिया बाकी है, वो अनपेट सेलर है मालनो से, for example, मैंने goods बेचा पांचे जार रुपिया मैं, हजार रुपिया जो है ना, freight सा भाड़ा तो 6,000 रुपया का बिल मैंने बनाया गुड्स का 5,000 रुपया गुड्स का 5,000 और फ्रेट का 1,000 रुपया तोटल बिल मैंने 6,000 बनाया बायर ने ना सारे 5,000 दे दिये 5,500 दे दिये remaining 500 रुपय बाकिए remaining 5 रुपय बाकिए क्या मैं unpaid seller हूँ yes or no पोल क्रियेट हो चुका yes or no मैं जवाब क्या मैं unpaid seller हूँ am I an unpaid seller बताइए दोस्तो जो बच्चे revision देख रहे हैं ना बहुत अच्छा कर रहे हैं उनको revision का दरकार भी है सारे answer गलत पे गलत दिये जा रहे हो उनके चलो अब पोड़ा सा पोल पल्टा है डाटने के बाद नहीं फिर से गलत हो गया क्या मैं unpaid seller हूँ मेरा पांस रुपया भी बागती एक भी रुपया अगर goods का बखी रहे हैं am I an unpaid seller in this example am I an unpaid seller in this example 57% बच्चे फिर गलत 57% बच्चे फिर गलत 43% बच्चे सही है correct answer is मैं unpaid seller नहीं हो 57% बच्चे बोले है unpaid seller है अरे goods का बागी होने से goods का तो 5000 रुपया था अगर सारे 5000 रुपया दिया है तो माना जाएगा फिले goods का दे दिया हो rate का अगर रुपया बागी है ना rate का 5 रुपया बागी है अच्छा अगर मैंने तीन महीना credit period दिया तीन महीना उधार पे माल बेचा तो पहला दिन से मत बोलना चलो कर देना मैं unpaid seller है 3 महीना उधार में बेचा है now let the credit period expire if the 3 months expire and still if we are unpaid then we can claim ourselves to be unpaid seller when after 3 months because if he has sold the goods on 3 months credit period पे नहीं बेचा है सब तो भाई तुरंट पैसा अगर नहीं मिला मैं unpaid seller हूँ लेकिन अगर 3 महीना 4 महीना का उधारी भी बेचा हूँ और वो उधारी के बाद ही मैं आपने आपको unpaid seller बोल सकता हूँ अगर goods का पसंद बेचा या फिर सामने आला ने मुझे buyer ने मुझे और buyer के उपर सबसे पहले मैं बताओ goods के उपर right of lien है stoppage in transit है resell है पटाफ़ट सुन लो पटाफ़ट सुन लो unpaid seller का goods के उपर जो right है goods के उपर 3 right है right of lien stoppage in transit and resell right of lien है right of stoppage in transit है and right of resell है सबसे पहले मैं बताते है goods के ओपर मेरा right है, right of lien right of lien मतलब क्या होता है right of lien मतलब क्या होता है, right to retain the goods right of lien means right to retain the goods goods है तो रखो, दो मत सामने हला मेरा पैसा मारा रखा है हम उसका goods मार लेंगे, tit for tat heat का जवाब पत्तर से, जैसे को तैसा तुम मेरा पैसा मारा, एध बायर तो मेरा प्राइश मारा हम थे गुट बाले Carl जो वे फुट कर दिया तो वे वा आफ कर दियाई यह फिर को ऑफकर दिया गुटस दिलीवर कर दिया यह गॉट्स डिलीवर कर दिया यह effect of stopple. If I am behaving कि मेरे पास right of lien नहीं है, तो सच में नहीं है. Stoppage in transit क्या होता है? Stoppage in transit ये होता है, बेटा, कि माल लो, say for example, मैंने अपने agent को goods दे दिया और बुला जाओ बायर के goड़ाउन में जाकर रहके delivery करो. मैंने अपने agent stoppage in transit का मतलब समझ में आ गिया? Stoppage in transit का मतलब होता है, मैं रास्ते से ही goods वापस मंगवा ले रहा हूँ, when the goods are in transit because the buyer has become insolvent. Unpaid seller तो मैं पहले भी था, लेकिन ऐसा क्या हो गया, कि मेरे को stop करना पढ़ रहा है transit में? Buyer insolvent हो गया. So the most important condition is stoppage in transit तुम तभी कर सकते हो जब buyer insolvent हो गया है Resale Resale क्या है बिटा? Buyer का goods को अब हम लोग क्या कर रहे है? बेचे दे रहे हैं. लेकिन buyer को एक बार आखरीग बार notice दे दो कि अगर तुम मेरे को final payment नहीं किया तो हम तुमारा goods को बेचे देंगे notice देने के बाद अगर goods को बेचो के तो क्या होगा पता है? अगर unfed seller buyer को notice दे करके goods को बेच रहे हैं. तो अगर मान लो goods ज़्यादादाम में भी का, ज़्यादादाम में भी का, तो जो extra money रहेगा ना वो मेरा ही रहेगा, unfed seller कर रहेगा. और अगर perishable goods है ना, goods are perishable तब notice notice देने का तरकान नहीं है, जब तक notice देंगे माल सड़े आएगा, perishable है तो ऐसे ही बेच perishable goods है तो ऐसे ही बेच surplus मेरा deficit हम buyer से लेगे clear buyer को हम क्या-क्या चीच के लिए स्यू कर सकते हैं, देखो बड़ा unfed seller ना, buyer को स्यू कर सकते हैं, मेरा price दो delay से price दे रहे हो, देडी से price दे रहे हो interest भी लेंगे, damages भी लेंगे, price, interest and damages this was everything about unfed seller last topic was and girls अज का last topic बेटा, ये lecture अभी खतम होने वाला 5 minute के हैं मैं तुम से request करता हूँ हाँ जोड करके, comment box में comment करना, जबी भी तुम ये video देख रहे हो, comment box में पक्का से comment करना, क्या ये सब revision sessions पाइदे मंध है, क्या तुम लोग enjoy कर रहे हो revision को, value addition हो रहा है ना life में, life में value addition हो रहा है ना, अब भी नहीं 5 minute के बाद comment box में comment करना और या रखना, हर college group telegram group, whatsapp group में share जरूर करना है studio, इतना भी तुम्हार friend group है, student group है, college group है ये मा सुचना की कोई ना कोई कर देगा तुम क्यों नहीं, तुम भी तो मेरे बच्चे हो, तुम करोगे share auction sale, section number 64, auction sale क्या होता है sale which takes place by fall of hammer, free time, sale which takes place by fall of hammer, free time so it's a mode of selling property हम लोग bids invite करते है public sale, by inviting the bids publicly and property sold to the highest beader, property is sold to the highest beader clear sir जब goods अलग-अलग lot में बेचा जा रहा है तो each and every lot is a separate contract of sale, यादखना, each and every lot is a separate contract of sale completion of contract of sale कैसे होता है, बताए तो, completion of contract of sale होता है by fall of hammer or any other customary bank, right to bid हम लोग reserve कर सकते हैं, हर era के रहा ना, तो के रहा, हर अंडू-पंडू आगर के bid करेगा, ऐसा नहीं, right to bid हम लोग reserve कर सकते हैं, हम लोग बोल सकते हैं किसको bid करने देंगे और किसको bid करने नहीं देंगे, ये बात हम लोग decide कर सकते हैं ठेक है ना, येस sir, और reserve price बिलकुल हम लोग जो एने एक base price रख सकते हैं यहीं से bidding चलो होगा, zero से नहीं, एक base price के उपर से bidding चलो होगा, pretended bidding चैलर अगर अपना आजमी रख दिया है सामने और बोली बढ़वार है, pretended bidding करवा रहा है, तो contract is voidable at the option of the buyer, contract is voidable at the option of the buyer पेश करने इंडियन partnership act 1932, इंडियन partnership act 1932, विटा दिये अब से लिख दे रहें, यह जो इंडियन partnership act 1932, इस applicable all over India, येस applicable all over India और इंडिया बोले तो jamu and kashmir भी आएगा, क्या, क्या इंडिया के अंदर jamu and kashmir भी आएगा, क्या, बिल्कुल आएगा, बिल्कुल आएगा, so Indian partnership act 1932, पहले ये jamu kashmir के उपर applicable नहीं होता था, बड़ जब से article number 370 को amend किया गिया है, तब से वो all over India के उपर applicable होने वाला है, ये लागू कब किया गिया था, ये लागू किया गिया था, 1st October, गांदी जी का जनम दिन के ठीक एक दिन पहले, गांदी जी का बड़े 2nd October आता है, इसका बड़े 1st October आता है, partnership act का बड़े 1st October आता है, so 1st of October 1932, okay, 1st October 1932, so Indian partnership act 1932, became applicable from 1st of October 1932, इसमें एक section था, section number 69, ठीक है, वो आपके काम का नहीं है, वो 1st October 1933 से लगू किया गिया था, बहुत कम लोगों को ये पता रहता है, मैं आपको बता दू, revision class चल रहा है, regular class में तो हम लोग एकदम deep down जा करके, 6-7 class में complete करते हैं partnership act को, बढ़ भी मेरे को डेर घंडा के इंदर, पटा, पढ़ एकदम, राजानी स्वीड में revision करवाना है, मैं सारा concepts revise करवाऊंगा, but a bit fast, okay, so Indian partnership act 1932, became applicable from 1st of October 1932, but except section number 69, which became applicable one year later, 1st October 1930, this is applicable all over India, मेरे को एक बात बताओ, पता बताओ, क्या partnership act exhaustive है, क्या Indian partnership act exhaustive है, answer इसका ये है, chat box में लिख करके बताओ, क्या Indian partnership act exhaustive है, इसका answer ये है कि Indian partnership act exhaustive नहीं है, तो जहां-जहां partnership act silent रहता है जिस matter के उपर, वहां आप contract act का उप्योग करेंगे, partnership act 1932 is not exhaustive, so on the matters, on the matters on which partnership act is silent, on the matters on which partnership act is silent you are going to apply the provisions of indian contract act 1872 okay sir partnership होता क्या है section 4 में define किया गया है partnership क्या होता है दोसो section number 4 में define किया गया है कि partnership क्या होता है partnership means a relation partnership means a relation between relation between two or more persons partnership means a relation relation between two or more persons partnership means a relation partnership means a relation between two or more persons who agree partnership means a relation किन लोग कि भिशमें relation relation between two or more persons who agree agree who agree partnership means a relation between two or more persons who agree क्या अग्री करता है उन लोग who agree to share the profits who agree to share the profits क्या जीच का profit of a business of a business कौन चलेगा या business business carried on by all business carried on by all or any of them acting for all either business can be carried on by all or any of them acting for all any of them acting for all मेरे साथ जुडे रहो ये डेड़ घंडा के अंदर भले तुम partnership अभी revise नहीं कियो यही तो purpose है मैं ही तो revise कर वाँगा भाई तुम खाली जुडे रहो so section number four definition क्या है partnership का partnership means a relation relation between two or more person come on guys partnership means a relation relation between two or more persons who agree agree what agree to share the profit क्या चीज़ का profit of a business कौन चलेगा या business carried on by all or any of them acting for all carried on by all or any of them acting for all है ना तो मेरे प्यारे बच्चो अगर partnership का definition समझना है we should break down the definition of partnership and once we break down crack down the definition of partnership चंकर के बहुत सरे फीचर साते हैं we get several features of partnership once we crack down the definition of partnership we'll be getting several features of the partnership अब वो क्या-क्या features of the partnership है share the profit sharing profit होगिया third feature business business होगिया आपका fourth feature carried on by all or any of them acting for all carried on by all or any of them acting for all को प्यार से बोलता है mutual agency mutual agency होगिया आपका fifth feature so if we break down the definition of partnership partnership का definition को अगर break down करेंगे तो five features चंकर के बिखर के आएंगे five features of partnership मेरे प्यारे बच्चों बताओ मेरे को five important features of partnership क्या-क्या है what are the five important features of partnership tell me सबसे important five features क्या-क्या है मेरे को बताओ five features of partnership सबसे पला feature क्या बोला तुमने two or more person बिल्कुल सही two or more persons ठीक है two or more person second feature क्या बोला agreement who agrees या agreement third feature क्या बोला sharing of profit sharing of profit किसका profit तो fourth feature हो गया business carried on by all or any of them acting for all को हम लोग क्या बोलता है mutual agency fifth feature क्या हो गया mutual agency हो गया अब एक एक करके features को समझो सबसे पहले feature क्या बताओ two or more person यानि in order to form a partnership in order to form a partnership there must be minimum two persons two persons minimum two partners are required to form a partnership maximum number of partners बताओ minimum the two maximum number of partners बताओ मज़ा का बात है maximum number of partners जो है ना पूरे partnership act 1932 में कहीं पर भी लिखावा नहीं है maximum number of partners have not been specified in the partnership act 1932 जिनको अभी भी लगता है कि maximum partner जो है वो 20 रहता है और banking business में 10 रहता है यह amend हुए 6-7 साल हो गया है लेकिन पता नहीं 6-7 साल पहले वाला भी चीज तुम लोग कैसे अभी भी बोल सकते हो यार इतना ज्यादा गलत कैसे बोल सकते हो तो minimum two partners होता है minimum two partners होता है maximum number of partners not mentioned in the partnership act 1932 maximum number of partners have not been mentioned in the they have not been mentioned in the Indian partnership act 1932 maximum number of partners partnership act में लिखावा नहीं है तो कहां लिखावा है है यह लिखा हुए मेरे बच्चो maximum number of partners जो है न यह लिखा हुए company's act के अंदर companies act के अंदर लिखा हो है दोस्तों मेरे प्यारे प्यारे बच्चो mobile's act का section number companies act का दूर गगन में 470 section है the contacts act 23 उसका दूर गगन में section number 464 बनाया गया section नमबर 464 section number 464 of the companies act 2 तेरा बोलता है कि भाई कोई भी form of business में other than company और कोई भी form of business में other than company 50 से ज़्यादा लोग नहीं हो सकते 50 से ज़्यादा मालिक लोग नहीं हो सकते act में 100 लिखा हुए companies act में maximum number of partners the partnership में हो सकता है यह companies लिखा हुए maximum कितना लिखा हुए 100 लेकिन रूस में लिखा हुए 50 रूस मिलिखा हुए 50 तो current limit कैसर अब हमें ये बता दो चरुनेंट लिमिट 50 करेंट लिमिट 50 है यह यह लिखना अक्ट में लिखा हुए लेकि फ्यूचर में यह बढ़ाया जा सकता है maximum number of partners maximum वहां बोला गया है कि अगर पचास से ज़्यादा लोग हो ना तुम लोग कमपनी खोलना कमबल्स रही है पचास से ज़्यादा लोग अगर हो पचास से ज़्यादा ओनर्स अगर धंदा करना चाते हो कमपनी खोलना कमबल्स रही है यानि पाटनर्शिप अगर करना चाते हो भाण में गया कही साभी बिदम सो maximum number of partners कितना हो सकते हैं, minimum number of person, two, maximum, as per section 464, of the companies that doja 13, read with the government का rules, current maximum limit is 50, future में वो 100 बड़ा है जा सकता है, 100 तक, लेकिन current limit कितना है, 50 है, तो अभी आपको कितना याद खना है, 50, clear है sir, यह जो person है, यहाँ यह जो person है, यह जरूरी नहीं कि person जो है मेरी तरह और आपकी तरह natural person होना चाहिए, natural person मतलब having flesh and blood, क्या तुम natural person हो, अगर तुमारे अंदर flesh और blood है, तो तुम natural person हो, यह रहा, यह देखो, यह देखो, नहीं देखा, अपना काट करके देख लो, तो flesh and blood अगर है, तो natural person रहेगा, natural person, लेकिन person के अंदर जरूरी नहीं है कि natural person ही होना चाहिए, मतलब artificial person, artificial person, यानि body corporate भी यहाँ पर partner बन सकता है, राम, शाम, जोदू, मुदू, तो partner बन सकता है, हाँ, राम limited, शाम limited, जो companies है, राम limited, शाम limited, जोदू limited, जोदू limited, मुदू limited, उन लोग भी हाँ पर partner बन सकता है, so यह जो two or more person है, the person over here not necessarily means juristic person, the person over here not necessarily means natural person, person यहाँ पर natural person होना जरूरी नहीं है, artificial person भी हो सकता है, यानि actual में देखा जाए तो juristic person, juristic person, juristic person, juristic person मतलब legal person, juristic person एक broader word है, इसके अदर natural person भी आ जाता है, और artificial legal person भी आ जाता है, which means a body corporate can also become a partner in a partnership firm, body corporate can also become a partnership in a partnership firm, clear answer, पहला feature क्या था, two or more person, minimum partner, two, maximum, not mentioned in the partnership act, minimum two, maximum, not mentioned in the partnership act, but it is mentioned in section 464 of the company's act 2, 30, कितना, 50, person, क्या मेरी तरा और तुमारी तरा natural होना जरूरी है, नहीं, juristic होना जरूरी है, juristic होना जरूरी है, juristic and the natural भी आ जाएगा, artificial भी आ जाएगा, agreement होना जाएगा, there has to be an agreement between the partners to form partnership, without agreement there cannot be any partnership, agreement होना जाहिए, हाँ वो agreement जो है, express भी हो सकता है, implied भी हो सकता है, express oral agreement भी चलेगा, express written agreement भी चलेगा, express oral agreement भी चलेगा, express written agreement भी चलेगा, but express agreement होना चाहिए, agreement होना चाहिए, express हो चाहिए, implied, express oral, express written दोनों चलेगा, implied means implied by the conduct of the parties, जो हम लोग कॉंट्राक एक में अल्यदी पढ़ रखे है, implied means implied by the conduct of the parties, clear रहे हैं तक, so there must be an agreement, because you know, it is not like Hindu and Everett Family, H.E.F. में क्या होता है, status, status of co-personer, H.E.F. में जिन लोग, member लोग होता है, Hindu and Everett Family का member लोगो co-personer बोलता है, co-personer, so H.E.F. में, status of co-personer comes because of relation, ठीक है, H.E.F. में, you can become co-personer because of relation, status of co-personer comes because of relation, but over here in partnership, status of partner cannot come because of relation. It has to come by an agreement. Hindu and Everett Family में relation होती तुम co-personer हो जाते हो. Relation होती, co-personer हो जाते हो. जैसे Hindu and Everett Family का अगर बात करें, H.E.F. का अगर बात करें, जैसे मेरा Hindu and Everett Family है, जैसे ही मेरा लड़का पैदा हुआ, जैसे ही मेरा लड़का पैदा हुआ, तो automatically relation में आ गिया automatically वो मेरा co-personer बन गिया member of H.U.F. बन गिया member of H.U.F. बन गिया लेकिन अगर partnership में एक partner का बच्चा हो जाता है क्या वो भी partner बन जाएगा क्या नहीं, नहीं, agreement होना पड़ेगा relationship के कारण आप co-personer बनते हो H.U.F. में but partnership में relationship के कारणा partner नहीं बन सकते वहाँ पर तो agreement ही होना पड़ेगा यार तो या दखने का तरीका co-personer का बच्चा, co-personer partner का बच्चा, no partner co-personer co-personer का बच्चा, co-personer, but partner का बच्चा no partner, जब तो क्या नहीं होता agreement नहीं होता, so agreement determines the status of partner okay, not the relation sharing of profit is important, yes, sharing of profit is mandatory, it is compulsory, without sharing of profit, without sharing of profit, you can't be treated as a partner sharing of profit होना compulsory है भाई, उसके भिना तुम partner नहीं माना जा सकता, sharing of profit is compulsory, अच्चे एक बात बता हो मानलो say for example 3 partner है A, B and C, ठीक है 3 partner है A, B and C say for example, yes Ajay Alok, yes Ajay Ashok thank you Asha thank you, thank you, thank you, thank you, thank you thank you, thank you, avantika Akansha, thank you so much अरे सुनो ना, यह अलग सवाल का जवाब दो यार, A, B, C, तीन जो पाटनर है A, B, C, तीन जो है उन लोग मिल करके firm खुला partner है कि नहीं हो तुम बताओ, इसमें से जो partner A है ना मैंने बोला देखो भाई, तुम लोग मेरे loss share करेगा मैं खली profit share करूँगा, loss नहीं share करूँगा क्या ऐसा हो सकता है, क्या मैं partner मना जाओँगा, अगर मैं loss नहीं share करूँगा, खली profit share करूँगा, क्या मैं partner मना जाओँगा, फटाफट जवाब दो, I am not willing to share any kind of loss loss will be born by B and C, it will be shared between B and C, मैं खली profit share करूँगा, क्या हम partner मना जाएंगे क्या ए partner होगा बोलो जवाब दो, क्या ए partner होगा हाँ, ए partner होगा, इसका सही जवाब है ए बिलकुल partner मना जाएगा, ए partner होगा हाँ, yes, boys and girls ए partner मना जाएगा ए partner होगा क्योंकि देखो क्या लिखावर definition है sharing of profit, sharing of loss नहीं लिखा हुआ है, sharing of loss जो है अगर कोई partner नहीं कर रहा है, remaining partners को कोई अपती नहीं है, remaining partners को कोई अपती नहीं है, और कोई partner loss share नहीं कर रहा है यह allowed है, definition में भी देखो sharing of profit था, partnership means a relation between two or more persons who agree to share the profits of a business, तुम लोग जोश में आकर click to profit or loss, profit or loss, कलत हो जाएगा काट करके रख दिया चाहेगा, sharing the profits of a business, carried on by all or any of them acting for all, okay so sharing of profit is important, sharing of loss is not important, अच्छा अगर हम बोले हम खाली loss share करेंगे, profit भी और सी तुम लोग बाट लेना, हम खाली loss के लिए हैं, हम खाली loss share करेंगे, हम profit नहीं लेंगे, और लोड़ी बगवान का दिया हो, तुम लोगा दिया हो, बहुत कुछ है, हम loss खाली भुखतेंगे, हम profit नहीं share करेंगे, तब हम पाटनर नहीं आने जाएंगे, profit तो share करना ही पड़ेगा, चाहे थोड़ा, बेसी, जो भी हो, लेकिन sharing of profit is important, अचा बिजनेस होना चाहिए, बिजनेस मतलब जरूरी नहीं है कि मोधी खाना का दुकान, ट्रेड, जरूरी नहीं है, बिजनेस के अंदर तुम partnership नहीं खोल सकते, partnership में business होगा, business मतलब doing any trade, occupation और profession, with an intention to unprofit, loss हो गया वो लग बात है, but intention क्या था, तुम्हारे intention to unprofit था, mutual agency क्या होता है सर, mutual agency मतलब क्या होता है, जो मेरा है वो तेरा है, जो तेरा है वो मेरा, जो तेरा है वो मेरा है, जो मेरा है वो तेरा liability का बात हो रहे हैं आपर liability जो तेरा liability है वो remaining partners लोगी भूखतेगा जो remaining partners का liability है वो तुम भी भूखते होगे यह होता है mutual agency तो mutual agency मतलब business may be carried on partnership business may be carried on by all the partners और any one of the partners acting for all the partners, binding all the partners सवान में आगे सब माल लो से for example, तीन partner है A, B and C, okay boys and girls there are three partners, A, B and C A, B, C, तीन partner है माल लो A ने credit purchase of goods किया A ने credit purchase of goods किया from X 10 lakh रुपिया का, अगर A ने credit purchase of goods किया है form के लिए, from X Mr. X, 10 lakh रुपिया का A तो liable है, लेकिन यह जो liability A ने पैदा किया है ना, यह जो liability ने पैदा किया, यह B और C भी भुखतेगा B और C भी इस liability को भुखतेगा वैसे B अगर कोई liability पैदा करेगा यह C liability पैदा करेगा, तो वो A भी भुखतेगा, मतलब हर एक partner एक दूसरे का liability भुखतेगा provided it is within the scope of implied authority, if the liability is within the scope of implied authority, obviously वो within the scope of implied authority, outside the scope पर फिम्लाइट अथरी क्या होता है दीरे दीर करके आजाएगा अभी आएगा इसी चप्टर में आएगा क्लियर है तो यह होता है mutual agency मतलब mutual agency में हमेशा दखना every partner plays dual role mutual agency में every partner plays dual role दो रोल रहता है उसका every partner plays dual role double role one debt of a principal another debt of an agent every partner is a principal also agent also because he is principal so he is liable because he is agent also he makes other partners liable वो प्रिंसे पार्टनर प्रिंसिपल है कि एजेंट है इसलिए वो खुद भी liable है और agent का रोल नी बात है इसलिए दूसरे partners को भी liable करतेता है so every partner plays dual role one debt of a principal and one debt of an agent this is known as mutual agency mutual agency is the true test acid test it is the true test acid test of partnership as per the leading case law cox versus hickman cox versus hickman में यही बोला गिया था भाई cox versus hickman में क्या बोला गिया था cox versus hickman में cox versus hickman में यही बोला गिया था mutual agency is a true test of partnership acid test of partnership as per the cox versus hickman judgment why because remaining all features you may find in other forms of business also but this is the feature that is found mutual agency is a feature which is found only in case of partnership form of business in no other form of business you are going to find any other in no other form of business you are going to find this mutually driven the game say it is found only in the partnership only in this argument just say for example two or more person tons कम्ट्रेशिप में भी होता है हाँ कम्ट्री में भी परस के लिए नहीं बंता, کंपनी भी बिजनस के लिए बंता है, लेकिन mutual agency जो है कि हर एक partner हार एक partner का liability भुखतेगा हर एक partner हर एक partner का liability भूझ इस के वल यह भईकेवल cocks versus hickman ने बोला यह भई केवल जो है ना यह partnership में पाया गया है और कहीं नहीं पाया गया यह ल पाattend पार्टनर्शिप में ही पाया गिया है भाई यह केवल पार्टनर्शिप में ही पाया गिया है केस का नाम याद करना होगा बिल्कुल करना होगा केसलो का नाम जहां-जहां केसलों में बोलता हूं वह याद करना होगा सो अभी तक हम लोग क्या सीखें अभी तक हम लोग ज्यादा कुछ नहीं सीखें हैं डेफिनेशन और पार्टनेशिप सीख चुके हैं फीचर सब पार्टनेशिप सीख चुके हैं डेफिनेशन और पार्टनेशिप क्या था पार्टनेशिप मेंस अ प्रेलेशन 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 प् in the companies act 2013 section 464 of the companies act 2013 read with the rules maximum current limit is 50 it can be increased to 100 by the government later on but right now it is 50 two more percent हो गया फिर क्या होना चाहिए agreement होना चाहिए agreement express भी हो सकता है implied भी हो सकता है sharing of profit जरूरी है sharing of loss जरूरी नहीं है business होना जरूरी है यानि charitable अगर तुमारा motive है तो तुम partnership नहीं खोल सकते है mutual agency होना पड़ेगा और mutual agency जो है वो true test मना गया है acid test मना गया है बेटा revision चल रहा है या ध्यान लगाओ revision चल रहा है mutual agency true test acid test of partnership यानि every partner plays a dual role one debt of a principle another debt of an agent यहां तर clear है सर्थ मेरे बच्चों the owners of the partnership owners of the partnership को हम लोग क्या बोलते हैं partners बोलते हैं together all the partners plurally together all the partners plurally makes a firm और firm का जो नाम होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं firm's name बोलते हैं individually हम लोग क्या बोलते है owners को partners together all the partners make a firm and firm का जो नाम होता है उसको हम लोग क्या बोलते है firm's name उसको हम लोग firm's name बोलते है firm का जो नाम है वो कभी दूसरा firm का नाम के साथ identical या two-nearly resemble नहीं होना चाहिए मानलो अलेडी एक firm खोला हुआ है उसी नाम से क्या तुम भी firm खोल लेगा नहीं तो firm का जो नाम है वो identical या two-nearly resemble नहीं होना चाहिए या फिर ऐसा भी नाम नहीं होना चाहिए कि king, royal, emperor यह सब भी नाम तुम नहीं रख सकते हो या फिर government से related नाम भी नहीं रख सकते हो मोधी सरकार firm, ममता सरकार firm, भारत सरकार firm, राज्य सरकार firm यह सब नाम तुम नहीं रख सकते हो यहां तक क्लियर है मेरे प्यारी प्यार बच्चो को यहां तक हम लोग को क्लियर है सर पार्टनेश्व आक्ट इस्टेंज टू होल अफ इंडिया पार्टनेश्व आपको बता रहे है यह एक्ट एग्जॉस्टेव नहीं है यानि जहां जहां यह साइलेंट रहेगा वहां वहां कॉन्ट्राक्ट एक्ट अप्लिकेबल हो जाएगा ठीक है फिर हमने डेफिनेशन पढ़ लिया था पार्टनेश्व का सेक्शन नमर कौन सा था जी हां सेक्शन नमर फोर था सेक्शन नमर फोर इट्स ए रिलेशन बेटीन तो अमर परसंट तो अभी अभी समझाया है यह पांचों फीचर सर आपने अभी अभी समझा दिया है शेरिंग और प्रॉफिट को रियल टेस्स क्यों नहीं बोलते हैं cằ लॐ अगर उग्या तो पार्टनर अगर मर गया हम लोग PayPal उसकी विड़ो को मिला तो क्या उसकी विड़ो हम लोगगी पार्टनर हो जाएगी Wes deceased partner to the legal representative example widow of that deceased partner that widow or legal representative will become our partner no वेसी मानलो creditor को हमने अपना profit से चुकाया employee को manager को commission देते न अपना profit के ऊपर employer manager को commission दे दिया profit के ऊपर या creator को जुका दिया तो क्या creator मेरा partner हो जाएगा वो employee or manager जिसको मैं commission दे रहूँ profit के ऊपर क्या हो मेरा partner हो जाएगा नहीं that is why sharing a profit is not a real test of partnership because sometimes we share the profit even with non-partners example sharing the profit with deceased partner's widow sharing the profit as a percentage of commission with employee or manager or distributing the profit to the creditor clear answer for partner firm or firm's name अभी अभी मैंने पढ़ा दी आपको सबसे असान question है यार partnership or joint stock company में differences क्या होता है partnership is governed by indian partnership act 1932 company is governed by the companies act 2013 right partnership के लिए minimum दो लोग चाहिए लेकिन company तो one percent company एक जन से भी खूल सकता है और कमनी तो एक जन से भी खूल सकता है one percent company partnership में maximum कितने हो सकते है partnership में maximum maximum जो limit है वो 50 का limit है लेकिन public company अगर खोलोगे public company में तो maximum number of members unlimited हो सकते है public a private company में 200 का limit है maximum members private company में 200 हो सकते है public aabil mentor partnership जो है ना उसका charitable औब्जेक नहीं हो सकता है section 8 charitable company हो सकता है मा partnership में MOA memorandum of association articles of association नहीं होता है अग्ड़ेट मेमोरेंडम of association articles of association होता है owners of the partnership are known as partners but owners of the company are known as owners of the company are known as shareholders members okay तो यह पांसर टो में ने important differences बता दिया partnership and joint struck company का फिर हम लोग आ जा रहे हैं partnership और हुएफ के अंदर partnership और हुएफ के अंदर okay मेरे प्यारे बच्चो partnership और हिंदु और family के अंदर partnership जो रहता है partnership में every partner plays dual role principle also agent also but in case of hf ऐसा कुछ relation नहीं है relationship does not determine the status of a partner agreement determines the status of a partner you can become a partner in partnership only by an agreement but you can become a member in hf just by relation relation होना ही काफी है ठीक है partnership में सारे partners को हक है partnership चलाने का hf में सारे members को अधिकार नहीं है चलाने का करता चलाता है करता ठीक है जो हेड रहता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं करता राइट और फटा फटा और और बताओ मेरे को partnership में maximum limit है पचास में ऐसा कोई limit नहीं है अगर तुम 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 को कोई मना कर सकता है क्या नहीं और फटार कोई रोक सकता है क्या बच्चा करने से वह 200 बच्चा कर दिया तो कर दिया कर दिया तो को कोई लिमिट नहीं है partnership करवा भी सकते हो नहीं भी है या कोई रेसिशन का concept नहीं है partnership may or may not be registered but at UF may there is no concept of radiation right clear partnership is governed by Indian partnership act and Hindu owner family is governed by Hindu law sir partnership or co-ownership differences क्या होता है तुम्हारे mummy papa अगर मानलो flat के joint owner है flat तुम्हारे mummy के नाम पर है कि papa के नाम पर सर आजकल ना mummy लोग भी अपने नाम पर flat कर वा लेती है पापा के साथ रेश्टी जो हुआ था ना flat का mummy पापा दुनों के नाम पर हुआ था तो उन लोग दुनों को co-owner बोला जाएगा they are the co-owners joint owner of a property joint owners of the property उन लोग को co-owner बोलते है अब differences जबी भी लिखने आए ना तुमको जो कोई भी limit नहीं है clear फिर मैंने क्या बताया था partnership में agreement होना चाहिए partnership में क्या होना चाहिए agreement को ownership में agreement से भी हो सकता है co ownership inheritance से भी हो सकता है मालो किसी के दादा जी property दो पर किरेंगे अब दादा जी अगर प्रॉपटी राम और शाम दोनों के नम पर करके चल गए राम और शाम के बीच में आपस में कोई agreement नहीं हो तो दादा जी ने वसीयत लिखा कि यह property राम शाम दोनों के नाप रहेगा राम शाम के आपस में agreement कि नहीं inheritance के कारण राम शाम दोनों मालिक बन गया property का co-owner बन गया sharing of profit partnership में होता है co-ownership में ज़रूरी नहीं कि profit share करे धंदा थोड़ी न हो रहे है business partnership में ज़रूरी है co-ownership में तुम्हारे मम्मी पापा flat के मालिक है क्या उनलोग business कर रहे है दुनों मिल करके नहीं mutual agency partnership में होता है co-ownership में mutual agency नहीं हो सकता clear है sir partnership और club partnership पता है क्या होता है club क्या चीच के लोता है club नहीं गाए कभी games खिलने के लिए charity करने के लिए recreation time pass करने के लिए वही तो club है रहे बाबा वही तो club है clear है na तो club जो है क्या चीच के लिए होता है recreation, games, social service यह सब के लिए अब फिर वही सारा differences लिख दो maximum नमरा partner 50 club में ऐसा कोई limit maximum limit नहीं रहता partnership business करेगा club जरूरी नहीं है कि business करेगा partnership में mutual agency रहेगा club में mutual agency कभी भी नहीं रहेगा और बता partnership में क्या था sharing of profit होता club में ऐसा sharing of profit होगा कुछ नहीं होता clear minors position in partnership में आजेगी दोस्तों बहुत important topic है भयानक वह important topic है boys and girls भयानक important topic so join very fast new topic is going to start now नया topic अमलोग start कर रहे है भयानक important है minors position in partnership आजो भई minors position in partnership minors position in partnership ha minor का जो पूरा position ना पार्टेशिप के अंदर section 30 याद रखना बहुत इंपॉर्टेशन है section number 30 section 30 of the Indian partnership act 1932 minors position in partnership is dealt by section 30 of the Indian partnership act 1932 minor cannot become a full-fledged partner until he attains majority until he attains majority he cannot become full-fledged partner but yes he can be admitted into an existing partnership business when I say existing partnership business which means there are already two or more major partners existing partnership business already having two or more major partner minor can be admitted minor can be admitted into existing partnership business only for the benefits only for the benefits अगर तुमको लग रहा है यार ये बहुत talented है यार ये माइनर तो मेरे को चाहिए यार इसके आने से चार चान लग जाएगा यार चार चान लग जाएगा यार ये माइनर मेरे को चाहिए यार मेरे partnership business में तो उसका admission आप करवा लो उसका admission करवा लो with the consent of all the partners तुम उसका admission करवा लो लेकिन फिर खाली उसको share of profit ही मिलेगा अगर loss हो गया वो participant नहीं करेगा minor को खाली उसका जो agreed share of profit है agreed share of profit मिलेगा अगर loss होता है तो remaining partners bear करेगा minor नहीं bear करेगा माइनर का और क्या-क्या राइट है क्या माइनर books of accounts को access कर सकता है क्या माइनर remaining partner लोग को sue कर सकता है अगर लेकिन वो तब ही sue करेगा जब वो firm छोड़ रहा है मतलब माइनर firm में भी रहेगा sue भी करेगा ऐसा नहीं हो सकता माइनर can sue the partners only if he severe his relationship with the firm मतलब ही cuts out his relationship with the firm तो क्या minor profit share करेगा हाँ loss वो share नहीं करेगा books of accounts access कर सकता है books of accounts access कर सकता है revenue partners को CEO कर सकता है बढ़ उसको फिर firm छोड़ करके जाना पड़ेगा अब जब वो major बन जाता है minor जीवन बर minor थोड़ी न रहेगा कभी न कभी 18 साल का होगा यानि majority अटें कर लिया once he attains majority once he attains majority or he obtains the knowledge that he was admitted into the partnership once he becomes of major age once he becomes of major age यानि he attains majority or he obtains a knowledge that he was admitted for the benefits of an existing partnership business whichever is later once he attains majority or obtains the knowledge that he was admitted into the benefits of an existing partnership business whichever is later वहां से छे महीना का दाई में, छे महीना के अंदर अब महीनर को decide करना पड़ेगा. Within six months, within six months of attaining majority or of his obtaining knowledge that he was admitted into the benefits of an existing partnership business, whichever is later, he will have to decide, he will have to decide whether he wants to become a partner or does not want to become a partner. Whether he wants to become a partner or does not want to become a partner, he will have to decide that whether he wants to become the partner or does not want to become a partner by giving a public notice, by giving a public notice, उसको ये बाद बताना पड़ेगा कि वार्णा बनना चाहता है कि पार्णर नहीं बनना चाहता है. अब ध्यान से सुनो, मैंने क्या बोला? Within six months of his attaining majority or of his obtaining the knowledge that he was admitted into the benefits of an existing partnership firm, whichever is later, within six months of attaining majority or obtaining knowledge that he was admitted for benefits of an existing partnership firm, whichever is later, he will have to issue a public notice whether he wants to become a partner or does not want to become a partner. अब तीन बात होगा, तीन बात होगा, उसने public notice है दिया, छे महिना के अंदर कि हम partner बनना नहीं चाहते. I don't want to become a partner. छे महिना के अंदर उसने public notice है दिया कि वो partner बनना नहीं चाहता. तब क्या होगा? अगर वो public notice है दिया कि वो partner बनना नहीं चाहता, जिस दिन उसने ये पब्लिक नोटिस दिया कि वो पाटनर बनना ने एक ध्यान से सुना जिस दिन उसने पब्लिक नोटिस दिया कि वो पाटनर बनना नहीं चाहता उस दिन तक जितना भी लाइबिलिटी हो रखा है उस दिन तक firm का जो भी liability है personally तो वो B.R. करेगा ही नहीं केवल उसका जो share of profit and property in the firm था share of profit his share of profit and property in the firm will be liable जैसे कि पहले भी रहता था जब वो minor था firm का जितना भी liability है minor कभी भी personally liable नहीं था उसका जो profit का share और property का share था खाली वहीं से liability of the firm बाठा जा सकता था firm का liability के लिए कभी भी minor personally liable नहीं था only share of profit and the property in the firm only share of profit and property in the firm is liable for the liabilities of the firm हाँ तो उसने public notice दिया ना public notice दिया कि वो पर्टनर बनना नहीं चाहता है मैने public notice मैं लो मैं ही minor हूँ जो अभी अभी major हुआ है चै महीना के अंदर मैंने public notice दिया मैं पाटनर बनना नहीं चाहता है जिस दिन मैंने public notice दिया उस दिन तक का जो liability है firm का उस दिन तक का public notice वाले दिन तक का जितना भी liability है only his share of profit and property in the firm is liable और public notice के बाद वाले दिन से एक भी liability firm का firm का एक भी liability के लिए उसका profit and property in the firm भी liable नहीं है only till the date of public notice firm's liability can be deducted from his share of profit and property in the firm after he has given the public notice his profit and share of property in the firm is also not liable लेकिन अगर वो public notice दिया चै महीना के अंदर की वो पाटनर बनना चाहता है पहला case हो गया की वो पाटनर बनना नहीं चाहता दूसरा और तीसरा case वो public notice दे दिया कि वो पाटनर बनना चाहता है या फिर कुछ बोला नहीं तो मान लिया रहेगा वो पाटनर बनना चाहता है या तो वो public notice दूसरा case में हम बता रहे हैं वो public notice दे दिया कि वो पाटनर बनना चाहता है या फिर कुछ नहीं बोला 6 मेना के अंदर 6 मेना भी दिया तो deemed की वो पाटनर बनना चाहता है all the liabilities since the date he was admitted all the liabilities since the date he was admitted for the benefits of an existing partnership firm shall be personally liable he shall become personally liable if he elects to become a partner then he shall be personally liable for all the liabilities contracted since the date all the liabilities which are pending since the date he was admitted into the benefits of an existing firm इता सा था जब उसको hospital से सीधा firm में लाए थे मजा कर रहे हैं बर जो भी था minor था इतना सा था इतना सा था जब उसको हम लोग form में ले कर के आए थे उस दिन से ले कर के अभी तक जितना भी liability अगर हम लोग नहीं चुका सके पेंडिंग है वो personally liable minor भी रहेगा personally liable minor भी रहेगा clear clear answer अरे नहीं मेरे बच्चो आप मेरा classes foundation वाले मेरे बच्चो आप मेरा classes exclusively यहीं पर MEPL में करेंगे सारी बच्चों को मैं बोल रहा हूँ आप लोग मेरा class MEPL में कर सकते हैं exclusively और कहीं नहीं कर सकते clear answer मेरे से अगर जुड़ना है तो MEPL में इंडरॉल्मेंट करवाना पड़ेगा मेरे साथ अगर जुड़ना है तो आपको MEPL में इंडरॉल्मेंट करवाना पड़ेगा clear answer अचा यहां था अभी यह सब चोड़ो यह सब clear है ना है हाँ सर पूरा rights, liabilities होगारा सब कुछ clear है यह था पूरा का पूरा minor का position in partnership this was everything about minor's position in partnership right boss and girls देखो rights देखलो फटा-फट राइट देखलो minor का क्या right रहेगा agreed share of profit मिलेगा agreed share of profit मिलेगा accounts of the firm बिलकुल access रहेगा बोले था ना books of accounts access कर सकता है sue कर सकता है partners को sue कर सकता है बट उसको फिर relation तोड़ना पड़ेगा firm के साथ और फिर जब जब भी वो major हो जाएगा और obtains a knowledge that he was admitted for the benefits of an existing firm वहां से 6 महिना के अंदर उसको notice देना पड़ेगा whether he wants to become a partner or not become a partner liabilities क्या है उसका liabilities, liability मैंने बताया ना firm का जो liability है, firm का liability personally तो minor liable नहीं है बात बागी सारे partner personally liable है minor personal liable नहीं है, हाँ उसका जो share of profit and property in the firm है, वो liable है liability of the minor is confined only to the extent of share of profit and property of the firm, share of profit and property of the firm no personal liability insolvent नहीं हो सकता है, बेले भी बताया हुए त्यागी जी, त्यागी जी बोल रहे है please provide notes sir, please provide notes, मेरे बच्चो, telegram channel join कर लो, already मैंने soga का notes वहां share कर रहा है, contract का notes share कर रहा है, accounts का notes भी बहुत जल share हो जाएगा, और ये वाला notes तो आज ही share हो जाएगा, ये वाला notes तो भई आज ही share हो जाएगा after attaining majority, जैसे मैंने आपको बताया within six months, within six months of his attaining majority, or his obtaining knowledge that he had been admitted to the benefits of the firm, which differs later, minor partner has to decide whether he shall remain a partner or leave the firm public notice देन पड़ेगा उसको when he achha, if he fails to give such notice, तो क्या माना जाएगा partner मान लिया रहेगा, मैंने बताया था न, अच्छे महीना हो गया notice नहीं दिया, तो partner मान लिया रहेगा, अच्छा, when he becomes a partner, if he elects to become a partner तब क्या होगा, if he elects to become a partner तब क्या होगा, partner बनना चाता है, ठोप देंगे सारा का सारा liability जो pending है कब से, since the date he was admitted for the benefits of the firm he shall become personally liable to third parties, for all the acts of the firm done since the date he was admitted to the benefits of the partnership, उसका share in the property and profit, वो तो वैसे ही रहेगा जैसे था, और अगर वो partner नहीं बनना चाता तो, तो उसका right liability minor की तरह ही continue करेगा, till the date of public notice, till the date of public notice clear है sir और ये public notice दिने के बाद he, उसका share shall not be liable public notice दिने के बाद तो उसका share shall not be liable for any acts of the firm after the date of notice, और क्योंकि सारे रिष्टे नाते तोड़ दे रहा है, सारे रिष्टे नाते जो moderator live chat को manage कर रहा है वो क्रिपया करके देखे जो link share किया है क्या वो link खुल रहा है link ऐसा होना चाहिए जो खुले मैंने share कर दिया है clear sir minor का पूरा position पूरा clear sir मक्कन एकदम जवर्दस वला all good all clear all clear अब हम लोग बात करें duties and rights of partners को लेकर के now we are talking about duties and rights of partners duty मतलब क्या होता है obligation मेरे प्यारे बच्चो duty मतलब क्या होता है duty मतलब obligation होता है duty मतलब obligation होता है और right मतलब क्या होता है duty मतलब obligation होता है और right मतलब power duty means करना ही पड़ेगा obligation है और right मतलब power कर भी सकते हो नहीं भी it's my duty to teach an obligation it's your right you may or may not watch the class power है नहीं सार हम लोग भी अपना duty समझते हैं इसको विक्रम रे आप जो है MEPL classes.com में जाहिए www.meplclasses.com वहां आप सरा का सरा information मिल जाएगा आपको fees वगर का everything sir you are great really your lectures are awesome GBU thank you so much thank you sir but यह गाली क्या गाली दिया रहे GBU क्या है रहे बाबा sir गाली नहीं है sir कुछ प्यार वाला शब्द होगा शिरीश बहुत अच्छे से revision हो रहा है sir thank you so much पिलकुल सही चवाब आजाओ duties and rights के अंदर duty मैंने obligation right मतलब power सबसे पहले rights का बात करते है rights का बात करते है partner का क्या-क्या right है right to take part in the conduct of the business यार right to take part in the conduct of the business बिलकुल partner is the right to take part in the conduct of the business okay gunjan god bless you thank you gb you मतलब god bless you okay god bless you guys also अभी सुनो rights वा partner नान लगाओ right to take part in the conduct of the business every partner has the right to take part in the conduct of the business क्या sleeping partner यानी dormant partner क्या उसका भी right रहता है to take part in the conduct of the business tell me very fast क्या sleeping partner dormant partner का भी right रहता है to take part in the conduct of the business क्या sleeping partner dormant partner का भी right रहता है sleeping partner का रहता है और लिए बताओ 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 भाई बताओ अशेर बोल रहा है यह बोल रही है no बाट बागे सारे बच्चे बोल रहे हैं येस लेकिन कुछ बच्चे नो बोल रहे हैं केश भी सेंग नो अभिशे की सोहन नो सु भी answer इंग इस तूडेंट्स और हा' शिवानी सेंग नो अतन्वी सेंग नो इस रिंटर कुंडू is सेंग no harsh is saying no Rajesh is saying no or maybata do jinn log no bole hain galat hai jinn log no bole galada bhai even a sleeping partner dormant partner has a right to take part in the conductor of the business he has a right even a sleeping partner dormant partner has a right power to take part in the conductor of the business it's just that he's not exercising the right that is why he is called sleeping partner but if he wants he can take part in the conductor of the business and he'll be known as active partner yadakna ayusha galat ho thum sanjay galat ho thum yadakna bhai ye sab yadakna isle to revision important sleeping partner ke paas bhi right hai ki wo conduct kar sakta hai yes he has a right to take part in the conductor of the business but he does not exercise his right that is why he's called sleeping partner but he has a right is ka yamalab ni oska right ni hai sleeping partner kaw hear the right luck nahato get types of partners kabaat shida hai hai to ever gives the few partners kabaat types of partners kabaat types of partners per couple third 2 hi raad jalaodi hoed jae TOP再es team type soft partners po best play a pate Day ko a active actual इसका और एक नम बताओ अरे बाबा औस टेंसिवल बहुत कम लोगों को पता है जिनको नहीं पता सुन लो active partner is also called actual partner और ostensible partner ठीक है इसका लब एक कॉन होता है dormant dormant का और एक नम बताओ अरे बाबा sleeping partner बिल्कुल सही जवाब और एक पार्टनर nominal partner thank you Neeraj love you too active और actual और ostensible और एक को था dormant sleeping और एक को था nominal पहले सुन लो ना active partner और actual partner ostensible partner कौन होता है देखो मैं या लिग देखो मैं या लिग देखो मैं या लिग देखो active dormant nominal है ना मेरे सवालों का जवाब देना मेरे सवालों का जवाब देना मेरे सवालों का जवाब देना active partner, dormant partner, nominal partner yes after appointment रजीव कुमर active dormant and nominal सबसे पहला हम लोग बात करें active dormant nominal का दोस्तों सबसे पहला हम लोग बात करें capital का मेरे सवालों को जवाब दो capital क्या active partner capital लगाता है capital active partner लगाता है yes dormant partner capital लगाता है yes nominal partner capital लगाता है नहीं nominal partner capital नहीं लगाता sharing of profit sharing of profit sharing of profit आज अशुब हम ध्यान लगा बटा sharing of profit active partner dormant partner share profit करता है हां करता है दोनों करता है nominal partner profit भी share नहीं करता है takes part in day-to-day affairs takes part takes part देखो right to take part in conduct of the affair तो तीनों का है but takes part actually takes part in day-to-day affairs actually takes part in day-to-day affairs active partner actually takes part in day-to-day affairs dormant sleeping partner सार सो रहा है क्या क्या कर रहा है वो नहीं पता लेकिन धन्दा में तो नहीं आ रहा है partnership में day-to-day affairs तो नहीं आ रहा है ठीक है रहा है लाइबल लाइबल टू थर्ड पार्टी लाइबल टू थर्ड पार्टी हाँ फर्म का लाइबलिटी के लिए बाद बखी पार्टनर का लाइबलिटी के लिए के लाइबल टूट पार्टी एक्टिव पार्टनर भी लाइबल है डॉर्मेंट पार्टनर भी लाइबल ह करना अपना चेहराई अपना नाम अपना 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 goodwill allow कीया ना तो उसका नाम पर ही तो विचर अपर क्रेडिट Dollar जो है उधार में माल बेच रहा है उसी का nominal partner का नाम से ही तो फर्म को उधार मिल रहा है च्रेडिट अपना बेच रहा है अब अगर default हो the outsider because he has given his name sir ऐसा कौन देगा कोई नहीं देगा nominal partner कोई नहीं बनता लेकिन मान लो से for example say for example मेरी प्यारी बीवी वंदना अगरवाल and दिविया अगरवाल मेरी sister दोनों मिल करके खुद का partnership firm चालू किये ठीक है और मेरी बीवी मेरे को बोली है हम लोग दोनों मिल करके partnership हम चालू कर रहे हैं और तुम्हारा नाम से हम लोग firm खोलेंगे MA का नाम क्योंकि बजार में सब को MA का नाम सब पता रहता है तो MA का नाम से firm खोलेंगे हम बहुत पाथने नहीं बनाएंगे तो कि मैंनल पाटनर मतलब मझभूरी वाला एक्चल में वो full-fledged partner ही नहीं क्योंकि वो profit share ही नहीं कर रहा है but still he will be liable to outsiders because he has allowed the firm to use his name because he has allowed the firm to use his name so he is going to be liable to the outsiders मक्कर एक्दम अब जब partnerों का बात होई रहा तो सब partner का भी बात कर लेते हैं सब partner भी firm का partner नहीं होता सब partner भी firm का partner नहीं है जो firm के partner लोग है न ये उसका partner है सब partner is a partner सब partner is a partner of partner of a firm he is a partner of partner of a firm he is a partner of partner of a firm मज़ा लेते हो तुम लोग सब कुछ हा मानलो हम लोग का तीन partner है A, B, C शुब हम बोल रहा है सर आपके एक्जांबल इतना सॉलिड और रियलिस्टिक रहता है उनको भुलाना इंपॉसिबल रहता है अगर कभी सुन लिया ना बीवी ने दिक्कत हो जाएगा होने दो हम अपने बच्चों के लिए कुछ भी कर सकते हैं आजो आजो भई आजो आजऑ आजो आज़ाओ आज़ो तो सब पार्टनर क्या बता वही सिखा रहे हैं मेरे बच्चों सब पार्टनर is a partner of partner of a firm सब is a partner of a partner of a firm मन लो तीन partner ABC अमान पीटेंगे बिटा तेरे को चल चुप चप यहां पर देख सब partner is a partner of a partner of a firm तीन partner हम लोग का firm है A, B and C firm का partner कौन है यार firm का partner A, B and C है अब ए जो है न ए बोला मैं अपना 50% profit मैं अपना 50% profit firm से दिलवाऊंगा D को, A बोल रहा है कि उसका पाती का 50% profit वो firm से दिलवाना चाता है D को firm से दिलवाना चाता है D को, तो D हो जाएगा सब partner किसका A का, A का, क्या D firm का partner बाना जाएगा नहीं, D sub partner है A का, क्या D liable रहेगा third parties को, नहीं यार यह partner नहीं है यह liable फाइबल नहीं रहेगा third parties को, यह तभी allowed है जब remaining partners भी agree कर जाए, B and C भी agree कर जाए, तभी यह हम लोग जंजट पालेंगे क्या यह जो D है क्या यह जो D है, मेरे प्यारे बच्चो, क्या यह जो Mr. D है, क्या यह books of accounts access कर सकता है, नहीं यार, खली इसका main partner access कर सकता है, लेकिन इसका main partner A, अगर कल को सलड गया, टपक गया, डिसीज हो गया, तब, तब यह सब partner books of accounts खली एक बार access कर सकता है, अपना share निकलने के लिए, क्योंकि main partner सलड गया, तो अब share कौन निकालेगा, आजा सब partner books of accounts access कर ले भाई, clear है, clear है, clear है, clear है, clear है, partnership by is topple and holding out, सिखा रहे हैं, ध्यान लगो, now I am explaining, partnership by is topple and holding out, partnership by is topple and holding out, I am explaining partnership by is topple and holding out, focus करो partnership by is topple and holding out, normally, normally firm का liability कौन भी एर करता है, जो partners रहते हैं, firm का liability कौन भी एर करेगा, जो partners है, लेकिन कभी कबर क्या होता है, कभी कबर क्या होता है, even even the persons even the persons who are non-partners persons who are non-partners shall be liable to third party normally third party को liable कौन होगा जो partner है वो liable होगा third party को लेकिन अगर कुछ-कुछ case में कुछ-कुछ case में जो इंसान partner नहीं है लेकिन उस्ने रिप्रेंट की आपने आपको जो के जो नहीं है विप्रेंट एंसान Philippines actually I am not a partner but I misrepresented myself to be a partner of the firm in front of third party and believing so the third party has given some credit to the firm and that third party has suffered loss that third party has suffered loss because third party believing on my false representation that I am also a partner in the firm so third party you can sell the goods on credit third party believing that I am a partner actually I am not a partner but I misrepresented to be a partner and third party believed me and sold the goods on credit to the firm, firm defaulted I shall be liable to that third party I shall be liable to that third party, this is called partnership by stop and holding out, makhan की तरह clear है मैं partner नहीं हूँ तो मैं liable भी नहीं हूँ, लेकिन अगर मैंने किसी third party को जा करके बोला आरे मैं भी इस firm में partner हूँ, तुम दो ना उदार में माल बेचो ना, नहीं चुका है, मैं तो हूँ, मैं चुका दूँगा यार मैं partner हूँ इन लोग के साथ actual मैं partner नहीं हूँ, अब मालो firm रूपिया मार लिया third party मेरे पसा है, तुम partner था ना मैंने तो जूड बोला था, मैं तो partner नहीं हूँ मैं उस third party के लिया, मेरे को third party को रूपिया चुकाना पड़ेगा, अब मैंने उस third party को रूपिया चुका दिया, अब वो third party facebook में status update कर दिया, thank you Mohit sir for paying the liabilities of the firm अब बाद बाकी liability holder लोग भी मेरे पास आ गिया बाद बाकी liability holder लोग भी मेरे पास आ गिया कि आपने उसको चुकाया, आप लोग, आप हम लोग को भी चुकाये bat से मार मार के, बगाएंगे बता रहे हैं, bat से, डंडा से मार मार के बगाएंगे, मैंने उस third party को मिस रूपियसंट किया था, मैंने उस third party को जुकाँगा जिसको मैंने जाकर के मिस्प्रिसेंट किया या दखना अगर active partner कभी retirement लेगा न active partner अगर retirement लेगा तो public notice देगा जब तक active partner public notice नहीं दे देता तब तक उसका retirement valid नहीं माना जाएगा तब तक वो liable रहेगा मतलब अगर active partner पांच फेबरेरी को और उसने public notice दिया अगर नोटिस ही नहीं दिया retirement का तो उसका liability चलते रहेगा as a partnership by holding out पकड़ लेंगे तुम पार्टनर माना जाएगा sleeping dormant partner को public notice देने का दरकार नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि वो तो ऐसे भी day-to-day affairs में conduct नहीं करता था तो ऐसी retire कर सकता है बीना public notice दिये clear answer मक्खान मक्खान एकदम मक्खान revision चल रहा है मैं फिर से remind करवादू regular batches में तो सोचो कयामत आता होगा कयामत जो deep में जा करके पढ़ते हैं और जो मजा लूट करके पढ़ते हैं मतलब अप्रम पार अलागी लेवल का मजा आता है अलागी लेवल का clear ना जवर्दस चवर्दस अच्छा राइट सुबड़ा सिंपल है यार बताओ राइट टुटेक पार इन दे कंड़क्ट आ बिसनेस राइट तुम पार्टनर अथा तुमार राइट ना राइट तुब बिल्कुल है राइट वी कंसल्टेट अब रूपिया पाइसा का बात कर रूपिया मिलने का राइट तुषेर दा प्रॉफिट राइट टु रेमुनरेशन नहीं है जब तक एक्सप्रेस अग्रीमेंट ना हो राइट टु रेमुनरेशन नॉर्मली नहीं रहता या नि तुम बोलोग मेरे को सालरी भी दो यह सब नहीं मिलेगा जब तक there is an express agreement regarding it clear right to access to books books be access कर सकते हैं बिलकुल remuneration का बात होई गया देखो no partner is entitled to receive any remuneration बात हुआ था ना लेकिन यह rule vary किया जा सकता है बाई एक्स्प्रेस अग्रिमेंट right to share the profits से फिर तो यार right to share the profit और क्या क्या मिल सकता है बताओ interest on capital, interest on advances, interest on capital, interest on advances और बताओ अगर remaining partner remaining partner कुछ तोड़ फोड़ की है तो उससे हम लोग indemnification लेंगे right to receive indemnification right to receive indemnification और क्या अब आना जाना का right आनेगा जानेगा फिर्म में आनेगा और जानेगा कोई नया partner आ रहा है तो मेरा right है मेरा right है to stop the admission of the new partner I have a right to stop the admission of a new partner right to stop the admission of a new partner I have a right to stop the admission of a new partner मतलब जब तक कोई भी minor आई या फिर कोई नया partner आए unanimous consent चाहिए रहेगा सारे existing partners का एक भी partner बना कर दिया तो नया partner या minor नहीं आ सकता unanimous consent of all the partners must be there I have a right to retire as per the agreement or as per consent of all the other partner as per agreement or consent of all the partner I can retire right not to be expelled कोई मेरे को निकाल नहीं सकता जब तक firm का good faith ना हो partnership deed की हिसाब से नहीं majority नहीं मतलब conspiracy करके मेरे को expel नहीं किया जा सकता निकाला नहीं जा सकता expulsion of partner expulsion of partner के लिए तीन conditions एड़सवाई होना चाहिए सबसे important condition expulsion of partner partner को expel किया जा सकता है सबसे important condition expulsion of partner का it should be done in good faith अगर तुम partner को निकाल रहे हो it should be done in good faith भाई it should be done in good faith अगर तुम partner को निकालना चाह रहे हो it should be done in good faith for the benefits of the firm firm का बलाई होगा क्योंकि वो partner चोरी कर रहा है है बदमाशी कर रहा है majority of the partners favor में होना चाहिए निकालने के लिए and partnership deed की हिसाब से होना चाहिए तभी expil किया जा सकता है अच्छा मेरा अगर मालो से for example retirement हो रहा है तो उसकी बात क्या मैं competing business कर सकता हूं I have a right outgoing partner tata bye bye I'm going I can carry my competing business partnership में रह करके मैं competing business नहीं कर कर सकता हूं right of outgoing partner to share subsequent profit मैं चला गया firm से retirement ले लिया firm से retirement ले लिया इन्होंने मेरा capital भी तक वापस नहीं किया तो अगर outgoing partner का capital ही उसको वापस नहीं मिला है तब फिर उसके पास अभी भी right है कि subsequent profit जो मेरे capital से कमा रहे हो उतना मेरे को देना पड़ेगा right to dissolve the firm partnership at will कैसे भूल गए अगर partnership at will होता है तो हम लोग firm को कभी भी dissolve कर सकते हैं even a single partner can give a public notice to dissolve the firm तो यह सब rights हैं बहुत simple simple एक बार रीट कर लेना है कि क्लियर है ना मेरे बच्चो बच्चे टेलीग्राम का link मांग रहे हैं यह लो चलीग्राम का link यह लो duties तो बड़ा simple है जो जो हमने general duties वही कि firm का भलाई के लिए काम करना है competing business नहीं करना है सर अभी तो अब बलो तो company business कर सकते हैं फिर्म छोड़ने के बाद कर सकते हैं फिर्म में रह करके company business नहीं कर सकते हैं यहां तक क्लियर है यहां तक absolutely clear है सर मक्खन की तरह क्लियर है मक्खन की तरह clear है सर कोई doubt ही नहीं है चलो boss and girls five minutes का break लो फिर हम लोग रे मिनिंग पोडिशन कंटीन्यू करेंगे five to seven minutes का break है water break ले लो five to seven minutes का और फिर मेरे से मिल लो take five to seven minutes का break boys and girls no other amendment no other amendment कि वर सेंट नहीं हिते रित रिर मेंके MEMege लेकouse है कि विए क्लोऋ तन अभे क्लिए तरव है में तर पिन दॉक्राष भाहिं तयुमाओ है कि अधर थाल मिल जूए अरे वा यार बच्चे खुश होते हैं तो मैं भी खुश आजाए अशोक इस आस्किंग सटेल अबाउट जून फाउंडेशन एक्जाम पॉर करेंट ट्विल्थ स्टूडेंट्स प्लीज भाई तुम्ही लोग के लिए तो बैट स्टार्ट हो रहा है जिन लोग अभी क्लास 12 में है उनी लोग लिए उन्हें बैट स्टार्ट हो रहा है फटावर जॉन कर लो राइट नॉट नॉट भी एक्सपेल मतलब कॉंस परी सिकर के मेरे को को कोई निकाल नी सकता है यह मेरा राइट है नहीं राज कोई प्रोब्लम नीए अब्ड़ा क्या प्रोब्लम होगा दन दन क्लास देखो यह शिवानी आपसलुटली दफर्स वन इस अजनल एंड रिमिनिंग इस अप्सलुट शोबम मैं लगातार क्लासेज में रहता हूं तो रिप्लाई नहीं हो सकेगा अगर तुम डिरेक्ट भेजोगे तो जो सिस्टम है उसी को फॉलो करना पड़ता है अरे आर गया मेरा गांजा वेरे सुन मदूरिमा चलो ठीका ब्रेक गाइस ठीका ठीका ब्रेक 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 लेलो झाली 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 झाल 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 वेरे शून मिलन आयूश कलोर आज में क्या होने बेटा देखते हैं देखते हैं नितीश अरे बेशर्मों वीडियो को लाइक तो कर दो फूल गए आज झाल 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 पार्टनेशिप प्रॉपर्टी पार्टनेशिप प्रॉपर्टी गाइस सुनो भाइस सुनो बस 15-20 मिनट और 15-15 मिनिट में छोड़ देंगे ुआ को वह पूर्टनेशिप पार्टनेशिप प्रॉपर्टनेशिप प्रॉटनेशिप अच्छे से उपूरा क Minh पूरा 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 अच्छे से तुम लोग revise कर लेना पूरा partnership act अच्छे से revise कर लेना कल quiz खेलेंगे question answers का quiz होगा कल दो बजे कल दो बजे और juniors को बोल तो जिन लोग अभी class 12 का boards के लिए wait कर रहे हैं कि wait ना करें अगर class 12 में है board exam होगा नहीं होगा कब होगा कैसे होगा वो सब चिंता छोड़ कर करके अपना foundation का तैयारी में लग जाए और हम लोग के यहां पर जो है batches जो है वो join करके अपना फटा-फट जो है वो तैयारी start कर दे friends को ये बाद पक्का से बता देना partnership property देखो भई फर्म का property ये तीन वो मना जाता है ये सब firm का property मना जाता है कौन कौन सा property brought in common stock जो common capital से हम लोग property लेकर के आ रहे है common capital से जो हम लोग property खरीद रहे हैं भई property brought in common stock वो firm का property मना जाता है तो फर्म का प्रॉबटी क्या मना रहता है? पार्टनर लोग कैबिटल लाया, अब वो मालों तुम 10 लाख लाया, कोई और 10 लाख, कोई और 10 लाख, 30 लाख, अब वो 30 लाख से हम लोग लैंड खरीदे, बिल्डिंग खरीदे, फनीचार खरीदे, प्लांड खरीदे, मशिनरी वो फर्म का प्रॉबटी माना जाएगा, फर्म का प्रॉबटी, वैसे गुडविल, जो धन्दा का गुडविल रहता है, वो किसी एक पार्टनर का नहीं है, वो फर्म का माना जाएगा, वैसे पर्चेस्ट और अक्वाइड बाई दा फर्म फॉर बिजनेस पर्पस, फर्म क पैसा से खरीदा गिया है, फर्म का बिजनस के लिए, तो जो प्रोपटी फर्म का बिजनस के लिए खरीदा गिया है, फर्म का मना जाएगा, तो तीन प्रकार का प्रोपटी फर्म का प्रोपटी मना जाता है, बताओ वो तीन प्रकार का प्रोपटी, फर्म का प्रोपटी क्या प्लियर है सर गोडिल का वैल्यू कैसे निकालते हो तो पता ही है जो गुडविल क्या होता है यार वैल्यू अफ रेपूटेशन जिसके कारण हम लोग नौर अवर प्रॉफिट के ऊपर प्रॉफिट कमाते है अगर कभी कपर क्या होता है फॉर्म अपना गुडविल बेच रह है तो मांलों अगर मिस्टर एक्स को अपना गुडविल बेच रहे है मतलब फर्म जो है हम लोग करेगा अग्रिमेंट करेगा डेखो फर्म तुम लोग ना फिर सिमिलर नीचर का धंदा नहीं करना विदिन स्पेसिफाइड लोकालिटी या पर्टिकुलर लेंट specified period और local limits बट जो भी restriction है reasonable रहना चाहिए absolute restriction रहेगा तो void हो जाएगा property belonging to partner बताओ एक बात बताओ अगर partner का कोई property firm में use हो जाए partner का घर से आयावा property firm में use हो जाए partner के घर से आयावा property firm में use हो जाए तो वो partner का property माना जाएगा कि firm का बताओ बताओ भाई बताओ हर्च बोल रहा है सर case study question practice होगा क्या आरे हर्च भाई जितना भी RTP में आज तक case study आया हुए mock test paper में आज तक जितना भी case study आया हुए सब practice करवाया हुए YouTube पे video डाला हुए RTP बोल करके RTP marathon सारे 4 घंटा का वीडियो है वो सारे 4 घंटा का वीडियो के अंदर सारे 4 घंटा का वीडियो के अंदर लगबग 200-200 case study is discussed है स्वाती बोल रही है firm का नहीं भाई partner का ही माना जाएगा मैं अगर अपना personal समान कुछ firm में लेकर के आया हूँ firm के जरुरत पूरा करने के लिए तो क्या वो firm हतिया लेगा नहीं जब breakup breakup में यानि dissolve होगा तो partner लेकर के जाएगा property तो property अगर partner का है भले ही वो firm का धंदा में यूज हुआ personal property माना जाएगा कि firm का property माना जाएगा बताओ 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 personal property माना जाएगा answer है personal property माना जाएगा आच्छा जो personal profit, हम लोग के firm में रहे करके, हम लोग का partner बन करके, तुम पीट में हम लोग के छूरा गोपा, हम लोग के साथ रहे करके, तुम competing business किया और profit कमाया ना, तो competing business किया, हम लोग के यह partner था, फिर भी तुम competing business करके profit कमाया, वो सारा का सारा profit तुम को surrender करना पड़ेगा, हम लोग का firm को यादखना, competing business करके, जो भी तुम personal profit कमाओगे, वो firm को surrender करना पड़ेगा, यादखने यह बात, personal profits earned by the partners, जो भी personal profit तुम कमाओगे, personal profit earned by the partners, will be surrendered to the firm, जब firm को पता चलेगा, firm तुम से वो रुपिया compensation मांग सकता है, will be surrendered by partner to firm, छोटा चीज है लेकिन important चीज है, clear है ना, constitution of firm कब change होता है, बताया हुआ है, जब भी कोई भी partner का admission होता है, retirement होता है, death होता है, या धन्दा का nature change होता है, admission, retirement, death, change in the business, यानि धन्दा का nature change हो गया, business का nature change हो गया, या फिर business carried on after the expiry of fixed period of time, business carried on after the expiry of fixed period of time, यानि particular partnership था, particular partnership क्या होता है, जो या तो fixed period के लिए करते हो या fixed purpose के लिए, fixed period या fixed purpose के लिए partnership करते हो तो particular partnership है, fixed period या fixed purpose जब खतम हो जाता है, fixed period या fixed purpose खतम हो जाता है, फिर भी तुम धन्दा चालू कर रखे, वो partnership at will बन जाता है, clear ह क्लियर एंग बैंग पाटनर का जो अथरीटी रहता है वो एक्सप्रेस भी हो सकता है इंपलाइट भी पाटनर को अगर हम लोग कुछ पावर दिया जिल लिख करके या बता करके ओर्रेल ए रिटिन वो express है, लेकिन implied authority law बोलता है, कि यार partner के पास implied authority भी है यार, वो मालिक है यार अगर तुमारा उधार में माल खरीदने का और बेचने का जंद है उधार में माल खरीदने का और बेचने का ordinary course of business है तुमारा, कि तुम माल उधार में खरीदता है और फिर बेचता है तो अगर तुमारा ये ordinary course of business है तो ये partner भी कर सकता है ये काम, कोई भी partner कर सकता है उधार में माल खरीद सकता है और अगर माल लो कोई भी ये उसका implied authority है यार, इतना power है कि वो उधार में माल खरीद सकता है आपने ससुराल के सामने, अपने ससुराल सबना रहा है बीवी का माई का अपने ससुराल के सामने एक बिल्डिंग उधार में खरीद लिया ये हम लोग का ordinary course of business नहीं है ये partner A ने काम कर दिया है outside the implied authority तो खाली भी लाइबल रहेगा फिर बी और सी लाइबल नहीं रहेगा दिवांग में गया सर तो सर ऐसा beyond implied authority सर क्या-क्या रहता है बताइए ना सर acts beyond the implied authority का examples दीजे ये सारे acts beyond implied authority रहते है मतलब remaining partners cannot be held liable remaining partners cannot be held liable remaining partners cannot be held liable for these acts which are beyond the implied authority for the acts which are beyond the implied authority remaining partners cannot be held liable like what remaining partners cannot be held liable submitting a dispute to arbitrator partner लोग में जगड़ा हुआ अकेला एक partner अकेला एक partner arbitrator के पास चला गया अकेला partner कौन होता है अकेला जाने वाला remaining partners लोग के उपर binding ली रहेगा bank account खोल लिया firm के नाम पर बिना remaining partners के consent के अकेला तुम का उन होता है bank account कोलने वाला या फिर compromising the claim, withdrawing the suit, admitting a liability ये तीन तो related सुन लो compromising the claim हम लोग सामने वाला दूसरा party ने हम लोग के साथ धोका किया था हम लोग इसके उपर claim टोके थे 5 करोड का 5 करोड का claim टोके थे ये partner जाकर के settlement कर लिया 5 लाक में अरे तुम अकेला कौन होते हो हम लोग 5 करोड वसूलने वाले थे तुम अकेला 5 लाक में settle कराया ये binding नहीं रहेगा remaining partners के उपर, ये decision नहीं माना जाएगा withdrawing a suit यार हम लोग किसी के उपर case किये हम लोग किसी के उपर case किये तुम जाकर के हो case withdraw कर लिया नहीं माना जाएगा admitting the liability इस बर ना, सामने वाला हम लोग के उपर 5 करोड का case ठोका हम लोग लड़ रहे थे लेकिन ये partner बोलता है हाँ, नहीं, हम लोग का गलती हम लोग चुका देंगे 5 करोड अबे, तुम अपने घर से चुका ना 5 करोड remaining partner लोग लाइबल नहीं है जब हम लोग case किये थे या तो तुम case withdraw कर लेते हो या claim कम कर देते हो यहाँ हम लोग के उपर कोई case किया तुम liability admit कर लिया only that partner is liable remaining partners are not liable या फिर acquiring immobile property transfer immobile property मैंने बताया ना जाकर के building उधार में खर लिया remaining partners liable नहीं है acquiring immobile property या फिर transferring हम लोग जिस building में बैठते हैं वो building अकेले ये बेज देगा remaining partners लोग लाइबल नहीं रहेंगे मतलब यह building अगर अकेले partner बेज दे रहा remaining partners कभी ना मर जिके ये transaction null and void माना जाएगा entering into partnership on behalf of firm तुमको अगर partner बनना था तुम बन जाते हैं दूसरा firm में हम लोग का firm को गुजा दिया तुम उसमें हम लोग का firm के नाम पर partnership कर लिया तुम remaining firm उसमें नहीं माना जाएगा कि हम लोग का firm दूसरे firm में partner है लेकिन अगर कुछ काम तुमने emergency में किया है भले ही वो implied authority के बाहर है बट तुमने emergency में किया good fit में किया firm को नुकसान से बचाने के लिए किया गया काम emergency में remaining partner लोग भी liable रहेगा because it was an act done in case of emergency मक्षन एक्दम clear है बटा तो यह सब कुछ हम लोग को clear है इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है चलो अब मेरा खली last unit बाकी रहे गिया ratiation and dissolution of firm मेरे बच्चे जानते हैं जिन लोग मेरे से regular batch कर रखे हैं उन लोग जानते हैं यह कितना deep में जाकर के हम लोग पढ़ते हैं फॉर्म नंबर भी पढ़ते हैं जो फॉर्म नंबर लोगों को नहीं पता रहता है ratiation of firm ratiation of firm का फॉर्म नंबर भी पढ़ते हैं लोग फॉर्म नंबर वान में ratiation होता है अगर आप लोग यहां तक पहुँच गए है each and every one of you is a rock star each one of you is a winner यहां तक पहुचना कोई मामूली बात नहीं है अगर आप यहां तक पहुच गए है मतलब आपका पूरा industrial law commercial और ethics आपने complete कर लिया है भाई ताबड तोड़ वाला revision था पूरा exhaustive revision था आपको कोई हरा नहीं सकता है exemption पका है आप तो like बने दबादो अब तो comment box में comment कर दो ठीक है चैनल subscribe करके बेले करने दबादो दूसरों के साथ भी यह वीडियो जाज़ा से जाज़ा शेयर करो तभी तुमारे को जो है न positive attraction मिलेगा और तुम देखोगे कि तुमारे साथ भी life में बहुत बढ़िया हो रहा है बहुत बढ़िया मागता रहा है because you care for others so God will care for you so do share this video with all of your friends ठीक है और अपने friends और juniors को हमारे classes के बारे में पक्का से बताना कि best college education is available for PMS students at intern and final and final चलो all the very best for your exam और हाँ twitter बे भी मेरे को follow कर देना लिंक जोए comment box में में दे रहा हूँ ठीक है बहुत बहुत बढ़िया बढ़िया tweets करके तुम्हों मोडिवेट करता हूँ channel subscribe करके bell icon भी दबा देना ठीक है चलो all the very best you are going to surely rock your exams exemption guaranteed all the best love you guys love you